पतंजली 54 प्राश बेश कीमती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्वश्रेष्ट 54 प्राश प्रायो जग पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सच और पतंजली केशकांती एडवांस नए बालों गाई बालों को जड़नेवा असमे होने से बचाए गिफ निप्टी साथ अंकों की तेजी के साथ पहली बार निकलाए किस हजार के पार दाव फ्यूचर्स करीब पचास अंक चड़ा तो निके में साड़े चार सो अंकों का उचाली सुस्त कारोबार के बीच में ले जले रहे अमेरिकी बाजार डाव लगातार दूसरे दिन कमजोरी के साथ असी अंक नीचे बन तो नाज़ेक 45 संख चड़ा कच्चा ते लगाता चौथे दिन गिरकर तीन हफ्ते के निचले सतर पर सततर डॉलर की करीब सोना हलकी बढ़त के साथ बासर दो सो रुपए के उपर तो चानदी पिच अपतर तीन सो के उपर बन तो अमेरिका में 10 साल की बॉंड डील 4 महीनी के निचले स्थर पर 4.2 प्रतिशत के नीचे फसली तो डॉलर इंडेक्स मजबूती के साथ 2 हट्टी की उचाई पर 104 के करीब पहुचा अमेरिका में ETF मन्जूरी की उमीद में क्रिप्टो बाजार की तेजी जारे विटकॉइन 5 प्रतिशत कुछ हल कर 20 महीने में पहली बार 44,000 डॉलर के पार आज से RBI मौटरी पॉल्सी कमिटी की तीन दनों की बैठक होगी शुरू, शुक्रवार को ब्याश दरों पर आएगा फैसला पेपर कम्पनियों के लिए बड़ी ख़बर, दिसंबर में 2-3 रुपए प्रतिकिलों महेंगे हुए राइटिंग और प्रिंटिंग पेपर, आगे भी कीमतों में 5-10 रुपए प्रतिकिलों बढ़ोतरी की उमीद, Zee Business की एक्स्लूजिव ख़बर USFDA ने फार्मा कंपनियों के प्लांट्स की जान शुरू की, लिस्ट में डॉक्तर रेदी, सन्फार्मा, लॉरसलाब, स्टॉर्ट फार्मा के नाम शामिन और बैंक ओफ इंडिया ने लांच किया QIP फ्लोर प्राइस 105 रुपए बयालीज पैसे नमस्कार, स्वागत है आपका पाव रेक्फिस में, आपके साथ मैं हूँ निहा अनन, बुधवार में हम प्रवेश कर चुके हैं, लेकिन आईए इससे पहले की विदेशी संकेत आपके सामने रखें, इस वक्की बिग ब्रेकिंग से करते हैं शुरूआज जो की आ रही है अगर यहां पर बात की जाए, तो नस्डेक फूचर्स में भी 57 अंकों की मजबूती दिखाई दे रही है, अच्छी स्ट्रेंथ हम देख रहे हैं, एशिन मार्केट में भी है, जैपनीज मार्केट निके, यह तकरीबन 480 पॉइंट्स की स्ट्रेंथ दिखा रहा है, और बा नहां रखनी है नजर, पूरे डिटेल है, मेरे सहयोगी दिपानशु के पास, दीप मॉनी, क्या कुछ हुआ है? गिरावर्ती आज रीकलेम कर रहा है, और ग्लोबिली भी कुछ ऐसा खास खराब नहीं हो रहा है, नहीं कुछ जादा अच्छा हो रहा है, बट अच्छे मूड में बाजार बने हुए है, रेट कट की उमीद अभी भी फ्रंट एंड सेंटर बनी हुई है, कल शा मगर अमेरि पर बाज़ बेगार था, उसमें आपने देखा करीब असी अंक नीचे आपके लिए डाव फिसलते हो दिखा है, वैसे कुछ जादा परिशानी वाली बात नहीं थी, कल जब हमारे बाजार भी बंद हो रहे थे, तो 50 पॉइंट के आसपास आपको डाव में गिरावर्त देड़ परसेंट नीचे आपके लिए रसल 2000 कल आते हो दिखा है, परसो अफकोस इसने आउट परफॉर्म किया था, एक परसेंट उपर था, तो थोड़ा री अज़स्मेंट हो रहा है, थोड़ा सेक्टर रोटेशन, स्टॉक रोटेशन आप कह सकते हैं, जहां तक अमेरीक स्टॉक्स में भी आपको कल खरिदारी का आक्शन आते हो दिखा है, दस साल की जो बॉंड डील है, इसमें आपने कल तगडी गिरावट देखी है, 4.2% के नीचे आपको 10 साल की बॉंड डील आते हो दिखिए, यानि कि सितंबर के बाद पहली बार आप देख रहे हैं, 4.2% के नीचे इनकी 10 साल की बॉंड डील आये, तो बड़ा ही बड़ी कट आपको यहां पर आते हो दिखिए, इसे भी बाजार का मूड मौल थोड़ा ठीक रहा, इनका एक लेबर मार्केट डेटा कल आया था, जो दर्शार रहा है कि लेबर मार्केट में धीमेपन के संकेत आ र बनी हुई है, यॉर्प की बाजार की बात करें, तो यहां पर भी मिला जूला कारोबार था, बड़ जाता तर पॉजटिव ही आक्शन आपको आते होई दिखा है, डॉलर इंडेक्स पिछने कुछ दिनों से मजबूत हो रहा है, इस पर रखेगा नजर, करीब दो हफते की उचाई पर डॉलर इंडेक्स आपको आते होई दिख रहा है, एक सुचार के पास है, इसके वज़े से कमोडिटी बाजार में प्रेशर आपको बनते होई दिख रहा है, डॉल्यू टी आई क्रूड आपका पांच महिने के निचले सर पर आ गया है, बहतर डॉलर पर, ब्रे अचानी के संकेत नहीं है, रेट कट की उम्मीद बाजार में बरकरार है, डेटा भी उसी की तरफ पॉइंट आउट कर रहा है, और हमारे बाजार तो दमदार आक्शन में हैं ही, ग्लोबल बाजार भी आपको स्टिबिलिटी की ही संकेत दे रहे हैं। संकेत में पार्टी जारी है, रिकॉर्ड तेजी की, अब उसको लेके आज के दिन क्या करना है? संकेत में पार्टी जारा है, तो यह और भी अच्छा ही है, तो ग्लोबल संकेत अच्छे है, अब आए हमारे अपने लोकल संकेत में, अब बात एक ही, आप बड़ी स्पीड से बढ़ रहे हैं, दो आपके बड़े जवर्दस रहे हैं, इसला हाफता भी जवर्दस था, यह अच्छा जा रहा है, तो ऐसे में थोड़ी बड़ी बड़ी बुकिंग के ऊपर के लेवल पर आज सकती है, और खास रहा है, यहां आप एक बड़े लेवल की तरफ बढ़ रहे हैं, वह है 21,000 के अब बाजार के लिए बैद बैद मजबुत सपोर्ट है, और यह रेंज आज आसनी से तूटने वाली नहीं है, थोड़ा दूर है यहां से, सबस्क्राइब नीचे हैं, लेवल आपके लिए बड़े मुश्किल से कमी मिलना है, उपर की तरफ वैसे तो 20,900 के आज पास और इ पर निकल करकर हमने क्लोजिंग भी देखिए, उनफॉंटिनेटली बैंक डिफ्टी में भी मामला ऐसा ही है, जो सपोर्ट लेवल है, बहुत दूर है, यह आज के लिए बैंक डिफ्टी पर मजबुत सपोर्ट का काम करेगा, और उपर इस तरफ पर एक बार से तरफ दो सब्सक्राइब बनाने के बाद, ब्लू स्काई जोन है, इतना उपर जाएगा पता नहीं है, और आज तो बैंक डिफ्टी की विकली एक्स्पारी भी है, तो थोड़े बहुत शॉर्ट अगर और होंगे तो इसके उपर दखने की कोशिश होंगे, तो इस टॉपर स्टेल करते हैं, लॉंग कोशिशन को फोल करें, तो यह 11 जिन पर आपको नज़र रखे है, बैंक डिफ्टी में क्लारिटी है, तो यहां से भी स्ट्रेंथ का जो ब परकरार है, मोमेंटम मस्पूतिक आई है, लेकिन आए रुख करते हैं, एक एक्स्लूजिफ ख़बर का, जो आ रही है पेपर कंपनियों के लिए, बड़ी ख़बर है और इस ख़बर की पूरी डिटेल है, Zee Business के एग्जेकेटिव एडिटर स्वाती खंडेलवाल के पास, स यह कुछ पेपर के, you know, companies है, जिन पर एक positive हम impact देख सकते हैं, क्योंकि सूत्र में बता रहे हैं कि 5 से 10 रुपे पर किलो प्राइस यहां पर और बढ़ सकती है पेपर में, पेपर की कीमते December 2023 से March 24 या अगले तीन महिनों में एक अच्छा खासा है यहां पर प्राइस में सेंबर से भी बढ़ गए हैं, आखरी जो पिछली बार प्राइस बढ़े थे, वो ऑगस्ट सेप्टेंबर की करीब बढ़े थे और लगाता था अभी जो डिमांड एक स्ट्रॉंग बनकर आई है, इलेक्शन और स्कूल रियोपनिंग, यह कुछ कारण रहे हैं, जिसके वैस बढ़ रहे हैं और उससे इन कंपनीज पर एक पॉजिटिव इंपक्ट हम देखेंगे। अब और कौन-कौन से सेक्टर्स हैं, कौन-कौन से ट्रिगर्स हैं जहां नजार रखनी हैं। अगर आप कुल प्रोडक्शन देखें तो 7% के आसपास बढ़कर आया है, और एक्सपोर्ट्स की बात करें, कुल एक्सपोर्ट्स जो आया है, वो लगबक 3% बढ़कर आया है। बैंक ओफ इंडिया, बैंक ओफ इंडिया ने QIP लाँच किया है, QIP के लिए 105.4 का जो है शेर फ्लोर प्राइस तरह किया गया है, जो कि अगर आप मौजिता बहुत देखेंगे, उससे 4.2% डिसकाउंट पर है, और इश्यू प्राइस को लेकर 8 दिसमबर को बैठक भी है। State Bank of India, यहाँ पर Executive Committee ने SBI Pension Funds में हिस्सा खरीद को मनजूरी दी है, SBI Caps से SBI Pension Funds में 20% हिस्सा लगभग 230 करोण में खरीदेगी। Sun Pharma, इनकी सबसीडरी ने Eccles Thripetics के साथ लाइसेंसिंग करार किया है, और यह करार के तहट कंपनी जो है, उनके Eccles के कुछ पेटेंट्स के लिए Exclusive Rights इनको यहाँ पर मिलेंगे, और लगभग करार के तहट कंपनी का जो पेमेंट करेगी, वो उनको 125 करोड का होगा। Ion Exchange, यहाँ पर Eccleson INC के साथ इन्होंने के लगभग 150 करोड का Arbitration दावे को International Chamber of Commerce Tribunal ने खारीच किया है, कंपनी पर Agreement के उलंगन का यारूप था NRV Bearing और Oboroire Reality, यहाँ पर कंपनी ने Oboroire Reality के साथ, NRV Bearing ने Oboroire Reality के साथ M.O.E.U किया है, और अगर आप देखें तो 25,700 स्क्वाइर मीटर सेल और ट्रांसफर के लिए करार करते वे दिखें हैं कई सारी बल डिल्जे जिसमें सबसे पहले सफायर, यहाँ पर प्रमोटर्ज ने लगबग 27,000,000 शेर बेचे हैं, उनकी हिस्सेदारी अगर आप देखें 7.9, लगबग 8% से गिरकर 3.76% के आसपास हो गई है और Government of Singapore जो है वो लगबग 20,000,000 के आसपास शेर खरीदते वे दिखे हैं होना सा यहाँ पर Fireside Ventures ने लगबग 61,000,000 के आसपास शेर बेचे हैं Buyers में आपको Norges Bank of Bank on account है, वहाँ पर उन्होंने लगबग 25,000,000 शेर यहाँ पर खरीदते वे दिखे हैं श्रीराम Properties यहाँ पर Sellers में TPG Asia जीनोंने जो Non Promoter में हैं उन्होंने 1.67 करोड जो की 9.8% से दारी है वो अगब बैस्ते वे दिखे हैं, Buyers में आपको BNV पारिबास, Tara Emerging और OHM Enterprises जो हैं ऐसे नाम आपको दिखेंगे चलिए तो यह में तो पून ट्रिगर्स हैं और खबरें हैं जिनके दम पर इन चुनिंदा स्टॉक सेक्टर में आक्शन दिखेगा लेकिन आईए अब हम आपको ले चलते हैं एक exclusive research की तरफ तो क्या यह research है, exact खबर क्या है, कौन से sector पर है, क्या impact होगा पूरी डिटेल है कुशल के पास, कुशल मॉनिंग, सुबह सुबह आप exclusive research लेकर आ गए है, तो ज़र बताइए किस sector से जुड़ी हुई है और कौन-कौन से stocks हैं जो impacted होगे, बिल्गोल नया, गौन मॉनिंग, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर घरेलू, सोड़ा आश कंपनियां जो हैं, उनको लेकर आगे चलकर price development जो चीन में होते हुए दिख रहे हैं, इनको बड़ा फाइदा हो सकता है, reason being मैं आपको बताओं कि यहाँ पर 10 नवंबर को भी हमने आपको पहले लिंक करकर बताया था कि सोड़ा आश के कीमते किस तरह से चीन में लगातार बढ़ते वी नजर आ रही हैं, वहाँ पर जो plants की दिक्कते हुई थी, उसके बाद जो उत्पादन कटोती होती वी नजर आई, जो सुत्रों के अवाले से बताते वी नजर आ रहे हैं, उसके लगातार यहाँ पर बढ़ते हैं, 9 नवंबर को जो प्राइस था और उसके बाद कल के दिन में जो प्राइस था उसमें आप कंपारिजन करेंगे तो लगभग 42% की ग्रोथ यहाँ पर आती वी दिख चुकी है, तो प्राइस में almost 42% की बढ़त आपको देखने को मिल चुकी है और दिसंबर में अब तक सोडाइस की कीमतों में चीन में 12% का उच्छाल आपको अल्रेडी देखने को मिल गया है, कल 2752 रेंडमीबी पर टन यह प्राइस आती भी दिख रही थी, चीन में 1932 रेंडमीबी पर टन यह 9 नवंबर को प्राइस था, तो जाए से बात है कि यह यहाँ पर बड़ा इंपार्ट आपको जो चीन में सोडाइस की कीमते हैं, उसमें देखने को मिला है, तो जो बढ़ात हुई है, घरेलू जो डुमेस्टिक कंपनिया हैं, जिसमें टाटा केमिकल, जी एस सील, डी सी डबलू लिमिटेड शामिल है, इनको आगे चलकर बड़ अगर 10% मुनाफ़ा बढ़ता है, तो सोडाइस की कीमतों में अगर 10% का इजाफा होता है, तो यहाँ पर जो मुनाफ़ा है, टाटा केमिकल करीबन 30%, जी एस सील का 32% और डी सी डबलू का करीबन 35% की ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है, तो इस इंडिकेशन बन रहे हैं और घरेलू सोडाइस कंपनियों को यहाँ फाइदे की बात है, टाटा केमिकल्स और डी सी डबलू कुछ चुनिंदा नाम है, जो आज सुर्खियों में रहने वाले हैं, धनिवाद कुशल आपका उस एक्स्क्लूजिव रसर्च को दर्शकों के सामने रखने के लिए, आई इंडियन एक्टी मार्केट चूता हुआ नजदा रहा है, और यह तेजी हमारे मानना है कि यहां से बरकरार रहनी किये, स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन तो काफी मजबूत है, और भी हमें देखने को मिल रहा है, तो स्टॉक स्पेसिफिक फोकस करने की सला होगी, स्टॉक के अजदा नविन फ्लोरिं, यह पर्टिकलर काउंटर है, जहां पर हमने कल के सेशन में काफी शानदार पूल बैग देखा था और एक ब्रेक आउट भी हमें देखने को मिल रहा है, तो नविन फ्लोरिं पर नजज़र रखने चीए, 38.60 के ओपर की उपर की ग्लोजिं डेखन को मिलाता तो यहां पर भी नज़र रखनी चाहिए इस स्पेस में से बिगज प्राइवेट सेक्टर बैंक एज़ी एफसी बैंक इस परिकलर काउंटर में काफी लंबे समय बाद हमें एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है तो एज़ी एफसी बैंक को भी नज़र रखनी चाहिए 1650 एंड 1670 तक की अपसाइट के लिए करे खरदारियों एफसी बैंक 1670 तक उपर यह स्टॉक जाता दिखाए दे रहा है निलेश जी धन्यवाद हमारे साथ जुडने के लिए और वो राय रखने के लिए रुकत एक छोटे से ब्रिक के लिए ब्रिक के बार जब लोटेंगे के मॉड़ी वाजार की रणनीती रखेंगे आपके साथ बेदाक चांद ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मोरा मचा गया निउस्टाइल वर्मोरा टाइल्स फ्लोरिंग व्यूटिफल बनाने का निउस्टाइब ये शास्त्र है विज्ञान है पुरातन का गान है ये वेदू से मिला हुआ महर्शियों का ग्यान है बंच तत्मों की सुगंध न कोई शक न कोई द्वंध पातपित कफ को जो करता है नित्य खंड खंड अशुधता का भाव भी इसको न छू सके कभी ये जीवनिय शक्ति है इसमेन अति शोक्ति है अरुवेद का ये सार है आरोक्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल है पतंजली चवन फ्राश है दाउनलोड ये अप्लिकेशन, विसित iclfincorp.com अश्पिटल मे एड्मिट हुए नहीं कि बिल का मेटर चालू और ये मेटर पहले आपके ऑफिस का हेल्थ इंशॉरंस कहतम करगा और फिर सारी सेविंग्स पर घबराओ नहीं, पॉलिसी बजार पे एक करोड का हेल्थ इंशॉरंस सिर्फ 390 पे महिने से शुरू ले लो मेरी तरह mutual funds distributor बनना चाहते हैं तो चाहिए MFD करेशुरू.com पर तो करेशुरू प्रतिपधता हूँ मैं प्रकृती हूँ, शुद्धता हूँ, मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हूँ, सतकुनों से भरा खरापन हूँ, खुदुरत का अंश लेकर जीवन दाएनी बना हूँ मैं, पतंजली हनी हूँ मैं, किसांस से तुकान तक वल्कम बैक, आप देख रहे हैं पाफ ब्रेक्फिस, आईए कि माउटी बाजार की रणनीती समझते हैं, फृत्वी फिनमार्ट के मनोश कुमार जैन हमारे साथ चोव में शामल हो चुके हैं, मनोश सर मॉनिंग बहुत स्वागत है, पहले तो कच्छे तेल पे फोकुस कर ल हमारा मानना है कि यहां पे निचलेश करोपर आज कुछ सपोर्ट जो है वो देखने को मिल सकते हैं, कच्छे तेल की कीमतों का लगातार गिराओट के पीछे मुख्यकारण जो पेक प्लस की तरफ से जो उत्वादत में कटोती की गई थी, वो मार्केट को डिसपॉइंड कर बनते हुए नजर आए हैं, लेकिन अल्रेटी मार्केट जो है वो टाइट सप्लाइड है, तो यहां पे 72 डॉलर जो है टब्लू के लिए अच्छे सपोर्ट लेवल है, आज के सत्रमयाद निचने तरफ पर सपोर्ट देखने को मिल सकते हैं, त्रेश यहां पे शॉट की सला नहीं रहेगी, शॉट की पोजिशन में एक बार मुनाफ़ा वसुली कर ले, वह इंटरडे के लिए 6020 के इस तरफ पर आज पाइंग की सला रहेगी, 5950 के स्टॉप लॉट से, लक्ष यहां पे 6200 का रख सकते हैं इंटरडे के लिए, तो खरदारी बनती है या थोड़ा वे तो यह थोड़ी एक्सटेंट हो सकती है, क्योंकि अभी हमने जितर से जो यहां पे चाइना में ग्रोथ में कटोती के अनुवान आते हुए देखे हैं, साथ ही डॉलर इंडेक्स में रिकावरी देखने को मिल रही है, तो उसका साथ कीमतों पर पढ़ता हुआ दिख रहा है तो सोने में यहां अगर 26.500 के सब ले तो पिकवाली करके चलना चाहिए, पांसट हजागाज 800 के स्टॉप लॉस से, लक्ष यहां पे इंट्रटे कीलिए एक्सट हजागाज 900, और अगर इससे दो दिन का लक्ष लेकर चलेगे तो िकाश्वार जागे चान्दी में? मेटल्स में क्या पसंद आ रहा है क्यूंकि कॉपर लोडग गया है अलिमिनियम लेड जिंक सब यहां पर हम देख रहे हैं मल्टी भी क्लोस के पास ही ट्रेट कर रहे हैं तो क्या अभी और प्रेशर जेल ला बाकी है क्या क्या रणीती अपना निये सोना चांदी सेल करके चले लेकिन जहां तक कच्छे तेल का सवाल है यहां पर कुछ खरदारी बनती और कॉपर में भी आप कुछ बाइंग की रणीती अपना सकते हैं आईए अब बढ़ते आगे FIR यानि FI investment reports के तरफ तो फॉरें ब्रोक्रेजर्स की नजर कौन-कौन से स्टॉक्स पर है अर्मान के पास है पूरी डिटेल अर्मान बताएं जी बिल्कुल कई सारी रिपोर्स आती है जिसमें सबसे पहले बजाज आटो पर रिपोर्ट है डबल डाउन ग्रेट करा है उन्होंने आउट परफॉर्म से अंडर परफॉर्म पर पर टार्गेट जो है वह बढ़ाया है 5670 से बढ़ाकर 6382 का टार्गेट करते हैं हलाकि मुझूद अब अगर आगर आप देखेंगे तो 6140 का है CLA से की ही आईशर मोटर्स पर रिपोर्ट है यहां पर भी डाउन ग्रेट करते हैं बाय से अंडर पर फॉर्म पर और टार्गेट जो है वह भी थोरा सा गटाया है 4250 से गटाकर 4129 का टार्गेट कर दिया है उ जो कि अगर आप मुझूद अबाव देखेंगे 3807 उससे काफी उपर ही है उन्हीं की TVS मोटर्स पर भी रिपोर्ट है मेंटेन रख रहे हैं सेल को टार्गेट वह उन्होंने यहां पर बढ़ाया है 1206 से बढ़ाकर 1378 का टार्गेट कर दिया है और सिटी की ही बात करें उन मेंटेन रख रहे हैं भाई को टार्गेट कट किया है थोड़ा साही कट करा है 3000 से कटा कर 2990 का कर दिया है और अंत में CT की बात करें ओंगी सी पर मेंटेन रखा है भाई को टार्गेट 230 का चलिए धन्याबाद अर्मान पूरी डिटेल के लिए इसी के साथ पार ब्रेक्पिस को में ही राप अप करते हैं लेकिन बने रहे हैं जी बिजनस के साथ प्रेक्पिस पार लेकर आएंगे ट्रेडर्स डारी जहाँ आपको मिलेंगे आज के लिए 20 दमदार ट्रेडिंग आइडियाज बेदाक चांग ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मॉरा मचा गया न्यूस्टाइल वर्मॉरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल हनी बेग ब्यूटिफल वर्मॉरा में भूलों में बसा स्वाध हूँ अर मिलावट से आजाध हूँ परिश्रम और प्रतिबधता हूँ मैं प्रकृति हूँ शुद्धता हूँ मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हूँ सतकुनों से भरा खरापन हूँ खुदृत का अंश लेकर जीवन दाएनी बना हूँ मैं पतंजली हनी हूँ मैं किसांस से तुकान तक बेदाक चांग ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मॉरा मचा गया न्यूस्टाइल देखो यार जिन्दगी का कोई भरोसा नी पता निक कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैंबली का फ्यूचर बच्चों की पढ़ाई ए खत्रें पड़ जाए तो आज ही पॉलिसी बजार से एक करोड का टम लाइफ इंशॉरेंस कराओ सिरफ पांसो पच्चीस रुपे मह मोधी सरकार की गारंटी महिलाओं के लिए धुआ मुक्त रसोई प्रधान मंत्री उज्वला योजना के तहत दस करोड ग्यास कनेक्शन हमारा संकल विक्सित भारत तुमने नौकरी छोड़ दी अब आगे क्या प्लान है अब फुल टाइम मुचल फंद इस्टीबिशिशने लिए इटा इसने में घर कैसे चलेगा पापा मेरे पास तेड़सो क्लांट्स अल्रेडी है और नए क्लांट्स मिलते रहते हैं अब नुक्री छोड़कर फुल टा करेशुरू.com पर तो करेशुरू रेतो हो रहा है एक मिनट वाव पिन लगा फिनन इलगंगा छोटी पहमें लगा चोटी पिन के लिखा केले एक Alta बड़ेती नहीं हो रहा है अजinnen अबलाई इुरू defendant गया सब्क्रार्यर कॉजनड़ी नहीं ने यु प्रम हुआ sick टाव के आ गया? यॉयक्त जूर्मोराटाइल्स छो बनाने का नीज즈 टाइय नहीं यार दातो में दर्द है तो ब्रशस नहीं करती है? रोज करती हूँ क्या ? जूट पिस्ते? मतलब यह एक सच होता है וदाने और उसका destroy प्रेश का जूट तो जिससे तु ब्रश करती है, वह है जूट पेस्ट, और तू किससे करती है? वो देख, मैं ब्रश करती हूं दंत कांती से, यह साधारन टूट पेस्ट नहीं, टूट पेस्ट है. प्रस्तुत करता, पतंजली चवन प्राश, बेश कीमती जड़ी बूटियों से बना, विश्व का सर्वश्रेष्ट चवन प्राश, प्रायोजक, पतंजली दंत कांती टूट पेस्ट, कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सच, और पतंजली केश कांती एडवांस, नए बालोगाई बा फ्यूचर साथ अंक चड़ा, तो निकाई में करीब साड़े 500 अंकों की दमदार थेजी, सुष्थ कारबार के बीच बिले जुले रहे अमिरिकी बाजार, डाव लगातार दूसरे दिन कमजोरी के साथ 80 अंक नीचे बन तो नैस्डेक 45 अंक चड़ा, कच्चा तेल लगा, तार चौते दिन गिरकर तीन हफ़ते के निचले स्तर पर 77 डॉलर के पास, सोना हलकी बड़त के साथ 62,200 रुपए के उपर, तो चांदी 75,300 रुपए के उपर बन, अमेरिका में 10 साल की बॉंड इल चार महिने के निचले स्तर पर 4.2 पसेंट के नीचे फिसली, तो डॉलर इडेक्स मजबूती इसके साथ 2 हफ़ते की उचाई पर 104 के पास पहुँचा, अमेरिका में ETF मन्जूरी की उमीद में क्रिप्टो बाजार की तेजी जारी, बिटकोईन 5 पसेंट उचल कर 20 महिने में पहली बार 44,000 डॉलर के पार, आज से RBI मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी की तीन दिन की बैठक होगी शुरू, शुक्रवार को ब्याज धरो पर आएगा फैसला, पेपर कमपनियों के लिए बड़ी खबर, दिसम्बर में 2-3 रुपए प्रती कीलो महंगे हुए राइटिंग और प्रिंटिंग पेपर, आगे भी कीमतों में 5-10 रुपए प्रती कीलो बढ़ोतरी की उमीद, जी बिजनिस की एक्स्क्लूसिफ खबर, बैंक ओफ इंडिया ने लाँच किया QIP, फ्लोर प्राइस 105 रुपए 42 पैसे, नमस्कार ट्रेडर्स जारी में स्वागत आपका, मैं हूँ आपके साथ आशीश चत्रवेदी, और नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कुशल गुपता, मिड़ वीक सेशन है और बैंक निफ्ती की वीकली एक्स्पाइरी का दिन भी आज की दिन, आज है और देखना है कि आज किस तरह से बाजार ट्रेड करते वे नज़र आते हैं, बट सबसे बढ़िया और बेहतरीन संकेत तो आशीश गिफ्ट निफ्टी से आते वे नज़र आ रहे हैं, पहली बार 21,000 के पार गिफ्ट निफ्टी अब कारोबार करते वे दिख रहा है, तो ये अपने आप में एक और नया लेवल्स आपके सामने आते वे नज़र आ रहे हैं, और इसकी एक्स्पेक्टेशन्स आपको ये भी देखना है कि यहाँ पर जो ग्लोबल क्यूज है वो आज के लिए किस तरह का सेटप बन रहा है, शौरासी पॉइंट उपर 21,000 सेटिस के पास गिफ्ट निफ्टी नज़र आ रहे हैं, डाव जोन्स पर एक बारी नज़र डाली है, तो अल्मोस्स उस्ती का मूड मौहल था, वहाँ पर ज़्यादा तेजी और गिरावट का आपको इंडिकेशन्स नहीं आते वे दिखेंगे, इनफाक्ट करिवन 0.2% तक की ही गिरावट थी है, हारा कि नैस्डेक में कल के दिन में अच्छी खरिदारी होती वी नज़र आई, एपल के शेरों में भी उच्छाल था, और अफकोर्स आपको यहाँ पर देखना है कि जो बॉंड डिल्ड है, वहाँ पर किस तरह से गिरती वी नज़र आई है, और गिरावट 10 साल की जो बॉंड डिल्ड में आई है, हो सकता है कि हमारे बाजारों को आज उससे थोड़ा से रिजाइस होते में नज़र आई, और IT काउंटर्स पर फोकल सके यहाँ पर आपको तेजी देखने को शायब मिल सकती है, अब यही देखना है कि यहाँ पर जो कच्चे तेल में लगातार गिरावट होती भी दिख रही है, उससे हमारे बाजारों को किता बड़ा फाइदा मिलता वा नज़र आएगा, बर अफकॉस हम अलरी लाइफटाइम हाई पर है और आगे भी तेजी की जो संकेत हैं वो यहाँ पर साफ दोर पर देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि FIS की तरफ से अच्छे खासी खरिदारी कल के दिद में अगेन कैश मार्केट में होती भी दिखी है, पांच हिजार क्रोड से ज़ादा की खरिदारी कैश मार्केट में आपको FIS की यहाँ पर बनती भी नज़र आई है, तो जाइस से बात है कि जो क्यूज दिख रहे हैं, कच्छे तेल में गिरावट है, FIS की खरिदारी है, वो गिफ्ट निफ्टी को और उपर ले जाने में कारगर साबित होतावा दिख रहा है, तो ओपनिंग अच्छी हो सकती है, क्लोजिंग कहां पर होगी, यह देखना और जादा इंट्रेस्टिंग रहने वाला है, आशिश, तो मुझे तो लग रहा है कि क्यूज अच्छे लग रहे है, ठीक ठाक है, अच्छी तेजी का मुमिंटम बनावा है, बड़ आप कैसे देख रहे हैं बाजार को आज के लिए, और आपकी टीम में कोई सेल है क्या आज? कुबलरी 21,000 के पार है, अपने आप में सेंटिमेंट बूस्टर है, 21,000 के पार जाना तो यहां पर भी रखेंगे नजर, शुरुआत कर लेते हैं, कैश की कैटेगरी के साथ, तो पहला स्टॉक में आपको बता देता हूँ, जहापर करनी चाही खरिदारी स्टॉक लगातार, लिस्ट में शामल रहा है, स्टॉक का नाम है, विदान फाशिंज, यानि मानियवर, यहाँ पर आपको करनी चाही खरिदारी, जरसल अगर आप देखें, तो जिस प्रकार के टेक्निकल स्टॉक्चर के बाद यह स्टॉक में लगातार, तीजी आई है, स्टॉक रुकने का नाम नहीं ले रहा है, और अभी भी शमता है कि अपना जो आल टाइम हाई है, जो की करीब 1534 रुपे के आसपास होकर आई है, तो आपकोर्स यहां पर तीजी के लिए भी तयार होता वा दिख रहा है वेदान फैशन, आपकोर्स कल के दिन में भी आपको अच्छा गासम हो आता वा नजर आया है, और शादियों का सीजन है, तो इस वज़े से भी यहां पर बड़ा फोकस, मतलब विदाउ दो-तिन निरों से मैं लगातार, आपको टायल स्टॉक्स बताते वे भी आ रहा हूं, पहले C8 बताया था, फिर Apollo Tires बताया है, कल के दिन में आप देखिया Apollo Tires में भी ऑल्मोस 2,5% तक की तेजी देखने को मिले थे, क्लोजिंग हाला की 1,5% तक की गेंस थे, बड़ अफकोर आ रहा है, बहतरीन तेजी के लिए ये भी काउंटर तयार हो रहा है, क्योंकि fundamental सभी स्टायल स्टॉक्स कंपनियों के लिए एक साथ एक फैक्टर में ही आगे चलते वे नज़र आएंगे, तो कच्छे तेल में जिस तरह की गिरावट कल के दिन में अगें 10% तक की हुई थी उसका फाइदा आज आज आपको इस काउंटर पर देखने को मिल सकता है, 365 रुपए के टागेट तेले खरदारी करनी है, साड़े 300 रुपए का रहते स्टॉक लॉस चले, कैस सिग्मेंट की तो बात हो गई है, अब आगे डेर्विटे स्पेस की कैटेगरी में आज का फ्यूचर जो हमारा है, उस पर डिसकस कर लेते हैं तो मैंने इस कैटेगरी में स्टॉक चुना है, कोरोमंडल इंटरनाशनल का और यहाँ पर इसको चुनने की सबसे बड़ी वज़ा बन रही है, फिछले पांस दिनों का चार्ट मूवमेंट अगर आप देखें, तो यहाँ पर अच्छे खासी खरिदारी धीरे धीरे, कोई अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर आती वी नज़र आ रही है, और अब आल्मूस्ट बारासो के पास कोरोमंडल इंटरनाशनल का काउंटर आपको आतावा दिख रहा है, कल भी आप देखें, समापसंट के गेंस के साथ क्लोजिंग हुई थी, तेजी का कैंडिडेट है और भी अच्छी तेजी बन सकती है, 1240 रुपे के नए टार्गेट के लिए खरदारी करिए 1150 रुपे के स्टॉक लॉज के साथ, फ्यूचर के आतार पर स्टॉक मैंने चुना है, जहाँ पर रखने चाही नज़र वो है, SRF टेक्निकल स्टॉक्चर काफी शानदा नज़र बार है, अब दरसल चार का स्टॉक्चर देखेंगे, तो 2170 रुपे के आसपा स्टॉक ने तीन से चार बार इसको टेस्ट किया है, कोशिश कर रहा है कि ट्रिपल बॉटम नज़र आ जाए, लेकिन ट्रिपल बॉटम नहीं है, काफी बार तीन सार बार जो है, इस तर को यहा पर आपको खरिदारी करनी चाहिए, पचीस सो रुपे के टागेट के लिए, और स्टॉप लोस आपको लगाना 2440 रुपे का तेजी आप पर काफी बढ़ी है, देखने को बली कि ऐसारे फ्यूचर करनी है, आपको खरिदारी बढ़ते हमारी अगली काट डेकरी कि और जो कि आज जो मूब है, इसका एक कनफर्मेशन भी देखने को मिला है, आज बिजार का मूड मौल काफी बढ़ी है, नाजड़ा कुचर्स भी ठीक टागी है, गिर्टने फटी चुरासी अंग को पर है, तो यहां पर आ सकती है, तीजी, तागेट काफी अच्छे हैं, 200 रुपे त टागेट के लिए खरदारी करिए, डाए रुपे का आपको रखना है, स्टॉप लोस, अब तर्क बता देता हूँ, अगर आप पिछली एक महिने का चार्ट सुकर देखेंगे, तो 144 रुपे के लेवल से अच्छे का से एक्मिलेशन होते हुए, अब 156 रुपे के आज़ प को बता दिये हैं, स्टॉक्स और उनके लेवल्स के साथ, पर आगे और बे कैटिकरीज लेकर आएंगे, लेकिन उसके पहले लेना होगा हमें एक चोटा सा ब्रेक। नीज ताल वर्मुराटाइल्स, फ्लोरिंग ब्यूडफुल बनाने का नीज स्टाल अयुड़ेद का ये सार है, आरोक्य का प्रकाश है, ये दिव्य है, अमूल्य है, पतनजली चवन्फाश है बेदाक चान, ब्यूटिफुल फ्लोरिंग्ड़ वर्मौरा, मचा गया सबका अपने पक्के घर का सपना होगा पूरा चार करोड पक्के घरों का निर्मान हमारा संकर विक्सित भार करेंगे छाई ए तू क्रिज़ करोंगी चारिगी अप्लेटार में घर नू है करोन दिस्टिबूटर एंध्ग कुछ किन एंप्ल लिमिटेट को शुरुवार की सालों में जितनी मेहनत करूगी जितने कस्टमर्स बनाऊंगी इतना ही फ्यूचर मेरा भला होगा आप धी मेरी तरह mutual fund distributor बन सकते हैं जानिये कैसे mfd करें शुरू.com पर तो करें शुरू मोधी सरकार की गैरंटी सस्ती दवाई अच्छी दवाई कम से कम 75 प्रतिशत डिस्काउं अब तक जरूरत मंदों के 23,000 करोड रुपे बचे हमारा संकल्ब विकसित भारत इंशुरेंस कोई ROI नहीं है, MF, ER चेक कर हाई होगा, क्या है? आप BP चेक कीजिए, हाई होगा, हाई BP से CKD हो सकता है और उसके ट्रीटमेंट से आपका टोटल लाइफ सेविंग्स खतम स्रेश्ट भारत की अप्रतिम विकास यात्रा में देश का मान बढ़ाता आदर्श राज्य उत्तराखंट आज अपने स्वर्निम दशक के दौर से देश दुनिया को रूबरू करा रहा है और अपनी सफल और द्योगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है आज अपार संभावनाव से भरे इंवेस्टमेंट सेक्टर्स में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है राज्य में 2000 से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में सुथार और उद्योगों के लिए अनुकूल विक्सित एकोसिस्टम से 27 से ज्यादा फोकस नीतिया 200 से अधिक निवेश योग ये परियोजनाव और 6000 एकर से अधिक सरकारी लैंड बैंक के साथ उत्तरा खंड आज अपने निवेशकों के लिए सफलताओं भरा भविश्य सुनिश्चित कर रहा है आए जुरिये ग्लोबल इंवेस्टर सामिट 2020 के साथ और दीजी अपनी आठिक उन्नती को उड़ान मोदी सरकार की गारंटी हर घर पहुँचेगा नल सी जल अब तक साड़े तेरा करोड से अधिक नल कनेक्शन हमारा संकल विक्सित भारत अश्य दोश्वर्मा, Mutual Funds Distribute अरे सर जी, Mutual Funds वाले खुद ही कहते रहते हैं डिरेक्ट इंवेस्मेंट कर लो सारे डिरेक्ट इंवेस्मेंट करेंगे तो आपको कोन पुछेगा हम यहां क्यों बैठे हैं गट्टी सिखने के लिए सर जी, Mutual Funds का भी सेम फंडा है शुरुवात में किसी ना किसी को तो Mutual Funds की सारी जानकरी देनी होगी ना मैंने भी शुरुवात करनी आप भी मेरे तरह Mutual Funds Distributor बन सकते हैं जान ये कैसे MFD करेशुरू.com पर तो करेशुरू पहाड़ों पर जो देगा हर दुश्मन को धंड ऐसा है भारत का प्रचंड मेकिन इंडिया अभ्यान की मिसा डिजाइन और इंटिग्रेशन में स्वधेशी की पहचान युद्ध भूमी में अभेध है जिसका पाफ सीमा पर देता जो दुश्मन को धंड नाम है उसका प्रचंड थल सेना को मिले विच्चानवे और वायू सेना को मिले ये 65 हेलिकॉप्टर 500 किलो तक ता वजन उठा सकते हैं 21,000 फिट की उचाई तक उडान भरने में सक्षम है एंटि रेजोनेंस आइसोलेशन सिस्टम और हिंजलेस में डोटर इस घातक हत्यार को दुश्मन की नजर से बचाते हैं 70 MMP मेस्टर और हेलिना मिसाइल्स इसकी ताकत को अभेद बनाती है M621 कैनन एक मिनिट में 800 गोलियां पायर कर दुश्मन को धेर कर सकती है ये प्रचंड है सामर्थय, ताकत और शक्ति का प्रतीख है नया भारत, नई उडा हॉस्पिटल में एडमिट हुए नहीं कि बिल का मीटर चालू और ये मीटर पहले आपके ऑफिस का हेल्थ इंशॉरंस खतम करेगा और फिर सारी सेविंग्स पर घबराओ नहीं पॉलिसी बजार पे एक करोड का हेल्थ इंशॉरंस सिर्फ तीन सो नब्यर पे महिने से शुरू लेलो स्रेश्ट भारत की अप्रतिम विकास यात्रा में देश का मान बढ़ाता आदर्श राज्य उत्तराखंड आज अपने स्वर्निम दशक के दौर से देश दुनिया को रूबरू करा रहा है और अपनी सफल और द्योगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है निवेशकों के पसंदीदा इंवेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में उत्तराखंड आज अपार संभावनाव से भरे इंवेस्टमेंट सेक्टर्स में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है राज्य में 2000 से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में सुथार और उत्योगों के लिए अनुकूल विक्सित इकोसिस्टम से 27 से ज्यादा फोकस नीतिया 200 से अधिक निवेश योगिये परियोजनाव और 6000 एकर से अधिक सरकारी लैंड बैंक के साथ उत्तरा खंड आज अपने निवेशकों के लिए सफलताओं भरा भविश्य सुनिश्चित कर रहा है आए जुरिये Global Investors Summit 2020 के साथ और दीजिये अपनी आथिक उन्नती को उड़ान ये सारे है आरोग्य का प्रकाश है ये धिक्वियै है अमूल्य है बतंजली चबनः खाश है जली ब्रेक के बाद आपका स्वागत है बढ़ते हमारी अगली कर्टेगरी जो के टेखनो पे कुछल बताई आए बिल्कुल आशीज तो टेक्निकल चार्ट के अदार पर मुझे आईटी स्पेस काफी पिसंद आ रहा है आज के दिन में बिल्डा सॉफ्ट ये काउंटर है जहां पर आपको नज़्यर रखनी है इन फैक्ट कल के दिन में इसका चार्ट नोटस कर रहा था तो 12 बिजे तक तो गिरावट का ही ट्रेट बनावा था पर उसके बाद 625-626 रुपई के लेवल से जो उसके बाद अपमूव बना है मुझे लग रहा है कि आज ये तेजी और अच्छी बन सकती है 639 का हाई बनाया था कल के दिन में 637 रुपई के आसपास की क्लोजिंग रही है खरिदारी करकर चलिए चार्ट स्रक्चर बहतरीन हो सकता है 658 रुपई के टागेट के लिए खरिदारी करनी है बॉर्ड दिल में गिरावट का फाइदा इसको भी मिलेगा 663 रुपई का रखना है आपको स्टॉप लॉस स्टॉप के दुरान काफी बार डिसकस कि कभी भी स्टॉप कोई भी अगर आल टाइम हाई ब्रेक आउट देता है अच्छे पैटन और कंसॉलिडेशन के बाद तो उन स्टॉप में बड़ी तेजी आपको देखने को मिलते है तो वर्दमान स्टॉप यहां पर आप फोकस करके चल सकते हैं अच्छी खासी तेजी देखने को मिल सकते है टागेट मेरे तरफ से है 255 रुपे के और 224 रुपे का आपको पास का स्टॉप पसंद है ब्लू टार्ट यहां पर आपको करनी चाहिए खरीदारी और थोड़ा सा लंबा समय का ऐसा नहीं कि आज पता है तो आपते बरकेंदर गेंज आ जा जाएंगे या फिर आप इंट्राडे मोमेंटम को चेस करें स्टॉप ट्रेडिंग के लिए आज का नह का बढ़िया रिटर्ण यहां पर देखने को मिलेंगे जो टागेट मेरी तरफ से निकल कर आ रहे हैं वह आठ हजार रुपे के देखने को मिल रहे हैं अब तरक आपको बताता हूं एक तो दिग्ज़ पैरेंटेज है डीचल कंपनी के प्रमोटर साथ में अगर आप देखे जो टागेट से आपको ब्लू डाट में नज़र आएंगे चलिए तो ब्लू डाट में कन्विक्शन बढ़ता हूं नज़र आ रहे हैं अगर आप देखेंगे तो 35 रुपे एक तरह से लग रहा है कि बॉटम लेवल्स बनते वे नज़र आ रहे हैं इसके और अब आप देख के लिए अगर आपको निवेश करना है तो बहुत ही बहतरीन प्राइस है आपको याद है इसके पहले जब इसके तो प्रिविस दो बाइबैक हुए थे एक तो 45 रुपे के भाव पर किया था और उसके बाद 4150 रुपे के आसपास भी इन्होंने ये बाइबैक करते वे नज़र आये थे अब ही आप देखे तो उस परस्पेक्टिव से जो प्राइस बाइबाक का इन्होंने अनूंस किया था उसकी परस्पेक्टिव से तो अफकोर्स काफी रीजनिबली प्राइजड है और लंबी अ सॉफ्वेस बना रही है तो जो नया ग्रोट ट्रिगर है वो सभी आईटी कंपने के लिए बनते वे नज़र आ रहा है और उसमें हो सकता है कि जो बाजार की लीडिंग कंपनिया है वो बड़े रूप में जो पॉस्टिविटी है उसको फैक्टरिन करते वे नज़र आये त साल में TCS आपको दमदार रिटरंस दिखा सकता है तो यहां पर खड़दारी करने की राय है चलिए यह तो हो गई है फंडा पिक की बात आगे बढ़ते हैं अपने निवेश की कैटेगरी तरफ और इंवेस्मेंट की परस्पेक्टिव से एक हाई डिविडिंट टील स्टॉ पावर ग्रिट यह स्टॉक मैंने चुना है तो पावर सेक्टर की दिगज कंपनी है इन फाक्ट आप इसके लिए स्पेसिविगली रिटर्न और इक्विटी भी देखेंगे तो 19-20% की आसपास की आरोई भी है कंपनी की और डिविडिंट टील की जो मैं बात करा था पांच की ये लार्जेस्ट इलेक्ट्रिक पावर ट्रांसमिशन कंपनी है और सरकारी कंपनी है और आगे के लिए इसके लिए जो फाक्टिस बन रहे हैं वो भी बड़े रूप में आपको फाइदा पहुंचा सकते हैं तो डिविडिंट डिल की परस्प्रक्टिव से फंडमेंटल क्यूज अच्छे है उस चीज़ को ध्यान में रखते वे अगले एक साल में 265 रुपे की टागेट के हिसाब से पावर ग्रिड में करकर चलिए खरिदारी दो सो पैसे तक के टागेट यहां पर आपको देखने को बन सकते हैं पार ग्रिड अंडिस्क्यूटड यहां पर आपको करने चाहिए खरिदारी निवेश के लाएज से मुझे भी पसंद है एक सरकारी कंपनी स्टॉक का नाम है सेल यानि स्टेल लिटार्टी ऑफ इंडिया स्टॉक का अगर आप देखें तो टेकनिकल तोर पर काफी बढ़िया लग रहा है और स्टील स्टॉक्स में खास अक्शन रखेगा क्योंकि कमपेडिटिवली आप देखें अभी तक इन में इतना बड़ा मूब नी है टाटल स्टील भी अच्छा लग रहा है सेल बी सब्सक्राइब तो आगे अच्छा असर देखने को मुलेगा बारा मैंने का समय दीजे डिविडेंट भी अच्छा कासा देती 115 तक के जो टागेट से आपको देखने को मुलेंगे समय थोड़ा सा जाधत देना पड़ सकता है लेकिन फिलाल अगर आप देकर बहुती सब्सक्राइब तो इसका एक इंपाक्ट देखने को मुलेगा हलाकि खबर इतनी दमदार नहीं जितना दमदार है इसका टेक्निकल पाटन तो इसके उपर बैट करते हुए 285 रुपे का ठागेट स्टॉपलस लगाना है 297 रुपे का चलिए तो खबरों के लिए आज से एन पर आपको गिरावट हो सकती है 507 रुपे के टागेट के लिए विकवाली करिए 530 रुपे का आपको हायर साइट पर रखना होगा स्टॉप लॉस तो चलिए खबरों के लिए हाट से भी जो स्टॉक से वो भी आमने आपको बता दिया है पर आखरी कैटिगरी माई चोइस क अभी वाकिये ले कराएंगे देखके बाद को न छू सके कभी ये जीवनिय शक्ति है इस मेन अती शोक्ति है अरोग्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल्य है पतंजली चवन्थाश है करोड़ लोगों को मिल रहा है मुफ्त राशन हमारा संकल वेकसित भाद ICL FinCorp announces public issue of secured NCD double your investments in just 68 months and earn high returns to view the prospectus and download the application visit iclfincop.com ये ले चवन्थाश है मैं बूंद बूंद में दिखने वाली चतन हूँ सदकुनों से भरा खरापन हूँ खुदुरत का अंच लेकर जीवन दाइनी बना हूँ मैं पतंजली हनी हूँ मैं किसांस से दुकान तक चली ब्रेक के बाद आपका स्वागत है बढ़ते हमारी आखरी काटेगरी आने माई चोईस की तरफ और यहां पर जो पहला स्टॉक है मिरे रिस्ट में वो है सोना विल्डेवलू प्रेसिशन्स यहां पर आपको करनी चाहिए खरिदारी तो टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स दोनों तौर पर भरोसा 600 रुपे का टागेट है स्टॉक प्लस लगाएंगे 570 रुपे का अच्छी स्टेंट और मैमानों कि देर सवेर स्टॉक में रिटर्न्स आपके बन जाएंगे अगला स्टॉक में रिस्ट में जहां पर भी अगर आप देखे तो टेक्निकल्स काफी शांदार है ज्यादा डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा हूं लेकिन कॉन्फिदेंस है कि यहां पर तीजी आपको देखने को बली कि स्टॉक का नाम है स्टॉक से जुड़े हुए जो स्टॉक से इनमें भी खास बस आपको देखने को मुल रहा है तो राउंड फिगर याद करने में आसानी होगी इन्होंने रेटिंग को डाउंडेट किया और साथ में जो टागेट है वो 4252 से गटा कर 4129 कर दिया है स्टॉक में हाली में अगर आप देखे तो रन अप भी काफी बढ़िया देखने को बना तो बिक्वाली करेंगे 4100 रुपे के लक्ष के लिए उस्टॉप लस लगाएंगे 4145 कर चले मेरी तरफ से माइचिस कैटेगरी में सभी के कॉल्स खरिदारी के हैं सबसे पहला कॉल है DCW लिमिटेड पर और जो घरेलो सोडा एश कंप्रिया हैं को आगे चलकर बड़ा फाइदा हो सकता है क्योंकि चीन में जो सोडा एश के कीमते हैं उसमें लगातार तेजी आपको देखने को मिली है और इसी वज़े से मुझे लग रहा है कि यहां पर अच्छी घाजी तेजी हो सकती है इनफाक 9 अवंबर से अब तक लगभग 42% का आपको उच्छाल वहां पर जो सोडा एश की कीमते हैं उसमें आती भी नजर आई हैं तो यहां पर खरदारी करकर चलिए 55 रुपए के टारगेट के लिए 51 रुपए का आपको रखना है stop loss दूसरा call है star paper पर अभी सुभाई हमने आपको exclusive ख़बर के जरीए बताया है कि जो writing और printing पेपर की कीमते हैं वो बढ़ती भी नजर आई हैं इस वज़े से खरदारी करकर चलिए 232 रुपए के टारगेट के लिए 221 रुपए का रखे stop loss और आखरी call है Indian hotels पर तो पिछले एक महिने का चार्ट देखेंगे तो 395 रुपए के लेवल से धीरी धीरे बढ़ते हुए 435 रुपए के लेवल्स पर आचुका है और शादियों का जो सीजन है वो अपने पीक पर है और मुझे लग रहा है कि इस मुझे से भी Indian hotels से यहाँ पर खरदारी करकर चलिए तो fundamental क्यूज भी इनके लिए अच्छे है चार्ट स्टेक्चर भी मजबूट है 4.500 रुपए का टार्गिट बना है यह 430 रुपए का रिखिये स्टॉक लॉस तो चलिए जो 20 स्टॉक्स हैं इनकी फोकस लिस्ट होगे यह त्यार और अगर आपने कोई भी स्टॉक या कोई भी लेवल मिस कर दिया है तो पहले जल्दी से देखे रीकाप कैश का स्टॉक एम रिस्ट में मानिवर यानि विदान्थ फैशन करेंगे खरीदारी सर्फ के फ्यूचर्ज में नौकरी में खरीदेंगे कॉल आप्शन और टेक्निकली पसंदार है वर्दमान स्पेशल स्टील्स फंडामेंटली थोड़ा सा समय देकर खरीदारी करनी है ब्लू डार्ट में निवेश के लाज से खरीदेंगे सेल एन आरबी बेरिंग्स में खबरों का सर्फ देखने को में लिगा सोना बील डिबलू होम फर्स फरनांस टेक्निकल जे काफी बढ़िया और आईशर मोटर्स पर हो गए हैं दस टॉक में मेरा कन्विक्शन सब्सादा एक वर्दमान स्पेशल सीज टेकनिकल स्ट्रक्चर काफी शांदार है दो सु पच्पन रुपे के टागेट के लिए खरीदारी करनी है कच्छे तेल में लगातार गिरावत का फायदा इस टॉक को भी मिलेगा साथ फ्यूचर में कौरोमंडल इंटरनाशनल पसंदा आ रहा है ऑप्शन के टेकर में फ्रेडरल बैंक बहुती बहुतरीन चार्ट सेक्चर पिछले एक महीने बना है आज भी खरेदारी करकर चलिए बिल्डा सॉफ्ट यह बढ़िया लग रहा है इनफाक्ट आईटी स्पेस से TCS भी अच्छा लग रहा है आज ओवरॉल आईटी स्पेस का दिन भी हो सकता है जिस तरह से मॉन्डीलों में गिरावट आई है निवेश के लिया आज से पावर गिंड लंबी अवदी के लिए खरदारी करकर चलिए खबरों के लिया आज से हिंडाल को पर दबाव रह सकता है अलकोवा में जो गिरावट हुई है वो हो सकता है कि इस पर भी असर डालती हुए नज़रा है और माई चोस कैटिकरी में DCW स्टार पेपर और साथी इंडियन होटल में करकर चलनी है आपको खरदारी और इन सब में आज के लिए बेस्ट पिक बन रहा है बाजार का दिग होगा क्योंकि गिफ निफ्टी 21,000 के पार अब जाता हुआ दिख रहा है तो अच्छी ओपनिंग की हम एक्सपेक्टेशन है बट उसके बाद कैसे टेट करना है समझना बहर जरूरी है समझने के लिए सीरे चलते है शेरवजा लाइब में आनल सर और दीप के पास दीप हमा हमारे बाजारों की चाल पर है फोकस आई करते हैं शुरूरा शेर बाजार लाइब की हैडलाइन्स के साथ झाल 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 गिफ्ट निफ्टी 85 अंकों की तेजी के साथ पहली बार 21,000 के पार निकला डाव फ्यूचर 70 अंक उपर निके में 4500 अंकों का बड़ा उच्छाल सुस्त कारोबार के बीच मिले जुले रहे अमेरिकी बाजार डाव लगातार दूसरे दिन कमजोरी के साथ 80 अंक नीचे हुआ बंद नाजडैक 45 अंक चड़ा कच्छा तेल लगातार चौथे दिन गिरकर पांच महीने के निसले सरपर 77 डॉलर तक फिसला सोना हलकी बड़त के साथ 62,200 रुपए और चांदी 75,300 रुपए के उपर अमेरिका में दस साल की बॉंड येल चार महीने के निसले सरपर सवाद 4 परसेंट के नीचे डॉलर इंडेक्स मजबूती के साथ 2 हफ़ते की उचाई पर 104 के पास अमेरिका में ETF मनजूरी की उम्मीद में क्रिप्टो बाजार की तेजी जारी बिटकोईन 5% उचल कर 20 महीने में पहली बार 44,000 डॉलर के पास आज से RBI मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी की तीन दिन की बैठक होगी शुरू शुकरवार को ब्याज़रों पर आएगा फैसला पेपर कंपनियों के लिए बड़ी खबर दिसंबर में 2-3 रुपे प्रतिकिलो महेंगे हुए राइटिंग और प्रिंटिंग पेपर आगे भी कीमतों में 5-10 रुपे प्रतिकिलो बड़ोतरी की उम्मीद जी बिजनस की एक्स्लूसिव खबर बैंक ओफ इंडिया ने लॉंच किया QIP फ्लोट राइज 105 रुपे 42 पैसे और वित्तमंत्री निर्मला सीता रवन लगातार पांचवे साल दुनिया की सबसे पावरफुल महिलाओं में शामिल इस साल Forbes की Most Powerful Women लिस्ट में मिला 32 स्थान प्रस्तुत करता पतंजली चवन प्राश बेश कीमती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्वश्रेष्ट चवन प्राश प्रायोजक पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सर्च और पतंजली केशकांती एडवांस नए बालोगाई बालों को जड़नेवा असमे सफेध होने से बचाए हफते के तीसे दिन लगातार भारती बाजारों में नए रिकॉर्ड बराने के लिए हैं तैयार और आज फिर से दमदार शुरात के पूरे हैं आसार एफाइस की लोट टेवी खरीदारी और साथी ग्लोबल मार्क केस की मजबूती के चलते गैप अप आपनिंग के बाद की स्ट्रेजी पर रहेगा खास फोकस वागत है आप सबका शेर बजार लाइब में नमसकार मैं हूँ अनिल सिर्भी और नमसकार मैं हूँ दिपांशु आप बनने के संकित साफ दिख रहे है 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 छप्रिक सब्सक्रा पसंदार लोगों को चाहि विदान सावा चनाओ के हटरी को हो चाहिए पिर आज हैतरिक वाला दिन निफ्क for ने हईए बनाने का हो तो इसलिए आज हमने स्लुभ पर इक स्वाल भी कुछ कि आज Bank Nifty की weekly expiry क्या आपको लगता है कि weekly expiry के दिन Bank Nifty नए हाई बनाएगा, Nifty का तो बहुत नजदिक है, Bank Nifty जरूर सवा 200 points दूर है अपने हाई से और साथ ही यह भी बता यह आपको क्या लगता है कि Bank Nifty की expiry का होगी विल्कुल, Nifty हाई की हैर्ट्रीक आमतोर पर है वॉल्ड किया जाने को माना जाता है लेकिन यह हैर्ट्रीक अलग तरह की है तेजी वाली है, खुश्यों वाली है है तो लगातार 30 दिन हाई बनेगा यह लेकिन बनेगा यह यह आपको बताना है हम भी आपको बताएंगे लेकिन तब तक आईए पहले आज के बड़े ट्रिगर्स देख लेते हैं कि किस तरह के ट्रिगर्स आज बनते वे दिख रहे हैं दाउ असी पोइंट नीचे कमजोर बंध हुआ है उम्मीद के मताबिक नेस्टेक में रही अच्छी रीकवरी 45 अंकों की तेजी अमेरिका में दस साल की बॉंड इल चार दश्मलाव दो प्रतिश्यक की नीचे आती वी दिखी चार महिनों के निचले स्ट्रों पर यह 2400 के ड salud winding day je cash market में करना चाता है जब तक cash market में अब को सीिल करना चाता है जब में किसी बड़े मंदिर में जाते हैं दरशन करने के लिए ऑसे बार किले बार में को था यह है है यह वेसे दर्शन है एक बार अभी कर लिजे बाद में स्क्रीन पर भी करने का मिलेगा मौका मिलेगा मौका बिलकुल से और हमारी तो मंडे को ही जब बात हुई थी जब इलेक्शन रिजल्स के बाद लग रहा था बड़े गया पप होने वाले थीन सो पॉइंट से जाद के गया पप हो तब भी आपने का था इसी महीने 21,000 असी का जो हमारा तीसरा और फाइनल बुल मार्केट टारगेट था वो आपको आतो है लग रहा है लग रहा है कि वहां से इसी दिन शायद यह पॉसिबिलिटी हो गिफ निफ्टी को देखते हुए एक बार पहले देख लेते हैं 21,000 पर अनल जी से क्या बात चल लुई मेरा बुल रन का तीसरा टारगेट 14,000 के निफ्टी पर हमने कहा था 21,000 के लिए तयार है यह बड़ी बात नहीं है 21,000 के दरश्वन आपको निकले तयार हो जाए यह पैसे और पानी की ताकत है पैसा भी पानी की तरह ही आता है और ऐसे बहावल आता है कि आप देखते रह जाए जाएंगे ऐसे बहाए तो यह सुनामी वाली तेजी है यह ऐसी बाहर वाली तेजी है इसी महीने आ जाएगा अब तो लग रहा है इसी हफते आ जाएगा शाद इसी दिन भी आते हो दिखे के सब्सक्राइब बड़ी बात नहीं पर फिर मैं यह ही कोंगा एक बात में करता हूं कि हम क्रिकेट में नहीं है मार्केट में यह क्रिकेट और बाजार में समानता है बहुत है लेकिन एक बड़ी समानता है बड़ा फर्क है और वह है कि क्रिकेट में 99 पर सेंचुरी नहीं होती लेकिन यह आपर हम 99 बढ़ते तो हम यह बनता है 100 बढ़ता है इतना फर की ऐसे दर्शिक भी होते हैं जो Mr. Perfectionist की तरह पिन पॉइंट करते हैं, Sir आपने तो बोला था 21,000 ये तो 20,980 से ही गुम गया, आपका तो टार्गेट ही हासिल भी हुआ, तो ऐसे दर्शिकों को भी मैं कहा दूँ, जी हाँ, आपकी satisfaction के लिए 21,000 भी दिख जाएगा, परिशा पूरी समभाना है कि तेजी की हेट्रिक बाजार आज फिर से लगा, Nifty पर तो लगना ही लगना है, कोई सवाल ही निये, Bank Nifty 230 दूर है जहां पर आप बंद हुएं वहां से, Life High कल हमने 47230 का बनाया है, तो पूरी समभाना है कि Bank Nifty भी हाई बना देगा, कोई बड़ी दिक्कत की बात नी तो जो सवाल मैंने पूछा उसका जवाब मेरी तरफ से ही है, जी हां, Life Time High की हेट्रिक आज बनेगी है, बड़ा सवाल दूसरा ये कि आज Bank Nifty की weekly expiry का होंगी, उसका जवाब मैं आपका इंतजार करो, जना लिखके मुझे मुझे जल्दी से बेजी, लेकिन overall वा ग्लोबल सपोर्ट है, ग्लोबल के साथ आपको FIS का सपोर्ट है, FIS के साथ काफिया तक Local Funds का भी सपोर्ट है, और सबसे बड़ा सपोर्ट हिंदुस्तान के अपने इंवेस्टर्स का है, हमारे रिटेल कम एचे नहीं, दोनों तरह के इंवेस्टर्स बहर के पैसा लगा रह है, कम से कम यह सोच के तो लगा है, अगर हम बेचेंगे भी, तो चुनाओ के नस्दिक जाके बेचेंगे अभी नहीं, अगर यहां से चुनाओ तक 10%, 15% की निफ्टी में तेजी होगी, जो 10% का टार्गेट हम लेकर चल रहे हैं, कि हमारे इसाब से 10% की तेजी बननी है, 20,000 से 22,000, 22,500 के आसपास तो आप चुनाओ तक पहुँचे, तो वहां सोचेंगे प्रोफिट बुक करने का, लेकिन आपके पास 6 महीने में अगर 10% निफ्टी है, स्टॉक्स क्या हो सकते हैं, इमार्चे, तो इस लिहाद से आएगी प्रोफिट बुक की तो वहां पर नीचे चलता रहेगा, दिन के दोरान मौके मिलते हैं, कभी एक आद दिन रोज gap up opening नहीं होगे, किसी दिन gap down opening भी हो सकते हैं, लेकिन दिमाग clear रखिए, तेजी करने है, तेजी करने है, दिमाग clear रखिए, डिपर खरीदना है, दिमाग clear रखिए, कि अभी पहले support level पर अभी भी यह कहूंगा, कि तेजी करके पैसा बनाना इस market में आसान है, short करके बनाना थोड़ा मुश्किल, तेजी करके ज्यादा बन सकता है, short करके थोड़ा कम, F&O stocks में बन सकता है, लेकिन cash stocks में उससे भी ज्यादा बन सकता है, बन रहा है, so I think अच्छी stories देखिए, अच् के साथ, जिसमें दो रन पे तीन विकेट होगे थे लोल कप में, first match अगर कोई team में ऐसी हो, मतलब ऐसे मैदान से छोड़ के तो क्या हैगी, इज़त का सवाल है, वहीं सोच ले, हम तो हार गए, Australia, दो रन पे तीन विकेट, अब क्या जीते हैं, चोड़ना खतम, अरे भई, पूरे पचास और डटे रहोगे, खेलते रहोगे, तो जीतने के चांस है, आप मेदान चोड़के भागे, बेच के निकल जाओगे, कमा होगे किसे, और बेचना भी क्यों है, इसलिए नहीं कि बेचने का लोजिक देख लोगगा, बहुत बढ़ गया, इसलिए बेचूँग लेकिन सिर्फ इसलिए कि आपको उपरवाले ने जल्दी पैसा दे दिया, ज्यादा पैसा दे दिया, इसलिए बेच दे, ये लोजिक की गलत है, कई बार इसका बदला लेगा उपरवाला आपसे, बहुत लंबे समय तक पैसा नहीं बना के देगा, तब क्या करोगे, तब य करता हूं, इंकम कमाने का टाइम नहीं है, वेल्थ बनाने का टाइम नहीं है, इंकम कमाने का टाइम नहीं है, वेल्थ बनाने का टाइम, लाइन को गोड़ गोड़ के याद करो, बड़ा पैसा बनाना है, इंडिया की इस तेजी का इस टाइम का आपको फायदा उठाना है, नहीं तो फिर वो प्रदा चला कि सारे पैसे एफाइज वाली बना के ले गया अभी तक तो अपने खुश हो रहे रहे आए लाइफाई पे अब लेने अपकी बार स्मार्ट भी हो सकते हैं भाई साब थोड़ा ध्यान रखने वाली बात करें इस पर एक सवाल भी बनता है तेजी है बढ़िया तेजी है आपने तो इस पूरी तेजी में मार्ट से आप कहरें मुनाफ़ा तब बुक करें जब सेंस में करें पूरा प्रॉफिट कमाना है पोजिशन समाल के रखने है डिप पर घब बढ़ाना नहीं है बट लोग फिर भी कभी चिंटेत हो जाते हैं कि कब समझे की चलिए बहुत जादा यूफोरिया हो गया है बहुत जारी तेजी हो गई या कब पोजिशन सो क्या करें जिनको सोच रहा है यूफोरिया हो उनके लिए तो हुग गया अच्छा आप शनाव स्कूर्ण आप यूफोरिया हूचते है तो ही जिनको सब्सक्राब बहुत परिया अरप crazते है पांसा हे चाइजज़ताए जार होता है नो डाउट देखो ये मार्केटरसा है बिल्कुल वैसा है कि जो बंद गड़ी की तरह है, बंद गड़ी में क्या होता है, अगर किसी समझो दस मिच के दस मिट पर गड़ी बंद हो गई, तो भी दिन में दो बार तो सही समय बताएगी, एक सुबह और रात वाला, बंद जाजार और बावन हजार होके फिर वापस सेता लिजारा आप बोले देखो, मैं कहता था ना मंदी होगी, तो तो हो सकता है, सही तो आप कभी तो पढ़ी सकते है, एक ही राय बनाए रखे हमेशा, तो कभी तो सही पढ़ेंगे, लेकिन कहां और किस वक्तो मेरा पॉइंट यूफोरिया सोचने वालों का तो कोई हिलाज नहीं है, लेकिन अगर यूफोरिया सोच के आप बेज देते तो आप मार्च, अपरिल से लेके नुवंबर, दिसमबर तक नहीं कमा पता है, फिर भी जिनका शोट टम व्यू है, मैं इन्वेस्टर की बात कर चुका हूँ, 50, 21,000 के आसपास आपको प्रॉफिट बुक करना है, ठीक है, आपका शोट टम व्यू है तो, 21,000 के आसपास, अब आप पहुचेगे, अचानक क्या हो आनिए, क्योंकि आपने पूछा, क्योंकि आपने कहा कि शोट टम के लिया से, तो 20,000 से 21,000 के नॉन स्टॉप 1000 आतर होगे, 21,000 के आसपास डेटा बन गए है, तो एक बार वहाँ 21,000, 21,000 अची जो हमारा टार्गेट है, वहाँ पर हलकी फलकी मुनाफ़ाँ सुए, मैं फिर कर रहा हूँ, प्रॉफिट बुकिंग, दबा के शोट करने की बात नहीं कर रहा है, प्रॉफिट बुकिंग की या मार्केट कमजोर होगा, या बढ़ना रुकेगा, या बढ़ने की स्पीड कम होगी, यह कर पता चलेगा, यह दूसरा बड़ा साल, इसका भी जवाब मैंने आज आज आपके लिए त्यार कर दिया, पॉइंट नमबर वन, निफ्टी, अगर 20, 450 के निचे ट्रेड करना श को कमजोरी फील ही नहीं करने है, मन में, शरीर में और पोर्टफुल्य में कमजोरी का विचार आने ही नीचे है, बहुत साफ कर रहा हूँ, जब तक 20, 650 के निचे ट्रेड करना शुरू ना करें, तब तक कमजोर हैं ही नहीं, कोई भी बोल दे, अब देखो, 1200, 1500 पॉइंट क जब तक 45, 400 के नीचे ट्रेड करना शुरू ना करें, डिसाइजिवली, निन्ना एक रूप से, तब तक आपके लिए शोट टम टॉप बनने का संक्यानी है, और यह एक और चीज़ बता दो नीप, यह शोट टम टॉप बनने का संक्यानी है, हर रोज मूँ होता दिखेंगे समझो, आज नया हाई बनाया, आज नहीं हाई बनाया कि बाद में कल फिर से आपको देंगा, आज के लिए अभी इस वक्त आपको यह दो लिए जिन लोगों को अगर यह जानने में इंटरेस्ट है, कि मैं कहां सोचूँ, फोर एक्जामपल, कल आपने 47, 230 का हाई बना है, ब जब तक 20,650 के नीचे ट्रेड नहीं करेगा, यानि कि यहां से करीमें-करीमें 200 पॉइंट तब तक कम जोनी है, यह ज्यानने में रखे, यह उन लोगों के लिए एकेडिमिक परपस से आपको लेवल दे दिये, ताकि अगर आपको सोचना ही है, कहां से हलका होना है, क्या है तो यह आपके लिए लेवल से, तो अगर थोड़ा अगर आपको मुनाफ़ा वसुली करनी है, पोजिशन हलकी करनी है, चाहे तो, यह लेवल आने के बाद जो आपने हाई बना दिये, वो आपकी शॉर्ट टम के टॉप हो गया, उसको पार करने के लिए थोड़ा टाइम थोड़ा लोगों के कम, उटे-उटेओ वाला माहूल हो जाएगा, तो जो तेजी आपको धंग-दांकी दम लगा करनी न, वो पंद्रा तारीक के पहले करनी है, जो करनी न, बढ़िया वाली, वो 15 के पहले कर लो, और पंद्रा तारीक के बाद बहुत सारे लोग तो इस चक तो आप 15 तारी तक पॉजिटिव साइट पर बुलिश रहे एक दम रहे वहाँ उसके पहले अगर यह लेवल के नीचे जाता है तो आपके आराम से एंज्योई कीजिए ठीक है यह है आपके लिए सारे इंपॉर्टन डेवल्स और आज की जातरी बताए फिर संकेत और कुछ संकेत पर एक सिंपल सी चीज़ बताओं यह सब है ना इदर उदर बार की चीज़े देखना करो बन ओके यह सारे लोगों को बोल रहा है हमारे अपनी संकेत इतने मजबु तक लिएंट डॉलर आथ हजार करोड की खरीद्धरी कलोगी ऐे पर्सो से ज्यादा इतना ज्यादा पर्सो साफट Kaf Resident करोड के आसपार किधिविवल मिला करोड एक हाई लेवल पे क्Hरीदने के voulais को जादा पेसे चीज़ए और ज्यादा पैसे आ नभी हिएं लुका दिव पर दों में से एक चीज कम होनी चीज है खतम होनी चीज है क्या या तो पैसे या फिर शेर जो लोग बेच रहे हैं वो सोचे अरे जो बेच तो हम बिख जाता रहा और ओर उपर अब मैं नहीं बेचूँगा इतना तो रखोंगा या फिर एफए और जितना खरी तो हम सप्ले कि ले लिया,ब क्या पैसे खतम, क्या पहले खतम होंगा पैसे तो फुटम कहा है अब है इनके पैसे हैं और हमारे अपने पास भी तो है ना नीचे आए तो हम लेने को तयार है ऊपर में एफाए लेने को तयार है आगल फिसलिए इसलिए यह सबसे बड़ा आज का पोजिव पेज, 77 डॉलर, बेरी नाइस, गिराओ, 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 22 तक लाओ, मज़ आएगा, रोच टेल खरीदना पड़ता है, रोच पैसे लगते हैं, लगते हैं, बिलकुल, बिलकुम हो जाए तो मज़े ये लगए, मजबूत एक अच्छा टेल कमज़र, आ, गोल्डन, और क्य 400-500 प्रिंट मत घड़ जाना है, बाकी इतने में तो हम समाल लेंगे, क्योंकि हमारे पास अपने खुद के ट्रिगर, हमारे अपनी स्ट्रेंज बहुत है, वो इस्टेबल है, लेकिन उसमें भी बॉन्ड इल 4 मेने के जिसले से रुपया ही, 4.2% वेरी गोड, बॉन्ड इल ज्यादा है, आपको ज्याद हो, एक दिन पहले भी मैंने बहुता है, बॉन्ड इल और डॉलर इंडेक्स में से बॉन्ड इल ज्यादा है, एक फुटी मार्केट्स के लिए, और बॉन्ड इल और कमजोर ही, डॉलर इंडेक्स से 24 के आसपा से नो प्रॉप्लम, अब आपकी यहाँ जातोंड आज की स्ट्रेटिजी, खरीदना है, पहले सपोर्ट में पर इहुँ है, ओपनिंं के बाद जो डिप आए, रियोंडोर के स्ट्रेटिजी और पैले सपोर्ट में करना है पहले सपोर्ट लेवल पर, पहला सपोर्ट कहां आएगा, ओपनिं के बाद 9 considering पीप कि आपका पहला सुपोर्ट कहा निकल करा आता है डॉन विभली जिए टीक के मिट कैप मॉल के तीनो में तेज़ी का ट्रेन रहे गा मिट केफ स्मॉल कैप शेर वाले तो सब पहले से पार्टी करें लार्ज के फाले दुखी आत्माओं के लिए भी अभी अच्छा समय चलता है और चलेगा चिंता मत करें आपका भी समय आ गया है को अपणकत निजयन को आपसलूट Deos. आपको लाइफ है पर वो बनाव चाहीए. यह जो चले नहीं है, फोर्चुनेटली और अन्फोर्चुनेटली लाइस के पैसे स्टॉक अवेलेबल हैं, विल्कुल है, जो चले नहीं है, एंजॉय कीजिए, कल तो हमने हाइलाइट भी कहे थे कुछ ऐसे शेयर्जों 2030 पे पार्टिस्पेट नहीं किया नों, काफी और वह बारली वहाँ बन ये मार्केत हैं आपको ये मारकेत आपकोे मैए में पेसा बना के दिरा रहा है। आपको कमाना आ है। जो विट्रेजी आपको सूट करें वो कर रही है वो कर लिकीन कमाई जरूर रोज रोज नहीं आएगा बार-बार नहीं आएगा, कमाई ये जरूर, ना कमाई ऐसे, एक और चीज में बताना चालो, एक बहुत कड़वी बात है, कहना चाहता हूं, बहुत कड़वी बात, अगर इस मार्केट में, जो आदमी, इन्वेस्ट करके, या ट्रेड करके, नहीं कमा रहा है, प्रपाया करके बहुत करके, भैसावा इस मार्केट से रिटायर हो जाएगा, या तो आपका टेमप्रमेंट, आपका काम करने का तरीका, मार्केट के हिसाब से जम नहीं रहा, आप अच्छी मार्केट में नहीं कमा पारें, खराब में और नुकसान करेंगे, तो बेटर है, कि आप को यह औ कीजे, कई बार मुझे है ना, बहुत सारे लोग रहा है, बहुत कमाना आया, यह ट्रेडिंग करनी है, मैं वालू है, इनको बहुत इंटरेसिंग चीज बोलता हूं, आपका कर लोग है, है गड्स, टेमप्रमेंट है, पैसे है, जिगर है, सब में हाँ बोलते हैं, हाँ बोल जाते हैं, सेफ, यह से, अगर वो बोलता है, हाँ मेरे तो किसमें लिखा है, ट्रेडिंग करके पैसा कमाना, फिर कमाया तो जिवस्पंडित ने बोला उसको पकड़ो, फिर भी लोस कर दो और कर लो तो, बहुत अच्छी बाद है, प्रोफिट बना तो बनाओ, यह आसान का के लिए सब जगे तेजी का ट्रेंड, आज की मेरी कमेंटर यहां तक सम अप्ट हुई, अब आगे कि मैं आपको डेटा और लेवल देता हूं, ग्लोबल नीट्रल है, और एफ, आइस के पोजिटिव है, एफ, नो है नीट्रल, आज तीन पोजिटिव, दो नीट्रल, एक न लाओ हुई, उननिस शेसो पजट्र, उननिस साथ सो पचेस, निफ्टि के लिए स्ट्रॉंग सपोर्ट जो हुए, और इस रेंज में आएगा तो मैं किसी के इन्विटेशन का इंतजार किये बगए, खरीदने की राय दूँगा, यह क्या है भाई, कल की आगी इस्ट्रेज नोट कर लिए, मैं बता देता हूँ, बीस शेसो पचेस, बीस साथ सो पचेस, आज के लिए स्ट्रॉंग सपोर्ट जो हुए, यह आपके लिए सपोर्ट, उपर का लेवल, बीस हजार नौसो के उपर, कल का ही बीस आट सो पैंसेट है, आट सो चो सेट, मैंने बीस नौसो ल करीब हलकियोफिवल की मुनाफव वसीली आसकती है, बैंक जुदिक पैंक लिए, बैंक जिफट, बबैंक लिफटि, च्छि़ाएस भजाएस चो सेटालिस हईिए यह दुस्वाफिश्र छिवाबुजबुजवज पांसो के लिएस पांसो की यह ले नहीं है, उपर सेंता 47,225 यह पहला टार्गिट है, एक बार 47,250 के ऊपर निकले तो बैंक डिफ्टी ब्लूस काईजा उनमे, फिर कितना बढ़ेगा पता नहीं, 47,500 भी हो सकता है, 48,000 भी जितना हो, आप स्टोप्रों स्ट्रेल करके बने रहें, डेटे रहें, आज आपकी जानकारी के लिए बता इसा है, बुले ट्रेंट नहीं है, दोनम फरक है, यह रोकेट है, अभी आज की रोकेट की सवार ही जाना चली है, बुले ट्रेंट की नहीं है, तो यह है आपके लिए, बैंक डिफ्टी में, ठीक है, पोजिशनिक ज़र, FIS की पुट्कोल रिशो, 49% ठीक है, पुट्कोल र इंटरें स्टोपलोस, 46,650, क्लोजिंग 46,400 का थोड़े दूर के है, यही मिलेंगे, और कोई है नहीं, इसी को फोलो करना है, अगर आपको बाकी अगर छोटा स्टोपलोस सकता है, आप अपनी श्रदा के अनुसार, अपनी रिस्क एपिटाइट के अनुसार, चाहे तो नहीं करते हैं, मुझे कोई आपती नहीं, और किस्टोपलोस यह निकल करा था है, शॉर्ट साइट पर स्टोपलोस क्लियर कट है, वही मैंटें करना है, 2900 इंटरेंडे क्लोजिंग और 47,200 इंटरेंडे क्लोजिंग, यहां कोई बद्ला दी ती, नई पुजिशन साच्छ, के यहां पर इंट्रेस्टिन हो गए कि आज आज आप कहे रहें आप साय painful आपको थोड़ी लेवल सिक रहरे और शॉटंग का भी मौख Cam करीद ना है कै करीदना है ह। बीस हेजार गदना है। करता हूं मैं ऐसा नहीं मैं सबका ध्यान लगता हूं जो बहुत ही मतलब बहुत तरफ है कई दिन से मैं मुझे बेचना मौका नहीं मिल रहा है आज आपको शायद थोड़ा मौका मिले 20,000 के आसपास अगर आप बेच रही चाहे तो बेचे दो तरीके दे रहा हूं पहला 20,000 क काट लेना 21,000 के वगए आइंदा नहीं करेंगे ठीक है नीचे के टार्गे बीस नोसो बीस आट्सो पचास पचास तीन टार्गे इससे ज्यादा नहीं तूसरा तरीका दीप और इंटर्सिंग है जो आपको बेचने नहीं रहेगा 20,650 तूटे और निफ्टी उसके नीचे ट्रेट करने लगे तो आपको कमजोरी का पहला संकेत आएगा तो बनने का संकेत आएगा राइट जो हमने बात कि आपना आपका जो इंटेलिजेंट क्वेश्चिन था इसके नीचे बेचे स्टोपनस होगा आपका 20,750 का टार्गे जो बनेंगे वह भी दो ही छोटे है 20,600 बनेंगे तो 25,525 का टार्गे जाएगा काम कई बार 8,8 भी देता है और जहां जरूत है तो दो ही देता है लेवल मैं अपनी मर्जी से डिसाइड नहीं करता है जो मुझे डेटा देते हैं मैं वह आपको देता हूँ कई बार लोगों को हर 25,25 पॉइंट में लेवल दे रहे और आप मुझे में 50 बता दोगे लेकिन अगर मुझे डीप अच्छे लगते तो मेरे पास खाली एक ही कारण बहुत है अच्छे लगते है तो यह तो क्या है लाइफ में जिनको नेगिटिव सोचना है वो सोचते रहेंगे हम जो डेटा कहते हैं मैं इस हिसाब सका बता बात आईए बैंक टिफ्टी खरीदना अब भाई साब खरीदने के लिए बढ़िया रेंज है 46 450-4650 मुझे इस रेंज में मिलेगा तो मैं पक्का खरीदूँगा मिलेगा चांस कम है वीकली एक्सपारी भी है आना तू नहीं चीजिए आ नीचे अगर आये गलती से नोट करके र साथ देशकों से मेरा नम्र निवेदनी है थोड़े से उपर के आगे के 20 और 46 में इंटरचेंज हो जाना तो अपना आप सब समझ दा रहे हैं पीछे की तीन डिजिट पे फोकस करिएगा लेवल मिलते जिलते आ रहा तो बड़ा कभी कभी और भावनाव में बैते विदे फ करने के रहा है आपको 46 650 के स्टॉप्रों से खरीदना है टार्गेट उपर के जो होंगे अब आईए बेचना है ठीक आज निफ्टी की तरह बेंक निफ्टी में बेचने के दो ऑप्शन है एक तो बहुत खुंखार लोग जिनको बेचने ही है वह 47 200 250 के आसपस बेचे और स्टॉप्रों 47 300 एक कंडिशन है इनके 47 300 शुरुआत में पहले 2-3 मिट में आजा तो नही बेचना है उपर ही खुले तो नहीं बेचना है ज्यान से सुना जो लोग ट्विटर पर पढ़ेंगे ना भाव नहीं होते है वह तो दुखी होते रहेंगे लाइफ में जो सुनेंगे टीवी पर वह बराबर समझ पाएंगे तो 47 200 के आसपास बेचना है 47 300 का स्ट्रिक दूसरा तरीका वही नीचे तोड़े लेवल तो बेचना है और वह कौन सा होगा 46 400 यहां से 600 पोइंट दूर है तब तक सेल सिगनल जनरेट नहीं होता सेल सिगनल 46 400 के नीचे आएगा वो टूटे तो बेचेगा और स्टॉप लोस तब आपका होगा 46,675 का 650 बनता है पच् लेवल आपके सामने तो एग्रेसिव ट्रेडर्स बेच सकते हैं अल्टरनेटल भी 46 400 के नीचे 46,675 का स्टॉप लेवल्स कम है अरे बहुत मज़िदार स्ट्रेजी बनता है और मतलब है यह 30 साल का 31 साल का जो अनुह है बड़ा काम आ रहा है मैंजा आता है इस तरह के मार्क इन्में बने हुए है इंपोर्टन लेवल सर कोई इस साथ सो सपोर्ट है हाई इस ओपन इंटर्स एक क्रोड़ दस लाग शेर है ऑपन इंटर्स कॉल्स में तीन सो पॉइंट की नहीं जे बीच में आप बंद हो एंड़ सो इधर सो तर ठीक है क्लियर कट 47,000 मेंक और ब्रेक ट्लेवल बैंक निफ्टी पर 36,000,000 शेर कोई है। 26,000,000 शेर कोई में है 27,000,000 चे उपर हो जाएगा मजबूद 46,000,000 के निएचे कमढ़ोर होनी की शुरूाइच यशिए ड़न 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 आए पिर स्टॉक्स पक्रताने फोकुस बिल्कु के आज सपस कमफ़र्ट दे रहा है तीन हजार दो सो के साथ फ्यूचर कर दें तीन हजार दौस पैचासी तीन जार तीन सो बीस तीन सो पैतालिस तीन टार्गेट आपके लिए उपर के बनेंगे एशिन पेंट से में करिदारी करने की राया है कच्छे तेल के गढ़ते दामों आज इसका पहले लेवल दे दूँ, 6,230 आपका stop loss लेवल होना चीए थोड़ा सा दूर का है, 6,230 वो इसलिए दे रहा है कि अगर मजबूत बाइजार के साथ अगर समझे थोड़ा उपर खुले है, 6,200 के आज पर बस बेच जिवाब, थोड़ा उपर खुले तो बेच जिए बजाज ओटो के केस में इननों टार्गेट बढ़ाया है, 5,670 से 6,320 लेकिन डबल डाउंग्रेड है और भले लेवल थोड़ा उपर का है, लेकिन कमेंटरी मज़दार नहीं लिखी, बादा नहीं आ रहा है, वाल्यूशन को लेकर थोड़े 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 गटाए है, और हीरो में तो क्या है भी आज कल में जिनों लिए वो थोड़ी एक दो जिन में थोड़ी बेचेंगे वाली रिपोर्ट आ जाए, तो जिनको मंदी करनी है, उनको वो भी तो हमें देना ही परता है, ठीक है, यह है आपके लिए आज की सारी कॉल्स, एशन भी जानते हैं, नुपर अर्मान और आशिश है तेयार, नुपर मॉनिंग बताए, क्या है आज की ट्रिगर सब खबरें? जो डुमेस्टिक बिकरी है, वो भी 7% उपर है, और एक्सपोर्ट में भी 3% की बड़त यहां पर नुवेंबर के महिने में आते हुई दिखिए, फोस मोटर्स फोकस में रहने वाला है, बैंक ओफ इंडिया, बैंक ने QIP लाँच किया, QIP के लिए 105 की रुपे का फ्लॉर प कंपनियों के लिए बड़ी खबर है, सुत्रों के हवालों से यह खबर आती हुई निज़राइए कि बढ़ गए, कि राइटिंग और प्रिंटिंग पेपर की कीमतों में बढ़त होती हुई दिख रहे है, एक दिसेंबर से कीमते 2-3 किलो के भाव से बढ़ती हुई निज़ है, फूट कारोबार को लेकर अर्फा, फार्म प्लांटेशन का कारोबार भी दिय्के तों अट से बारासो के जोे लख्तिंग आने वाले पांथ सालों में, अकल्टेशन कारोबार 5 क्रोड डॉलर का पेमिन करेगी 125 क्रोड के आसपास तो सन फार्म आज फोकस में रहने वाला है और लास्ट में हिमादरी स्पेशलिटी केमिकल जहां पे कंपनी ने लीते मायन बैक्टरी की मैनुफाक्टरिंग के लिए प्लांट लगाया है पांच से 6 सालों में करीब अन 4800 क और रुपीज का इन्वेस्मेंट भी इस प्लांट में करेंगे बिल्कुल बड़ा इन्वेस्मेंट आते हो दिख रहा है मादरी की तरफ से अमांट बढ़ा है ऑपर्चुनिटी भी बढ़ी है इस स्पेस में आई फिर बात करते हैं अर्मान के साथ और उनसे भी कुछ खब इस डिलिवरी ओडर की बात करें तो वह भी 1.2 पर्शन बढ़ कर आया है और वी बियरिंग्स और और रियल्टी यहां पर अगर आप बात करें तो यहां पर कंप्री ने और रियल्टी के साथ एमुयू किया है जिसमें अगर आप बात करें तो पच्छीस हजाग साथ लिटर सेल और ट्रांसफर के लिए करार करते हुए दिके हैं लगबग 196 करोड में ट्रांसफर करेंगे यूको बैंक 41,000 ग्रहकों के खातों में 820 करोड रुपे गलती से जमा किये गए 10 से 13 नवंबर के बीच खातों में पैसा जमा किये गए हैं जिसमें CBI जाज करेंगी कि यह हर ट्रांसफर स्कैम था या सिस्टम की गलती है और जाज के तहित 13 जगों पर छापे मारी की गई है आयन एक्सचेंज यहां पर अगर आप बात करें एथीजैन आइएंसी के लगबग 150 करोड का अर्बिट्रेशन दावे को इंटरनेशनल चैंबर आफ कॉमर्स ट्रिब लगर 67 परसेंट हो गई है महीं अगर आप बात करें टाइड वाटर की यहां पर अगर आप बात करें तो जैनस कंसुलिडेटेट फिनेंस के साथ स्टैंडर्ड ग्रीसेज एंड स्पेशलिटीज में ओपन मार्केट के जरिए चार दिसंबर को इसेदारी खरीदी है उन्हो ने 20 लाग क्या स्पाइड खरीदे हैं श्रीराम प्रॉपर्टीज यहां पर सेलर्ज में टीपीजी एशिया ने लगभग 1.7 करोड शेर जो है वो बेचे हैं और बायर्स में BNP परीबास ने लगभग 10.8 लैक तारा इमर्जिंग ने लगभग 8.9 लैक और ओहम एंटर्प वो बेचते वे दिखे हैं और अंत में स्नोमेन लाजिस्टिक माफ कीजिएगा प्रमोटर्ज ने गेटवे डिस्टिक पार्क जो प्रमोटर्ज हैं उन्होंने 8.5 लैक शेर्स जो की 0.5 परसेंट इक्विटी है वो खरीदते वे दिखे बरपूर एक्शन हुआ है और कल फं आज की रिपोर्ट से सबसे पहले पूरा टू विलर्ड स्पेस जो है यह रिडार पर रहेगा सेलेसे की तरफ से बड़ी डीटेल रिपोर्ट आई जहां पर कहरें कि स्टॉक्स में बड़ी राली आगी है आपकेट फिलाल जो है फाक्टर कर रहा है कि डबल डिजिट ग्रो से बड़ा कर 6382 लेकिन 6140 के आसपर चलना है डबल डाउंग्रेट पर जादा फोकस करना है आईशर मोटर्स यहां पर सीलेसी ने रिटिंग को डाउंग्रेट किया है और टागेट 4252 से घटा कर 4139 कर दिया है 4137 का भाव चल रहा है हीरो पर रिटिंग डाउंग्रेट है और टागेट 3701 से बढ़ा कर 4127 कर दिया टीवी एस मोटर्स पर बेरिश है बेक्वाली के रायदेर है सीधे तोर पर और टागेट 1206 से बढ़ा कर 1380 कर दिया है हाला कि 1903 रुपे का भाव चल रहा है अंबुजा सेमेंट यह स्टॉक भी रिडार पर रखेगा जेफरी इस अदानी पोर्च यहाँ पर भी खास आक्शन देखने को मिल रहा है सिटी खरीदारी के रायदेर है और लक्ष 900 बैतर से बढ़ा कर 1213 कर दिया है 1013 रुपे का भाव चल रहा है और मान रहें की एक्जिक्यूशन काफी स्टॉंग यहाँ पर देखने को मिल रहा है और अच्छी रिपोर्ट आई है खरीदारी के राय को बरकर रहा है लक्ष 3800 से बढ़ा कर 3900 कर दिया है 3227 रुपे का भाव है नहीं करें मार्केट प्राइस से अच्छी एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं यह मान रहें की मार्केट में एक थोड़ा सा फियर है कि जिस प्रकार से नए कैपसिटी नए कॉम्पेटिशन बढ़ रहे हैं हलाकि मान रहें कि इससे जादा इंपक्ट देखने को नहीं मिलेगा और कंपनी लगातार माकेट शेयर गीन करेगी मेक्वारी ने आउट परफॉर्म के रेटिंग दिया है आनलिस्ट मीट के बाद इन्हों ने 3800 पड़ा कर 2000 माफ बीज़ेगा 3000 से घटा कर 2990 कर दिया है ओन जी सी पर सेटी खरीदारी के रायदेरे 230 के टागेट के लिए और अंत में एलेंटी फिनांस यहां पर देखें मौगएं स्टैनली अंडर वेट की रेटिंग को वरकरा रहे हैं 155 का भाव 113 का टागेट ओके तो गोल्ड मेडलिस्ट डॉक्टर राकेश मंसल के साथ करेंगे शुरूआ गूड मॉर्निंग सर बताएं पिक अफ़ दे अनिल जी सुपरबात दिपांशो अनिल जी रखता है आप शौट ऑफ टाइम चल रहे हैं सीधा पिक अफ़ दे पर आगे आपने बोला नहीं बताएं जी सबसे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट जी दो दिन पहले आपने भी कवर करा था कि काफी हाट अटेक्स गहरा हो रहे हैं और आप गवर्मेंट का भी फोकस आ रहा है वह सीपी आर की ट्रेंग दे रहे हैं तो अनिल जी काफी अवेर्देस की जुरूत है तो मेरी आपसे रि इतने भी पैनलिस्ट हैं उनको भी छोड़ा चोड़ा विंडो में देखाईएगा कुछ लोग अनिल जी ये न्यूस पर व्यूज चीज़े शुरू होती हैं भाग जाते हैं क्या बात सब देखने के बाद अपना फीड़बेग दे चलो बहुत अच्छा है आज आज आपन कौन कौन के दर भागता है वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूँ और आपके सर्जिशन के लिए धन्यवाद भी आज शाम 6 बजे हम इसी पर विशेज शोग करने जाएगा यह सी पी आर वाला जो मामला आपने बता है जो हार्ट अटेक्स आ रहे हैं हमारी यूथ और यंग लोगों में तो आज हमने इसी पर शोग करने का अलएडी प्लान कर लिया है शाम 6 बजा मारा इसी पर है प्रोग्राम तो काफी लोगों सुभई देखते हैं उनसे मेरी निवेदन है कि शाम को आप जरूर देखें और जैसा बंसल जी निका तो मार्केट आर्स के दोर किनाल जी ने 4200 के राउंड जूम 2021 में रिकमेंट करा था पिक आफ दा इयर के लिए 10,000 के टार्गेट दिये थे बट 3-4 मिने बाद 7,500 रुपे के हाई लगाने के पास टॉक गिर गया जो मैटो की लिस्टिंग हुई थी जो मैटो गिर रहा था ये भी गिर गया अब जो मै 70 के शॉट टर्ब टार्गेट के लिए नोकरी इन्फो एज है मेरा पिक आफ दे इन्फो एज यानि कि नोकरी.com खरिदारी करने के राएं लंबे समय बात यह तो मानना पड़ेगा कि पिछली बार कब ये स्टोक किसी के रडार पर आया था रिकमन हुआ तो मझे तो याद ह है है HDFC AMC 3030 का क्लोज है कैश में और मुझे लग रहा है जिसाब से मार्केट अल्टाइम हाइप है FIF लोज आ रहे हैं है domestic SIP है AMC stock brokerage stock market related stock में तेजी बननी चाहिए बड़ी बननी चाहिए तो यहां पर 3030 का क्लोज है 3000 का stop loss रखना चाहिए और मुझे लगता है आज के दिन में ही जिसाब से मार्केट मुवमेंट है 3000 60, 3000 80 और 3100 ऐसे तीन टाकेट हम देख सकते हैं तो इंट्राडे के लिहाज से मुझे लगता है HDFC AMC को खरीदना चाहिए सबसे बार बार लगतार प्रसंद्स आया कुनाल जी राकेशिगों दो बार कुनाल जी को एक इंडिविजिगली एक जोंट ली एक वार कुनाल जी के साथ यह हम इच्छी साय याद है अम्रीच सर्ण बॉणिंग आपका भी बताएं सब्सक्राइब अब बॉनिंग अपका ही पिक है एशन पेंट अचेंट मार्केट लीडर है पेंट में फिफ्टी फोर यह डबल करता है टॉप लाइन एवरी फाइट तुश यह और थी यह बेसेश एशन पेंट ने इंडस्ट का और इन्होंने मार्केट शेर भी काफी गें किया है विद डीलर एडिशन्स और स्ट्रॉंग डिमांड ट्रैक्शन इंटियर ट्री सिटीज वाटर प्रूफिंग बिजनस में काफी स्ट्रॉंग ट्रैक्शन है रीटेल अस प्रजेट्स में और जो इनका किचन और बाद देख रहे हैं अभी और किचन बिजनस में अबिटा ब्रेक इवन आया है और प्रैसिस कम हुए है तो यह की रॉमिटल प्रैसिस भी काफी कम हुए है अभी एग्रिसिव प्रॉट्ट लॉच्ज प्लांट है रीटेल टच पॉंट इंक्रीज कर रहे हैं तू आमन बाद इसका अनुमान करीब 66 का है तो यहां पर मेरा टागेट बनता है 3,960 ओके तो यह है आपके लिए आपके लिए आपको पसंद सुप्रभात अनिजी सुप्रभात दिपांशू अनिजी सबसे ज़्यादा पसंद तो अनिजी आप आ रहे है आज मुझे और उसकी वज़या अनिजी है कि कले डॉक्टर साब मुझे मिले थे उन्होंने आपके संदर्ब में कुछ जानकारी दी अनिजी तो आप कहे तो मैं अनिजी अनिजी इन्होंने कहा है कि जब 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 बढ़ता है तो अनिजी बहुत चक्ते है आंनिजी के चेहरे से पता लग जाता है कि बढ़ रहे ा recommends में ऑज जिनको फिलिंग हो रही है तो उनका कहना है कि उनको क्या करना चाहिए अनिल जी से पूछ के बताईएगा तो उनका संदेश आप तक पहुंचा दिया मैंने पहली बात तो ठीक है उनकी बिल्कुल 100% सही है कि बजार बढ़ते हैं तो मैं थोड़ा अच्छे मूर में होता हूं जहकता हूँ जो आपने शब्द का इस्तेमाल करा बहुत अच्छा लगा मुझे चैकना अच्छा शब्दी है अच्छा क्यों नहीं हो कई बार लोग मुझे बलते हैं मन्दी में तो आप ऐसा नहीं करते हैं पॉइंट यह है कि ऐसा नहीं मन्दी करके भी लोग पैसा कामात है इसलिए हमारा मेरा चाभी साफश। मेरा बायस दो जीजे कि सर अभी भी कोई देर नहीं हुई है आपको कौन सा पिछले शुक्रवार को इस शुक्रवार तक के लिए पैसा डालना था करेक्ट करेक्ट तो आप यह मिस कर गए अफसोर से डालिए करते चलिए डोक्टर साहब है देखो हिंदुस्तान में पेशेंट की तो कमी आने वाली नहीं करेक्ट है ना करेक्ट कम पड़े तो हम बेज देंगे तो फीस तो आती रहेगी प्रेक्टिस चलती रहेगी दिनूनी की चार दुग अच्छा यह एक ऐसा प्रोफिशन है जितना और ज्यादा आएगी तो अभी उनको कहिए आप लगाए थोड़ा भाग गया है हलिका फिका थोड़ा नीचे करेक्शन के लिए भी रखिये और वैसे भगवान की दाया से उनको और आते रहेंगे पेशेंट भी आते रहेंगे फीस भी आती रहेंगे तब और लगाए है पिक्चर दिखाएए उनको बताए आज का स्टोग अने जी मैंने भी बिल्कुल अने जी यही राय दी उन्हें और मैंने कहा कि कल अने जी से पूछूँगा तो आप और सुन रहे होंगे अब बजार में अने जी हां मतलब डोक्टर साब अपने को उनकी मर्जी से बुला है और चाए पिलाए वो एक बहुत अच्छी बात है हम मजबूरी में जाए और वो हमें दवा पिलाए वेसा दिन ना है इसलिए दोक्टर साब को नमश्कार अने जी सर बताए तो अने जी अगर आप अने जी अगर आप किसी डॉक्टर के जाएंगे तो अने जी आपको चाए नहीं पिलाएंगे आपको तो खाना खिलाएंगे चाए तो मुझे और राकेश जी को पिलाई जाती है तो अने जी खरीदारी के राये है, खरीदना है नेसले इंडिया, अब बजार में इतनी तेजी है लेकिन एक डिफेंसिव शेयर के चार्ट पर जबरदस्ट ब्रेकाउट आता हुआ नजर आ रहा है, तो मुझे लगता है कि यहां पर अच्छा मोमिंटम बनेगा, स्टॉप ल ओर मॉर्णिंग इपांशु, इपांशु पिक अपड़ एक के तौर पर जो स्टॉप सेलेक करना है वह को रोम अंडल, को रोम अंडल के अंदर ब्रिकाउट है, स्टॉप अप्रेंट के अंदर में रिसेंट के हाई के उपर भी आ चुका है, को रोम अंडल बारा सो के यहां पर भी करनी है आपको खरिदारी आए करते हैं आप शुरुआत फॉर्स ट्रेट की एडलाइज के साथ हुआ है पावर्ट बाई L.I.C. हर पल आपके साथ को पावर्ट बाई बैंक आउफ महराष्ट्रा एक परिवार एक बाई गिफ्ट निफ्टी करिफ सो अंको चलकर पहली बार निकला 21,000 के उपर दाउट फीचर सक्तर अंक मजबूत निके में दिखाए साड़े 500 अंको का दमदार उच्छाल सुस्त कारोबार के बीच मिले जुले रहे अमेरिकी बाजार डाउ लगातार दूसरे दिन कमजोरी के साथ असी अंक नीचे नाजडेक 45 अंक चड़कर हुआ बंदा कच्छा तेल लगातार चोथे दिन गिरकर पांच महिनों के निचले सर उपर सत्तित डॉलर तक सिसला सोना हलकी बड़त के साथ 16,200 रुपर के उपर तो चान्दी 75,300 के उपर हुई बंद अमेरिका में 10 साल की बॉंड डियल 4 महीने के निचले सर पर सबाद 4 परसेंट के नीचे डॉलर इंडेक्स मजबूत के साथ 2 हफ़ते की उचाई पर अमेरिका में एटी एफ मंजूरी की उम्मीज में क्रिप्टो बाजार में जब दोस्ते जी बिटकोइन 5 परसेंट उचलकर 20 महीने में पहली बार 44,000 डोलर के उपर आज से आरबिया मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी की तीन दिन की बैठक होगी शुरू शुकरवार को ब्याज़ दरों पर आएगा फैसला पेपर कम जोग लिए अच्छी ख़़गर दिसंबर में 2-3 रुपे प्रती किलो मेंगे वे राइटिंग और प्रिंटिंग पेपर आगे भी कीमतों में 5-10 रुपे प्रती किलो बड़ोतर की है उम्मिद जिब इस एक्स्क्रूज़ यू बैंक ओफ इंडिया ने लॉंच किया क्यू आइपी फ्लोट प्रैज 105 रुपे बैल पैसे और वित्त मंत्री निर्मला सितारामन लगातार पांचे साल दुनिया के सबसे पावर्फुल महिलाओं में शामिल इस साल फॉप्स की मॉस्ट पावर्फुल विमेन लिस्ट में मिला 32 स्थान प्रस्तुत करता पतंजली 54 प्राश बेश कीमती जड़ी बूट्लियों से बना विश्व का सर्वश्रेष्ट 54 प्राश प्रायोजक पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सच्च और पतंजली केशकांती एडवांस नए बालोगाई बालों को ज घरने वा असमें सफेध होने से बचाए एक और बहुत दमदार शांदार ट्रेडिंग सेशन के लिए हो जाए तयार जहां खुलते हैं नए लाइफ हाई बनाने को तयार है सेंसेट और बैंक डिफ्टी बड़ा सवाल है कि क्या आज 21,000 के दरशन होंगे और क्या बैंक नमस्कार मैं हो दपांशू भंडारी अक्शन आपके आने वाला है स्क्रीन पर क्या होगी तेजी की हैट्रिक यह देख रहा है तो आए जल्दी से देख लेते हैं ट्रेडर्स डाइरिक अपडेट क्या आज क्या स्टॉक एमरेट में मानिवर यानि विदान फैशन करेंगे खरीदारी सारेफ के फ्यूचर में नौकरी में करेंगे कॉल ऑप्शन और टेक्निकली पसंदार है वर्दमान स्पेशल स्टील्स फंडामेंटली थोड़ा सा समय देकर खरीदारी करनी है ब्लू डार्ट में निवेश के लाज से खरीदेंगे सेल नर्वी बेरिंग्स में ख़बरों का सब देखने कुम लिगा सोना बील्डी ब्लू होम फर्स्ट परनांस टेक्निकल जे काफी बढ़िया और आईशर मोटर गिरावत का फायदा इस स्टॉक को भी मिलेगा साती फ्यूचर में कौरोमंडल इंटरनाशनल पसंद आ रहा है ऑप्शन के टेकर में फेडरल बैंक बहुत ही बहतरी चार्ट स्चर पिछले एक महीने बना है आज भी खरेदारी करकर चलिए बिल्ड़ा सॉफ्ट यह बढ़ होटिल्स में करकर चलनी है आपको खरेदारी और इन सब में आज के लिए बेस्ट पिक बन रहा है बाजार के दिग्ज आईटी काउंटर टीस लंबी अब्धी के लिए बहुत ही अट्रक्टिव वैल्यू है खरदारी करकर चलिए 3630 रुपे के टागर के परस्पेक्टिव स 10 या, स्वाथि के लिए बढ़ते आगे और पेपर कंशी के लिए आ रहे हैं बड़ी खबर हमारी एग्जेगूटर एडिटर स्वाति-गंदलवाल हमारे साथ है बताने के लिए बड़ी ख़बर स्वाथी गुड मॉनिंग बताएं क्या है बड़ी खबर पेपर कम्जों को लेकर क्या कुछ डेवल्लप्मेंट हो रहे हैं आपने देखे होगा बीच में कुछ इसके लिए लगा गए थी इसका मतलब थोड़ा सा कनेक्शन लूज हुआ हम थोड़ी दर में कनेक्शन करने की कोशिच करेंगे स्वाथी के साथ है यह तब तक एक दो स्टॉक्स पर चर्चा कर लें हमारे एक्सपर्ट के साथ जहां पर आज आपको आक्शन भी आते हो दिखेगा मुव आपको कुछ इंट्रेस्टिंग स्टॉक्स में आ सकते हिमादरी स्पेशलिटी केमिकल्स लिथियम आयन बैटरी के रिए प्लांट लगा रहे है चार हजार आट सो करोड रूपे का बड़ा निवेश करेगी अमरी सर कबर कर लिथियम आयन बैटरी की मैनुफाक्ट्रिंग ले प्लांट लगाएंगी यहां बैटरी काफी बड़ी खाबर है और जिस आप से एवी का एक्समेंशी ग्रोट होने वाला है विद्टाइट अब्ड़ियम आयन बैटरी भी इस पॉनेशी ग्रोग करेगा अधिंग इसी कार पर इसे रिटर आ सकता है इस साल भी बड़ा आक्शन में यह काउंटर दिखा है सवा तीन गुना के रिटर्न्स ऑलरी इस पर आ चुके हैं और अब लिथियन आयन बैटरी इवी वहिकल्स की जो बड़ी फोकस आ रही है उस पर ये कंपनी भी पार्टिपिट करने चारी है और देखते हैं आज किन लेवल्स पर हमारे बासार जाते हो देखेंगे ऑचिए गंटी की आवाज आपके कानों में आती हुए दिखेंगे और पहले दिखेंगे आज चुके है निफ्टी और बेंक निफ्टी में दोनों देख रहे हैं लाल निशान मेंज़ेगा नहीं सें पैसे कमजोर होते हैं तो आज देखते हैं किस तरह की चाल निकल कर आएगी बट उसके सामने आपको राहत है कच्छे तेल की इक सट सो के नीचे कल आपको दाम बंध होते हैं और ओवरनाइट भी हमने देखा है थोड़ा प्रेशरी बनावा था कुछ जादा बड़ा आक्शन आये नहीं तो देखते हैं आज हमारे बाजारों में कच्छे तेल की मूव कैसे आती है क्या 6000 के नीचे भी जा सकता है पूरी संभावना है नाच्रल ग्यास यहाँ पर एक सबाए 1% के आपको गिरावट आलड़ी आते हो दिख रही है सोना और चांदी भी पिछले कुछ जि इंडेक्स की ऊपर जाने से यहाँ पर थोड़ी कमजोरी थी आज हलके रीबाउंड के मूड में आ सकते हैं इस्पेशली जिंक जहाँ पर आपको 1% की ओपर खरेदारी दिख रही है रुपया आपका 3 पैसे मजबूत खुला है तो दो दिन की गिरावट के बाद एडिस गया है बड़ उसके सामने रुपया आपका 3 पैसे मजबूत है यह है आपके लिए फुरा का पुरा माहौल रिसर्च का आईए एक बड़ी और एक्स्कूजिजिव रिसर्च की तरफ तो बढ़ते आंगे कुशल गुता बरसा तैयार है कुशल बताए किस सेक्टर पर किस स् की जो कीमते हैं वो 12 परसंट का उच्छाल अल्रेडी यहां पर हो चुका है इन फाक्ट 9 रॉमबर से अब तक तो लगभग 42 परसंट का आपको चीन में जो सोड़ाइस की कीमते हैं उसमें बड़त देखनी को मिल चुकी है और 1932 आरेंबी पर टन से बढ़कर अब जो प्रा प्लांड से उनमें ऑपरेशनल दिक्कतों की वज़ाए से जो प्रोडक्शन है वहां पर कटाउती होती भी दिखी है जिस कारण से आपको लगातार यहां पर जो सोड़ाइस की कीमते हैं वो बढ़त की ट्रेंड पर हैं इन फाक्ट 24 नवंबर से 20 परसंट की बढ़त हो 30 परसंट जी एसील के 32 परसंट और साथी डीसी डबलू लिम्टेड के 35 परसंट का उचाल हो सकता है तो 10 परसंट की बढ़त प्राइस में मुनाफे में 30 परसंट से जादा की ग्रोथ आपको इन सभी कंपरियों पे आगे देखने को मिल सकते हैं तो बहतरीन आपको नवंब होगा केमिकल सेक्टर पर हम एकदम समय पर बुलिश हो गया बुलिश हो गया बुलिश हो गया दीवाली पर आर्टी इंडर्स इसके बाद से मैं लगाता है रहा हूं अब केमिकल स्टॉक कोई भी रिजल टालिया कोई बेचना नहीं है करेक्ट सर लेना है एसार एफपी चार्स देया रखना है आरहा हूं आपके पास और कुनाल जी को टाटा केमिकल के चार्स देखने हैं काम देजें फिले ठीक है ना बैसिकली हो यह राय कि सोडा एश्क के दाम तेजी से बढ़ रहा है चीन और अमेरिका दूनों जगे बढ़ रहा है और दूनों जगे पर टाटा केमिकल, DCW और GHC, यह तीन स्टोक है जिनके लिए बहुत बढ़ी है और कमाई की विए आपको बढ़ा है अभी कुशन ने कि 10% कमाई का जो प्रपोर्शन है 30% हो जाता है आपको 10% दाम बढ़ है आपके कमाई से देखने तो वह वेरिबल जो फाइदा मिलता है आपको सुमी जी आपका DCW आज भी एक्षेन में रहने वाला है अच्छा कल 7% 8% बढ़े थे आज 2% 3% और बढ़े 2750 के उपर के भाव आ गया है तो मतलब गजब का वन साइड एक्षेन में डीच रपी चार्स बताईए सर अब दन्यवाद अलें जी अने जी देखेंगे डीच यहां से बड़िया मूव भी दिखाएगा खलके जो टागेट से वह तो आज अच्छी होई ही खुलते ही और उसके माद और उपर के लेवल को मिलेगे हैं तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि DCW यहां से पोजिशनल तोर पे आने वारे कुछ अफ़तों कुछ मैनों के लिए 65 रुपे से लेके 70 रुपे तक के लेवल दिखाएगा तो कोई भी चोटा मोटा डीप आता है इसमें 2 रुपे का तो लोड रुपे ख़दारी क 60 रुपे का टागेट फिर 65 से 70 रुपे तक की लेवल पोजिशनल दौर पे DCW में देखने को मिल सकता है कि लेकर हैं खरीदारी DCW में सुमिध जी के राए कुनाल जी के राए टाटा केमिकल्स पर चार्ट देखिये सोयावा शेयर उठकर भागने को तैयार है क्या बिल्कुल है अने जी और इसकी नीद अप टूटती हुई नेजर आ रही है जिस तरह का चार्ट स्ट्रक्चर है एक डबल बॉटम पैटर्न बना कल इसमें ब्रेकाउट भी आता हुआ दिखा और कल पहली बार इसने 980 के लेवल्स को पार किया है तो मुझे लगता है यह वापस से फोर डिजिट्स में ट्रेड करने के लिए तयार हो रहा है एक 975 के आसपा स्टॉप लॉस रख लें 975 का स्टॉप लॉस चोटा सा परियाब्त रहेगा और मुझे लगता है कि इसमें 1025-1030 के लेवल्स आपको आज भी देखने को मिल सकते हैं तो बिल्कुल खरिदारी के लिए 1025-1030 की तैयारी टाटर केमिकल्स की मजबूत हो सकता है यहां से भी आगे चलते हुए आईए मजबूत दिख रहे हैं पेपर स्टॉक्स को कल आपने बढ़िया एक्शन होते हुए देखा कई सारे पेपर चेरों में वजए क्या है क्य प्राइसे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं पेपर सेक्टर में भी और पेपर कंपनी इस्पेशली अगर हम जे के पेपर की बात करें से शेसरी वेस्ट कोस्टी एन यूस्प्रिंट यह कंपनी हमाई फोकस और रडार पर है क्योंकि हमें पता चला है सुत्रों से राइटिं की प्रिंटिंग पेपर की प्रैसे ऑर ड्रेड हमास से बढ़ चुके हैं हैं और यहीं नहीं अभी अगले थीन महीनों में पात से दस रुपे प्रतिकिलों यहाँ प्राइस हैक और आ सकती है पेपर के प्राइस में जो की बहुत अच्छा होगा इन कंपनी के लिए December 23 से March 24 के period की मैं बात कर रही हूँ, तो ये रुकने की बात नहीं है, यहां से और बढ़के आएगी, और इसके दो-तीन main कारण है, elections, school reopening, जिस तरह से अभी festival season है, इस सब चीजों के चलते हम देख रहे हैं, जबदस demand में एक तरह से pusher, paper prices यहां बढ़ाने का, एक elbow room बढ़िया बढ़ा हैं, तो उससे इन companies को बहुत बढ़ा फाइदा होते दिख रहे हैं, paper prices यहां से और firm up होंगे, 5-10 रुपे पूते के लिए, paper prices भी बढ़ा रहे हैं, बिल्कुल और यह एक और sector ऐसा है, जो अब तक दबा रहा है, तो थोड़ा pricing power आ रहा है, थोड़ा cost benefit हो रहा है, यहां से भी हलके हलकी तेज़ी की तैयारी फिर से होती है, बढ़े action बन सकता है, तो है, invested है, बिल्कुल इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बाकि नया कुछ अगर आप करने का मन रखते हैं, तो वागले साहब आपके साथ तैयार है, good morning वागले साहब, बढ़ाएं सार, pick of the day. अनिल जी, good morning, दिपांशू, good morning, अनिल जी, मेरा भी कोई नया कुछ करने का मन नहीं है, यह मैंने कल जिक्र किया था, और यह कॉल आपी का था, तो वो भी नया नहीं है, क्योंकि इसका credit भी आपी को मिलता है, मैं SRF की बात कर रहा हूँ, SRF में एक double bottom pattern जैसे resembling pattern बना है, इस का मैं थोड़ से आदा मिनिट लेकर explain करूँ, जूलाय का जो bottom है, वो लगबक 2050-60 का है, मतलब 2080 के आसपास का है, अभी का जो October का जो bottom बना है, वो लगबक 2082 का आसपास है, एक 20-25 रुपे का फरग होगा, और अभी जब यह 2480 का, जो मैंने कल जिक्र किया, 2500 के उपर, जब कम से कम 300-400 रुपे की मुँ आनी चाहिए, अगें ये एक दो दीन का व्यू नहीं है, ये पोजिशनल व्यू है, दो, तीन, चार हपते ले लीजे, में भी एक आद दो मैने ले लीजे, मेरा पहला टार्गेट लगबक 2630-2650 के आसपास है, और दूसरा टार्गेट 2900 के के लिए 2485 के ऊपर ही 2490 के ऊपर ही लेना है, और एक कैश और फ्यूचर के लेवल से लगबक सिमिलर है, और आपका स्टॉप लॉस तीस रुपे नीचे होना चाहिए, 2490 के ऊपर लेना, 2460 का स्टॉप लॉस, और फिर जो जब आप बुक करें, मेरे इस हब से तो आप थोड़ा पोजिशनल यू लेकर, ठीक बात है, तो यह है आपके लिए 2490 के ऊपर निकले लीजे, तो इस टॉप लॉस, 2460 का दिये, मैं जैज कर और वागला साब के अनुमति के बगेरी, 2450 कर दिजे, जो कल की क्लोजिंग के आसपास है, दस रुपे और नीचे स्टॉप ल पड़े दे रहे हैं, वागला साब 2600-300 का चोटा है, एकड़ो जिनों का, उन्हें 300 का टार्गेट, लेकिन वागला साब के लिए एक सवाल है कुनाल जी की तरफ से, वागला साब नेका मेरा कुछ करने का मननी है, चूंकि कुनाल जी अपने आपको सारे एनलिस्ट और एक् मेरा कुछ नया करने का मननी तो ऐसा क्यों उम्र क्या तो जिकर आपने किया है, उसको तो मैं नकार नहीं सकता, ओके अभी डाड़ी भी सफेरोरी लगी है, तो मैं क्या कह दू, मतलब मैं बिलकुल उम्र का तो यह है, पता दू, आगले साब, यहां पर बहुत सारे लोग डाइ करा करा के काले दिख रहे हैं, आप तो फिर भी बहुत बड़ी है, आप तो ओरिजनल है, ओरिजनल इस उम्र में इतने काले बाल कम नहीं है, बाल है उई बड़ी बात है, तो हम ज्यादा किन बात चोड़ी है, अभी कुछ नया नहीं करूँगा, यह काम यह डाल को नहीं जी घर पे चलता है, और भाबर भी फेल हो जाता है, नहीं चलिए, बढ़िया है, जब जो मन करें वो करिए, हमारे यहां एकदम आजादी है, स्वतन तत्ता है, चलिए, रेट्स हो गए, सेटल, रिकॉर्ड तेजी के लिए बाजार फिर से हैं तयार, लेते हैं अनल जी की ओपनिक स्टार्ट जी, पचास पॉइंट दूर हैं अनल जी, 21,000 से 20,950 नई रेकॉर्ड पर निफ्टी खुल रहा है, 47,256,200 उपर नई रेकॉर्ड पर बैंक निफ्टी और सेंसेक्स भी और्मोज 200 उपर नई रेकॉर्ड पर खुल रहा है सर, पहले निफ्टी 21,000, 21,080 जो हमारा टार्गेट उसके आसपास थोड़ी प्रोफित बुकिंग आ सकती है, तो वहां पर थोड़ा आएगा तो हलकी फ्रोफित बुक करके वापस नीचे का इंतजार करें, इतना गैप से कुलने के बाद करेंगे पहली चीज़, पर फिर आप वापस से समझ लिजे कि यह तो नई कुछ कमाल करने के तैयारी में है, तब है आपको 21,000 का कोल राइटर्स खड़ा है, सवा करोड शेर का वह भी बेचरे बेट फूट में आ जाएगे, वह भी शोट कटवाएंगे, पहली चीज़ है क शोट करने के हडबड़ी और जल्दबाजी ना करें, बहुत ही आपका मन बहुत ही ज़्यादा है कि नहीं मैं तो बेचूँगा यह बेचूँगा तो अलग वात है किस जार का रहा है, जो हार्ड कोर शोट सेलर्स हैं, उनके लिए ठीक है, बाकि आपको मूर माउल बनाना बिगाड़ना नहीं है, आप टेजी की तरफ बने रहा है, नीचे आए तो और खर दिया, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करने तो ज़रूर आप किस जारी किस जारी किस जारी किस जारी के लिए इन्मेक कर सकते हैं, यह निफ्टी पर आपके लिए आपके लिए आ पर टिक जाए, तो 47,500 और 48,000 के तरफ जाने की कोशिश की हो सकते हैं, 47,500 और 48,500 पर बीचे मैंने कुछ दिया नहीं है, फुला मेंदाने हैं, यह तो 44,48,000 राजी बहुते हैं, कहीं तो कोल राइटर हो जो रोक पाए, कोई तो रोको, वैसा है, है ही नहीं कुछ, कैसे रो जारा नीचे आने नहीं देंगे, और 47,500 क्या तो 31,00 और कोल राइटर, तो शोट तो बन रहे हैं, और आज वीकले एकस्पायर रिये, तो शोट करने के हट बड़ी जल्दवाजी बिल्कुल भी ना करें, सुबह मैंने का भी था, कि 47,200 के आसफ़ बेचना चाहें, लेकर 47, 250, 300 खुल रहा है, तो फिर 47,300 के पर आपको शोट रहना भी नहीं है, यह ज्यान रहे है, सो खरीदारी का ही ज्यान रहे है, हार्ड कोर शोट सेलर्स है, वो स्टिक स्टॉक्टों के साथ करें तो अलग बात है, बाकि नॉर्मल आम इंसान, आम निवेशक, आम ट्रेडर, 6090 पहला टार्गेट है, बजाज ओटो वहीं पर एक्जाक्ली खुल रहा है, बजाज ओटो में उपर आए तो बेची, टेजी के मार्केट में नीचे बेचन के कोई जरूत नहीं है, और एशन पेंस अभी बढ़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, और बढ़ने के लिए एक औ और सेंसेक्स और बढ़ने के लिए बढ़ने के लिए लगाता है, आज आपका नया बनता हूँ, 75 अंको की तैजी के साथ 2930 पे की है, इस अधिश्टी ने शुड़ाद, देज़ सो अंको पर बैंक रिटियर, सवाद 200 अंको पर सेंसेक्स आपको नजर आएगा, बैंक रिष अधिश्टी हाई प्रतिशक की मजबूती सेंसेक्स निफ्टी बैंक रिफ्टी में दिखेगे, 2950 के आसपास निफ्टी है, तो 47,200 के आसपास बैंक रिफ्टी है, तो 69,550 के आसपास सेंसेक्स, आईए, स्टॉक जो एक्शन में बता दो आपको, अधानी सांग कवर होते हुए, 1035 पर अधानी पोर्ट, सेकंड टॉप देनर, 10% उपर, अधानी एंटरप्रेजर, 3.5% उपर, और इंशिन प्रेंट्स जहां खुले, वहां से भी हल्की फुली के रिदाजी बन सकते है, 1.5% की मजबूती 3260, पावर गेट, 1% मजबूत, HDFC लाइफ 1% मजबूत, संद फार्वा में तेजी 1% की और बिटानिया भी 1% ऊपर खुलता हो दिखा है, वीपी सेल 1% की तेजी के साथ है, आज काफी स्टोक सेल्स हैं जो 1-1% मजबूत खुलते दिख रहे हैं, बैंक्स में एक्सिस इंडसिन बैंक, दोनों 1-1% की तेजी के साथ कार आए वाइदा करबार की तरफ, अधानी पोर्ट 4% की मजबूती के साथ है टॉप गैनर, अधानी एंटरप्रेजेस 3% मजबूत, रफ्तार रुपने का नाम ने, ओ, हो, हो, ठाटा केमिकल, धाई पोने 3% मजबूत, हमारे एक्स्क्रूजिव रिसर्च की बाद ये स्टोक परसें मजबूत खुलता हुए इंडिया सिमेंट वाइदा करबार की बैन में होने के बावजूत तेज दोर लगाता हुआ, एशियन पेंट 10% ऊपर है, एच्पेसल कल, हलकी फिल की प्रॉफित बुकिंग के बाद, फिर से तेजी में है, बीपीसल तेजी में है, आप समझ दोरी और TVS मोटर आईशेर भी एक एक परसें लीचे कुलते हो दिख रहे है, इंडेक्स एक बार फिर से बता लूँ, इसके बाद बीप आगे का माहल बनाएंगे, बीस जार 915 का लो बना है, बीस जार 956 का हाई, बीस जार 935 के आस, बीचो भी स्टेट का ताओ, पसर तर उपर निश्टी है, बैंक डिटी, 47269 ये लाइफ हाई बन चुका है, और 4715 के आसपास, यानि कि 100 पोइंट की रहेंज मेरा है, अब 4717 के आसपास, और 7200 पोइंट उपर सेंसेक्स है, ये है नए रिकोर्ड बनने का दिन, बढाईयां, बढाईयां, बढाईयां बढाईया जेके पेपर, तमिलाणू न्यूस प्रिंट, आंधरा पेपर, वेस्ट को, सुतमा की, ये सारे स्टॉक्स में आपको जबरदस खरेदारी आती हुँ दिख रहे है, तो पूरा का पूरा पेपर स्पेस जो है, हमारी एक्स्लूसिफ खबर के बाद, आज जुबा आपको बज एलस इंटरनाशनल, CESC, अडवांस्ट एंजाइम्स, यहाँ पर अच्छी तेजी बन रहे है, एंजल बान, यहाँ पर नवंबर महिने का अपडेट आए, उसके बाद खरेदारी दिख रहे है, ये भी सेम स्पेस से सेक्टर्स के, काउंटर्स आपको अच्छी मूब दिख लगाने के लिए करीब 4800 करोड का निवेश करने जारी है, इस पर रखे है नजार, NRB बेरिंग्स दे अपना एक लैंड बेचा है थाने में, उबरोय रियल्टी को करीब 200 करोड रुपे में, इस पर रखे है नजार, यूको बैंक यहाँ पर खबर आई थी, 41,000 ग्रहकों के खातों में करीब सवा 800 करोड रुपे गलती से ट्रांसफर हो गए थे, वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, आईवान एक्स्चेंज इनके खिलाफ एक आबिटरेशन ओर को वापिस ले लिया गया है, कल बड़ी ब्लॉक टील्स होई थी, सफायर में, शीडम प्रॉ कमजोरी आती हो दिख रही है, इस पर भी नज़र डाल दीजिए, प्रेस्टिज एस्टेट्स आज 2% कमजोर है, मैक्स हेल्पकेर में आपको नर्मी दिख रही है, इरकॉन इंटरनाशनल वेल्सपर इंडिया, राडे को खेतान कल 10-11% भागने के बाद आज थोड़ा सुस् के साथ ही वर्दमान, टेक्स्टाइल, पॉली, प्लेक्स, निपॉन, लाइफ, किम्स, यहाँ पर भी आपको हलकी नर्मी आती हो, दिख रही है, हलकी नर्मी है, कोई ऐसे परिशानी नहीं है, ओपनिंग लेवल्स के इर्द गिर्धी बाजार ट्रेट कर रहा है, निफ्टी 20,950 के आसपास ट्रेट कर रहा है, बैंक निफ्टी ज़रूर उपर से थोड़ा 75 पॉइंट नीचे आयने जी, बट कोई परिशानी नहीं है, एक बार फिर से नई रिकॉर्ड, मजबूत ही है, और मजबूत ही माने जाएंगे, बाजार 21 की तरफ तेजी से बढ़ने को तैय 20,950 के ऊपर आईए, बिगुलू का वक्त है, वागले सावे तैयार, पहला विगुलू उनके लिए वागले का वंडर वागे साब फर्माएं अनिल जी, SRF अभी ब्रेक करने को तैयार है, 2484 का करन भाव है, पांच रुपे उपर इसको लेना है 2490 के आसपास, यह मैं कहता हूँ होते हो जाएगा, क्योंकि आज का ओपन और लोग सेम नहीं है, बड़ एकदम सेमिलर है, ज्यादा फरक नहीं है, तो इसका यह संकेत है क 24, आज का लोग है 2472, 70 का होना चे, 2469 का, ओके, तो यह है आपके लिए, SRF में खरीदारी करने कर आए, 2490 के उपर लेना है, वो तो होई चुका है, बस बात करते करते होई चुका, तो आप यहां पर खरीदारी करने कर आए, लेवल सापकी स्क्रीन पर आएंगे, जब तक आ कर आए, अनिल जी बाय का स्टॉक रडार पर है, स्टॉक का अभी बाव चल रहा है, 587, 588, 587 रुपे, 588 रुपे अभी बाव है, स्टॉक का नाम है, UPL, United Phosphorus Limited, UPL के अंदर मोमेंटम तेजी का बन रहा है, स्टॉक पिछले पांसना दिनों से दिरेदरे करके तेजी दिख हाई दे रहा है, तो 580 के नीचे का स्टॉप लगा के, UPL में खरदारी करके चलने का सला रहेगा, उपर में जो टागेट देखने को मिल सकते है, 597 ये इसका पहला टागेट होगा, 601 ये इसका दूसरा टागेट होगा, ये दोनों शॉट टागेट होंगे, तागेट अच् स्टॉक्स जिसने पिछले साल इस साल की राली में पार्टिस्पेट नहीं किया है, बट अब लग रहा है कि सायद UPL का भी वक्त आ रहा है, केमिकल, आग्रोकेमिकल वैसे भी आज आपको मुमेंटम में दिख रहे हैं, आरीजी, पीएफसी एक बार फिर से ये मुमेंटम मे अच्छा है, कंटिनूसली नए हाईस बना रहा है दिपांचू, जिनके पास है, होल्ड करें, मेरी तो दिपांचू, करेक्शन पर 390, 393 के राउंड खरेदारी के राय होगी, जिनके पास है, होल्ड करें पास है आपके तो होल्ड करिए REC अच्छी खरेदारी आपको वहां पर आती हूँ दिख सकती है इंडिया सिमेंट्स पर भी रखें नजर वैसे तो वाइदा करबार के बैन में है बट अच्छी मूव यहां पर भी ओपनिंग पर आ रही है ओइल मार्केटिंग कंपनी यहां पर लगातार मोमेंटम मना हुआ है BPCL यह समय अच्छा ट्रेट दिखा रही है वागने साब BPCL इस पर कुछ करना है तीन दिनों से OMC's ओइल मार्केटिंग कंपनी अच्छा वक्ट चल रहा है सरिनका कि दिपांशू BPCL का तो अच्छा वक्त लगबग ऑक्टोबर एंड से चल रहा है जब तीन सो तीन सो चालिस का मल्टिबल बॉटम पर सपोर्ट लेके यह वन में चला है अभी भी मुझे मोमेंटम दिखता है लेकिन जब स्टॉक कोई 340 से 480 दो तीन मैने में जाता है देर दो मैने में तो यहां पर एक रेजिस्टंस है 480 का तो यह ट्रैप हो सकता है अगर आप यहां पर चड़कर भाई करेंगे तो मैं कहूंगा अगर आपने नीचे में लिय चेशे परसंट उपर आज भी वाइदा कारोबार के स्टॉक्स हैं कल की तेजी देख लिए परसों की तीजी देख लिए और उसके बाद आज भी देखिए छेशे परसंट उपर यह कर रहे हैं बजट के बाद पहली बार 3000 के उपर आपको अधानी एंटरप्राइस दिख र हो रहा है फटलाइजर स्पेस पर आप रखे नज़र अभी सुमें जी की कॉल आई चंबल फटलाइजर यहां पर भी खरिदारी के संकेत आ रहे हैं विश्वे जी एक बार चंबल फटलाइजर का चार्ट देखें सर थोड़ा यहां पर भी मूवमेंट चल रहा है आज के ल लेवल आ सकते हैं तो लेकिन यहां पर 353 इमेजिट दिखता है मुझे लगता कोई भी गिरावट आया है तो 320 के स्टॉप लोस से खरीदारी कर नीची 350 शुट भी दर नेक्स अर्डल कुनाल जी देखें सर कैंफिन होम्स वजा किया हम निकालने की कोशिर करते हैं बड़ा कट आ रहा है इस समय कोई राया है इसके चार्ट पर सर देखें पिछले कुछ दिनों में देपांचु हमने एक स्ट्रेट रन स्टॉक में देखा था और लगबग 700 रुपे के लेवल से सीधा चलता हुआ आया है इस स्टॉक और उसके बाद आज हम इसमें करेक्शन आते हुए देखना है लेकिन ओवराल चार्ट के स्ट्रक्चर पर अभी तक इस गिरावट का कोई खास असर नहीं पड़ा है तो मुझे लगता है कि ओवराल ट्रेंड इस्टिल इंटेक्ट तो इसमें कोई खास चिंता की वज़े नहीं है एक स्टॉप लॉस जरूर रखे 795 रुपे के स्टॉप लॉस से फिलाज इनके पास लॉंग पो फ्यूचर्स दीपक नाइट्राइट 2270 के आसपास टेट कर रहा है 2270-225 इस वक्त आपको नजर आएगा यहां पर खरीदना है और इसको अगर 2245 के आसपास आए तो और खरीदना है दो टुकड़ों में खरीदना है यह ध्यान में रखें दिपक नाइट्राइट को और 2335 पर ट्रेट कर रहा है यह भगवान यह क्या है दूसरे टार्गेट के भी आप पास आगे पहले के तो ऊपर यह दूसरे के भी पास आ रहा है आपके बात करते करते स्पाइक आगया इसमें 2275 यह केमिकल स्टॉक्स की आगली है जबर्स मूँ है इसलिए मैं आप देखे द से 2300 भी कम नहीं होगा देटर्स के लिए फिर मैंने सुथ है कि थोड़ा महूल अच्छा है तो थोड़ा ऊपर के बड़े टार्गेट दिया है 2320-2325 के टार्गेट के लिए तो अब ठीक है जब नीचे मिले तब लीजेगा 2320-2320 का तो आ चुगा 2325 का अगला टार्गेट चले और अब चुकी इतना भागा हुए तो इस भागेवे शेर के लिए फिर में एक बार आए जड़ा वागले साब से ले दू जाला बड़ी है वागले साब जड़ा दीपक नाइटराइट के चार्ट भी देखने का कष्ट करें अनिल जी 2300 का जो लेवल तोड़ा है आपका तो ऐसे टार्गेट आ गया लेकिन अनिल जी दीपक नाइटरेट में जैसे सर्फ में मैंने एक्स्पें किया राउंडिंग डबल बॉटम हुआ है लगबग 1900 के आसपास दो बॉटम्स ऑक्टोबर के और जूलाई के और यह 380 का जो टॉप क्लियर करेगा अज़र नहीं बोल रहा हूं यह जाएगा 3000 के लिए 3000 तक बहुत-बहुत बड़ी मूँ अन्फोर्ड होने वाली है तो मतलब आप वो व्यू से लेते हो तो यहां पर ले थोड़े से नीचे मिले मेरा स्टॉप लोस होगा 2225 का ओके तो यह है आपके लिए दीपक नाइट्राइट यहां पर रखें नजर थोड़ा पुजिशनल व्यू लेकर चलिए अच्छी मूव आ सकती है 2340 तक अभी गया था वहांसे डिप भी कर रहा है तो वापस एंट्री के भी लेवल्स आपके लिए अच्छे मिल जाएंगे और फिर 2350 तक के टार्गेट अलजी के भी आ रहे हैं केमिकल स्टॉक्स यहां पर थीम बन रही है मूड मोहल बाजार का बन रहा है और मूव भी आपको अच्छी आती हुए दिख रहे है इस बीच बैंक निफ्टी अपनी गेंज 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 कर चुका है निफ्टी में कोई आपका इंपक्त नहीं आया इस बैंक भी अब फ्लाट आपको होते हुँ दिखाए इसे इसे बैंक का एक बार इसके चार्ट पर रही भी ले लिजाए विश्वे जी क्या करना इसे इसे बैंक का डिप आ गया है वापिस एंट्री के लेवल्स दिखते है या फिर थोड़ा और सुस्ताज ने दे इसे बैंक निफ्टी के डीटा को समझना जरूरी होगा मुझे लगता है बैंक निफ्टी के 47,000 के पुट में आज के दिन में 42 लाक शेर का उपन इंटरस्ट है और अभी अगर हम देखे तो हम 47,100 के आस पास चल रहे है और खुलने के बाद हम दिख रहे है कि कॉल साइट कि बार थोड़ा सा बिल्ट अप हुआ है मतब आज के दिन में आप जिस साब से कॉल साइट राइटिंग देख रहे हैं मुझे सा लगता है कि थोड़ा सा साइडवेश दे हो सकता है मतब 47,200 47,300 राइटिंग हुए और ओपनिंग के बाद अल्मूस 3 करोड 19 लाग शेर उसका बैंग लगता है तो आज के दिन में 9,90 मिलता है तो इसको खरिदारी कर नीचे आई इसे से बैंक नीचे रह सकता है, उसका रीजन बैंक निफ्टी एक्सपारी हो सकती है, बट 990 अगर आता है, तो मुझे लगता है, खरीदारी कर नीचे, शायद अगले वीक में वापस हम इसको 1030-1040 देख सका है, ओके, यह है आपके लिए आईसे से बैंक, इस पर रखें इंदुसान जिंक और वेदानता दोनों पर कर ये फोकस इस डिविदेंट अनाउस्मेंट का, यहाँ पर एक्शन भी दिख रहा है, हल्की फुल्की मूव इंदुसान जिक में इस समय आपको आती हुई दिख रही है, आए, चलते है सुमित जी के पास, और लेते हैं सुमित जो स्टॉक अभी मेरे रडार पर आया उसका भाव चल रहा है 540-549, 540-541 का भी भाव है, स्टॉक का नाम है मैरीको, मैरीको के अंदर एक अच्छी खासी गिरावट के बार, बाउंस बेक के संकेत देखने को मिल रहे है, स्टॉक कल का हाई ब्रेक कर रहे है, और पिछले क कुछ दिनों से लोगर नेवल से तेजी के संकेत दिखा रहा है, स्टॉक में यहां पर खरदारी करके चलने का सला रहेगा, दूसरा टागेट 550 रुपे का यह दोलों टागेट शॉट टम के हैं, पोजिचन टागेट में मेरीको और ऊपर का मूद दिखाएगा, तो 534 के पर्षिजदारी करने की रहे है शुमी जी की तरफ से आती हुए आपकी लिए बढ़ेंगे आगे और वक्ते जेंज सबसे मुलाकात करने का जेंज साब जेंज साब सौगत आपका बताएं सर आज क्या है इरादा लाइफटाइम हाईपर मार्केट है तो कुछ नया स्टोक है फिर से पुराना स्टॉक कोई पसंद आए नहीं नया स्टॉक एनलजी और बहुत देर से इंतजार करना था दो पूरे मिनट लेट हो गया और स्टॉक एक्षली ऐसा है कि वो चल चुका उस दौरान को सब्सक्राइब करें आपको सबसे पहले हैं इतने सारे नोट्स में मतलब आज सुबह बनाया हूं मैं कल शान को हमने हमारी टीम ने हम लोगों ने पूरी रिसर्च की और सोडा एश और यह सब और यह स्टॉक काफी करेक्टेड और आपने बहुत सही सवाल पूचा कि इतने हाईज के मार्केट में कोई पुराना स्टॉक को रिपीट कर रहे हैं या नया स्टॉक लाने की इच्छा इसलिए रहते हैं कई बार कि स्टॉक अगर अपने 200 पूशिष की थी हम लोगोंने और यह स्टॉक देखिए उपर से अच्छा करेक्ट हुआ था 660 के लेवल से और आज 3-4-5 परसंट चलावा था सुबह सुबह क्योंकि कल हमारे सुमनी जी ने भी DCW की बाद की थी आज सुबह अभी हमारे टीम ने भी रिसर्टीम ने भी मतल करेगा और चीज़े इस कंपनी के लिए भी और इस सेक्टर के लिए भी बढ़िया हो रहा है बट सेटरली देखिए मैं एक चीज़ और साथ में कहता हूं कि जब जो सेक्टर चले वे रहते और वो चलने लग जाए तो थोड़ा सा अलग का संक्यत भी होता है जब मैं इंफिल्ड कमिशन किया है जो कि पांच लाग टन्स की कैपैसिटी और एड करेगा तो यह अगर हो जाए तो यह कंपनी का सबसे बड़ा सोड़ा एश का प्लेयर हो जाएगा एनिवेज इस वेरी बिग प्लेयर एक ओलिगो पॉलिस्टिक मार्केट है कुछ फ्यू प्लेयर की डिमांड लॉंग रेन में तो पूरी इंटैक्ट रहेगी क्योंकि यह लिथियम सेग्मेंट और सोलार सेग्मेंट सोलार ग्लास अभी परसोभी सरकार की न्यूज आई थी सोलार को लेकर तो यह सब चीजों को देखते वे लगता कि इस सेक्टर में काफी धम है और इस प ग्रेंबेस पर एक चार अर्तालीस करूर का पैठ है सेटनली सेप्टेमर कोड़र वस नूट ग्रेट बट जून कोड़र वस वेरी गुड और इनके मार्जिंस भी बहुत बढ़िया है वैसे सारे अलग अलग और भी इनके सेग्मेंट से और कंजूमर प्रोड़ाइश इक्विटी रेशियो है च्छे का पी मल्टिपल पर स्टॉक कांग कर रहा है च्छतिस परसंट की रिटर्न ऑन इक्विटी सवा तीन परसंट की डिविडेंट डील और प्योत्रोस की स्कोर जिसको मैं बहुत देखता हूं वो भी साथ है और पिछले अगर आप कौर्टर्स देखें बहुत बैतरिंग गया है और मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक में बिल्कुल और डेट्स को इन्होंने काफी रिडियूस किया जो कि मैं पहले अगर आज तीन साल सारे तीन साल होगे जैन साब के जैन साब के जैन सो जी एच सेल को अगर पहले रेकमेंड नहीं क करने का एक रीजन यह होता था कि डेट्स और डेट्स को कमणी ने काफी रिडियूस किया और यही रीजन है कि मैं स्टॉक को आज वापस से लाया है और काफी गरम सेक्टर हो रहा करेडिट रेटिंग्स देखा तो डेवर अलसो वेरी गुड तो मेरे इसाब से स्टॉक को कर Dünyato candidates के लिए चैनल साब के लिए याजबसे राया है तर इस देखे जाने फचाने स्टॉक आपकी लेकी में पर यह मेरे लित पहली और कर नहीं सर्क मार्य कि वाली चलिए हर बार मैंने वो डेट्स की वजह से पहले रिकमेंड नहीं किया था क्योंकि मेरे वो डेट टु इक्विटी रेशियो वाले क्राइटेरिय में नहीं आता था यह बात एकदम सही पगडिया आपने अनिल जी बट है मेरे पास अभी पिटारे में बहुत सारे टाइप के सब्सक्राइब करें रिसर्च को और स्ट्रेंग्दन किया हमने और हम रोज नहीं नहीं स्ट्रेंग्स लाने के पूरी कोशिस करेंगे मैंने मैं आट से दस आइडियास तो में नहीं लाने के पूरी कोशिस करता है यह अपने पैनल के सारे एक्सपर्स भी आप से जानना चा आनि वार शूवत हों, अब थे चैनल लोग भरे हैं और थोड़ी और थोड़ी और छैनल जेक्स आप अरोर थोड़ा फोकस करना। आप यह मानते हैं आप आप भी पहले कम वैंते हैं नाइस, okay. काम तो खूब करता था, वादर और हर बार प्रेकर करणा है, जैसे आप अनिल सी रोज कुछ नया हमारे चैनल के लाते हैं, नमबर वन तो आप 2019 में ही हो गए थे, बट उसके बाद भी रोज इनोवेशन और रोज नई चीज लाते हैं, तो उससे मोटिवेशन मिलता है निल ज जैसे जैन साब ने अकिलेए निया जी जिन्होंने टीम को स्टेंथन करा था एक्स्पैंड करा था पड़ जैसे कल कुणाल जी को डॉक्टर साब मिले थे 5-7 बेने कुणाल जी के लिए फिर 5 मिने ने अनियर लिए अगर जैन साब होते तो उसी समय आपको वीडियो वाल ल सब्सक्राइब करने के लिए टीम को खुराग देनी पड़ती है तो मैं जैन साब से पूछा चाहरा हूं कि चाहे और तचोड़ी दूनों दे रहे हैं या कुछ और इजाफा किया है कुछ मिठाई उठाई एड किया है कैसे टाइट कर रहे हैं टीम को सला ऐसी लोग जिसको आप लागू करो जैन साब बचा भी देगे तो आप कौन सर ने कि स्टाप को चाहे को चोरी खिलाने वाले इसलिए जिए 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 वो स्टोग जाए जिन साब्सक्राइब कर देकिर आए 640-660 के टार्गिट लिए आए बिगल के लिए तैयार ह आप बागने का वर्डर जी वागने साब फरवाए सर अनिल जी पहले तो मेरा डिस्क्लोजर है कि हमने ये स्टॉक यही भाव पे हमारे क्लाइंट्स को दिया है स्टॉक का नाम है जी एन एफसी ये स्टॉक अभी अभी चलने लगा है 725 के पार निकलने के बाद ही इसमें सब्सक्राइब के लिए तैयार है जो आज आपका इंटरे टार्गेट हो सकता है और पोजिशनली दो से तीन दिन ने भी एखाद अपता दस दिन ये 760 तक जाएगा में भी तीन से चार दिन में में एंड आप दिस वीक ये 760 तक जा सकता है इसमें ज्यादा मूँ आई नह सब्सक्राइब के नीचे का स्टॉक लॉस और 747 4042 का इंट्राडे टार्गेट 758 760 का दो से तीन दिनों का यह भी तीन से चार दिनों का पोजिशनल टार्गेट यह आपके लिए जी एन एफसी यहां पर करे खरेदारी थोड़ों पोजिशनल भी लिए कर चले तो चेमिकल स्टॉक्स जो हमारी थीम अभी हम बात कर रहे थे यह आपके लिए क्लियरली फ्रंट एंड सेंटर आज होती हुए दिख रही है जी एन फसी टाटा केमिकल्स दीपक नाइट राइट सारे काउंटर्स पर आपको मूव आती हुए दिखेगी इस बीच बैंक निफ्टी टेक महिंद्रा विप्रो एल्टी माइंट्री बिर्ला सॉफ्ट एलंटी टेक टीस यह सारे काउंटर्स पिछले 5-10 मिनट में आपको खरिदारी के संकेत दिखा रहे तो आईटी में रोटेशन शुरू हो चुका है और आज फ्रंट एंड सेंटर आपको आते भी दिखेगा इस समय ट्रेड में बिर्ला सॉफ्ट कल भी मुझे याद है टोवर्ड्स क्लोजिंग यह स्टॉड़ा एक्टिव हो रहा था आज थोड़ी लीडर्शिप दिखा रहा है एक बार सुमेजी से बिर्ला सॉफ्ट के चार्ट पर रहे ली जाए सुमेजी देखें बिर्ला सॉफ कर सकते हैं उपर का मूव में देखने को मिलना चाहिए बिर्ला सॉफ्ट यहाँ पर मुव आ रही है बट सारे आइटी पर रखे नजर साथी चुनिंदा कंजम्शन स्टॉक्स पर भी रखे नजर सुबा कुनाल जी की निसले की बात कर रहे थे आईटी सीय में भी आपको थोड़ा आक्शन बनते हो दिख रहा है डेड़ परसेंट उपर आईटी सीय समय चार सो साथ का लेवल क्रॉस करते हुए तो निफ्टी अपने लेवल्स होल्ड कर रहा है बट आज बैंक्स का सहरा नहीं है आज आज आईटी और चुनिंदा एफ नुपर के साथ नुपर बताईए क्या कहा है कंपनी ने बल्कुल सबसे बड़ी हाइलाइट पतंजल की तरफ से यही थी कि मैनेजमेंट ने कहा कि आगे चलके फूड और आईल कारोबार दोनों ही कारोबार को अलग करने के लिए कंपनी विचार करिए उन्हें काफी सारे कि तरफ से सजेशन आते हुए दिखा है जहां पर उन्होंने वो सजेशन को एक्सेप करते हैं उनका कहना है कि इस पर जरूर विचार किया जाएगा हाला कि अभी इस पर कोई प्लानिंग नहीं चल रहे है लेकिन डेफिनेटली कंपनी अपना फूड और जो ऑईल का कारोब जो मार्जन से वो भी 17% के आसपास के फार्म प्लानिटेशन पर कंपनी का कहना है कि जो एबिटा होंगे एबिटा जो रहने वाला कंपनी का जो मुनाफ़ा होगा कामगाजी लेवल पर वो 800 से 1200 करोड का होगा आने वाले 5 सालों में तो बड़ा लक्ष यहां पर फार्म प् हजार करोड की आए आने वाले 5 साल में हो सकती है तो बड़ा लक्ष यहां पर मसाला की जो कैटेगरी है उसमें आते हुए दिखा है और यह इस कैटेगरी में हमने देखा भी है कि काफी ग्रोथ कंपनी ने पिछले कुछ समय में देखी एडिबल ओयल में उनका कहना है कि ज है कि अभी कोई प्लानिंग नहीं है लेकिन इस पर विचार जरूर करा अभी अगर आप देखे तो स्टॉक फिलाल 62 के टीटेम पर ट्रेट करता हुआ दिख रहा है तो यह है आपके लिए प्रतेंजली फूर्स के कुछ खास बाते हैं अमरीश सर को एक बार पूर में कि वह प्रतेंजली फूर्स पर आईये बढ़ते आगे एक दूर कुनाल जी राकेश जी के लिए चार्ट को लुड़ का बताएं कुनाल जी राकेश जी अनि जी आईटी स्प्रेस बजिंग है और आईटी से हम ने आईटी का दिख़गा एटी का दिख़गा जहां पर एक पॉजिटिव फ्रॉस ओवर देखने को मिल रहा है बहुत लीडिंग और लेगिंग इंडिकेटर्स पर 3550, 3550 के एक नेकलाइन भी तूटी है तो BTSD शॉर्ट तम के नजरिये से TCS पर खरिदारी किरा रहा है ओवर टू कुनाल जी अनिजे देगे आईटी स्टॉक्स में तेजी बन रही है TCS पर हमारी खरिदारी के रहा है चार्ट स्टॉक्चर मस्बूत है सारे एवरिजेस के उपर ट्रेट कर रहा है और TCS ने 3550 की हडल को पार किया है तो 3550 पर ही स्टॉप लॉस रखें और खरिदारी करें है TCS में पहला टारगेट होगा 3640 का 3640 का पहला टारगेट है और 3685 का दूसरा टारगेट है खरिदारी की रहा है TCS यह आपके लिए TCS जहां पर खरिदारी की रहा है आरे अन जी लग रहा है कि आज अगर 21,000 जाना है तो IT का योगदान इंपोर्ट रहेगा और बात भी जावा एक आईटी आया था याद को मैंने रिजन भी जया था कि मुझे डाओ इवेंचुल लिए चालिस जार्श जार की तरफ जाता वा नाजर आता है और उसमें नैस्टेक जादा बैतर करेगा इसलिए हमें आईटी पसंद है और आप देखिए आज बचाने वाला आईटी है आज निफ्टी को बचा करें बैंक निफ्टी आज धिला है लेकिन निफ्टी को अगर किसी ने बचा कर रखा है तो आईटी है और देखिए यह लेवल जो आपको बाइबेक के वक्त थे जब इननने बाइबक का एलान किया था तब 356 की रेजमी था एक्जक्ली मुझे याद नहीं है टीम बताएगी लेकिन उस समय लगवग आसपास का था उसके बाद से स्टोक धीमें धीमें नीचा आए तो अगर आपने बाइबेक के वक्त यह सोच के खरिदा था कि मैं बाइबेक में टेंडर करूंगा और भाव बढ़ जाए लगवग लगवग आपकी को सिद्धार जी सूपरभाद मिडवीक लेडिंग सेशन में आपका स्वागत है सिद्धी सिप में and the color combination of your suit, shirt and tie is amazing. क्या color बोलते सर इसको यह जो टाई का color है अश्कुर्ण गुद मॉर्निंग बहुत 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 धन्यवाद अनिल जी मुझे तो यह थोड़ा सा maroonish red के टाई का color लिखता है एक नाम बुलो सरी इतने सारे तो हम एक color ढंक से नहीं पेचान पादेगा मरूनish red तो कैसे समझेगा मैं अनिल जी बिल से आपकी वह बात याद आदी है English color समझ लेते हैं अच्छा ओहो और कोपर color तो नहीं है कोई commodity का expert हो तो हाँ हमारे ट्रेक करते हैं commodities बहुत सारी है एक तो बंसिल जी ट्रेक करते हैं और दूसरे सुमी जी ट्रेक करते हैं सुमी जी बहुत कमोडिटी ट्रेक क कि बताइए जो सिदार जी ने पहना हो copper color है कि अनिल जी अभी color ऐसे gray दीख रहे हैं मेरे को तो आप से सम बहुत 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 रहे हैं अच्छा पील करते लेगे जी बहुत अच्छा पील करते हैं जी बहुत नहीं है अब मतलब देखो हमारे सुमी जी का तो लेवल पता जिल गया color के बाबले में आगे तो पूछ ने कहीं थी जी विश्वेशी अने जी रोस पिंक लग रहा है और इन फैक्ट सिद्दार जी की एक तारीफ करने पड़ेगी कि वो जो कॉंबिनेशन लाते है टाय का वह बतलब मैं तो सोच भी नहीं सकता इतना बढ़िया कॉंबिनेशन होता है तो रोस पिंक मेरे हिसाब से अने जी रोस पिंक रोस गोल अने जी, तो आपको क्या है एक शब्धी बोलना है अपको तो पहले तो अने जी एक चीद बोलनी है सिधानी जी को देखिये कलर तो जेएं सेकंगी होता है English blue जो होता है जो अने जी निकाला हुआ हूए ये हर कलर के आगे English नहीं लगता है ये अनिल जी मैं तो नहीं नहीं चीले सिख रहा हूँ आप ये आपने copper color जिखाया और विश्वेज जी आए और अज विश्वेज जी की delivery मतलब अभी तक की बस्त है रोस पिंग अनिल जी मतलब कि कॉलिज के टाइम पहुंचा दिया अनिल जी जब आपको आज के लिए चुटी दे सकते हैं फिलिंग यंग फिलिंग बेटर बंसल जी के लिए विश्वेश जी फर्वरी का रोज दिलवा दिया रोज पिंक भूल के तो आप आपका भी मन ऐसा तो नहीं काम करने का नहीं है अब आप फर्वरी में जा रहे हैं नहीं नहीं जी बिल्कुल अपने पीम लेडी है बताए सर अने जी दूसरे दिमाई के नतीजह अभी अब जो बचा है वो है सेड़िकंड हाफ वह भी है सेड़न हाफ सेकेंड हाफ जो साल का बचा है उसके ओपर कौंसी यह दंधार आ सकती है तो कि इंक्रेमेंटल स्थेंच जो गववर्मेंट कर सकती है बिपॉर्ट जैनल इलेक्शन और वेलियस सेक्टर लाइक इनफरा साथ विकेशन का मौसम वेडिंग का मौसम और प्राइजिंग पावर कंपनियों के काफी बहतर हो जाते हैं एच्टू में क्योंकि कंजम्शन स्ट्राउंग रहती है तो आज का जो थीम है वो है सेकेंड हाफ जो थीम तो बहुत अच्छी है और इसमें बंसल जी की तरह से आपसे रिक्वेस्ट समझ लें, फर्माइश समझ लें, आदेश समझ ले बंसल जी ने चुके ऐसा तुनि मुझे लिखके भेजा, इसा नहीं मैं तो को गलप तो नहीं है बंसल जी का है तो लेकिन मैं बंसल जी की भावनाओं को समझते वे आपको कह रहा हूं बंसल जी चाहते है कभी कोई एक बेटर हाफ वाली थीम भी आप लाए बिल्कुल एन जी उनके जो रिक्वेस्ट भावना है वो नोट कल दी हमारे बेटर जी मैंने आपकी भावनाओं इस भी तो रखी भी तक वीडेयो बन गया होते हैं वीडियो पता जी कहा कहा से नेट्ट्रिक से जोड़के टुल जी दाल दिया गया होता ये तो सदानी जी से लोगों का प्यार है ठानावलों का कि यह ट्रोल नहीं होंगे ऑनिजी ऐसा थीद देने के बाद मी जी गुल्ण जी अने जी आनिजी देखें-बन-सल जी बेटर हाफ बीश्वास नहीं रखतेविए वेश्वास रखते हैं उनके लिए बेटर हाफ नहीं उनके तो बेस्ट हाफ हैने जी सबसे पहले होगा सिमेंट स्पेस का रैंको सिमेंट अपना है बारा सो बाइस का रैंको सिमेंट अपना है कई दो से धाई साल से करते आरें यह कंस्ट्रक्शन डिमांड जिससे सबसे पिक अपना है साउथ इंगिन बेस्ट सिमेंट कंप्री 22 में इस की कि एच टू में 30 पर संट गाया वाय जम्ट दिखा गया हम समझते हैं कि सिमेंट के वॉल्म इनके 28 पर संट वाय वाय जम्ट हो सक के हैं आफ इंफ्रा सेक्टर के लिए हमेशा दंदा गयता है और कंपनी है पी एंसी इंफ्रा टार्गेट 432 का यह भी हम करीमेंट दो धाई साल से रेकेमेंट करते आरे हैं विट डिस्केमर ओर इंफ्लो स्ट्रॉंग है सेकेंड आफ में आ सकता है एच टू में स्ट्रॉं एक्जिकुशन के पेप्रिक्टी से चौरासी प्रोजेक्स अलड़ी कर चुके हैं सत्रह हजार करोड का ओडर बुक है दस से पंदरा परसेंट का रेवेन्यू ग्रोथ एफट ट्वेंटिफोर में आप उम्मीट अब जो इलेक्शन खतम हुए एंपी राजस्तान यहां से और दमदार आ सकते हैं यूपी से आ सकते हैं केपेक से सौ करोड के करीब का और एनेची आई के तरफ से नब्य हजार करोड का रोट प्रोजेक्ट पी एंसी इंफ्रा को मिल सकता है तीसरी सेक्टर होगी कंजम्शन बेस्ट और यह है यूनाइटेट स्पिरिक्स जिसका टा सेकेंड हाफ में यूनाइट स्पिरिक्स द्वारा एंफड़ ट्वेनिफर में पंदा पसंट का कामकाजी मुनाफ़ा का गाइडेंस है और ओवर और जो इन्होंने नई ब्रैंड लॉंच हुई है डॉन जूलियो यह टकीला की बेस्ट ब्रैंड सबसे बड़ी ब्रैंड ल सेकेंड हाफ इनका जो है वेडिंग सीजन के कारण दमदार रहता है एक्टी परसेंट ऑकिपेंसी लेवल और इका होटेल जो मुंबाई में सबसे बड़ी होटेल को ली है यहां से भी अच्छा हूँ आबरेज रूम रेच चा सकते हैं पच्पन बूम का टायप अभी डेर रादून में किया गया है और पंद्रा परसेंट के सीज जैसे घ्रो हो सकती है लेमेंट्री चारों कम्तियां सेकेंड हाफ में दमदार परफॉर्म कर सकती है तो आप इस पर जरूर नजर रखे छे से बारा मेने का अब्जेक्टिव ओके तो चार कम्तिया रेमकों सिमेंट पेंसी इंफ्रा यूनाइटेड स्प्रिट्स और लेमेंट्री यह चार कम्तियां इसे जो अगले छे मेनों में या साल के बच्छे मेनों में कर सकते हैं बहतर कमाई और इसलिए इनोंने इसका नाम दिया है सेकंड हाफ बहुत मुश्किल है बार बार मेंटर हाफ बड़ी से करना वियार करके बोला इस बार तो मैंने बिल्कूँ अच्छे से यह सिद्धार जी की तरफ से बहुत ही बड़ी थीम बहुत-बहुत धन्यवाद सिद्धार जी दिल से आबार बंसे जी को इंतजार रहेगा उस थीम का जिसके बारे वो दोने आप से की है रिक्वेस्ट मेरे जी यह उस पर जरूर आप काम करें वैसे एक दो स्टोक आप कुछ है तो से से जी मदद कर देंगे स्टोक को राफ टाइब के हैं जैंसा मदद कर देंगे प्रेस्टीज वेस्टीज होकिन्स टाइब के दूसरों की भी आप साहता ले सकते हैं अपने पैनल पर पिपल रेडी तो हेल्प सिर्फ आपको F1 प्रेस करना है help को बढ़ते आगे बढ़ते आगे सुमित जी के लिए एक बिगूले सुमित के सुपरिट सुमित जी फर्माएं अनिल के एक सेल को अभी मेरे रडार पर आया है जो स्टॉक अभी मेरे रडार पर है उसका भाव चल रहा है 459 50 460 460 रुपे का अभी भाव है स्टॉक का नाम है बल्रामपूर चीनी बल्रामपूर चीनी के अदर पिछले तीन चार दिनों से उपरी ल बल रहा है आज भी स्टॉक ने मार्केट खुलने के साथ सेलिंग प्रशा दिखाया है और पिछले एक हफते के लो लेवल में आ चुका है बल्रामपूर चीनी के अदर यहां से दबाव देखने को मिल सकता है बिक्वाली करके चलने का सना रहेगा स्टॉक का जो ऊपर में 470-471 के पास है तो 470 का स्टॉक लगा के बल्रामपूर चीनी में बिक्वाली करें नीचे में जो टागेट देखने को मिल सकते है पहला टागेट 445 रूपेगा दूसरा टागेट 440 रूपेगा यह शौट तम के टागेट है करेक्टी मूव स्टॉक के अंदर देखने को मि बिक्वाली पहला सेल कोल आज का आता हूँ आज का क्या इन दिनों का यह कहता है इस हफते का यह कह सकते हैं सुमिछ जी की तरफ से आईए बढ़ते आंगे दस की कमाएकी करते हैं शुरूआत और शुरूआत करते ही विश्वेश जी देंगे आपको एक दमदार पिक कि कि अ आईए तरस मेसी हाँ आईए और शुरूआता करते ही तरस मेसी देखड़ते आईए तरफ से इन देखड़ते हैं Dell'tv Beij बढ़ते हैं लगेता हैं लगवेश कीई संदेश थिवारते की मिould दूशचे फसलोआत वता हैं मैं भालों आपका दस्की गभाई में बाजार है 20,940 के आसपास निफ्टी पर डे हाई के आसपास फिर से आते हो दिखेंगें पता से इंकों की मजबूत है निफ्टी जुके गा नहीं रुके गा नहीं ठेके गा नहीं बाकि जुके गा नहीं के साथ तो एकदम सुमिजी एक्षिन में जाते हैं सुमिजी ने सबसे मैं अच्छा मुझे पता भी नहीं था कि पिक्चर इतनी सुपर हिट है सबसे पहले सुमिजी ने एक्षिन करके बताया है पुश पावाला है तो तो डेविड वोर्नर और सर रविंदर जड़ेजा काफी लोगों काफी वाइरल हो गया था सु अच्छा लगा और एक्षिन अच्छा लगा लेकिन एक दो तो जो परफॉमेंस सुमिजी की रही है न होने अल्टीमेट है वो तो जो मतलब मिमिक्री करते हैं कमाल बहुत पढ़िया आइए बढ़ते आगे विश्वेश जी है तैयार पहले विश्वेश जी से जानते हो ब पहले विश्वेश जी एक थीम जो आपने मैंशन की कि बो स्टॉक जो अच्छे थे और बीटन डाउन थे और अभी क्योंकि मार्केट में पैसा पानी की तरह आ रहा है तो यह वहां पे बाट्मिंग फॉरमेशन है प्लस फंडमेंटली स्टॉंग स्टॉंग स्टॉक है तो पानाम है आर्ती इंड़स्ट्री 579 के आसपास अभी चल रहा है अनल जी मैंने इसको पहली बार किया था 460 में और उस वक्त हमारा टारगेट 530 था फिर हमने वापस उसको रिकमेंट किया और उस वक्त हमारा टारगेट 560 था अब जब हम 579 पर रिकमेंट कर रहे है तो मैं इसको आप 10 की कमाई में दू या ऐसे देतो लेकिन 10 की कमाई में FNO का स्टॉक नहीं देना चाहता था मेरा यह मानना है एनल जी की केमिकर स्टॉक में जो मुमेंट आ रहा है जिससाब से इसका चार्ट है क्वालिटी स्टॉक है बीटन डाउन स्टॉक था मुझे लगता है क अगर आपको कोई डिलिवरी लेना है मतलब आपको 10 से पंदरा दिन होल्ड करना है आरती इंडर्स्ट्री करूंड करूंगा 579 के एंट्री है 553 का स्टॉप लोग 620 640 यह सीरीज के टार के टैनियल ची यह है आरती यह तो 10 की कमाई तो अलग से दोगे ना कि उसमें लेना ह आपको नॉर्मल आपके विश्वेश का विश्वेश लिए के चल रहा हूं पांसटार्यपन के स्टॉप के साथ 620 640 के टार्गेट के लिए और थोड़ी देन में विश्वेश जी आपको नेंगी दसकी करमें का भी एक बैतनी शेर वह भी हम लेंगे उससे पहले आईए ए कारणे में व्हां पांस साथ साल में व्हाली में ग्रोंका इध्यर रखेंज के साथि तो पॉजिटिव आउटलुक के इहां पे पैंड केक्पनि दिए ये लिए नए यहां पे नए प्लेयरश आ रहे जितने भी नए प्लेयर्स आ रहे हैं जैसे कि ग्रैसिम उन्हें अभी थोड़ा समय लगेगा ब्रैंड बिल्डिंग के लिए साथी साथ इनिशल जो खर्चे होंगे वर्किंग क्यापिटल को लेके और जो लॉसस होंगे उसकी वज़े से अग्रेसिव जो वहाँ पे उनकी कै उनका ये भी कहना है कि अनौर्गिनाइज मार्केट से मार्केट शेयर बढ़ने की बहुत उमीद है अनौर्गिनाइज प्लेयर्स ए एशन पेंट को मार्केट शेयर होने की उमीद या मैजमेंट इसको भी लेके पॉस्टिव है तो दो बड़ी चीज़े सामने निकल कर है एशन पेंट ने साथ ये भी काया कि नए प्लेयर्स की एंट्री से जो इंपक्ट होगा वो बहुत कम होगा बहुत मिनिमम इंपक्ट होने वाला है यूबेस का भी टागेट देखे तो यहां पर उन्होंने टागेट बढ़ाया एशन पेंट पे 3800 से बढ़ा के 3900 क्या है और मेकवेरी ने भी आउट पर्फोर्मेंस की रेटिंग को मेंटेन रखा है और टागेट देखेंगे तो 3800 रूपीस का है थर्टी एट रूपीस 3800 रूपीस 3800 रूपीस और यह आपके लिए एक्षिन में आता हो देखा एक बार चार्ट पर राई लिजा है एशन पेंट्स के सुमिझ जी चार्ट सेखिए एशन पेंट्स बताईए आज वैसे तो मजबूत है कच्छे टेल के गिरने का भी फायदा 45 पर भी चल रहा है और कितने लेवल्स ऊपर के सकते हैं अनि जी मेरे को स्टॉप बहुत मजबूत लिग रहा है क्योंकि स्टॉप ने कुछ हफ्तों में कुछ मेंनों में पफूंग किया नहीं है जस्ट अभी मूव का शुरुवात कि लास्त पूस जिनों में स्टॉप मुमेंट्डब बनने का शुरुवात है जैसे ही इ में को लगता है बहुत जल्दी स्टॉप के अंदर उपर में अचीव होंगे क्योंकि स्टॉप का चास मोमेंटम शुरुवात है यहां पर खड़दारी करना चाहिए जिनों ले रख है वो लोग होल्ड करें इमीजिट टागेट उपर में 3355 तक के देखने को बिलेंगे फ अगर आप किसी हाडवेर वाली पेंट वाली शॉप पे जाएंगे वहां पर आपको एशेंट पेंट बर्जर पेंट मिलेगा और ग्रासिम को पेंट में एंटर करने पर कोई एज नहीं है इसको एज मिलेगा जो प्रोड़क्स दूसरी जो सीमेंट और जहां बिखते हैं य जी ग्रासिम को जो मैंने अपनी चैनल चेक करा है उसमें ग्रासिम को पेंट के डिस्ट्रिबूशन में मार्केटिंग में कोई एज नहीं जी जैसे नया प्लेर आता है वैसे ही ग्रासिम होगा पेंट के अंदर कोई डिस्ट्रिबूशन मार्केटिंग में एज नहीं अल्जी कमोर्टी बाजार में एक्षिन की बात यह है कि करिंसी मार्केट में आपको आज स्टेबिलिटी दिख रहे है दो दिन गिरावट के बाद आज आपको रुपे थोड़ा स्टेबिल दिखेगा दो पैसे मजबूर है कुछ जादा आक्षिन महाँ पर नहीं आ रहा है कुछ भी मूबमेंट नहीं है 30 रुपे की हलकी आपको बड़त दिख रही है चांदी रेलेटिबली बेटर है करीब सवा सो रुपे उपर है बट ज्यादा आक्षिन यहापर भी नहीं आ रहा है गिरावट के बाद आज बाउंस बैक के मूड में आपको बेस मेटल्स दिख तेजी फेल यह होने वाला है चर्चा का विशे कर्चे तेल की किमतों में हम तेज गिरावट देख रहे हैं करीब करीब साथ परसेंट भाव पिछले हफ़ते में गिरे हैं पांच महीने के निचले सतर पर हैं बहतर पर डब्लू टी आया गया है सततर पर ब्रेंट आपको प एकुझे साथ सेगमेंट देखिए तेल की तेजी फेल आज साड़े किआरह बज़े किच्छे तेलपर करेंगे फक भी आपको नहीं करना है और एकशन को मिस करने कर तो सवाल ही नहीं जब खास लरसे मेंधु दो खास मेहान हमानों हमासाएत तयार हो कुपता साथ सूप्रभाद करे शुरुआत बनाएं से लॉंग टर्म पिक्ट सूप्रभाद अनिल जी सभी को सूप्रभाद अनिल लॉंग टर्म के तौर पर जो स्टॉक आज पसंद है वो सबका फेवरेट स्टॉक जो थोड़ा समय से साइलेंट रहा है जो कि मुझे लगता है कि अब एक कंसॉलिडेशन मोट से निकल निकल चुका है और यहां से अच्छा मोवी स्टॉक में आने वाले कुछ महीनों में बनतावा नजर आ सकता है काफी समय से साइडवेस कंसॉलिडेशन में अटका हुआ था लॉंग टाम अगर चार्ट देखें तो 200 वीक की मुविंग अवरेजिस के आसपास एक हाई हाई लोग बनते में नजर आ रहे हैं और मुझे लगता है कि जिस तरह से बजार में अब वापस से पैसा आ रहा है तो मुझे लगता है यह सब स्टॉक्स रडार पर रखने चाहिए तो डी मार्ट में अगर मिलते हैं 4000 के आसपास तो पोजिशन को एड करें स्टॉक्स के तौर पर 3850 का स्टॉक्स लगाई है और मुझे लगता है कि आने वादे तीन से चार महीने में यह स्टॉक्स चार हज़ार साथ सो तक के टार्गेट दिखाने के लिए तैयार है तो डी मार्ट आर्ट लॉंट टॉर पर खरिदारी करके चलने की रिकमेंडिशन और के डी मार्ट लिए आपके लिए वजाए अफ लिए खरिदारी करने करे आले और जचैन की कहा भी हमांचुजी ने सबका फैवरिट सबकाा हैं तू है या या नहीं यह तot मैं न amendments ने राएं मैंने और मैं यह में कुस्या की कसी ज़ी का तो फैवरिट है और किसी की ज़ी का फैवरिट होनी के वज़े मादा बाकिंसे कुछ लोग दुखी भी है परेशानद भी है इसके बारे में कोई insight information किसी के बास पास है तो मुझे बताएं जड़ा पैनल पर अने जी मेरे पास नहीं है या information यह यह शेर नहीं है नहीं अने जी शेर है information मेरे पास नहीं है अच्छा अब मैं फिर तो थोड़ा सवाल आसान करेता हूँ कुनाल जी के पॉटफिलियो में होने की वज़े से उनका फेवरेट शेर होने की वज़े से कौन परिशान है जी सुमिझे बताए अरे यह तो पहले ही पता चल जा रहा अच्छी था हिमाच्छी जी वोड़ी लाइक तो करेक्ट वर स्टेंड अवाट कुनाल जी के बढ़ते पॉटफिलियो को देखकर सबस्यादा खुश होई होंगे अच्छा एक मनसल जी भी अपनी सफ़ाय में कुछ कहना जाता है उससे वज़े विश्वेश जी जी विश्वेश जी अने जी वो 3D वाला डायलोग यादा रहा है कि अगर दोस्त फेल हो ज करते हैं तो राकेश जी का चेहरा में पहले दिखता हो फ्रेम में कि वह असर है या दुखी हो रहे है तो अनेल जी मुझे सीरियस लेसा लगता है कि यह वाला एनालोजी यहां फिवरेट फिल्कुल आप सही कह रहा है खुद फैल हो जाए तो उतना दुख नहीं होता जितन करते हैं दुख नहीं होता है और दूसरे के पास होने की खुश है नहीं है दुख इस बात का अनेली पास होने के बाद भी आदमी दिल बड़ा दे रखता है पाटी द्रों नहीं करता नच्छाब थो पार्टा कोटा में आप जहन साख पर नाम दिलो, खातिदारी हो जाएगी, बोटा से बोंबे आते हैं, नाच्ता, कचोरी सब्सक्राइब लेगे आते हैं, कुनाल जी इनके सुसराल का एक छोटा सा वेंचर है, सैलून जी, कभी बेचते नहीं हैं, वो तो कल जबर दस्ती, आप मेरा हेर कट देख रह मुफ्त में आपको हलका कर दिया, इनके एक ब्रांच मुंबई में भी घुलाओ, हमें भी सक जरूत है, कुनाल जी का दिल बड़ा है, वो सैसा बेजा है, बंसल जी को बिलकुल, कुनाल जी, हम सब का वादा है, मुंबई वालों का, वागल साब थाने वाने में रते दूर है, सुमी जी कहीं नौर्डवम में रते मेरी तरह है, विश्वेश जी भी, हम कितनी भी दूर आप सनून खोले है, हम महरत मेशकर करके, जरूरू राइंटे के ट्रेसिक में भी व चर्चा में आया है, और चाहिं हूं यहे वहां बड़िया कर रहे है, और जब खर रिसquiera करके स्क्राइब से लाये घरू थे तो वेस्कॉस Florian जी प्रेस्ट पर इंडीची में का fundamentals तो देखिए चार सारे-चार के P multiple पे क्या बोले और 53 की return on capital employed, 53%, 41% की return on equity, 1.5% की dividend yield, पिछले 3 साल में profit की क्या अगर 37%, sales की क्या अगर 26%, debts को reduce करके सिरब 133%, यानि कि 0.04 debt to equity ratio, net profit margins 23%, इसका reason है कि last साल dream run गया था, इनका post-covid day लोगों ने बहुत बढ़िया किया, बट इस company ने बहुत घजब का, in fact overall देखें, तो TTM business पर भी highest level profits पर बैठी है, last year was extremely good, तो overall मुझे लगता है याने वाले दिनों में और भी बढ़िया करेंगे इन fundamentals पे, और plus मैं देखता हूं, तो promoters के अलावा FIIs, DIs करीब 15% hold करते हैं, public shareholding में कुछ renowned names हैं, जिनकी वज़े से बहुत बरुसा आता है, तो overall I feel बहुत ही सस्ते levels पे ये stock है, 780 का highs दिखाया हुआ है, वहां से corrected है, और जिस valuations पे है, ये और attractive बना देता है इसको, तो मेरे हिसाब से stock को बिल्कुरी लेवल्स पे लीजिए, और 780, 830 का दो target, ओकी ये हराए, आपके लिए West Coast paper पर खिर्दारी करने की जेन साब की तरफ से बढ़ेंगे, आगे और और वक्त है, news for use segment का, सौम डिसिलरीज एंड ब्रूरीज, ये है वो कंपनी जिसके से आज हम आपकी करवा रहे हैं मुलाकात, बोपाल की कंपनी है, ये देश की डिगज लिकर मेनिफिक्चरर रिसमें से है, एक असी के दशक में वाइट लेबल बॉटल यूनिट के रूप में इसमें कीती शुरुआत और अब पॉर्टफोली में सारे लिकर प्रॉडक्स आपको कई सारे नजर आएंगे, अक्रोस प्रॉडक्स आपको देखेंगे, और कई सारे यह सी पावरफिल ब्रैंड्स हैं कंपनी के पास और हर साल 10 लाग से ज्यादा कैसी जानी है, 10 लाग से ज्यादा कैसी को क्या बोल सकते हैं निमें, बोटलस, बोटलस, ये बेचती है कंपनी, आईए मुलाकात करवाई जाए आपकी कम्पनी के चेर्मेन मेनेजिंग डिरेक्टर जेके अरोरा साब हमारे साथ कारेकर में शामिल हो रहे हैं 40 साल से ज्यादा का लंबा घहरा नुभा है अरोरा साब का इस पूरे बिजिस का आपने साइन्स में ग्रेजिशन की है और कम्पनी की ग्रोथ की स्ट्रेजी अरोरा साभी बनाते है अरोरा साब बहुत-बहुत स्वागत है आपका धन्यवाद हमें समय देने के लिए सबसे पहले थोड़ा डिमांड आउटलूक जानना चाहता हूं इस वक्योंकि काफी लोग बड़े बुलिश हो रहे हैं करें कि हिंदुस्तान में ये लिविंग पैटन्स काफी बदल रहे हैं इसके चलते हैं लिकर प्रोड़क्स की डिमांड काफी जब्रस बढ़ रहे हैं जड़ा समझाएं सब किस तरह का मूर माहूल हो ले सकते एक ओवर ऑल जो एक सोशल टेबू होता था जमाने में आपके लोग पंजाबीز है और लेकर पीना पिलाना हम लोगों की वे ओफ लाइफ है लेकिन फिर भी हमारी का भी हिमत नहीं होती थी कि हम अपने फादर के सामने कोई सिग्रट की या लेकर की बात करें करें पर आज देखें कितना परिवरतन है कि अपना जो है एक रूम में ऐगर पढ़े लोगों की पार्टी हो रही है तो दूसरी रूम में बचों की पार्टी हो रही है और वूमन इस डिंकिंग मोर दन मैं नौ अल्मोस्ट जो लाइटर डिंक्स है वो उसमें तो एक सोशल जो एक पूरा जो वो है एक प्रस्पेक्टिव वो तो बदल ही गया था सब अब यह जो है अब यह जो है कोई यह नहीं है कि कोई खराब चीज नहीं है कोई बुरी चीज नह तो यह एक जो समाजिक परीद्रिश्ट में जो एक इसकी खपत बढ़ने का सबसे बड़ा कारण है यह एक जो है और एक हर हर सेलिब्रेशन की पैचानी लिकर और यह सब हो गया है करें तो इसकी वज़ा से ओवर आल जो एक काफी जम पाया है एक उछाल आया है जो काफत में तो बिसनस में तो वो तो ही है अप देख रहे हैं सभी लोग देख रहे हैं इसको अपना जो आप अंतर देख रहे हैं तो ये एक reason है, दूसरा ये है कि पहले जो states में जो departments होते थे, excise department वो ऐसा कहा जाता था कि excise and prohibition department, ऐसा mostly states में कहा जाता था, कि ये liquor की prohibition को promote करने के लिए department बनाए गये थे, पर अब वो सारे departments सिर्फ revenue earning में लगे हुए हैं, अब वो state governments काफी smart हो गई हैं, उनको ये पता है कि भई ये चीज को रोका तो जा नहीं सकता है, जहां जहां रोका है, वो सब उसके negative हो हैं, चाहे हर्याना में होई, चाहे बिहार में हैं, चाहे गुजरात में हैं, अब जैसे आप देखिए, जो बिहार में हैं, जैसे की हैं, तो आप देखिए, एक लाख लोग से जीजा अंदर हैं उसमें करके अपना, और वो जिरू है, और इतना criticism हो रहा है, गवर्मेंट का, हाई कोट ने भी कई बार का है, कि ये गलत तरीका है, इस तरीके से लोगो, और गुजरात देखिए, गुजरात में आप कहने को prohibition है, लेकिन आप, जब आप किसी होटल में जाके रुकते हैं, या किसी guest house में ठहरते हैं, तो पहले manager आपके पूछता है, कौन सा brand आप पियेंगे, फिर शाम को एक दम नहीं होगा, आप आप भी बता दीजी क्या brand चाहिए आप, तो ये सारी चीजें, मतलब लेकर prohibition तो कहीं successful न है, आप देखिए जैसे यूपी government है, एक दम clean fair government है, लेकिन आप देखिए, निकर को left right center promote कर रहे हैं, और सारी जो है, आप आज apply करिये, आपको एक महिने के अंदर land, सारी permission, सारे clearances आपको घर बठे मिल रहे हैं, तो ये, अरोड़ा साब बहुत ही interesting deep insight आपने दिये हैं, माहोल को लेकर भी, डिमान को लेकर भी और पोजिशनी को लेकर भी अलग अलग states की, सब सवाल मेरा ये है कि आपने अभी दो दिन पहली एक announcement भी किया है, कि अब आप करनाटक में भी अपनी beer बेचना शुरू करेंगे, माफ किजिएगा, तामिल नाडू में भी, करनाटक से आपको इसकी approval मिल चुकिए, जड़ा समझाएंगे क्या approval है और इससे कितना revenue या कितना profit आपकी company को मिल सकता है, देखिए ये एक बहुत बड़ा, जो है, एक बहुत बड़ा advantage आया है company को, देखिए पिछले 30 सालों में कभी भी तामिल नाडू government ने state के भार से लेकर ये beer नह अब पहली बार ऐसा हुआ है कि उन्होंने ये जो government आई है वहाँ पे, उनका ये है कि हमको जो consumers का ध्यान रखना है, जो brands, जो अच्छे brands है, उसको हमको entry देनी है, irrespective of the fact कि वो state में बन रहे है या state से बाहर बन रहे है, तो वो इस तरह कि किसी criticism को allowed नहीं कर रहे हैं कि आप सिर्फ state के brand ही मिलेंगे आपको या आपको limited brand मिलेंगे, आपको जो चाहिए वो brand मिलेगा करके तो इस policy के अंतरगत हमारे को ये approval मिला है, ये करके तो ये एक हमारे लिए एक तमिलाडू एक बहुत बड़ी market है इंडिया की, और उसमें हमारे entry हमारे लिए एक बहुत बड़ मिलेंगे हमारे को इसमें, तो हमारे लिए एक बड़ी बड़ी चीज है ये हमारे, बड़ा achievement है company के लिए, एक और चीज़ सर जैसा आपने कहा था कि पूरे साल बर के लिए आप revenue हजार से 1200 क्रोड के आसपास करेंगे, पहले 6 मेने में आपका 633 क्रोड पहुंच जिए तो उ मेरे सारे कुलीक्स और वो कह रहे थे, आप बहुत ज्यादा optimistic हैं ये जब देखा उन्होंने तो पहले ही quarter के देखे तो फिर उसके बाद के, तो अभी भी हजार कहा था, मैंने, मैं अभी भी अपनी बात पर कायम हूँ, कि जो 1100 क्रोड की लोग बात कर रहे हैं, पर इससे ब्रैंड से उसको लेकर के जो हमारे plans हैं, जो हमारी ongoing schemes हैं, उसको लेकर के इसके आने वाले लगातार पिछले अगले 4-5 सालों में ये growth बनी रहेगी company की, क्योंकि अभी हम आधे इंडिया में हैं करके और सारे इंडिया में बहुत वह है, तो हम statewide जा रहे हैं, जो अच्छी की growth आप अभी देख रहे हैं company में, उसी तरह की growth आनी है, और देखिए जैसे हम अभी हमारा Odisa में है, Odisa में 70% से ज्यादा की growth है पिछले साल से, करनाटका में हमारा जो वो है, करीब 70% से उपर growth है हमारी पिछले साल से, मंदब रदेश में 50% से उपर growth है, हमारा market share almost 50% के न बेचते हैं, बेर की तो एक बहुत सारी company मिला के बेचती है, इस तरह का हमारा acceptance of products है, इन सब को लेकर के हमारे अगले 5 साल की जो इस्तिती है, वो मैं समझता हूं बहुत अच्छे आने वाली है, और आने वाला साल तो definitely एक बड़ी growth हम expect कर रहे हैं company, तो यह आपके लिए प देखे हमने last year करनाटका plant का expand किया था, 100% capacity बढ़ाई थी, अभी एक साल नहीं हुआ पूरा, हमने मार्च में बढ़ाई थी और अभी दिसंबर चल रहा है, और यह हमारे को capacity short होने लग गई है, इस साल हमने फिर expansion order किया है जर्मनी को, तो जो की already online है, बिलकुल, और मार्च म इसका हमें पूरा advantage मिलेगा करनाटका की बात हुई है, और उडिसा में हमारा काल्सबर के साथ tie up हुआ, उनके साथ हमारा एक लाख पेटी परमत का tie up हुआ था, अब उनकी demand है धाई लाख पेटी की हमारे से जो है करके, जो की हमारे expectation से भी बहुत ज्यादा है, और हमारे ख है, तो जो उडिसा का जो हमारा जो हमने expansion किया था, वो भी हमारे को कम पढ़ने लग गया है, तो अगले साल के लिए हमें उस पर भी बहुत गंबीता से coming board meeting में हम उस पर भी decision लेने जा रहे हैं, कि अपना उसके उडिसा को भी करने का, मद्द प्रदेश भी बहुत, it's doing extremely well, काफी अच्छे हमारी profitability है मद्द प्रदेश में और काफी के हुआ हैं, और सबसे अच्छी बात यह हुई है कि जो सरकारें जो आई हैं, वो भी एक stability की तरह रिशारा कर रही हैं, पूरा एक business stable रहने की उमीद है, इससे भी business को आगे काफी advantage आएगा, with the continuation of the government in मद्द प्रद utility utilization बढ़िया है, बढ़ाने की भी ज़रूरत है, और सब बहुत धन्यवाद आपने विवाग तरीके से पूरी अपनी राय रखी sector के ऊपर भी और साथी company के प्लान्स के बारे में भी हमारे देश्कों को दी जान करें, thank you so much sir, thank you sir, thank you so much, आईए, some list के बाद बढ़ते आगे, तो यहां बीस जार नो सो पर ही, थोड़ा साथ प्रॉफिल की प्रॉफिल की घृर्पित बॉफिल की आए, तो इसलिए जो हो गाहिए थोड़ा उपर के लेवल पर हल्का फिल का आज आ सकता है, प्रॉफिल का मामिला निछले लेवल पर आप करें इंतजार दीमेंडिमें तो अधनितरी कर दिका ब्रीक का वक्ते लोटे के जल पोईशनल पिक्स और दसकी कमाई लिए शूपर शक्ति पेश करते हैं सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अब देए अधन्स्ट वायरीब सूपर शक्ति ट्म्त बार निर्मान को बनाता है सूपर स्टॉंग स्टॉंग In Consumer Electronics, our Opto Semi-Conductors empower you with new and exciting experiences PolymerTech's Smart Opto Technologies provide higher quality images enable large displays with minimal power consumption and make every task easier and more enjoyable Whether visible or behind the scenes, Opto Semi-Conductors are everywhere An investor education initiative by HDFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें रचनी गंधा, wires and cables, connecting people to power अरे क्या मैडम, कब से गंटी बजा रहा हूं? अरे मैडम, जल्दी हाथ साफ करो ना, मेरे कु लेट रहा है? एक मिन्ट वाँ, पिन नहीं लगा? चोटी पेमेंट्स के लिए पिन नहीं लगता नो पन for small payments अब लेटने हो रहा है? May Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully अरे रह्मी, ऑंकार मेरा संदेेस्ट्स मेचल दोना Thank you I will I will माल के ओ, चेरी डालना बोल लिया ये में फिकर है क्योंकि इनके पास है सुरक्षा और भरुसा दोनों S.P.I. General Card Insurance इतना इजी? हाँ मैडम को पैसे से प्यार नहीं है भाई साब, पैसे से प्यार है तभी तो EU से करार है ऐसा क्यों? आपका बैंक सेविंग्स अकाउंट पे इंट्रेस्स देता है तीन महीने भी एक बार मेरा EU हर महीने सोच बदलो और बैंक भी EU Small Finance Bank बदला हमसे है स्वागत है आप सबका दस्की का महीन वे 20,900 पर है निफ्टी 45 संगों की मजबूति के साथ लेकिन 25 संग नीचे है बैंक टिटी अब 46-800 के नीचे ट्रेड करता हूँ दिख रहा है अगला बड़ा सपोर्ट 46-650 के आसपास आ रहा है द्यान में रहे आपके Mid Cap Small Cap Share हलके हरी निशान में इंफेक्ट Mid Cap इंटीस तो ठीक है Small Cap Index हलके हरी निशान में आपको दिखेगा आईए बढ़ते हैं आगे और पोजिशनल पिक्स का वक्त है डी मार्ट पसंद आया था हिमाशु गुपता साब को जान लेते हैं क्या है उन्हें पसंद पोजिशनल पिक के तरफ़ बताएं सर अने जी फर्टिलाइजर स्पेस फोकस में है एक PSU स्टॉक जी एस फी मुझे पसंद है पोजिशनल परस्पेक्टिव से दोसो बीज दोसो इंकिस रुपे के आसपा स्टॉक कर रहा है लगा ताक स्टॉक हमारी रिकमेंडेशन लिस्ट में रहा है लोगर लेवल से भी और आज यहां पर एक स्टॉक में अच्छी टेजी बनते हुए नजर आ सकती है 208 रुपे के साथ जी एस फी पोजिशनली खरिदारी करके चलने की सला है मुझे रगता है कि आने वाले तीन से बुक पर ट्रेज करती है तो काफी अच्छी हल्दी वैलिवेशन साथ मुझे लगता है यहां से 250-260 रुपे तक के टार्गेट आने वाले यह स्टॉप भी जैन साथ के जैंस में मैंने दिया हुआ है और बढ़िया से टार्गेट अच्छी हुआ अर्मान इस वेरी वैल अर्मान के सबसे बढ़िया बात है गजब की एउएम ग्रोथ हुए है इनकी 46% की वायो वाय बेसस पे और आप सबसे बढ़िया बात है जो ब्रांचेज आड कर रहे हैं लोग जो ऑपरेशन से लोग काफी बढ़ाते जा रहे हैं 385 ब्रांच का नेट्वर्क के साथ काम कर रहे हैं 42 ब्रांचे जिसमें से लोग ने लास्ट कॉर्टर में एड किया है वरी बुलिश और नम्रा नाम का इनका माइक्रो फैनेंस का जो यूनिट है उसका नम्रा मतलब अर्मान अर्मान का उल्टा करें नम्रा विच इस दूइंग वेरी वेल वहां पे भी करीब अगर आप जी एन पी देखें तो वह भी डिक्रीज ही हुआ है इन फैक्ट पर्फॉर्मेंस वहां पे भी बढ़िया हुआ है और ओवर ओल तेरह चौदर के पी मल्टिपल पे स्टॉक बढ़िया लगता रिटन ओन एक्विटी करीब 33 परसेंट का है पिछले तीन साल में प्रॉफिट की ग्रोथ 31 परसेंट सेल्स की ग्रोथ 25 परसेंट और रिजल्स गजब के क्वार्टर ले रिजल्स दिये हैं इंफैक्ट सेप्टेंबर 2022 में अग यह 40 करोड का पैट, हाइस्ट एवर टॉप लाइन, हाइस्ट एवर बॉटम लाइन पे कंपनी बैटी विए है, हाइस्ट एवर टीटीम बिजस के प्रॉफिट से बैटी विए है, यानि कि 187 करोड का टीटीम बिजस में पैट है और FIIS, DIA इसका भी पूरा भरोसे हैं, in fact चार-पांच परसंट वोलो गोल्ड करते हैं, और काफिस सारे रिनाउंड इन्वेस्टर्स इन्वेस्टेड है इस स्टॉप में, अगर पब्लिक शेरोलिंग देखते हैं, तो I'm quite bullish on the स्टॉप और मुझे ऐसा लगता है, कि 2290-2350 के टार्गेट के लिए स्टॉप को लिए 90-2350, दो टार्गेट हैं जिसके लिए करनी है आपको खरीदारी अर्मान फिनेशल्स में, राइज जेन साबकी, थोड़े देर में दोनों देंगे आपको शोटम पिक और साथी विश्वेज जी और कुनाल जी देंगे आपको राकेश जीर, दसकी का मैंका शेर भी, लेकिन उस सेपहले वक्त है, हमारी एक और खास से जीर का मारकेट आउटलुक इलेक्शिन रिजल्स के बाद बादार के आगे की डिरेकशन पर बात करने के लिए हमने रखिए एक खास से जीर, मारकेट आउटलुक और आज हमारे साथ कारेकरब में शامر हो रही है, कोटक इन्वेस की CEO लक्षमी आईयर जी लक्षमी जी को अरड़ी बाइस साल से ज्यादा कानुभब कोटक रूप के साथ काम करने का है इन्वेस्टमेंड एडवाजरी में वो फिक्स इंकम, एक्विटी, रियल स्टेट, अल्टरनेट एसेट क्लास सभी पर काम करती है और बड़ी घहरी पकड़ रखती है और आपने एनमाई, एमस या एनम कॉलिज इंस्टूट आफ मेनेजमेंट स्टिडी से एंबी किया है फा अनिल जी, तो सबसे पहले आप चुनाओ के मुद्दे पे बात करने से पहले, अगर आपने फणा पिक्चर में एक गाना सुना होगा, यहां हर कदम कदम पे धर्ती बदले रहा है, तो इसको मैं चुनाओ के साथ जोड़ना चाहूंगी, इस वज़े से क्योंकि अगर आप तो हर टाइम जो हवा का रुख बदल रहा है, हर टाइम परिस्तिती बदल रही है, विश्व भर में यह आपको यह चेंज बदलाव दिखता आ रहा है, और यह चुनाओ के चलते, बजार ने यह बता दिया है कि जो हमारी जो उमीद से परे जो होता है, उसका जो आउटकम ह वो आप पिछले दो या तीन ट्रेडिंग सेशन में देख रहे हो, तो यह हमारे हिसाब से यह एक जो मोमेंटम है, यह दरशाता है, एक दो चीज दरशाता है, एक तो बजार में यह एक्सपेक्टेशन है कि जो दोजार चौबिस की जो चुनाओ होंगे, वहाँ पे एक ना कि हमारे देश में निवेशक देख रहे हैं, विश्व भर में, जहां भी हम गिदेशी निवेशकों को मिल चुके हैं पिछले एक दो मैने में, उनका भी यही विचार है, और उस कनेक्शन में हमारे इसाब से यह चुनाओ के जो आउटकम हमने देखे, वो काफी बजार के लिए बहुत ही इंपोर्टन है, बजार के लिए बड़े इंपोर्टन है और रिजल्स के बाद इसलिए बाजार में बड़ा एक्शन भी होता है, चुकि आप बड़ी गहरी पकड मेक्रो पर भी रखती है, एकोनोमी के लियाद से आपको क्या बड़े डवलोप्मेंट हो माखने देखे है, वो तकरीबन साड़े दस ग्यारा टका है, इसी टाइम पर आप देखोगे तो इंडिया अगर आम निफ्ती की तुल्ला करें तो तकरीबन साथ टका है, लेकिन आई से शुरू होता है इंडिया, आई से शुरू होता है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया न के आखड़े हो हमने क्यूर्पू के नंबर्स देखे अगें बजार में अनुमान था कि छे टका के आसपास ग्रोथ होगा वो तकरिवन साथ के आसपास बहुत चुका है नंबर वान और चाइना यही टाइम पे ग्रोथ पांच टका ग्रोथ करने के लिए स्ट्रगल कर रहा है चार टका नहीं कौचा जो आर्बियाए के आखड़े है बट ट्रेजेक्टरी हम देख रहे हैं वो नीचे की तरफ दर्शाता है और यह सारी जो मैक्रो इंप्रूव्मेंट जो हम देख रहे हैं हमारी देश में वो डेफिनिटली यह मोमेंटम को मजबूत रखेगा आने व इसके लिए भी दो पहलू है सिक्के में दो पहलू होते हैं आप किस तरफ से देख रहे हो वो बहुत जरूरी होता है अगर आप केवल निफ्टी पे फोकस करें जो की लाज कैप स्टॉक्स उसमें है अगर वहां पे अगर आप देखोगे तो वैलुएशन्स में जादा खी है जहां पे काफी सारा मोमेंटम पैसा लग चुका है वो मोमेंटम इंडेक्स में काफी जादा मजबूती दिखाई दी है मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स यहां पे बहुत काफी हद तक मतलब 25 से 30 टका रिटर्न अगर फंड में किसी ने लगाया हो तो 35 टका रिटर्न उनको मिला है लेकिन यह जो लाच कैप और मिट कैप की जो वैलिवेशन है वो काफी हद तक क्रंच हो चुका है याने काफी गैप नैरो हो चुकी है अगर उस आख्रिया से उस अगर नजिरियसी देखोगी तो लाच कैप में अभी भी जूस बचा हुआ है तो हमारा यह मान अगरी है आने वाले कुछ एक दो क्वार्टर में हमें लगता है इंडिया की जो GDP ग्रोथ है वो अपसाइड में बरकरार रहेगी तो मोमेंटम आप खेलेगा जरूर लेकिन आपकी जो सीट बेल्स वगरा है वो लगाता लगा के आप गाड़ी चलाईएगा बिल्कुत साव पसंद क्या है और अगर लोगों को इन्वेस्ट करना है तो कैसे करें देखे यूएस में तकरीबन 525 बेसे याने सवा पांच ठके का रेट बढ़ चुका है यह रेट हाइक साइकल में इंडिया में उससे आदा ही बढ़ा है पॉइंट नमबर वान कहने का यह मतलब है आने ब्याज दरे है प्लैटो आउट याने टॉप आउट हो चुके है तो इस माधियम से अगर हम देखे तो बैंकिंग बी-फैसाई जो सेक्टर है जो फिनांशल सेक्टर है वो इसके सबसे ज़्यादा बेनिफिशिरी होंगे तो इंट्रेट सेंसिटिव पे हमारा व्यू पॉ सेक्टर है वहाँ पे फार्मा और अगर आईटी सेक्टर की हम बात करें तो आईटी में एक दो क्वाटर का शायद और पेन हो सकता है लेकिन फार्मा और हेल्थ केर सेक्टर में मानती हूं काफी रानाप हो चुका है लेकिन स्टॉक पिकर्स मार्केट है तो वो सेक्टर में हमको काफी रूची दिखती है आज की तारीक में और जो infrastructure जो हम spend की बात कर सरकार जो खर्चा करेगी वो naturally infrastructure, real estate और उसके जो allied sectors है जैसे cement वगरा का sector ले लिया वहाँ पे हमको काफी मजबूती दिखाई दे रहे हैं तो ये कुछ sectors है जहाँ पे हम आज की तारीक में भी market की ये level पे भी ओवरवेट रहना चाहेंगे मार्केट में और रहे हैं फार्मा हेल्थ के वगरा शेयरों में अभी भी काफी मोखे अब फिक्स इंकम के जो investors हैं जो debt में पैसा लगाते हैं बहुत सारे हैं जो एक्विटी की नीची रिस्वड़ी होती है उपर नीची होता हम से नही कंपेर करें तो जो दस साल का जो बॉर्ण है वो तकरीबन सवा साथ के आसपास है साथ सेवन ट्विटी फाइव सेवन थर्टी के रेंज में है वो काफी हद तक जो विदेशी निवेशक है कितना पैसा लगाएंगे आने वाले साल में याने दोजार चौबिस में यह हमको ह किताब है बॉंड्स में कि जो इल्ज है काफी हाय है तो हलकी हलकी जब आपको इल्ज उपर की तरफ जाने की अगर संभावना होगी पांस-दस बेसेस पॉइंट भी यहां से बड़े तो हमारा यह मानना है कि अगर आपके पोर्टफोलियों में व्यूरेशन है यह जो एव का उसका वो कैच अप फेस होगा तो उसके पहले अपने आपको पोजिशन करना बहुत जरूरी है तो अगर आप तीन साल का बॉंड खरीद रहे हो तो आप पांच साल का खरीदेगा पांच अगर अगर है अलड़ी तो दस साल का खरीदेगा तो पोर्टफोलियों में आपक के मौकों पर हमारे देशकों को आपने दिशा और देशाज बताई ही बहुत बहुत धनिवाद आपका थेंक्यू सो मच आइए बढ़ते आगे और कुछ बैतनी स्टॉक्स आपके लिए तैयार है दसकी कमाई में कुनाल जी और राकेश जी से आनते उनकी प्रसंद का शेयर बताएं सर अने जी लेकि दसकी कमाई में मैंने और राकेश जी ने आज एक सरकारी कमणी को चुना है स्टॉक का नाम है बामल लौरी जिस पर हमारी खरिदारी किराये है मध्यम से लंबी अबदी के लिए स्टॉक में कंसॉलिडेशन हमें चार्ट्स पर पूरा होता हुआ और जिस तरह का चार्ट्स ट्रक्चर है हमें लगता है कि ये भी बाकी सारी सरकारी कमणी के तर्स पर इसमें भी एक अच्छा कैच अप मूव आना चाहिए तो मौजुदा स्वरों पर हलकी फुल की गिरावट में बामल लौरी में खरिदारी करें ओवर टूर आकिर जी अने जी भेतरी इन टेक्निकल स्ट्रक्चर है डाइवर्सिफाइड पीएस्यू है रेविन्यू सेग्मेंट देखें तो इंडस्ट्रियल प्रकेजिंग है लॉजिस्टिक्स है ट्रेवल है लोबिकेंट्स है री रेटिंग का कैंडिडेट लग रहा है दो से तीन मिने का न इंवेस्मेंट के लियाज से राए ऑप्षिन में ट्रेडिंग के लिया से देने को तैयार है जैटकर कैश का उप्षिन सूज स्वागतम बताएं जाएं गूड मॉर्निंग कौन सा ऑप्षिन ट्रेड करना है अनिल जी एंवेरी गूड मॉर्निंग तोड़ी वीक्नेस है यह लेवल से एक तोड़ा साइडवेस मोमेंटम देखने मिला हालागे मैं होंगा कि रिवर्सल नहीं देखने मिला है वापे अनिल जी एक तोड़ा बहुत अगर दिखने मिला है तोड़ा बहुत अगर दिखने मिला है यह बहुत अगर दिखने मिला है तोड़ा गांगर जातर्ट को अगरे का करिदा मिलिखने मिला है तो रिखने मिला है तो हुपार कर सकता है मेरे टार्गेट से आपके निकल करारे है 10,150 के है 98,50, 99,100 इमीरेट सपोर्ट है आपके स्टॉप लोस क्या लगा रहा है इसमें हाजी कंबाइन स्टॉप लोस अलेंजी आफ्टर दी एवरेज जो स्टॉप लोस रहेगा डैट विल्ट बिर 34 34 का स्टॉप लोस सततर में खरीदें 60 में और खरीदें 67 का आपका एवरेज हो जाएगा 124-150 के टार्गेट के लिए 34 का स्टॉप लोस निफ्टी मिटकेप सेलेक्ट इंडेक्स जो है 9950 के आसपास का add the money call option करीदना है 11 दिसंबर की एक्सपायर का डेट और यह सब आपको याद रखने पड़ेंगे जाई की रिकमेंडेशन पर आप ट्रेड करेंगे तो यह तो हर रोज की एक्सपायर वाला मामला है याद तो आपको रखने पड़ेगा उसके बगर काम चलेगा नहीं याद मुझे भी है कि हमाच्चु जी और एक काफी अच्छा फ्लैक फॉमेशन का ब्रेक आउट है निल जी काफा काफी अच्छी तेजी देखने को मिली थी उसके बाद पिछले कुछ हपतों से कंसॉलिडेशन देखने को मिला मैटर स्पेस में थोड़ी सी ट्रेक्शन भी है और मुझे लगता है जिस तरह की ल प्रेकर स्टाप लोस तड़ाएं 530 और 550 के दो टारगेट के लिए शाम मेटलिक्स शॉट टम के लिए खरीदारी करके चलने की सबाहरा है शाम मेटलिक्स शॉट टम पिक के तार पर खरीदारी करने कर आए मांची जी जैंस साब बताएए अर्मान फाइनिशिल के बाद दिया और मिंडा कॉर्प ने इसमें इंफेक्ट एक्विजिशन किया स्टेक का और कंपनी ने बहुत सारे नए लॉंच भी किये हैं और रिप्लेस्मेंट मार्केट्स में में गजब का काम करती है और अपना यह जो इनके प्रोड़क्स है उनके पॉर्टफोलियो के बात देर तो ड्राइवर इंफ्रमेशन सिस्टम्स, सेंसर्स, पंप्स, इनलाइट प्रोड़क्स यह सब बनाती है वाइपिंग सिस्टम्स तो ओवरॉल इच्छे कासे प्रोड़क्स का इनके पास पॉर्टफोलियो है अच्छे कासे इंटरनाशनल मार्केट्स में एक्स्पूजर है और बहुत बढ़िया रिजाल्ट्स भी देते आ रहे हैं, ग्रोथ भी बढ़िया और अटो इंचलरी स्टॉक्स तो वैसे में काफी बुलिश हूं तो 20-21 परसंट का रिटरन अन कैपिटल एम्प्लोईड है, 47 परसंट की प्रोफिट की कैगर रही है पिछले 3 साल की 356 के लगबग तो इन लेवल्स पे ले 370-380 का टार्गेट 345 का स्टॉप लॉस यह है आपके लिए प्रिकॉल जहां पर करके चलिया आपको खरीदारे जैन साब की तरफ से शॉर्ट टंप पिकारी स्टॉक में भी थोड़ा मूब्मेंट है आए जै की तरफ से लेते हैं ए बताए जाए दीब खरीदना है वोल्टास फ्यूचर्स यह ट्रेड कर रहा है 847-848 की रेंज में इसको खरीदेख अलका सा स्टॉप लॉस लगा है या पांट सो 28 का 828 के स्टॉक के साथ वोल्टास फ्यूचर्स को खरीदेख मुझे सलग रहा है यहां पर आपको शॉर्ट कवरिंग आते हुए देखने मिल सकते हैं लगबग इसके जो टारगेट निकल गरा रहे है फॉर्स टारगेट उलबी 870 सेकंड टारगेट उलबी 887 सो यह तो टारग है तो वोल्टास का फ्यूचर खरीदें खिराए आपके लिए जय की तरफ से आइए दस की कमाई का शेयर देने के लिए तैयार है पहले विश्वेज जी उसके बाद जय भी देंगे तो विश्वेज जी बताएं सर मैंने जो दस की कमाई में स्टॉक पिक किया है वो मैंने एक बार आगे भी रिकमेंड किया है और स्टॉक में आज बहुत अच्छा रुजान देखा जा रहा है स्टॉक का नाम है एडवांस एंजाइम अभी 360 के आसपास चल रहा है अनली जी मुझे लगता है कि यह बहुत ह अंधा कंपनी है टेक्निकली बहुत स्टॉंग है और फंडामेंटली भी ऐसे पॉइंट पर है जहां पर आप ऐसा एसपेक्ट कर सो कि यहां से मार्जिन ऑफ सेफ्टी काफी ज्यादा है थर्टी के पी पे चल रही है और अगर इसका यह नो चार-पात साल का प्रॉफिट मुझे लगता है स्टॉक आने वाले दिनों में अच्छा करना चाहिए इसका इमीजर्ट टार्गेट मेरे इसाब सानिल जी ऊपर में 425 होका तो 360 के आज पास चल रहा है 425 मतला अलमोस्ट 15% का अपसाइड हो जाता है लेकिन अगर थोड़ा टाइम दे जैसे अभी मैडम भ गह रहे दे लक्ष्मी जी कि वह वाले पॉकेट जो अभी चले ही नहीं और अगर मार्केट के हम बात कर रहे है यह नो 24 के इलेक्शन के बाद भी चलता रहना चाहिए तो यह सारी कंपनी से फैली वैलूड है टेक्निकली स्ट्रॉंग है पुल बैक के बाद चल रहे तो मु प्रवेस्मेंट के लिहास से तीन से चार मैने का व्यू होगा ओके तीन से चार मैने के लिए 425 पान्ट सु का लक्ष दसकी का मेंका शेयर तैयार जै ठकर की तरफ से भी जै बताईए इसको खरीदना है यहाँ पर एक अच्छा सिमेट्रिकल ट्राइंगल पैटन में से ब्रेकाउट आते हो देखिए कि अच्छा सब्सक्राइब करने के राएं बड़े दिनमाद इस तो की रेडार पर आता है इसका स्टोप्लोस किया जै पिंसुस्वस्वा और कल जिस सतर से घर जैने अपने पिता जी की बात मानके हो आज और कल ऑर सुनिवे कि स्मार्ट लग्त तो आज में रहाएं शानी के नहीं है स्मार्ट तो आप यहार बहुँए स्मार्ट बटकल कुछ जरुद से जारा खई आए करने के बाद निफ्टी एक बार फिर से उपर आकर 75 पॉइंट उपर है निफ्टी कोई कोई सेक्टर कोई स्टोक निफ्टी को बचाने के लिए तैयार है लोग भी आप देखे 20870 का है तो कोई खास नहीं है बैंक डिफ्टी जरू उतना मजबूत होनी पा रहा है 46,750 का लोग बनाने के बाद 46,875 के आजब यह भी रिकावर होता है लेगि है 47,000 के नीचे यह अब तक का रुजान मिटके एक्ट्रों के शहर हरी निशान में है बढ़ने वाले शेयर अब भी ज्यादा आएं कमज़ोर शेयरों के मकाब्दा में यह आपके लिए ट्रेडिंग का बहुत बहुत आभार दिल से धन्यवाद हिमानशु जी और साथी जैन साब का शुक्रिया विशेश इसलिए के इस पर लिमिटके नहीं और विश्वेश जी और जैठकर का भी बहुत बहुत आभार दो परके शो में आप सबसे होगी फिर मुलाकात मुझे औरदीब को इ मुझे भी मार्केट में आना है शेर बनना है अच्छा शेर बनना है For that you'll need a serious approach, serious research, serious risk analysis, serious discipline क्योंकि जब serious बनोगे, तब ही मार्केट का शेर बनोगे Investment and securities market are subject to market risks, read all the related documents carefully before investing Girlfriend, huh? No, no, just researching a good multi-asset fund to invest in That's not tough at all, yeah? It helped me out, no? Of course I will, but first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness But you forgot the most important part? There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes Equity, which can be domestic and international Debt and commodities like gold and silver Got it, balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund, wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully Read all related documents carefully before you have a good balance in all these, no? Options are a lot of many options What are the options, Dr. Sahab? Call option, put option, stock option, index option, currency option, and how many options do you have? I'm so excited, Dr. Sahab! You're not a very big doctor, but you're a better trader too Because I have U-Trade Algos Ab U-Trade Algos की back-tested strategy और fully automated algorithm के साथ Trading परी इतनी efficient और आसान कि Like a pro trade करेगा पूरा हिंदुस्तान U-Trade Algos with Share India Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing रचनी गंधा, wires and cables, connecting people to power एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आस्मान के नीचे लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा The New Safari, Reclaim Your Life Shethal Universal Limited launches its IPO on NSE Emerge Platform with an issue price of Rs. 70 per equity share IPO opens on 4th December 2023 closes on 6th December 2023 Lead manager to the issue is Beeline Capital Advisors Private Limited पिछले 6 सालों से हर रोज यही हो रहा है यह वो SIP है जो Chaudhary सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिंदीगी जीने का तरीका ही SIP है तो जिंदीगी के लिए SIP क्यो ना हो ICLFINCOP.com वर्निम दशक के दौर से देश दुनिया को रूबरू करा रहा है और अपनी सफल और ध्योगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है निवेशकों के पसंदीदा investment destination के रूप में उत्तराखन आज अपार संभावनाव से भरे investment sectors में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है राज्य में 2000 से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में सुधार और उत्योगों के लिए अनुकूल विक्सित एकोसिस्टम से 27 से ज्यादा focus नीतिया 200 से अधिक निवेश योगिये परियोजनाव और 6000 एकर से अधिक सरकारी लैंड बैंक के साथ उत्तराखंड आज अपने निवेशकों के लिए सफलताओं भरा भविश्य सुनिश्चित कर रहा है आए जुरिये Global Investors Summit 2023 के साथ और दीजिये अपनी आथिक उन्नती को उडान trading shouldn't feel like this इसलिए हमने बनाया ICICI direct flash trade जो देता है clutter-free experience, quick entry or exits, live tracking के साथ, सिर्फ साथ रुपर पर order investments in securities market are subject to market risks read all the related documents carefully before investing ये है सास है, सांसों की तरहतू, दिल के पास है 70 years of trusted care, backed by science and innovation क्यूंकी तू खास है girlfriend, huh? no, no, just researching a good multi-asset fund to invest in that's not tough at all, yeah help me out, no? of course I will, but first you tell me, what does a good fitness plan have? exercise, diet, rest and mindfulness but you forgot the most important part there needs to be a good balance in all these, no? of course similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes equity, which can be domestic and international debt and commodities like gold and silver got it, balance is the key to a good multi-asset fund choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund wealth sets you free mutual fund investments are subject to market risks read all scheme related documents carefully Nani Kuli bank jana address change ke liye khamal leena please branch jau gi aysa kyu, chal video call karte hai na please, branch bond ho jayegi welcome to AU0101 digital bank ya banki saare kaam ho sakti hai soch patlo and bank AU small finance bank badlaav humse hai WHoo bundan la dan kumpli pergunta oral health can search pecanjali keish kanti an advance ch बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए। अधानी ग्रूप शेरों में आज भी शांदार तेजी, अधानी पोर्ट्स, अधानी एंटर्प्राइजेस तीन से चार परसेंट उछलकर निफ्टिके टॉप गेनर्स में शामल तो अधानी ग्रीन एनरजी, टोटल गैस और अधानी एनरजी सिलूशन्स 11 से 19 परसेंट तक उ नेसले, देर से धाई परसेंट चड़कर निफ्टिके टॉप गेनर्स में तो मैरिको, कोलगेट, एचिवल इमामी भी मस्बूत चीन में सोटाश की कीमतों में तेज उचाल से केमिकल शेरों में तगडी ख़दारी, टाथा केमिकल चार परसेंट उचाल कर वाइदा का टॉप गेनर्स तो डीसी डवल्यो जीएट सीयल भी 306 परसेंट तोड़े इस महीने दाम बढ़ने से पेपर शेरों में उचाल, जेके पेपर, स्टार पेपर, ओरियंट पेपर, सेशुसाई पेपर 2-4 परसेंट दोड़े आगे भी कीमतों में 5-10 रुपे प्रतिकिलो बढ़ोतरी की उमीद, जी बिजनस की एक्स्लूजिव ख़बर और आज से RBI मौटरी पॉलिसी कामिटे की 3 दिनों की बैठक शुरू, शुक्रवार को ब्याजदरों पर आएगा फैसला नमस्कार, जी बिजनस के बंदन, म्यूट्र फ़ण स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ नेहा अननाई करते हैं, शुरुआत स्टॉक सोशल के खास सेग्मेंट, 11 बजे की लीडी स्पेशल की, एक ऐसा शोव जहां महिला दर्शकों की शेर बाजार से जुड़े सवालों के हम दिलाते हैं, जवाब बत और एक्सपर्ट हुमारे साथ, निर्म नेहा करें देफिनिटल व्यू पॉसिटिव जिए सबसे लास्तीन चाह दिन में हम लोग ने लोग ने निफ्टी की रैली रही है काफी स्पेक्टाकुलर लारी है, गप आप अपनिंग्स में हम लोग ने देखा है, अब साथ मुझे लगता है भी यह स्टॉंग रिव अब साथ मुझे लगता है अगर 21,000 के लेवल्स पार कर देती है निफ्टी तो हम एक अपसाइड मोमेंटम वापिस देखने है 21,400-600 के लेवल्स पर अभी मैं कहूंगे कि थोड़ा बद अभी यह पॉसिशन स्लाइट रखने चाहिए लोग पोसिशन के लिए, डाउंसाइ अपने स्ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ होल्डाउन करने चाहिए तो ओवरल वी वो डेफिनेटली पॉसिटिव है पॉसिटिव व्यू तो बना हुआ है, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन भरपूर है, फटा-फट हमारी मैला दर्शकों के सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं पॉलिफ्लेक्स पर सवाल पूछ रही है शर्मिला जी, 18 शेर है, 2021 रुपे 45 पैसे की खरीद है, प्राइस बहुत जादा कम हो गया, वो चिंता कर रही है कि रुकना चाहिए, कि निकल जाएं, क्या करें? अगर मैं इसका पर्टिकुलर का चार्ट तो मुझे लगता है यह जिसमें उनको भी फिलाल लॉस देखने मिल रहे हैं पॉलिफ्लेक्स में बट अधि करेंट लेवल मैं देखने की 20DA में के असपास से नहाजी थाउजन फॉर 35 का एक सपोर्ट लेवल है तो मैं कुड़ा हो अगर कीजेगा अल्री यह कांटर साइडवेस मुमेंटम में अपसाइड हमें मुमेंटम कब देखने मिलेगा जैसे यह 1100 के लेवल्स ब्रेक आउट हो जाएगा तो कारण लेवल पर मैंनी सर्जिस्ट करूंगी कि लॉस बुक करने चाहिए थोड़ा होल्ड ओन करना चाहि है बाइंग प्राइस नियानबी के आसपास कर रहा है प्रॉफिट में है और चीज हैपी विदिट तो वो जानना चाहिए थी कि एक्जिट कर लें कुछ और रुख सकती है कि अज़ बुक कि अज़से सबस्ट रही हम लोग ने लास्ट ये 2023 के स्टार्ट से लेखिती अन्मूस फ्रॉम्स फिर्फिट प्रॉफिट लेवल से बीक्सोचारी स्थारी सब्स्ट नियुम्स मुमेंटम देखा है मुझे लग्टे है यह पर प्रॉफिट बुकिग अमें कि अज़से सब्सक्राइब कि अज़से सब्सक्राइब कर सकते हैं कोलकता की अदृता जी है उन्होंने अपना सवाल आयो सी में भेजा है ओमसी काफी बाजिंग है उस पर सवाल है 2000 शेर है आयो सील के 76 के भाव से अब वो जानना चाह रही थी कि क्या किया जाए आयो सी में जो दंदार प्रदर्शन दिखा है उसके बाद पूरा प्रॉफिट बुक कर ले और रुकने का स्कोप है करना चाहिए पार्च्राशल को पाउचिया है काफी अच्छे लेवल पर उन्होंने बाइं की है अंगोंने ऊड़ भी रखा है पोजिशन इस बैर बुट बुट अश्य करना चाहिए मेरा वियू है कि युटल बिट कॉशिए हूं में अभी में क्योंकि प्रॉफिट बुक कर सकते हैं सेम स्ट्राटीजी अपना ही है जैसे मैंने प्रीवियस में भी गाइड किया है तो करेंट लबल पर अपने आदे प्रॉफिट्स बुक किजेगा मोमेंटम अभी भी स्ट्रॉंग है कांटर है मुझे लग यह एक सु तीस तक कैरी फोरवर्ड हो सकता है पर अपना प्रेलिंग स्टॉप लॉष रपना काफे इंपॉर्टन पॉइंट होता है तो मैं काऊंगे कि 110 का एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉष रखके अपने लॉंग पोजिशन से होल कर सकते हैं 130-135 टागिट की ठीक है आयो सी पे वो राय बनती हुई तुलसी रभी कुमार जी वड स्टॉप काम धर है क्योंकि जिसी सबसे उसने मंतली इन वीकली में पैटर्न ब्रिक आप देने के बद ने हैं जब उनने के स्टॉप मोमेंटम रेका है अब भी यह ट्रेंड इंटक्त है मैं कोंगी कि डिफिनेटली होल्ड ओन करना चाहिए अगर अगर अप्रेलिंग स्ट स्टॉप में भी है इंट्रेस्टिंग इसले क्योंकि आज इसका मैनेजमेंट भी था उननोंने शम्ता विस्तार को लेके बात भी की है यहां पर कि उस पर खासा फोकस रहेगा उनका कुछ उनके प्लांट्स में 100 शेर है तुलसी जी के पास और खरदारी इनकी 300 की है तो सोम डिस्टिलरीज क्या किया जाया भी मतलब हलके से प्रॉफिट में है यह क्या स्कूप बन रहा है सोम डिस्टिलरीज की पात करता है तो डेफिनिकली काफी साइडवेस मुमेंटम है हम लोग ने देखा था इसमें राली ऑल्मोस्ट दोसो 290 से 311 अभी यह कंसॉलिडीशन फेस में जा सकता है मुझे लगता है उसका ब्रेकाउट है 320 का जैसे 320 के ब्रेकाउट से देंगे त अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिलेंगे बर मैं कौंगे कि होल कीजिएगा जब तक ये 290 के लेवल्स इंटाक्ट रखते हैं चलिए होल करने की इसमें भी रेकमेंडेशन आ रहे हैं हम रुकते छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेके बाद जो लोटेंगे स्वाती जी के ब जैलेंट एडवांस LRF रिफाइन TMT बार्स नर्मान का रियल हीरो प्रेजेंट टॉप गेनर्स प्रेका स्वाची सेखेवा एक रज़िए के लिए अगरेंशन आखेवा था-फॉल्स इन आखेवा रिशन आखेवा स्थे लेड़ियोचित लिए ने भी जाखेवा पर दिए टार्दीड-ग या खेवान सेंटया मुझत आखेवाच्ई इन रिशेट में आना ब्रेक तैक् तो श्टी रेस्ट एंट का शेर बनोंगे. मेरे पिता जी ने ना ये शेर्स में भी इंवेस्मेंट किया पी एसेस को फोन लगा पी एसेस? ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करते है पी एसेस फिजिकल शेर्स सलूशन जैसा नाम जैसा काम सेह नो पैसा पोड़ी सब का ग्यान करे परिशाद ये नाम जैसा प्रिजिकल शेर्स में भी इंवेस्ट को बनाए आपको अपने दम पे एक्सपर्ट क्योंकि यहाँ सलाव ही जो आपके लिए सेही HDFC Sky बनो अपने दम पे एक्सपर्ट इस प्रिश्में इस को प्रिजिकल प्रिश्मेंट शेर्स रिस्ट प्रेश्ट भारत की अप्रतिम विकास यात्रा में देश का मान बढ़ाता आदर्श राज्य उत्तरा घंड आज अपने स्वर्निम दशक के दौर से देश दुनिया को रूबरू करा रहा है और अपनी सफल और ध्योगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है निवेशकों के पसंदीदा इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में उत्तराखन आज अपार संभावनाव से भरे इन्वेस्टमेंट सेक्टर्स में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है राज्य में 2000 से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में सुधार और उत्योगों के लिए अनुकूल विक्सित एकोसिस्टम से 27 से ज्यादा फोकस नीतियां 200 से अधिक निवेश योग ये परियोजनाव और 6000 एकर से अधिक सरकारी लैंड बैंक के साथ उत्तराखंड आज अपने निवेशकों के लिए सफलताओं भरा भविश्य सुनिश्चित कर रहा है आए जुरिये ग्लोबल इंबेस्टर सामेट 2023 के साथ और दीजिये अपनी आर्थिक उननती को उडान शीथल उनिवेशल लिमिटेज लाँचे इस IPO on NSE Emerge Platform with an issue price of Rs.70 per equity share IPO opens on 4 December 2023, closes on 6 December 2023 lead manager to the issue is B-Line Capital Advisors Private Limited जब आप लंबे सफर पे निकले हैं, मज़ा अलग है पर तभी आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते और वापस अपने सफर पे निकल पड़े ऐसा ट्रांस्वोमेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इन्वस्मेंट्स में हो सकता है पेश एसाम को डाइनमेक असे अलोगेशन पार मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मन्जिल तक बेफिकर पहुँच सके म्यूचल फंड निवेश बाजार के जोखे मों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें समय पर एडवांस टैक्स भरना है जरूरी क्योंकि इससे होती है विकसत भारत के निर्मान की जरूरत पूरी आपका अडवांस टैक्स देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने शिक्षा, सामाजिक योजनाएं वा देश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे महत्तपून कारियों को अंजाम देने में काम आता है तो फिर अपनी अडवांस टैक्स की जिम्मेदारी समय पर पूरी करें याद रखिए वित्यवर्ष 2023 के लिए 75 प्रतिशत टोटल पेबल अडवांस टैक्स का भुकतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए कंपनीज, कॉपरेट्स या फिर सालरीड इंपलोईज जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपए या उससे अधिक है तो फिर एडवांस टैक्स देना आवश्यक है प्रतिएक आय करदाता एक राश्ट्र निर्माता यह है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर कॉंपलिक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है एंजिल वानु सूपर आप जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे सूपर पिटीस और भी। इसरीद रॉर्टेरी इस सेंटारी रॉप्ट इशरी ग्रीट टीम्ट कर्फू कर दूर्च्टिब। च्छनी गंदा कर थेृट में एक भी अच्छत करना थे पूंध्सी एक एक डूकर्ट इन्युट आप्छेंट नुट इन्युट 寵os, झाली उन्मॉडरीमितैंज जए इस एपलीस, मुनीख वार्युमॉडाः फिसलिक मेन इसाथ सुमारीम। गुड़ी विल्या फिकम्स भंढ़ी चाहिटा झालीजडनी look, छोट लिर्श जोड़ B Fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. नानी को लेके बैंक जाना है, एड्रिस चेंज के लिए, हमाल लेना प्लीज, ब्रांच जाओगी, ऐसा क्यो, चल विडियो कॉल करते हैं न, प्लीज, ब्रांच बंद हो जाएगी, वल्कुम टो ऐयू 0101 डिजिटल बैंक, ट्या बैंके सारे काम हो सकते हैं, सोच कतलो, बैंक, एयू स्मॉल साइनांस बैंक, बदलाव हमसे हैं, सूपर शक्ती पेश करते हैं, सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ दे डे, अड्वास्ड वायरीब्ड सूपर शक्ती टी एम्टी बार, हर निर्मान को बनाता है, सूपर स्टॉंग, वल्कुम बाक, आप देख रहें, एक और सवाल ले लेते हैं, ये सवाल पूछ रही है, पर्शम मंगाल की रीना जी, स्वाती जी 110 शेर है, इनके पास, उलेक्ट्रा ग्रीन टेक, और आवरेज प्राइस इनकी 1190 की बैठ रही, इनका थोड़ा सा लंबा प्लान है, तो ज़रा बताईए कि क्या व्यू बन रह हैं, तेक्निकल अगर हम देखे तो उसने ये फॉल में भी सपोर्ट लिया है, तो मैं काऊगे कि होल्ड रखेगा पोजिशन वापिस इसमें उमी तो रख सकते कि 1300-1340 के लेवल समें देखने मिलेंगे, तो नीचे में, इप यूवान, आपने लॉंग पोजिशन होल्ड़ आपको क्या पसंद आ रहा है, आपकी बेस्ट पिक्स? पिक्स? बेस्ट टारगेट में देखने लिस्ट 265-270K, सेक्ट पिक्स? लिच्छ मेरा है लक्ष्मी और्गानिक इंडस्ट्रिस पे 281-282 के आँसपा सी है पुर्ड अप्रिकुलर काउंडर ट्रेड हो रहा है, इसमें लोग लोग रहे लोग रहे अच्छा फॉल देखा ह है और यहां से हमें अपसाइड काफी स्ट्रॉंग रागी देखने मिल सकते हैं, तो इतके अप्साइड काफी स्ट्रॉंग रागी देखने मिलेंगे, तो 270 का इक स्टॉप लोग रखेगा पर इमिजे टागट ऑप 300-310K लेवल्स, नौसल आ रहा है पसंद 270 के अपसाइड टागट के लिए 235 का रखे स्टॉप लॉस और लक्ष्मी ओर्गानिक्स 310 तक जा सकता है, 270 के स्टॉप लॉस के साथ करे यहां भी खरदारी, तैंक यू, स्वाती जी हमारे साथ जुडने के लिए बताने के लिए हमारी महिला दर्शकों को कि उनके पोर्टफोलियो में ज किसी के साथ स्टॉक सोशल को हम यही राप अप करते हैं, लेकिन बने रहना है जी बिजनिस के साथ मेरे के उस पार आप लिए लेकर आएंगे कि मॉड़िटीज लाइफ, हमशकर. लेकर आप लेकर बैंक जाना है, एड्रिस चेंज के लिए हमार लेना प्लीज, ब्रांच आओगी, ऐसा क्यों, चल विडियो कॉल करते हैं, प्लीज, ब्रांच बंद हो जाएगी, वल्कम तो A.U.0101 डिजिटल बैंके सारे काम हो सकते हैं, सोच पतलो, और बैंक भी, A.U. Small Finance Bank, बदलाव हमसे हैं. पिस्टे चे सालों से हर रोज यही हो रहा है, यह वो SIP है, जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे हैं, जब जिंदगी जीने का तरीका ही SIP है, तो जिंदगी के लिए SIP क्यों ना हो? जड़े सभी दस्तावेज़ों को ध्यान से पढ़ें. Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series, for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Esalor. यह है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया. अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर, complex market को करे सिंपल, आ गया है Angel One Super App, जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे, सूपर. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Trading shouldn't feel like this. इसलिए हमने बनाया ICICI Direct Flash Trade, जो देता है clutter-free experience, quick entry or exits, live tracking के साथ, सिर्फ सात रुपर पर order. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. 70 years of trusted care, backed by science and innovation. क्योंकि तु खास है तेखो तेखो तेल तेखो, तेल की धार तेखो, सब है तयार तेखो, अक्ट बहार तेखो, पेशे, वितमिन, A-D or E-Yuk, V3 Plus वाला, वितालाइफ रफाइन सोयाबीन ओल. अरे, रेमी अंगा है, मेरा संडे स्टेशल दोना. तांक्यो. अरे, समाल के? ओ, चेरी डालना बोल लिया. ये मेफिकर है, क्योंकि इनके पास है सुरक्षा और भरोसा दोन. SBI General Car Insurance. इतना इजी? या. ये में आपके लिए रफाइन प्रिस्टेशल दोन. experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor Skilled Steel or Dil Se Ban Raha Hai Bharat AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures ICL FinCorp announces public issue of secured NCD Double your investments in just 68 months and earn high returns To view the prospectus and download the application visit iclfincorp.com Options are many. Which options, Dr. Saab? Call option, put option, stock option, index option, currency option and how many options do you need? I'm so excited, Dr. Saab. You're not a very big doctor, but you're a better trader too because I have U-Trade Algos Now, U-Trade Algos's back-tested strategy and fully automated algorithm is so efficient and easy that like a pro-trade, you'll be able to do whole Hindustan U-Trade Algos with Share-India Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing Nani Koli ke bank jana hai address change ke liye Hamaal le na, please Branch chaoogi Aisa kiyo? Chal video call karte hai na? Please, branch bond ho jayegi Welcome to AU0101 Digital Bank Yeah, banki saare kama ho sakti hai Soch, patlo And bank bhi AU Small Finance Bank Badlaav, humse hai Sit ka is da, please Take care Oppos支 Oiec Fix Speaking Stay Dun See What Bye You होने से बचाए पांच मेहने में सक्से सस्ता हुआ कुरूड ब्रेंड का भाव 77 डॉलर के करीब ड़ू टी आई कुरूड का भाव 32 डॉलर के करीब महने भर में करीब 14 परसेंट गिरेदा गोड की तेज रफ्तार पर ब्रेक एमसी एक्स पर भाव 62 साथ सो के नीचे रिकॉर्ड उचाए से करीब तेरस सो रुपए घटा ग्लोबल मार्केट में लाइफ हाई से स्वा सो डॉलर नीचे भाव जीने पर आज भी दबाव एंसी डियर्स पर भाव 49 जार के नीचे कल लगा था 6 परसेंट का लोवर सरकीट आज 200 रुपए से ज्यादा की कमजूरी साथ दिनों की एक तरफार एली में आज फिर लाइफ हाई पर बाजार निफ्टी पहली बार निकला 20,950 के पार तो सेंसेक्स में 79,675 के करीब बना नया रिकॉर्ड आई टी और एफम सीजी शेरों से सपोर्ट आज से आरवियाई मॉनेक्टरी पॉलिसी कमिटी की तीन दिन की बैठाक शुरू शुक्रवार को ब्यास दरों पर आएगा फैसला नमस्कार जी बिजनस के बंधन मीच्वल फंड वीडियो में आपका स्वागत है मैं हूं मिर्तुन्जा कुमार जहाब और आज की चर्चा में हमारे साथ मेहमानों का एक खास पैनल है हमारे साथ जुड़ रहे हैं आरेश शर्मा साथ फर्मर चेर्मेन ओएंजी सी के हमारे साथ नमली दमानी है मुतिला लुस्वाल के कुनाल शाह हैं निर्मल बंक के और साथी हमारे साथ उन जाय पीम सी के चेर्मेन दिनेश पटेल साहब है आप सभी का बहुत स्वागत है और आज हम bulletin की शुरुआत करने जा रहे हैं कच्चे तेल के साथ क्रूड के साथ इसलिए क्योंकि कच्चे तेल का भाव 5 मेहने में सबसे कम हो गया जी हां पांच मैने में सबसे सफता हो गया है क्रूड और ब्रेंड क्रूड का भाव 77 डॉलर प्रती बैल के करीब पहुँच गया है और WTI क्रूड जिसको US क्रूड भी कहते हैं उसका भाव 72 डॉलर के करीब पहुँच गया है हफते भर में 7% 15 दिन में 10% और मेहने भर में करीब करीब 14% की गिरावट कच्चे तिल की किम्दों में आ गई है क्यों आई है साथ बड़ी वज़ा आप जानिए जराब कि ये दाम क्यों घटे हैं पहली बड़ी वज़ा यह है कि क्रूड में जिस तरह से हमने एक माहौल बनता हुआ देखा था उसके बाद यह हुआ कि डिमांड को लेकर चिंता है तो ताजा अपडेट यह आया है कि चीन में डिमांड घटने की आशंका और बढ़ गई है मूडीज ने चीन का जो क्रिडिट आउट्टूक है उसको निगेटिव कर दिया है एस्टेवल से जापान यूरो जोन और यूएस के आर्थिक आंक्रे खराब है वहां की पीमाई नमर को लेकर चिंता है यूएस में पिछले हफटे क्रूड का स्टॉक करीब करीब 6 लाग बढ़ा है यह की रिपोर्ट है जबकि बादार का स्टॉक 20 लाग घटने का था उसके मुकाबले करीब करीब 6 लाग बढ़ा है तो उसका इंपक्ट हमने देखा है इसके अलावा यूएस में जो कूड का उतपादन है वो रिकॉर्ड इस तरपे है और इन सब के अलावा जो उतपादन कटोती को लेकर दिखने रही है तो इन वजहों से कच्चे तिल में गिरावाट आई है लेकिन अब सवाल यह है कि क्या इन वजहों के दम पर कुरूड और लुड़केगा यही सवाल शर्मा सर आप से मेरा कि अपने अपने अच्छा कवरेज दिया है एक जो करना चाहूंगा एक तो यह था कि इनकी जो ओपर कॉपरिक प्लस की मीटिंग यह पहली बार ऐसा हुआ है कि वो जो है अपने इंडिजल वो जो उनका कोटा वो ओपेक ओपेक प्लस पैर नहीं करेंगे इंडिजल पंट्रीश पैर करेंगी इससे सेंटिमेंट्स क्रूब के दाम के लिए काफी लागिटिव हुए है इसका मतलब सही धंसे उनकी स्वेमती नहीं है इसको यह बात होगी दूसरा यह बहुत बेजी से खबर आई रही थ प्रोड़क्शन पर कोई क्याप ने लगाएगे तो यह सिंबॉलिक सा जॉइन करना हुआ वो भी सेंटिमेंट्स को थोड़ा नीचे लेके जाता है आपने एकॉणोमी इसका बताई दिया है और डिमान इस चाइना वो सब जो है यह सब यह जो है इस वकट सेंटिमेंट जो है है और मैं समझता हूं कि इसके रहते में अले कोई मेजर ठीजर हो और रिवर साइब में प्राइजिस अभी नीचे जाने का देशा बना हुआ है यहीं शाद हमने पिछले हफ्टे में डिसकुस किया था और आप देखें कि जब लाश्ट वीक आफसे बात हुए थी उसके ब अच्छा रहा आप एक जरिया की कुरूड पर लेकिन अब सर एक बात मैं आप से पूछना चाहरा हूं कि जैसा कि अभी आपने कहा कि कुरूड के दाम और कम हो सकते हैं अगर दाम कम होंगे तो क्या आपको लगत चुकि उपक प्लस की इकनोमी का बड़ा हिससा कूड है यह कि कई सारे देश कुरूड पर ही टिके हुए है तो क्या आपको यह रखता है कि कुरूड में जब गिरावाट आएगी तो क्या नहीं कोई स्ट्रेजी ओपक प्लस की तरफ से आ सकती है इस वकत जो जो भी अंडर करेंट सापस में है तो उसमें यह है कि सई दंग से संजोता नहीं हुआ जब ही ऐसा फैसला हुआ है कि वो इंडिव इंडिव इंडिजल कंपनी अपना वालेंटरी डंग से जो है स्वेचिक डंग से अपना कटोफी करेंगे तो उसकी तरफ से कोई भी पहली बार ऐसा हुआ है कि उन्होंने ऐसा कुछ वो नहीं बताया कि हमारा कि उनके एकॉनमीज को जो है पैसा चाहिए वो कट करने के लिए प्यार नहीं है यह कि तरफ स्विव कुछ ऐसी सेंटिमेंस आ रहे हैं तो यह सब देखते वे और अभी तो हालात मैं यही कहूंगा कि नेगिटिव बने वे और हमारे देश की अच्छ बने वे हैं हमारा जो तो सरकार इंट में कुछ रिलीव देगी क्या भूबता को यही सोचने वाली बात है अभी तो हमें काफी रिलेक्स है कोई स्ट्रेस टेंशन वाली बात महीं है आखरी सवाल सर आप से कि रूस का यह बयान आया है कि साओधी अरब के साथ मिलकर मार्केट में स्थिरता लाइ तो यह तो अभी स्पेकुलेटिव जैसी बात है तो कुछ देफिनेटिव तो है नहीं और अगली ओपेक का प्लस्क मीटिंग होनी है जून 24 में तो इसके रहते वे या तो कुछ ऐसा होता कि हम जल्दी मीटिंग करेंगे 6 मैने बाद अगर मीटिंग करेंगे इसका मतलब अभी उनका जो बिहांड असीम वो डिसकुशन जारी करेंगे एक बाद एक से कुछ सहमत ही होने पे जब ही वो अगली मीटिंग जन्दी डिसाइट करेंगे अभी जह तो हालात है उसमें तो कुछ पॉजिटिव नजर नहीं आ रहा है ओपेक प्लस का जो है इत प्रेट क्या लिए अफर कच्छे तेल में ऐसे में अब बेच के काम कीजिए असपास बेची है कुणाल जी दुबारा आपको जोड़वाता हूं नम्रीज जी आप बताएं सार आज के लिए कुरूब में क्या ट्रेट पूल बैक कल के सतर में आतवे देकार मुझे लगता है कि वापास जो अंडरलाइंग टोन है थोड़ा सा बैरिश ही है जैसे आपने फंडमेंटल भी एक्स्प्लेइन की विए शर्मा जी नहीं बता है तो मुझे लगता है कि पांच जार नोसो तक का सतर आने वाले को दिनो आपका एंजी में कोई ट्रेड आज के लिए लेना चाहिए क्या करना चाहिए बताइए काफी रेंजबांड ट्रेड हो रहा है एंजी में और कोई खास ट्रेंड क्लारिटी नहीं डवलप होते वे आ रही है कल के सतरह में कूल बैक का मावन डवलप हुआ था बट वो भी 30- तो मिलें लगता है कि यहां पर राइंट बेसिस पर आपको बायों डिप्स की स्ट्रेजी बनाई जा सकती है जब तक 16 17 अगस्तर नीचे में तूट सकता है तो 222 24 के रेंज में बाय करें तो यह रहा है क्योंग आप नज़र रखें कुनाल जी आपका विव कच्छे तिल प लाइन पर 6100 में बेची है 59 50 तक के टागेट आपको देखने में सकते हैं 61 50 का स्टाप्रोस रखी है ओके ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं गोल्ड की गोल्ड के लिए यह हफता बहुत ज्यादा महत्पून रहा गोल्ड ने ओल टाइम हाई को टच कि पर नीचे है ग्लोगल मार्केट में सवासा डॉलर के आसपास की गिरावाट और टाइम हाई से गोल्ड में आई है तो एक लंबी बड़ी तेजी के बाद गोल्ड थोड़ा सा यहां पर रुपता हुआ दिख रहा है इस पर नबनीद जी आपका टेक क्या होगा क्योंकि जि लहाज अभी गोल्ड रेंज में ही रहेगा वेल फंडमेंटल जो थोड़ी से पॉजिटिव होता है नजर आ रहे है डेफिनेटल और हमने इसका इंक्रिमेंटल रैली जो देखा है करी परिफ 6,000 पॉइंट के आसपस की रैली अपने गोल्ड प्रैस में आते वह देखी थी तो 2,000 पॉइंट का फॉज जो आमने टॉप से देखा है वो सुंभाव की तौर में टेक्निकल रे या जा जा क्या जा जकता है या जो एक्सेस रैली हो गगी थी उसका रीट्रेस्टेमेंट भी जा जा चैना है कि आज एक तो दिन में थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम देखने मिल सकता है 62,000 62,200 के आज पास बाइ किया जाए आप शिक्सटी वार इतनर का स्टॉप लगाई है कुनाल जी आप बताइए सर यह करेक्शन है गोल फिर से तेजी के मूड में आ जाएगा या अभी कोजिन तक रुखा रहेगा आपका क्या टेक है कर सकता है डिसर्वन में पर मुझे नहीं लग रहा है कि इकदम इमीजिटली टेक ओफ हो जाएगा पर ध्यान तेजी है मेरा और मेरी राह में पोजिशन बना के रखना चीए कोई एसा रीजन नहीं है कि गोल्ड बेहर मार्केट में चला जाएगा तो यही सब बातों से यही बातों का रीजन मना के मार्केट में प्रॉफिट टेकिंग हुआ है ताइम लग सकता है बट बने रहना चाहिए गोल्ड में एक बार फिर से गोल्ड का मार्केट तेजी का रुख करेगा शानदी पर आपका विबने जी सिर्वर में क्या करें प्रफिश से इस तरह से चानदी वे उस पीड में या उस मोमेंटम की रर्फिट में आई जिस तरह से गोल्ड में देखने मिला है अला कि उपर के लेवल से करीभ करीब सब्सक्राइब आपका पोजिशनल व्यू क्या है कुनाल जी आपके हिसाफ से क्या करें सब्सक्राइब आपको एटीफाइब देखने मिलेगे सब्सक्राइब फंडमेंटल बहुत देजी है ठीक है ओके तो यह रहा है आपके वह गई सिल्वर में ठीक है चलिए अब वक्ट है ब्रेक का और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि जीरे में आखिर चल क्या रहा है और इसके अलावा मेटल में आपकी कॉल क्या होनी चाहिए इस पर बाद ब्रेक के बाद बने लगी हमारे चाहिए जैलेंट एडवांस LRF रिफाइन TMT बार्स निर्मान का रियल हीरो प्रेजेंट टॉप गेनर्स प्रेजेंट बार्स निर्मान का रियल है क्योंकि जब सीरिस बनोगे तभी मार्केट का शेर बनोगे पिछे चे सालों से हर रोज यही हो रहा है यह वो SIP है जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिन्दगी जीने का तरीका ही SIP है तो जिन्दगी के लिए SIP क्यों न हो An investor education initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें पर अधार के लिए पार्णा पर अधार के मैं बनाओंगा उमीदों के पंख गंधों पे लगा के मैं बनाओंगा बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बनाओंगी मैं तो बनेगा भारत बनाओंगी मैं तो बनेगा भारत The vertical velocity is now being constantly reduced India is on the mode बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत अज़ प्राइब पर देखो यर जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं सेखिए पधाने कब फोटों पे हार चड़ जाए और फैमली का फूचर बच्छों की पढ़ाई खिर फार शूरीश प्रश्चिन स्वार्दी बच्छों की पढ़ाईं पर जाए उच्छों की पढ़ जाए ल एक करोड का टर्म लाइफ इंशॉरेंस कराओ सिर्फ पान्सो पच्छीस रूपे महिने से शुरू Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. परिशान करे परिशान? That's why download HDFC Sky, a new age all-in-one app, जो बनाए आपको अपने दम पे एक्सपर्ट. क्योंकि यहां सलाव रही, जो आपके लिए सही, HDFC Sky, बनो अपने दम पे एक्सपर्ट. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. समय पर Advanced Tax भरना है जरूरी, क्योंकि इससे होती है विक्सपर्ट भारत के निर्माण की जरूरत पूरी. आपका Advanced Tax देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने, शिक्षा, सामाजिक योजनाए, वादेश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे मेत्तपून कारियों को अंजाम देने में काम आता है. तो फिर अपनी Advanced Tax की जिम्मेदारी समय पर पूरी करें. याद रखिए, वित्य वर्ष 2023 के लिए 75 प्रतिशत टोटल पेअबल Advanced Tax का भुगतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए. Companies, corporates या फिर salaried employees जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपे या उससे अधिक है, तो फिर Advanced Tax देना आवश्यक है. प्रति एक आई करदाता, एक राष्ट्र निर्माता. जो इंडिया का इन्वेस्टिंग बना दे, सुपर. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. काम वो करो जो कर पाओ, बाकी सब प्रोफेशनल्स पे छोड़ दो. जैसे कि F&O Trading, Utrade के fully automated algorithm पे छोड़ दो. Utrade Algo's with Share India. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all related documents carefully before investing. रचनी गंधा, Bires and Cable, Connecting People to Power. मैडम को पैसे से प्यार नहीं है. भाई साब, पैसे से प्यार है, तभी तो EU से करार है. अज़ा क्यों? आपका बैंक सेविंग्स अकाउंट पे इंटरेस्ट देता है. पीन महीने भी एक बार. मेरा EU हर महीने. सोच बदलो और बैंक भी. EU Small Finance Bank. बदला हमसे है. सूपर शक्ती पेश करते हैं. सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ दे डे. अडवाजड वाईरीब्ड सूपर शक्ती टी-एम्टी बार. हर निर्मान को बनाता है. सूपर स्ट्रॉंग. ब्रेके बाद भी आपका स्वागत है. अब बात करते हैं जीरे की और जीरे में जबरदस्ट गिरावाट का बाहल बना हुआ है. आप देखी कि 49 दार के नीचे आगया है जीरा. हमारे चार्थ दिनेश पटेल साब जोड़ रहे हैं उन जाब जो की जीरे की सबसे बड़ी मंड़ी है. जीरे में जीरे में अभी क्या है कि सामने जो सीजन आ रही है. जीरे जन्तियां भी दो महिने बाकी है और बाजर में हाल में डीमांड भी कम रहे. अभी जो डीमांड है वो रमजन से पहले पहले थोड़ी डीमांड आएगी और अगली साल अभी वेतर बहुत फेवरेबल हैं और फार्मस ने ताफी जीरा बोया है. जिरे में लबग दो गुना क्रॉप होगा ऐसी संभावना है अच्छा इसकी वज़ा से जिसके पास जी छोटा मोटा जो भी स्टॉक है लोग अभी उसमें से निकालने का सोच रहे हैं अच्छा तो मतलब यह गिरावार जाये जाए जाए तो कोई गरवड़ी नहीं है ना जब तक शीजन आएगी तब तक यह विपार चलता रहेगा तो अच्छा एक्सपोर्ट की डिमांड कैसी है सर अभी अभी चुटा-पुटा अभी डिमांड शुरू हुए है जो भी चाइना और वहां से जो इंपॉर्ट हुआ था वो सारा माल निकल गया है अब शुरू हो अब जीरा कहां से निकल रहा है सर निकल रहा है जीरा मतलब कि जब तक सीजन नई सीजन सुरू होगी तब तक तो यह नील होज गया होगा तब तक ज्यादा बचेगा नहीं स्टॉक अच्छा ओके ठीक है शुक्रिया आपका पटेल साब जूड़ने के लिए और जीरे पर बात करने के लिए और शुक्रिया कुनाल जी आपका भी नबनीद जी आपका भी जूड़ने के लिए बताने के लिए कहां पर ट्रेट के मौके बढ़ेंगे तो फिलाली शो में इतना ही छोटा सा ब्रेक ब्रेक के बाद देखिए कॉर्पोरेट रडार नमस्कार मैडम को पैसे से प्यार नहीं है भाई साब पैसे से प्यार है तब ही तो एउ से करार है ऐसा क्यों आपका बैंग सेविंग्स अकांट पे इंटरेस्ट देता है तीन महीने में एक बार मेरा एउ हर महीने सोच बदलो और बैंक भी एउ स्मॉल फाइनांस बैंक बदलाव हमसे है रचनी गंधा, Buyers and Cable, Connecting People to Power शीथल उनिवर्सल लिमिटेड लाँचे इस IPO on NSE Emerge Platform वित अशु प्राइज प्री 70 पर एक्विटी शेर IPO उपन्स उन 4th December 2023 जब आप लंबे सफर पे निकले, मजा अलग है पर तभी आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते और वापस अपने सफर पे निकल पड़े ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है पेश है साम को डानेमिक असेट अलोकेशन पर मुमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मन्जिल तक बेफिकर पहुँच सके मुच्वल फन निवेश बाजार के जोखे मों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बादनों पे चल्के हवाओं से मिलके मैं बनाऊंगा मैं बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगी मैं तो बनेगा स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Essilor बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगी मैं तो बनेगा भारत The vertical velocity is now being constantly reduced India is on the most बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत पर तब ही आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते और वापस अपने सफर पे निकल पड़े ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है पेश एस्टम को डानेमेक असेट अलोकेशन पर मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ड्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मन्जिल तक बे फिकर पहुँच सके मुच्वल फंड निवेश बाजार के जोखे मों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें मेरे पिता जी ने ये शेर्स में भी इंवेस्टमेंट किया पी एसेस को फोन लगा पी एसेस? ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करते है पी एसेस, फिजिकल शेर्स सलूशन जैसा नाम, जैसा काम sister रूख फली छोटे से छोटा रिस्क भी महंगा पड़ सकता है इसी लिए SBI जेर्ल हेल्थ इंशॉर्स सुरक्षा और भरुसा दोनो इस बार इससे करे? experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor trading shouldn't feel like this इसलिए हमने बनाया ICICI direct flash trade जो देता है clutter-free experience quick entry or exits live tracking के साथ सिर्फ साथ रुपे पर order investments in securities market are subject to market risks read all the related documents carefully before investing Hardwin a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin fittings that fit perfectly perfection redefined experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor and Raju how are you going to do algo trading? maan bae let's see this is not even trade time when it comes to portals then it comes to algo you trade algos with Share India when brokerage or algo portal is together to trading hassle-free or lightning fast investments in securities markets are subject to market risks read all related documents carefully before investing madam dham ko paisē see piaare nahi hai hai baisab paisē ser piaar hai tabhi imparati ai seu aaaaa asa kyou aapka bank savings account pere data posters teen mahine明 me a bio maria air marriage her데 soch badlo No. But first you tell me, what does a good fitness plant have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course! Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of 3 or more asset classes. Equity which can be domestic and international, Debt and commodities like gold and silver. Got it! Balance is the key to a good multi-asset fund. प्रिवाराद ईच्जट पूज्टेट एलोकाशिस वालोकाशियन। मुझे अपपपा! जब आप लंबे सफर पे निकले, मज़ा अलग है, पर तभी आजाए ऐसी अर्चन, जो आपको कर दे बेचा है, कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते हैं? और वापस अपने सफर पे निकल पड़े हैं, ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है, पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है, पेश एस सैंको डाइनेमेक असेट अलोगेशन पंड, मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में, और जब भी रिस्क द जिल तर बे फिकर पहुँच सके, म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़े हैं, प्रस्तुत करता, पतंजली चवन प्राश, प्रायोजक, पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट, कम्प् हेल्थ का सच, और पतंजली केशकांती एडवांस, नए बालोगाए बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए, साथ दिनों के एक तरफा रैली में आज फिर लाइफ हाई पर बाजार निप्टी पहली बार निकला 20,950 के पार तो सेंसेक्स में 69,675 के पास बनाया नया रेकॉर्ड अदानी ग्रूप, IT और FMCG शेह से सपोर्ट वीकली एक पारी से पहले निफ्टी बांक 47,260 के पास नया रेकॉर्ड बनाकर 47,000 के नूची फिसला ICICI, Kotex, AXS, Bandhan और EU Small Finance Bank से दबाब अदानी ग्रूप शेह में आज भी शांदार तेजी, अदानी पोर्ट, निफ्टी का टॉप गेनर तो अदानी पावर, अदानी ग्रीन एनर्जी और अदानी टूटल गास साथ से 20% तक उच्छ लिए IT Shares से Bazaar को मिला सहारा, विफ्रो और LTE माइटी दो परसेंट चरकर निफ्टी के टॉप के इनर्ज में HCL Tech, Inforces, TCS, Emphasis, Co-Forge और LNT Tech में आदे से 2% की तेजी FMCG Shares में भी खरदारी ITC और Nestle, देल से 2.5% चरकर निफ्टी के टॉप के इनर्ज में तो Mariko Colgate, HUL B मजबूट CL SA की डाउन ग्रेट से 2-Wheeler share फिसले, आज का Stock of the Day बजाज आज आउटो पॉने 2% गिरकर निफ्टी का टॉप कुरूजर, तो Ayesha Motors, TVS Motors, Hero Moto आधे से 1.5% नीचे चीन में सोड़ा आश की कीमतों में तेज उचाल से केमिकल शेर्ज में तगडी खरदारी टाड़ा केमिकल 4% उचाल कर वाईदा की टॉप केनर्ज में तो DCW, GHCL भी 5-7% चड़े इस महीने दाम बढ़ने से पेपर शेर्ज में उचाल जेके पेपर, स्टार पेपर, ओरियन पेपर, सेशिसले पेपर 2-4% दोड़े आगे भी कीमतों में 5-10 रुपे प्रति किलो बड़ात्री की उमीद, Zee Business के एक्स्क्लूजिव खबर आज से RBI Monetary Policy Committee का 3-3 निन की बेठक शुरू, शुक्रवार को ब्यास दरो पर आएगा फैसला हलो और वालकम आप देखरें कॉपरेट रडार, मैं हूँ स्वाधी खंडेल वालवल, आज हमारे रडार पर है पैकेजिंग और लामिनेशन सेक्टर की बड़ी कमनी, कॉस्टमो फर्स्ट, सेप्टम्र तिमाही के नतीजे, इस पर हम बातचीत करेंगे कैसारा प्रदर्शन, आगे क्या है, आउटलुक कंपनी के ग्रुप सीओ, पंकच पोडार साब हमाई सचो में जल्दी जुडेंगे लेकिन बाजार में आज आक्शन्स अब अदस्त है, नए रेकॉर्ड आज टच हुए हैं, एक पर क्विक चेक ले लेते हैं, इस वक्ट मार्किट का चलते हैं नुपूर के पास, नुपूर बताइए बल्कुर रेकॉर्ट लेवल पर निफ्टी ट्रेड करते हैं आपको नजोरा रहा हाला कि वीकली एक्स्पाईरी के चलते हैं, बैंक निफ्टी में आज काफी वालेटिलिए देखने को मिल रहे हैं बैंक निफ्टी देखे तो सो अंक नीचे आपको नज़राएगा, लेकिन निफ्टी और सेंसेक्स हरे निचान में फिलाल ट्रेड करते हुए दिखरें काफी सारे स्टॉक से गेनिस के साथ शुरुआत कर लेते हैं आई टी सी अदानी पोर्ट्स विप्रो एलेंटी माइन ट्री देखें आई टी स्टॉक साथ सपोर्ट आते हुए दिखरा है तॉप ग लेकिन काफी सारे स्टॉक से खबरों के दम पर आज फोकस में इंदर प्रस मेडिकल कॉप देखे तो आपको तीन परसे नीचे निचे नज़र आ रहा है पतंचली फूट चैनलिस मीट के बाद चार परसेंट उपर आपको इस्टॉक नज़र आ रहा है होना सा कल की ब्लॉक स्टॉक दिल के बाद तीन परसेंट उपर ये स्टॉक भी है इमादरे स्पेशलिटी केमिकल बड़े केपेक्स अनाउंस्मेंट के बाद चार परसेंट उपर ये भी आपको फिलाल दिखेगा पेपर स्टॉक जार जी बिसनिस के एक्स्क्लूजिव खबर के बाद दोर लग बातार तेजी में बने हुए अधानी टोटाल गैस अपर सरकिट पे अधानी ग्रीन 16% उपर दिखेगा अधानी एनर्जी और अधानी पावर भी देखें तो चैसे 11% के मूज आपको देखने को मिलें ब्रॉडर मार्केट में भी पॉस्टिव है और काफी सारे स्टॉक्स यहाँ पर भी आपको बजिंग दिखेंगे DCW वालाजर माइन्स, H.A.L. सोम डिस्टिलिरीज, सोम डिस्टिलिरीज जी बिसनिस के इंटेव्यू के बाद 5% उपर आपको ट्रेड करता हूँ नज़ा हैगा और लास्ट में कुछ लूजर्स के लिस्ट भी आपके लिए पु ऑके थोड़ा से वालेटिलिटी है निफ्ति बैंक में बर बाए अलाज ओवर रॉल मार्के बहुत स्ट्रॉंग है बड़िया स्ट्रेंग दिख रहे है श्टॉक स्पर्फार्म कर रहे है और बहुत सारे सेक्टर आज अच्छा परफॉर्म कर रहे है और बहुत बहुत तो वहां पर दबाव देखने को मिला है, कहां से आया दबाव, आगे क्या ट्रेंज दिखने है, पेट केर सेग्मेंट में कंपनी ने जो शुरुआत किया, उसको क्या रिस्पॉंस मिल रहा है, यह सब जानेंगे कंपनी के ग्रुप CEO पंकज पोडार हम ऐसा जीर रहे है, पंकज गुड आफ्टरून, और्वेज अ प्लेजर सब, पहले तो जब हमने लास्ट टाम बात की थी, ओवराल बिजनस के उसके बाद अब जो आपके नंबर आये थे इस बार, वहाँ पर हमने थोड़ी सी जो कमजोरी देखी, वो अम्यूटेट परफॉर्मेंस रही, वो क्यों रही सरच, जाए वो टॉप लाइन की बात करें की बॉटम लाइए? वेई गूड आफ्टरून, इंडस्ट्री में इस वक्त, अगर हम देखें, हमारे फिल्म इंडस्ट्री में दो सेग्मेंट्स है, एक बियो पीपी है, एक पॉलियस्टर है, बियो पीपी सेग्मेंट में पिछले कुछ समय में थोड़ी कपासिटी आई है, जिसकी वज़े से करीब 10% की ओवर कपासिटी है, जो की बहुत जादा नहीं है, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे इंडस्ट्री को लर्न करना चाहिए, कुछ और इंडस्ट्री से कि अगर थोड़ी भी ओवर कपासिटी है, तो शायद हमें as an industry इतने prices low नहीं होने चाहिए जो होने है, नॉर्मली देखा जाए तो यह 10% अगले एक साल में कंज्यूम हो जाना चाहिए, डुमेस्टिक मार्केट की ग्रोथ बहुत अच्छी है, तो यह अभी टाइम बिंग के लिए pricing का जादा concern है, लेकिन in spite of that Cosmo की performance अगर हम vis-a-vis overall industry के देखें तो वो बहतर है, और उसका simple reason है कि हमारा करीब 65% speciality sales है, जहां हम अपने margins को protect कर पाते हैं, बजाए कि बाकी BOPF films लें, जहां पर margin हम protect नहीं कर पाते हैं, हमें domestic margins के accordingly price play करना पड़ता है, second segment हमारा BOPF film का है, जो कि नया segment है हमारे लिए, हमने last year इस segment में entry करी थी, और इस segment में actually हमारा objective था mainly shrink film बनाने का, पेजी film जो कि एक बड़ी niche market है, label film बनाने के लिए, लेकिन अभी पिछले एक साल में हमारे को उसमें initial equipment में कुछ challenges आ रहे थे, यह जादा तर issues हमें लगता है कि हम अगले एक-दो महिने में sort कर लेंगे, because machine manufacturer जो कि globally बहुत renowned manufacturer है, उन्होंने इन challenges को समझ लिया है, तो अगले कुछ दिनों में वो आके जो भी necessary minor modifications हैं, वो हो जाएंगे तो हमारा focus उसके बाद बहुत जादा shrink label पे होने वाला है, बजाए कि एक commodity Bopit segment में, अगर हम Bopit segment की बात करें तो वहाँ पे पिछले 15 महीने से करीब-करीब या तो break even चल रहा है, या कुछ महीनों में losses चल रहे हैं, और उधर over capacity बहुत जादा हो रखी है, fortunately Cosmo का Bopit में बहुत जादा stake नहीं है, हम largely BOPP company हैं, जहां पर इतना over capacity नहीं है, और मुझे लगता है कुछ आने वाले समय में कुछ ना कुछ margins improvement जरूर होने चाहिए, ओके शूर, आपने जो inherent issues हैं, इस वक्त सेक्टर में और external factors ज्यादा responsible है, जो situation है, चाहिए वो pricing की बात की जो pressure है, या pricing elbow नहीं मिल रहे हैं, और दूसरी excess capacity की बात की सर्वो, यह दिक्कत हैं आपको कब तक लग रहा है, resolve या better हो जाएंगी, vis-a-vis, आप अपनी जो strategy और focus speciality पे रख रहे हैं, आप अपने margins प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्या आपको लगता है कि आप वहाँ पर अब ज्यादा focus करना चाहेंगे, अगर यह situation थोड़ी long term रही, तो थोड़ा सा अंदाज़त दीजिए कि situation यहां से बहतर कैसे होगी, आपके क्या steps होगे करने के लिए? अगर हम market की capacity की बात करें, तो मैंने कहा कि अगले एक साल में capacity use हो जानी चाहिए, और जैसे जैसे capacity use होती जाएगी, market में price improvement आना चाहिए, लेकिन Cosmo का focus हमेशा से speciality बे रहा है, unfortunately last July अगस्ट से global markets काफी disturbed थी, हमने 4-5 साल तक हर साल 10-15% का speciality growth लिया था, लेकिन last year हमने देखा कि हमारे अगस्ट में एक बार अगले 2 quarters में थोड़ी सी degrowth आई, because बहुत जगह पे stock corrections हुए थे, हम ये देख रहे हैं कि January onwards हम वापिस से, जो हम 57% पे देखा हम वापिस से 65% पे आ गए, जो हमारा June जुलाई तक के last year का level था, तो company के effort जा रही हैं कि हम इस number को contents की लें, इस पूरे plan में मुझे लगता है कि हमारा global markets के impacted होने से 8-10 महीने का delay हुआ है, यूरोप अभी भी impacted है, लेकिन month on month हम देख रहे हैं कि कुछ नो कुछ growth speciality में हो रही है, definitely यूरोप का impact ज़रूर आ रहा है, लेकिन हम बाकी markets हैं, चाहे South America है, चाहे US है, उन markets में भी हम बहुत focused रहें कि हम उन markets में grow करते रहें, तो एक तरफ हम, हमारी कोशिश यह है कि हम speciality growth करें, second हमारा definitely focus है कि हम cost को भी अपनी rationalize करें, हमने power cost है या raw material cost है, उनमें हमने पिछले चार-पांच महीने में काफी काम किया, उसका कुछ result अलड़ी आ चुका है, और कुछ result हमारे को October से December में cost reduction का impact आएगा, कुछ January से March का आएगा, तो largely हमारे film industry में अगर बात करें, तो external factors एक तरफ हैं, जो कि ज़्यादा capacity या market price linked है, बड़ कमनी की कोशिश यह है कि हम speciality growth करते रहें, और हमारी जहां-जहां हमारे cost के controllable factors हैं, चाहे वो raw material हो या power cost हो, उनको हम नीचे लापाएं. ओके, तो ये साल का आपका क्या target है सर, कैसे close करेंगे with all the challenges जो आपने अभी बताए, और उसको आप उस पर work करके भी, realistically कैसा close करेंगे ये साल, पिछले साल के मुकाबले? देखिए, last year से पहले दो quarters already result बहुत अच्छा नहीं है, बट last year के अगले दो quarters बहुत अच्छे नहीं थे, जैसे मैंने कहा कि last year हमारे को अगर सप्टेंबर से जाधा impact आना शुरू हुआ था, लेकिन definitely full year इस साल का में last year जितना नहीं अच्छा देख रहा है, क्योंकि पहले दो quarter की performance बहुत अच्छी नहीं रही है, बट last year और अगले दो quarters में भी improvement धीरे धीरे आने की expectation है, नॉर्मली इस industry का वैसे भी quarter one और quarter four नॉर्मली सबसे आधा strong रहता है, तो पिछले साल के मकाबले तो हमें definitely कम दिख रहा है, लेकिन अच्छी चीज़ क्या है कि हमने पिछले कुछ time में जो diversification किया है, हम ये भी expect कर रहे हैं कि वो diversification आने वाले समय में अगले एक डेट साल में हमारे को profit देगा, चाहे वो हमने कुछ speciality films ने का ली थी window film या chemical business, या जिखली तो अभी लगता है में pet care में थोड़ा ज़ादा समय लाया है profit करने में, लेकिन जो हमारे बार की diversification थे, चाहे वो rigid packaging के हों, window film के हों या chemical business हों, उनमें भी हमारे को profitability अगले 8 डेट साल में आएगी, तो 3-4 areas हैं जहां पर company का continuous effort चल रहा है. Okay, sure, so क्या हम कहेंगे कि पिछले साल की मुकाबली ये साल आप negatively numbers या growth दिखाएंगे, या growth नहीं होगी इस साल मिशले साल? इस साल definitely हमारे numbers में deep growth दिख रही है, क्योंकि एक तो क्या हुआ है, raw material बहुत गिर गया है, और क्योंकि raw material गिरता है, तो finished goods के भी prices गिर जाते हैं, और declining market में हमेशा margins पे pressure रहता है, तो इस साल अगर आप generally देखे हैं, जो जितने भी polymers है, उनके prices में काफी correction हुआ है, और उनके चलते वे हमारे prices में भी correction हुआ है, तो in spite कि हमारी volumes higher है, हमारा revenue overall पिछले साल से lower है, volume growth definitely है, कही न कही margins पे भी impact है last year से, लेकिन इतनी difficult market में भी हम करीब-करीब 10% का bidda margin maintain कर रहे हैं, जो कि मैंने पहले भी कहा कि हमारे, at least हम industry से कहीं न कहीं, हम better perform कर पा रहे हैं अपनी speciality sales के चलते हुए. ओके पंकर जी एक काम करते हैं, छोड़ा सा break लेते हैं, आप हमाई सती जुड़े रहें, क्योंकि आप से और भी चर्चा करेंगे business को लेकर, छोड़ा सब्रीक हम जल्द वापिस आपके. सूपर शक्ती पेश करते हैं, सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ़ देए. अडवास्ड वायरीब्ड सूपर शक्ती टी-म्टी बार, हर निर्मान को बनाता है, सूपर स्ट्रॉंग. Stock market, हाँ? How do you plan a trade? Handles ballonga, What's your strategy? Rup-chaat-se hai na re, Oh yeah. Tu casual hai re, Papa, Papa, Tu market me mata, Mata. क्योंकि जब serious बनोगे, तभी market ka share बनोगे. Investment and securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. Girlfriend, huh? No, no. Just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, yeah? It helped me out, no? Of course, I will. But first, you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest, and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international. Debt, and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Visit India's number one tech showcase, The Unmissable, The Unparalleled. 16th NGMAG, 6 to 10 December. Helipad Exhibition Centre, Gandhita, Gujarat. Register today. Investment and securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Sheethal Universal Limited launches its IPO on NSE Emerge platform with an issue price of Rs. 70 per equity share. IPO opens on 4 December 2023. Closes on 6 December 2023. Lead manager to the issue is B-Line Capital Advisors Private Limited. This is India's old investing world. Now, investing has come to be changed. Something super. Complex market is simple. The angel 1 super app is coming. Which makes India's investing. Super. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. When you leave on a long journey, fast car, clear roads, fun is different. But then you come to such an urchin, which you have to send. How will it feel if you pass that urchin in a row? की में पार करते हैं और वापस अपने सफ़ा पे निकल पड़े हैं ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इंवस्टमेंट्स में हो सकता है पेश है सैंप को डानेमिक एसेट अलोकेशन पार्ण मोमेंटम में यह रहे एकुटी मोड में और जब आप अपनी मनजिल पर बे फिकर पहुँच सकें मूचल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें रचनी गंधा वायर्ज और किया मैडम कब से गंटी बजा रहा हूं मैडम जल्दी हाथ साफ करो ना म पी आई लाइट तुमसे मिला निज जाया ना तुम में जी रूड समझ गया है वा मामू मिठायों की डिलिवरी चल रही है CID के प्लानिंग डिरेविन नी बिटा सब अलग अलग बैंक जा रहा है ऐसा क्यू एयू कारेंट अकाउंट पे सब मिलता है मामू सोच बदलो और बैंक भी एयू स्मॉल फाइनांस बैंक बदलाव हमसे है जैलेंट एद्वांस LRF Refined TMT Bars निर्मान का रियल हीरो प्रिजेंट आप गेनर्स वालकम बैक आप देख रहे हैं कॉपरेटर रहा हम बात कर रहे हैं कॉस्मोफोर्स की कंपनी हमारे फोकस में पंकच पुड़ा ग्रूप सीयो मैस सच्छों में जुड़े हुए हैं चो कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में और आगी किस तरीकी का आउट्रुक है उसकी बा जिस तरह आसे एक्स्टरनल एंवार्मेंट है लेकिन पर फोकस है और उसके ही थूरु माजन और बिजनस को प्रटेक करने की बात कर रहे हैं सर क्विकली मैं जाना चाहूंगी क्या आपने लाइन अप किया हुआ है इस वक कंपनी का और उसकी का पासिटी लेवल फिलाल है और आगे क्या लग रहा है हमारी लाजली 450 तू 500 कोर सा कैपेक्स है तिल मार्च 25 जिससे कि हमारी फिल्म कापासिटी जो है ओर आल करीब करीब 40 परसेंट में ग्रोथ आएगा लाजली हमारी पॉलिपुप्लिंग बेस्ट कापासिटी है अगर हम देखें तो आज हमारी ब क्योंकि मार्च नहीं है तो हम 50 परसेंट के आसपास चला रहे हैं जैसे हमारा श्रिंग फिल्म का जो नॉम्मल इशू जो हाइवे स्टेज के वो सॉल्व हो जाते हैं तो उसके बाद कंपनी श्रिंग फिल्म पे ज्यादा फोकस करेगी और श्रिंग पे कपैसिटी इसका आज के समय में इंडिया में काफी इंपोर्ट हो रहा है और अलड़ी हम करीब करीब 40% कपैसिटी उटलाइजेशन पे आ गए हैं यह भी हमारा एसेट हार्ड़ी दो महीने पहले स्टार्ट हुए और हमें काफी उमीद है कि अगले दो से तीन महीने में हम बहुत जल्दी इसके 80-100% कपैसिटी उटलाइजेशन पे आ जाएंगे इसमें हम एक्सप हों? Northern Plastic एक प्लास्टिक क्या था जो अभी हम flexible packaging में हैं और नया segment rigid packaging हैं काफी similar set of customers हैं दोनों के अगें यह business भी अभी अभी start हुआ है यहां पे customers के साथ यह thin wall containers बना रहे हैं हम बहुत different different applications के चाहे वो sweets हो, curd हो, pickle हो, there are a lot of applications जो इस probation में rigid packaging में जाते हैं और इसमें normally again पहले साल में समय लगता है brands के साथ approval में इसमें अच्छी चीज़ के है कि हम brands के साथ directly काम करेंगे क्योंकि flexible packaging में हम normally printers के साथ काम करते हैं जो पुरा laminate structure बनाते हैं और print करके brand को देते हैं जबकि plastic में directly brands के साथ काम करेंगे हमेशा से चाहते थे कि brands के साथ direct access को विकास वह में flexibles में भी help करेंगा ओके फैर नफ बहुत बहुत शुक्रिया सर्थ हमसे जुडने के लिए और हमें बताने के लिए किस तरीगी का प्रदर्शन रा कंपनी का और आगी क्या है आउटलूक का धन्यवाद वाल उन दिस नोट एक छोड़ा सब रेक लेते हैं आप कही मैं जाएगा खबरों का सर्थ हरेगा जारी बने लिए हमारे साथ स्पेशल पार्टनर SBI General Insurance सुरक्षा और भरोसा दोनो प्रायोजक Active Life का पार्टनर Vita Life स्वयभी नौई और मोतिलाल ओस्वाल थिंक इक्विटी, थिंक मोतिलाल ओस्वाल नानी को लेके बैंक जाना है एड्रिस चेंज के लिए हमार लेना प्लीज ब्रांच आओगी ऐसा क्यो चल विडियो कॉल करते है ना प्लीज, ब्रांच बंद हो जाएगी वल्कम तो A.U.0101 डिजिटल बैंक या बैंके सारे काम हो सकते है सोच पतलू और बैंक भी A.U. Small Finance Bank बदलाव हमसे है प्रोट्रेट करेगा पूरा हिंदुस्तार यूट्रेट आल्गोस विचेर अप्रेट करेगा पूरा हिंदुस्तार शीथल उनिवर्सल लिमिटेड लाँचे इस IPO on NSE Emerge Platform विध इस इशु प्राइज आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आसमान के नीचे लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिससा The New Safari, reclaim your life ICL FinCorp announces public issue of secured NCD double your investments in just 68 months and earn high returns To view the prospectus and download the application visit iclfincorp.com स्रेष्ट भारत की अप्रतिम विकास यात्रा में देश का मान बढ़ाता आदर्श राज्य उत्तरा घंट आज अपने स्वर्णिम दशक के दौर से देश-दुनिया को रूबरू करा रहा है और अपनी सफल और ध्योगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है निवेशकों के पसंदीदा investment destination के रूप में उत्तराखन आज अपार संभावनाव से भरे investment sectors में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है राज्य में 2000 से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में सुधार और उध्योगों के लिए अनुकूल विक्सित एकोसिस्टम से 27 से ज्यादा फोकस नीतिया 200 से अधिक निवेश योग्ये परियोजनाव 30 के साथ और दीजिए अपनी आथिक उननती को उड़ान देखो यार जिन्दगी का कोई भरोसा नी पता निक कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैमिली का फूचर बच्चों की पढ़ाई ए खत्रम पढ़ जाए तो आज ही पॉलिसी बचार से एक करोड का तर्म लाइफ इसूरंस करा हो सिर्फ 525 रुपे महिने से शुरू गर्फ्रेंड ना? नो, नो, जिस्ट रिसरेचिंग अगुड मुल्टी असट फॉन तो इस तो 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 यह? ला इस दिते लुक मुल्टी अजी वो रुर mm जलें बनकी अहीं हुड एक यहाद से तहरे टождलह की तो फो थाक्तुर्ण थाय। का सर्विश्रेश्ट चवन प्राश प्रायोजक पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सच और पतंजली केशकांती एडवांस नए बाल उगाई बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए साथ दिनों के एक तरफा रायली में आज फिर लाइफ हाईपर बजार निफ्टी पहली बार निकला और 20,950 के पार तो सेंसेक्स में 69,675 के पास बना है नार रिकॉर्ड अदानी ग्रूप, आईटी और FMCG शेरों से मिला है सपोर्ट वीगली एक्सपारी से पहले निफ्टी बैंक 47,260 के पास नया रिकॉर्ड बना कर 47,000 के नीचे फिसला, ICICI को तक अक्सेस बंतन और EU स्मॉल फिनान्स बैंक से पना है दबा अदानी ग्रूप शेरों में आज भी शांदार तेजी, अदानी पोर्ट्स, निफ्टी का टॉप गिनर तो अदानी पावर, अदानी ग्रीन, एनर्जी और अदानी टोटल गास 7 से 20 परसंट तक उचले IT शेरों से बजार को मिला सहारा, विप्रो और LTM आइंटरी 2 से 3 परसंट चड़कर निफ्टी के टॉप गिनर्ज में शामिल HCL Tech, Infosys, TCS, Emphasis को फोर्ज और LNT Tech में आदे से 2 परसंट की तेजी FMCG शेरों में भी खरेदारी ITC और नसले 1.5 परसंट चड़कर निफ्टी के टॉप गिनर्ज में शामिल, तो मेरिको, कोल्गेट, HCL भी है मस्बूत CLSA के डाउंग्रेज से 2 वीलर शेर फिसले, आज का स्टॉक अफ दे डे बजा जोटो 2 परसंट गिरकर निफ्टी का टॉप लुजर तो आईशर मोटर्स, TBS मोटर और हीरो मोटो आदे से 5 परसंट नीचे फर्टिलाइजर शेरों में जोरदार तेजी चंबल फर्टिलाइजर साड़े 5 परसंट उचल कर वायदा के टॉप गिनर्ज में शामिल, FACT, GSFC, मदरास फर्टिलाइजर, RCF, NFL, SPIC भी करीब 2 से 9 परसंट उपर चीन से सोड़ा ऐच की कीमतों में तेज उचाल से केमिकल शेरों में तगड़ी खरीदारी टाटा केमिकल 4 परसंट उचल कर वायदा के टॉप गिनर्ज में शामिल तो DCW, GHC, L भी 5 से 7 परसंट दोड़े इस महिने दाम बनने से पेपर शेरों में उचाल, JK पेपर, स्टार पेपर, ओरियन पेपर, सेशा साई पेपर 2 से 4 परसंट दोड़े आगे भी कीमतों में 5 से 10 परसंट रुपे प्रती किलो, बड़ोतरी की उमीद, Zee बिजनिस की एक्स्क्लूजिव खबर आज से आए RBI मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी की तीन दिरों की बैटक शुरू, शुकरवार को ब्याज दिरों पर आएगा फैसला जी बिजनिस के बंदन मुचल पंच टूडियो में आपका स्वागत है, नमस्कार मैं हूँ आपके साथ, आशी चतरवेदी और आप देख रहे हैं, सुपर फास्ट फ्यूचर्स लगातार बन रहे हैं, नए रिकॉर्ड, निफ्टी की बात करें, तो फ्यूचर है 21,000 के पा आपको बड़त देखने को मुड़ी है, कितने गिरावट शुरुआत करते हैं, निफ्टी के साथ, निफ्टी में बालेंस अप्रोच नज़र आ रही है, 26 शेर ऐसे हैं, जहां पर बड़त देखने को मुड़ी है, टॉप कॉंट्रिबूटर रिलाइंस, ITC और TCS, गिरने व कि 1180 स्टॉक कैसे हैं, जहां पर बड़त के साथ कारोबार देखने को मुल रहा है, और 1069 स्टॉक कैसे हैं, जहां पर गिरावट देखने को मुल रही है, यह बात कर रहा हूं है, एनेसी की, साथ में अगर आप देखे तो डाव फीचर्स और नाजड़क फीचर्स दोनों हर नाजड़क पिचर्स में 58 अंकों की बड़त के साथ फिलाल देखने को मुल रहा है कारोबार, लेकिन आज की नज़रे टिकी हैं, सबकी बैंक निफ्टी पर जहां पर कल की शांदार तेजी के बाद, आज हलकी सी मुनाफ़ा वसुली देखने को मुल रही है, आज वीकली ए नितिन मुरार का है हमारे साथ, टीना, वेरी गुर आफ्टरून, निफ्टी बैंक, यहां पर आपके कॉमन समझना चाहूँगा, क्या लग रहे हैं, टूर्ज क्लोजिंग यह गिरावट यहां से बढ़ सकती है, फिर रिकावरी की उमीद है, वेरी गुर आफ्टरून आश तरफ में 47,000 जो है के एहम रिजिस्टेंस लेवल है, तो मुझे लगता है कि एक्सपारी जो है वो करिए 46,800 से 900 के रेंज में होनी चाहिए, और इधर ही बैंक निफ्टी की एक्सपारी होगी, पर ओर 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 मुमेंटम कापी श्टॉग है, अगर हम देखे तो ब्रॉडर म में कापी स्रॉम पार्टिसिपेशन हो रहे है, सेक्टर रोटेशन हो रहा है, तो मुझे लगता है नेच्ट वीक्ली एक्सपारी तक बैंक निफ्टी एजिली 47,500 से 47,800 तक जा सकता है, तो हमें आराम से पोजिशनल व्यू है ते पर बैंक निफ्टी में ट्वेट करना चा तो मैं एक बुलकॉल स्प्रेड इदर रेकमेंड करूंगी, हमें 47,000 का अप्शन एक लॉट बाइ करना है और सामने हमें 47,500 का अप्शन एक लॉट बीचना है, टोटल इस स्ट्राटिजी के अगर हम लागत देखे तो 180 से इसकी अलागत को भी करिक 180 से 190 के रेंज में आ रह का स्टॉप लोस 400 का टागेट लागत एक 180 से 900 की और बुलकॉल स्प्रेड बनाकर है आप पर फोकस आपको करके चलना चाहिए, फिलाल मार्केट में इस प्रकार के प्रीमियम्स आपको देखने को अमल रहे है, स्ट्राटिजी के माद्दे हम से करेंगे तो बहतर पॉसिबि आपको यह ग्राजुली यह तार्वित आ सकते है, स्ट्राटिजी में हम लेखे तो सेटर्स अभी FMCG पारिसिपट करने लगए है, पावर का की स्ट्रॉं है, स्ट्राटिजी में क्वाई विजिबल है, और जो ग्राइगर से वह इतनी ज्यादा नेगिटिव नहीं है, स्ट एक दिकेट जो है वो निफ्ती में की तरह पर इंडिकेट कर रहे है, और फ्लो भी काकी स्ट्रॉंग लीपोस्ट है, ओवर ले के स्ट्रॉंग बायस के मार्ट में दिखाई दे रहे है, सो नेक्स्ट वीकली एक स्पारी, 14 डिसम्बर के लिए भी हमें एक बुल को रहे हैं, वो रहेगा सबाद 200 से 200 के रिंज का और स्टॉप लॉस रहेगा चारीज का, टागेट काफी बढ़े हैं, डाइसो तक के टागेट से हैं, तो नेक्स्ट वीक का 14 डिसम्बर के लगता है, नेक्स्टी में स्ट्रॉंग रेकाउट आ सकता है, और 21,300 तक हम जा सकते ह 21,300 की कॉल अप्शन आगे जाकर आपको बेचनी है, और वहाँ पर अगर एक्सपार योगी तो मैक्सिम्म मुनाफ़ आपको देखने को बलेका 500 रुपे तक का, स्टॉप लॉस चालीस का लगाना है, वेतरीन रन नीती है, आपको एक बार तुरंत नोट करके चलना चाहिए तीना करेक्टर रिएगा, शोके अंत पर हम स्टॉक शोपर भी करेंगे बात, लेकिन बढ़ते हैं शो में आगे, और एंजल वान के ओशो कृष्ण ने अब हमारे साथ ओश्यू जी नमसकार, बताइए, क्या व्यों है मारकेट पर? अब ही देखें मारकेट में काफे बुशिश अंडर टोन है, थोड़ा ओवर हैंग हो चुका है मारकेट, और निफ्टी में भी स्पेसिफिकली देखें तो 21,000 बहुत क्रूशियल लेवल है, रिजिस्टेंस के तौर पे, तो यहां पर फ्रेश बाई का रिकमेंडेशन नही यह मेरे तरफ से थोड़ा सा ब्रीदर का वेट करना चाहिए, मारकेट में थोड़ा करेक्शन आये, एक प्रॉफिट बुकिंग आये, तब हमें वहां पर बाइंग ऑपरचुनिटी ढूननी चाहिए, निफ्टी में अगर करेंच देखें, 21,000 फाइर लेवल पर आये, तब यहां पर फोकस करके चल सकते हैं, भी थोड़ा सा स्ट्रेच देट तो कमफर्ट नी आ रहा है, लेकिन स्टॉक्स में तो ज़रूर कमफर्ट होगा, बताए, यह दोनों आइडियास का खरीदारी वाले हैं? सपोर्ट के पास से टर्न अराउंड हो रहा है, तो नीर अबाउट 176 के आसपास स्पोर्ट पे है, करेंट लेवल पर बाई करें, 173 का स्टॉपलास में चलें, और आने वाले एक से दो दिनों में 182, 184 के टार्गेट एक्स्पेक्टेड हो सकते हैं, सेकेंड काउंटर है, वोल्टास में भी अभी पिछले दो दिनों से बाईंग ट्रैक्शन काफिश ट्रॉंग है, और वो अपने कलस्टर ऑफ मूविंग आवरेज के पास ट्रेड हो रहा है, तो 840 के आसपास बाई करने की सलाह रहेगी, 820 का स्टॉपलास मेंटेन करके चलें, और 870, 75 के वोल्टास में देखने को मिल सकते हैं. सूपर शक्ती पेश करते हैं, सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ़ देए, अद्वांस्ड वायरीब्ड सूपर शक्ती टी-एम्टी बार, हर निर्मान को बनाता है, सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक मार्केट ना? क्योंकि जब सीरिस बनोगे, तभी मार्केट का शेर बनोगे. क्योंकि जब सीरिस बनोगे, तो जिन्दगी के लिए साइपी क्यों ना हो? क्योंकि जब आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते? और वापस अपने सफ़र पे निकल पड़े हैं. ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है, पर आपकी इन्वेस्टमेंस में हो सकता है. पेश एस्टम को डाइनेमेक असेट अलोगेशन पंड. मोमेंटम में, ये रहे एक्विटी मोड में. और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में. ताकि आप अपनी मन्जिल तर बे फिकर पहुँच सके. म्यूचल फंड निवेश बाजार के जोखे मों के अधीन, योजना से जुडे सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Sheetal Universal Limited launches its IPO on NSE Emerge Platform with an issue price of roughly 70 per equity share. IPO opens on 4th December 2023, closes on 6th December 2023. Lead Manager to the issue is Beeline Capital Advisors Private Limited. This is India's old investing world. Now, investing has come to be changed. Something Super. Complex market is simple. Angel One Super App is coming. Which makes India's investing. Super. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Competition Monday. Fire salon media also has confirmed there. Still, you know dran aroma with aindi. Sure, do you think the difference? destructive. What do you think the difference is? We know the difference between those and the risks? Wait until this i wake up. Follow your destiny in January opening your life is a windy inclusion quality. पारत गानाँ कि मैंतो बनेगा भारत पारत भोरों पारत हो नियनि कर दोन गौन in the world भारत स्किल स्टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme-related documents carefully मैडम को पैसे से प्यार नहीं है भाई साब वैसे से प्यार है तभी तो EU से करार है ऐसा क्यों? आपका बैंक सेविंग्स अकाउंट पे इंटरेस्ट देता है तीन महीने में एक बार मेरा EU हर महीने सोच बदलो और बैंक भी EU Small Finance Bank बदलाव हमसे है आपका स्वागत है निलेज जीन कनेक्टेड है हमारे साथ निलेज जी नमस्कार शो में स्वागत है आपका बताईए क्या व्यू है मारकेट पर क्या है ट्रेडिंग आइडियाज आज के लिए? नमस्कार शी जी बिलकुल देखिए मारकेट पे हमारा व्यू लगातार पॉजिटी साइड में बना हुआ था और निफ्टी 20,900 अलमोस्ट 21,000 के आसपास पहुँच चुका है अब यहां पर तोड़ा सा कंजर्वेटिव अप्रोच है और एक कॉश्चन एडवाइज है क्योंकि कॉल राइटर्स 21,000 पे काफी एक्टिव हो चुके हैं अब जो रेंज है वो है 20,600 से 21,000 तो कि यहां पर रिस्क और इसका फिवरेबल नहीं बना है लॉंग साइड के लिए और उतने कंविक्शन व सब्सक्राइब करना होगा थोड़ा ता करेक्शन आता है उसके बाद प्रेश लॉंग की पोजिशन यहां पर बंती हुने जराएगी जी साबसे वॉलाटिलिटी इंडेक्स में लगातार उचाल हम देख रहे हैं तो यहां पर क्लियरली वॉलाटिलिटी थोड़ी सी बढ़ यहां पर लॉन पर देखने को मिल रहे हैं तो फॉर परसंट का हुआ है इसाफ़ यहां पर देखने को मिल रहे हैं तो इसको लॉंग करने की सला होगी 470 478 यह दो टागे होंगे 454 के आसपस कहां पर शॉपलास रखी चलना होगा तो पहली खरीजारी की पीक होगी ITC वहीं 55, 770 तक के टागेट के लिए 722 का यहां पर स्टॉपलास रखी चलना होगा तो GNFC में भी यहां पर लॉंग करने की सला होगी साथी साथ ITC वहां पर भी लॉंग की सला होगी ओके तो दो ट्रेडिंग आइडियाज हैं जहां पर रखनी चाहिए अपनुज़र शुक्रिया सार हमारे साथ जुणने के लिए और बहतरी इन ट्रेडिंग आइडियाज हमारे साथ शेयर करने के लिए तो चलिए बढ़ते हैं शो में आगे और अब वक्त है छोटे अबिटी पाया है बट मुझे ऐसा लग रहा है कि और थोड़ा टीप आएगा और टार्गेट स्ट्राइक है बीस जाजार नौसो की कॉल ऑप्शन जिसका प्राइस अभी 71 है बट यह इस रेट पे नहीं लेंगे क्योंकि बीस नौसो एड़ दमनी कॉल हो गई और कल एक्स सब्सक्राइब करेंज में लेना चाहिए और फिर आपका स्टॉप लॉस उसका प्रीमियम एड़ दमनी में काफी ओवर प्राइस है तो मुझे ऐसा लगता है कि डियूरिंग तडे यह प्राइस अज़स्ट होगा और अभी आज जो मार्केट में करेक्शन आ रही है वो प् और फिर आपका स्टॉप लॉस उस केस में बनेगा पच्चीस रुप्राइब का यानि आप लेंगे पचास बावन की रेंज में पच्चीस का स्टॉप लॉस और फिर आपके टार्गेट बनेंगे 80-90 रुप्राइब करेंगे इस लेवल पर ओवर प्राइस रहे तो हम डिप क्या इंतजार करना है डिस्सिप्लिन के साथ ट्रेट करना डेविल्स आपको समझा देगे उन्हीं लिवल्स पर आपको एंट्री करनी डिपर और टागेट आपको 80-90 के मिलेंगे स्टॉप लोस होगा 25 रुपे का शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए और ट्र बेकाउट आए और ओडर टो कर डिटा भी एक स्टॉण कर रहा है जहां पर कंटिनूस की बार सब्सक्रिया सब्सक्राइब हो रहा है चौती सो का जो है वो कॉल में अन्वाइनिंग हो रहा है और आगे 35 की तरह शिप्ट हो रहा है जो मुझे लगता है एलंगती में हमें सब्सक्राइब करना है यहां पर फोकस करके चल सकते हैं आइडिया है जहां पर आपको रखनी चाहिए नजर इसके लावा दूसरा स्टॉक पावर स्पेस में से टाटा पावर एक स्ट्रॉंग डेटा रहा है पहले हमने देखा था कि इसमें शॉट कवर्डिंग हुई है औ सब्सक्राइब को और उपर तक लेकि जा सकता है तो टाटा पावर यहां पर भी आक्षन आपको भरपूर देखने कुम्रा साथ में लेंटी इस स्टॉक के उपर आप रखेंगे नजर शुक्रिया तीना हमारे साथ जुड़ने के लिए धेड़ी स्टॉक्स पर डिसकॉशन उस साथ में ट्रेडिंग आइडिया हमारे साथ शेर करने के लिए और इसी के साथ सूपर फास्ट वीचेज में इतना है लेकिन आप बने रहेंगे जी बिजनिस के साथ नमस्कार के लुदिन साथ girlfriend o no no just researching a good multi-asset fund to invest in that's not tough at all yet help me out no of course you tell me what does a good fitness plan have exercise diet and s कर दिजन, और अबन प्यंचेख, लिगा भालंपे लि 한데-निए फो फिसे, दो फिसे, स essentials भालंपे भालंप्टीम दिन स वि Tob fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Esalor. Pesh has Sam dynamic asset allocation fund. Momentum may, ye rahe equity mode or jab bhi risk dikhe, ye transform ho jai debt mode may. ताकि आप अपनी मन्जिल तक बे फिकर बहुँच सके. mutual fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. देखो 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 अपने दंपे एक्सपर्ट क्योंकि यहाँ सलाव ही इसलिए हमने बनाया ICICI Direct Flash Trade जो देता है Clutter-Free Experience Quick Entry or Exits Live Tracking के साथ सिर्फ सात रुपर पर रॉडर Investments in Securities Market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing बादलों पे चंके हबाओं से मिलके मैं बनाऊंगा होसलों को कसके क्युवानों से लडके मैं बनाऊंगा ऑशनीक टुक्लों से अधेरे को हरा के मैं बनाऊंगा उमीदों के पंख गंदों पेलागा के मैं बनाऊंगा बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगी मैं तो बनेगा भारत The vertical velocity is now being constantly reduced India is on the mode स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत एम एनस इंडिया, स्मार्टर स्टील्स, ब्राइटर फ्यूजर्स यह है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सुपर, complex market को करे रैस संपल अगया है एंजिल्वन सुपर अब जो इंडिया का investing बना दे सुपर Investments in securities markets are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Visit India's number 1 tech showcase The Unmissable, the Unparalleled 16th NGMAG 6th to 10th December Hilipad Exhibition Center, GandhPr Gujarat Register today अरे रेमी अंगा है, मेरा संडेय स्पेशल दोना थांक्यो अरे संवाल के अरे शेरी डालना बोल लिया ये में फिकर है क्योंकि इनके पास है सुरक्षा और भरुसा दोन SBI जनरल कार इशॉरंच इतना इजी? हाँ ये और नालना दी था खॉवियो ये में बीटलुष सावा सिर्णी ते लोगे साथ के में येuba एल्यचिए आप अपनी मंजिल पक बे फिकर बहुत सकें Mutual Fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें मैं बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बनाओंगी मैं तो बनेगा भारत बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत स्किल्स्टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Ayurveda का ये सार है, Aarokya का प्रकाश है ये दिव्य है, Amulya है, Patanjali Chavanthraash है Nani को लेके bank जाना है, address change के लिए हमाल लेना, please branch आओगी ऐसा क्यों? चल, video call करते है ना? Please, branch बंद हो जाएगी Welcome to AU0101 Digital Bank या bank ये सारे काम हो सकते है सोच पतलो और bank भी, AU Small Finance Bank बदलाव हमसे है जालों को जड़ने वा असमे सफेद होने से बचाए साथ दिनों की एक दरफा राली में नए लाइफ हाई पर बाजार निफ्टी पहली बार 2950 के पार तो सेंसेक्स में 69,670 के उपर बना रिकॉर्ड अदानी ग्रूप IT FMCG शेरों से मिला सहारा वीकली एक्स्पारी से पहले निफ्टी बैंक लाइफ हाई से 300 अंग गिर कर से 40,000 के नीचे फिसला ICCC या बैंक, इंडिसन, कोटक, आकसेस, SBI में मनाफ़ा वसूली हाई IIT शेरों में चौतरफा तेजी, LTI माइंट्री, निफ्टी का टॉफ गेनर, विप्रो, HCL Tech and Fossils, TCS, MFASIS, को फोर्ज, L&D Tech में भी तगडी तेजी MCG शेरों में भी खरदारी, IITC, Nestle, निफ्टी का टॉफ गेनर में शामल, तो मैरिको, कोल्गेट, HUL भी मस्पूत अदानी ग्रूप के शेरों में अक्शन जारी, अदानी एनर्जी, अदानी ग्रीन, अदानी टोटल गास, 10-20% उचले, अदानी पार, करीब 6% चड़ा CLSA के डाउंग्रेट से टू-Wheeler, शेर फिसले, आईशा मोटर्स, और आज का स्टॉक अफ टे बजाज, आटो, निफ्टी के टॉप लूजर्स में शामल, तो TVS मोटर्स और Hero मोटर में भी बना दपा फर्टलाइजर शेरों में जोरदार तेजी, चंबल फर्टलाइजर, करीब 6%, उचल करवाइदा के टॉप गेनर्स में, फाक्ट, GSFC, मदरास फर्टलाइजर, RCF, NFL, स्पिक भी करीब 4-12% उपड़े चीन में सोड़ाश की कीमते बढ़ने से केमिकल स्टॉक्स में तेजी, टाथा केमिकल्स, DCW, GHCL 3-6% तॉड़े ताम बढ़ने से वेपर शेरों में उच्छाल, JK पेपर, स्टार पेपर, ओरियन पेपर, सेशिसाई पेपर, डेर से ठाई परसेट दोड़े आगे भी कीमतों में 5-10 रुपे प्रतिकिलो बढ़ुतरी संभव, Zee Business की एक्स्लूजिव खपर और आज से RBI Montreal Policy Committee की तीन दिनों की बैटक शुरू, शुक्रवार को ब्याजदरों पर आएगा फैसला आप देख रहे हैं Midcap Bazaar, एक ऐसा शो जहां Midcap शेरों में मिलते हैं मुनाफ़े के मंत्र आप अपना सवाल हमसे पूछ सकते हैं Live Show के दौरान 022-2300-1634-35 पे कॉल करके या फिर WhatsApp के माधियम से भी आप अपना सवाल हम तक पहुचा सकते हैं नमबर आपकी स्ट्रीन पर हैं, लेकिन आईए पहले Bazaar पर एक Quick Check ले ले लेते हैं Bazaar में record high बनने का सिलसला कायम है, हमने 20,950 के पार Nifty में record highs बनते हुए देखी है Sensex में नए record बनते हुए देखे है, हाँ Nifty Bank को हमने देखा कि नए record स्टरों से यहाँ पर market आलमोस्त 300 सवा 300 अंख हलका हो चुका है और अभी 46 900 के नीचे हो रहा है ट्रेड लेकिन मिट कैप शेरों में कहां आक्शन दिखाई दे रहा है पूरी डिटेल के लिए चलते हैं मेरे सहियोगी कुशल के पास कुशल गुड आफ्टिनून ज़रा बताईए कौन-कौन से एरियाज है जहां आक्शन सबसे ज़ादा है बिलकुल नहीं है आप देखें लगातार जिस तरह से तेजी फ्रेंट लाइन इंडाइसेज में होते भी दिख रही है वैसा ही समलर सरजहान आपको स्मॉल कैप और मिड कैप स्पेस पर भी आतावा नज़र आया इंडिक्स लेवल पर आप देखें तो अभी भी हरे निशान में करोबार करते हुए दिख रहे हैं खासकर स्मॉल कैप इंडिक्स अल्मूस्ट पॉइंट टू परसिंड के गेंस के साथ करोबार कर रहा है तो यहाँ पर आक्शन काफी बनावा है खासकर स्टॉक स्पेसिफिक और सेक्टर स्पेसिफिक आक्शन से गर आप देखें तो वहाँ पर कैमिकल स्पेस यह एक बहुती बड़ा टर्नराउं स्टोरी अब बनती भी नज़र आ रहे है पहले जितनी अंडर परफॉर्मेंस थी अब वापस से वहाँ पर कमबाक होता हुआ दिख रहा है और इसी वज़े से बाला जी अमीन्स आप देखें करीब 12% के गेंस के साथ कारोबर कर रहे हैं साथी केमकॉन स्पेशालिटी टैनफक इंडेस्ट्री जैसे स्टॉक्स पर भी अच्छे खासे गेंस अभी भी होल्ड आउट होते वे नज़र आ रहे हैं और उसका रियाक्शन आप देखें टाटा केमिकल्स में अल्मूस तीन परसन के गेंस यहां पर अभी भी बने वे हैं जी एच सी एल और साथी डी सी ड़लू लिमिटेड अल्मूस साड़े च्छे परसन के गेंस दिखा रहे हैं यही नहीं पेपर से जुड़े वे एक्स्क्लेसिव खबर भी हमने आपको बताए थी कि यहां पर भी जो कीमते हैं वो बढ़ी हैं अभी दिसंबर में 13% की अब उचाल दिखा रहा है चंबल फटलाइजर भी पीछे नहीं है 5-6% की गेंस यहां पर भी बनते वे दिख रहे हैं हाला कि रियलेट से कुछ जुड़े वे जो स्टॉक्स हैं वहाँ पर थोड़ी सी गिरावट है प्रिस्टीज स्टेट्स, इमाभी रियल्टी, ब्रिगेड इंटर्प्राइस जिससे स्टॉक्स पर 2-4% तक का फॉल आपको आता है वह दिखेगा और शुगर से जुड़े वे जो स्टॉक्स हैं वहाँ पर भी थोड़ी सी धीमापन आपको देखने को मिल रहे हैं मगज शुगर देखे आवज शुगर यहां पर भी 5% से जादा की गिरावट होती भी नजर आ रही है और कुछ एक चुरिंदा बैंक्स हैं चोटे मजॉले जहां पर आपको हलका लान निशान में कहरबार होता है दिखेगा वेड आल इन ओल जो पिच्चर बन रही है काफी सारे सेक्टर्स जो वापिस से रिकवरी के फेस में लोटते वे दिख रहे हैं माजिन्स हो सकता है कि आगे जाकर इंप्रूव होती भी दिखे कीमतों में बढ़त हो रही है इसका सीधा फाइदा आपको स्टॉक प्राइस एक्शन में आज देखने को मिल रहा है धन्यवाद कुशल वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने के लिए आए आज की महमान से आपका परिचा करा है मोतिला लोसवाल की शिवांगी सारदा हमारे साथ शो में शामिल हो चुकी है शिवांगी जी गूर आफटरनून बहुत स्वागत है सबसे पहले तो यही बता देजिए कि मारकेट पर व्यू क्या बन रहा है बैंक निफ्टी की एक्सपाइरी का दिन है तो अफकोस उठापटक है और उपरी सरों से थोड़ा प्रेशर जरूर दिख रहा है निफ्टी बैंक निफ्टी क्या सला है आपके शिवांगी जी आप म्यूट पर है पर बैंक निफ्टी के अगर फोकस रहे क्योंकि आज उसकी एक्सपाइरी है तो यहां पर अंडर पर्फॉर्मेंस आज देखने को मिल रहा है तो क्लियरली निफ्टी में जो है वाइन डिक्लाइन हम अप्लाइ कर सकते हैं अपसाइड 21,000 तक के लिए हम एक्सपेक्ट कर रहे है और सपोर्ट के तौर पर 20,750 के एक लेवल को ध्यान रखे अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो यहां पर थोड़े बहुत हम स्ट्राटेजी बेस प्ले करें अगर हम एक्सपाइरी के तौर पर अगर हम देख रहे तो और जो सपोर्ट है वो 46,750 का एक क्रूशल लेवल है इंट्राडे परस्पेक्टिफ से जो बनते हुए दिख रहा है अब साइड जो है 47,000 के एक लेवल है जो एक थोड़ा हलका हर्डल की तरह एक कर रहे है तो 47,000 क्रॉस करते हैं 47,250 जो कि इसका रीसिंट हाई है वो बनते हुए दिखेगा ओके चलिए ये तो राय बन रही है निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए लेकिन चरिंदा मिटकाप स्पेस के स्टॉक्स है उन पर जरा फोकस कर लेते हैं अभी कुछ समय पहली मेरे सयोगी कुशल ने बताया था कि फर्टलाइजर स्पेस काफी बाजिंग है उसी की एक कंपनी है मदरास फर्टलाइजर बारा-तीरा परसेंट की दमदार स्ट्रेंथ यहाँ पर देख रही है जरा बताये इन स्टरों पर चार्ट्स पर कोई राय बन रही है परकुल वेरी राइटली पॉंटेट की फर्टलाइजर स्पेस में काफी अच्छा मोमेंटम आक्शन है और सारे ही स्टॉक्स यो है काफी बजिंग हो रहे हैं अगर हम बात करें मदरास फर्टलाइजर तो यह बड़े ही लंबे कंसॉलिडेशन के बाद ब्रेक आउट दिया है और ब्रेक आउट के बाद फॉलो अप बाइंग भी देखने को मिल रही है तो यहां पे immediate basis पे 110 और फिर 115 तक के targets बनते हुए दिखेंगे 102 के एक support को हम ध्यान रखते हुए इसमें पाइंग कर सकते है तो चितने लोगों की position है मदरास फर्टलाइजर से में बिलकुल बने रहें यहां से और 5 से 10 रुपे की strength तो बिलकुल बनती दिखाए दे रहे है लेकिन stop losses के साथ काम करना है पहले दर्शक फोन लाइन पर जोड़ चुके है नौइटा से पवन जी हमारे साथ है इस समय पवन जी नमशकार गुर आफटनून क्या सवाल है सर आपका अबर जी नमस्ते हैं गुपन नमस्तार बहुत है जा रुपन नमस्तार बहुत का किसे है बढ़ा है आप ही आई आपके आई कर यही को जी को पर आपके पना सवाल पूछें आजी हादी यहादी मेरा BSP के शेयर है मैंने 2500 रुपिज के लेखे हैं मैंने तो इस दोनों शेयरों का बताईए मुझे और मैडम से वो उसे शिवांगी इसादर जी बहुत अच्किते रेट देती है उनसे बहुत तो कोई सर बीएसी का एक बार लेवल मुझे बता दीजे फिर से किस पर बीएसी जो है काफी पॉजिटिव है इन फाक्ट हम देख रहे हैं कि ये एक ऐसा स्टॉक है जो कोई भी भाव पे लेने लाएक है कोई भी डिक्लाइन्स मिले इसमें मेरी राय रहेगी कि हम खंदारी की ऑप्चुनिटी की डूढ़ें इंवेस्मेंट के तौर पे काफी स्ट्रॉंग काउंटर है बोथ ये फंदमेंटली आड टेक्निकली हम देख रहे हैं कि स्टॉक अगर टेक्निकली अगर हम बात करें तो स्टॉक में कामकाज किया है कोई भी टाइम फ्रेम अगर हम देखे तो क्लियरली आउट परफॉर्म भी किया है ये पूरे साल तो मेरी राय रही कि हम बिलकुल बने रहें स्टॉक में इमीजिटली 2600 तक के लेवल्स यो है वो बंते वे दिख जाएंगे हमें इसमें 2430 के आसपास का एक सपोर्ट जो है वो ध्यान रखे स्टॉक लॉस जो है वो ट्रेल करते रहे हम आगे की तरफ दूसरा आगेस आरा केबल की हम बात कर रहे थे तो इस स्टॉक में हमने देखा है कि एक कंसॉलिडेशन नजर आ रहा है स्टॉक में कॉस्ट डेटा जाधा नहीं है पर मेरी राय रही कि हम इसमें होल्ड कर सकते है स्टेन करते हुए दिख रहा है सपोर्ट जोंस में मोमेंटम हाला की थोड़ा मिसिंग है तो यहाँ पे जो अपसाइड है वो हम धीरे एक्सपेक कर सकते हैं तो साड़े सतरा सो तक के लिए हम इसमें वेट कर सकते हैं सवाल है आपका थाउजन फिफ्टी फइफ राइट एस ओके इन फाक इंसिडेंटली हम देख रहे हैं कि अच्छी खासी स्ट्रेंट यहां दिखिए साड़े पांच पर सेंट उपर है और मॉनिका जी तो प्रॉफिट में है शिवांगी क्या राय होगी जी कोचिन शिर्प्यार ने एक काफी अच्छा ब्रेकाउट दिया है और हम देख रहे हैं कि वीकली में एक अच्छे प्राइस राइस के बाद रिट्रेस होके वापस यह स्टॉक जो है तेजी दिखाया है हमने देखा था कि 9.43 के आसपास इसका एक काफी अच्छा सपोर्ट पेस बाइंग देखने को मिला था वहां से यह स्टॉक जो है मॉनिका जी आपको बढ़ाई है अच्छे लेवल पे लिए वेट किया बस अब स्टॉप लॉस ट्रेल करने की बारी है 1210 का आपको अगला स्टॉप लॉस होगा ट्रेल करते जाए इसे और 1300 अगला पढ़ाव बन रहा है यह पूजिशन आने पे चाहे तो आप प्रॉफिट आपको अगला स्टॉप लॉस वायरीब्ड सूप शक्ति TMT बार मॉस्टार सुपर स्टॉप लॉस टॉवड़कों वह लॉसेरय। प्रिचोर नगे चारे, तू। आया तू। चास्थ हैनाँ रह… Oh yeah! तूट रहे रहे बावा वा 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 तूम संपते हैं माट डू। क्यों कि जब सेरिय्स बनोगे, तभी मार्यट का शेयर बनोगे! Investments and securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. Girlfriend, right? No, no, just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, yeah? Then help me out, no? Of course I will. But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international. Debt and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. And Raju, how are you going to do algo trading? Come on, man. Look, I don't even have a trade time. If there are protests, then there are algo. You trade algos with Share India. Jab brokerage or algo portal ho ek sat. To trading ho hassle-free or lightning fast. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all related documents carefully before investing. Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Hardwin. A one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965. With over 30,000 sales outlets pan India. Hardwin. Fittings that fit perfectly. Perfection redefined. Yeah. You're done. To pay S.M. to Dynamic Asset Allocation Fund. In your momentum, these keep up in equity mode If you see risk, these get transformed into debt mode, so that you can reach for your mind to no fears. मुच्वल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बादनों पे चंगे हवाओं से मिलके मैं बनाऊंगा मैं बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगी मैं तो बनेगा स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत. AMNS India. Smarter Steels. Brighter Futures. पेश है साम को डानेमिक असर्ड ऐलोगेशन पर्ड। मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क पिखे ये ट्रांसफॉर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मंजिल पर बे फिकर पहुँट सकें. Mutual Fund Nivesh Bazaar के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. शीथल Universal Limited launches its IPO on NSE Emerge platform with an issue price of Rs. 70 per equity share. IPO opens on 4th December 2023. Closes on 6th December 2023. Lead manager to the issue is B-Line Capital Advisors Private Limited. जो पनाए आपको अपने दंपे एक्सपर्ट. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Trading shouldn't feel like this. इसलिए हमने बनाया ICICI Direct Flash Trade. जो देता है clutter-free experience, quick entry or exits, live tracking के साथ. सिर्फ साथ रुपे पर order. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Visit India's No.1 Tech Showcase The Unmissable, The Unparallel. 16th NGMAC, 6-10 December. Helipad Exhibition Center, Gandhika Gujarat. Register today. स्रेश्ट भारत की अप्रतिम विकास यात्रा में देश का मान बढ़ाता आदर्श राज्य उत्तराखंट. आज अपने स्वर्निम दशक के दौर से देश दुनिया को रूबरू करा रहा है और अपनी सफल और ध्योगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है. निवेशकों के पसंदीदा इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में उत्तराखंट आज अपार संभावनाव से भरे इन्वेस्टमेंट सेक्टर्स में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है. राज्य में 2000 से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में सुधार और उत्योगों के लिए अनुकूल विक्सित एकोसिस्टम से 27 से ज्यादा फोकस नीतिया, 200 से अधिक निवेश योग्ये परियोजनाव और 6000 एकर से अधिक सरकारी लैंड बैंक के साथ उत्तराखंड आज अपने निवेशकों के लिए सफलताओं भरा भविश्य कर रहा है आए जुरिये ग्लोबल इंवेस्टर सामेट 2020 के साथ और दीजिये अपनी आर्थिक उन्नती को उडान मैडम को पैसे से प्यार नहीं है भाई साब पैसे से प्यार है तभी तो EU से करार है ऐसा क्यों? आपका बैंक सेविंग्स अकांट पे इंटरेस्ट देता है तीन महीने भी एक बार मेरा EU हर महीने सोच बदलो और बैंक भी EU स्मॉल फाइनांस बैंक बदला हमसे है वेकम बैक आप देख रहें मिटका बाजार शिवांगी जी बता और एक्सपर्ट हमारे साथ बनी वी शिवांगी जी बताइए उस मार्केट में वैसे तो बहुत उठापटक हो रही है बाजिंग स्टॉक्स भी हैं आपको क्या पसंद आ रहे है काफी अच्छा अक्शन है और यह स्टॉक्स हम देख रहे हैं कि कंटिनूसली बीकली फ्रेम में अप्वर्ट स्लोपिंग चैनल में कामकाज कर रहा है इंफाइंट डेली फ्रेम में एप्रिल से लेके अभी तक हमने देखा है कि 50 exponential moving average को काफी इची तरह से इसने support बनाते हुए कामकाज किया है और एक लंबी consolidation के बाद अब यह स्टॉक जो है वो चलाए तो यहां में एक अच्छी upside जो है ब्रजर आ रही है बंते हुए तो साड़ी 800 तक के लिए हम इसमें expect कर सकते है खरदारी की राय रहेगी और 795 के एक stop loss के साथ जो फ्रापिक मेरा रहेगा banking space में से वो है can bank पूरे ही banking space ने काफी underperform किया है और अब जाके हैं पे थोड़ी बहुत strength देखने को मिल रहे है उसमें से ये counter है जो काफी पसंद आ रहा है मुझे हम देखरें कि पूरे इस week on week basis पे stock ने काफी इच्छा perform किया है तो यहां पे 447 तक के target के लिए हम expect कर सकते हैं stock में 420 के एक stop loss के साथ एक बार fact का पहला stock आपने fact बताया राइट जी बिलकुल और जिसमें आपने 800 का target दिया और 795 का stop loss करेक्ट जी बिलकुल और can bank है दूसरा stock जिसमें 440 का target है और 420 का stop loss आपको इधर लगा के काम करना है 447 का target है और 420 का stop loss यहां पर आपको लगाना है तो एक तो fertilizer space of course buzzing है तो वो पसंद आई रहा है शिवांकी जी को और can bank उसकी भी strategy आपके सामने 447 तक के भाव बनते दिख रहे है थांक यू सो मच शिवांगी जी हमारे दर्शकों के सवालों के जवाग देने के लिए नपकॉस दो बैतरीन पिक्स इस market में लाने के लिए इस शो को हम यही राप अप करते हैं लेकिन बने रहेगा जी बुजनस के साल प्रेकियोस पार लेकर आएंगे market radar मस्का करते हैं प्रायोजक, LIC, हर पल आपके साथ, और एक्टिव लाइफ का पार्टनर, वीटा लाइफ स्वया भी नौईल ऐसा क्यों, AU कारेंट अकांट पे सब मिलता है, मामू, सोच बदलो और बैंक भी, AU Small Finance Bank, बदलाव हमसे है रचनी गंधा, बायर्स और केबर, कनेक्टिंग पीपल टू पावर विजिट इंडियास नबर वन टेक शोकेस, The Unmissable, The Unparalleled, 16th NGMAG, 6-10 December, Helipad Exhibition Centre, Gandhidhakar Gujarat, Registered Today पेश है साम को डाइनमिक असेट अलोकेशन पाट, मोमेंटम में, ये रहे एकुटी मोड में, और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में, ताकि आप अपनी मन्जिल पर बे फिकर पहुँच सकें. Mutual Fund Nivesh, Bazaar के जोखिमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. Mutual Fund Investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series, for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Sister! Wookfully! छोटे से छोटा रिस्क भी महेंगा पड़ सकता है. इसलिए SBI General Health Insurance. सुरक्षा और भरुसा दोनों. इस बार इस से करे? जब आप लंबे सपर पर निकले, मज़ा अलग है. पर तब ही आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है. कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुट्की में पार करते हैं? और वापस अपने सपर पे निकल पड़े. एसे ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है. पर आपकी इंवस्टमेंट्स में हो सकता है. पेश है सामको डाइनमिक असेट अलोकेशन पार्ण मोमेंटम में, ये रहे एकुटी मोड में. और जब भी रिस्क पिखे, ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में. ताकि आप अपनी मन्जिल तक वे फिकर पहुँच सके. म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखेमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. सब का गयांद करे परिशान? जो बनाए आपको अपने दंपे एक्सपर्ट. क्योंकि यहां सलाव रही जो आपके लिए सही. HDFC Sky, बनो अपने दंपे एक्सपर्ट. इंवेस्मेंट इन सिक्यूर्टी समार्केट अप्जिक्ट तो मार्केट रिस्ट. वीड अपने रिलेटे डॉकुमेंस केफुली पफोर इन्वेस्टें. पेश है साम को डाइनमेक असे अट अलोकेशन पार्ट. मोमेंटम में ये रहे एक्विटी मोड में और जब भी रिस्ट दिखे ये ड्रांसफोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मन्जिल पक बेफिकर बहुँच सकें. म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है. योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. देखो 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 देल की धार देखो सब है तयार देखो आक्टिव भाहर देखो पेशे विटिमिन एडी और ईयुक्त वीट्री प्लस वाला वीटालाइफ रिफाइंड सोया बीन ओईल ये है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया. अब इन्वेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर, कॉम्पलेक्स मार्केट को करे सिंपल, आ गया है एंजिल वानु सूपर आप, जो इंडिया का इन्वेस्टिंग बना दे, सूपर. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. 70 years of trusted care, backed by science and innovation. India is on the most. Skills deal और दिल से बन रहा है भारत. AMNS इंडिया, Smarter Steels, Brighter Futures. पिछले छे सालों से हर रोज यही हो रहा है. यह वो S.I.P. है, जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे हैं. जब जिन्दगी जीने का तरीका ही S.I.P. है. तो जिन्दगी के लिए S.I.P. क्यो ना हो? An Investor Education Initiative by HTFC Mutual Fund. Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है. योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. अधी एफिनो ट्रेडिए, यूट्रेड के फुल्ली आउटमेट अगर्दम पे चोड़े. यूट्रेड आल्गोस विचेर इंडिए. इन्वेश्में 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 सेक्योर्टी मार्केट साब्जेट तो मार्केट रिस्क्स. तुमसे विलेंज जाना, तुममें जी जरूट, समझ गया? जी सेट. वा मामू, मिठायू की दिलिवरी चल रही है, CID के प्लानिंग. डिरेविन नी बिटा, अशब अलग अलग बैंक जा रहा है. ऐसा क्यो, एउउ कारेंट अकांट पे सब मिलता है. मामू, सोच बदलो और बैंक भी, AU Small Finance Bank, बदलाव हमसे है. रिकॉर्ड्स तर से दिन के निचले, सर पर फिसला बाजार, निफ्टी लाइफ हाई से सौ अंग फिसल कर 20-850 के पास, बैंक, रियाल्टी, फार्मा, ओटो शेरों से बना दबाव. वीगली एक्सपारी से पहले, निफ्टी बैंक लाइफ हाई से चार सो अंग गिर कर 46-800 के करीब, ऐसे ऐसी है, बैंक, इंडुसें, कोटक, अक्सिस, SBI में मनाफ़ा वसूली हाभी. आइटी शेरो में चौतरफा तेजी, LTI माइट्री, निफ्टी का टॉप गेनर, विपरो, HCL Tech, इंपॉसस, TCS, एंफैसिस, को फोर्ज, L&T Tech में भी तगडी तेजी. FMTG शेरो में भी खरदारी, ITC, नेसले, निफ्टी का टॉप गेनर्स में शामिल, तो मैरिको, बिटानिया भी मस्पूर्थ. CLSE के डाउंग्रेट से टूबीलर, शेर फिसले, आईशर मोटर्स, और आज का स्टॉक अफ दे बजाज, आटो निफ्टी के टॉप लूजर्स, तो TBS, मोटर्स, हीरो मोटो में भी तपाव. अदानी ग्रूप के शेरों में अक्शन जारी, अदानी एनरजी, ग्रीन और अदानी टोटल ग्यास, 10-20% उचले, अदानी पार करीब 6% चड़ा. एवियोनिक्स एक्सपो से पहले 6% की रिकॉर्ड तेजी के साथ, H.E.L. वाइदा का टॉप गेनर, पिछले 9 दिनों की एक तरफा, तेजी में शेर 30% उचला. चालू वितवर्ष के लिए सरकार के अतिरिक सबसीटी की मांग से पर्टलाइजर स्टॉक्स उचले, चम्बल पर्टलाइजर 6% उचलकर, वाइदा का टॉप गेनर, फाक्ट, J.S.F.C., मदरास पर्टलाइजर, RCF, NFL, स्पिक, 4-12% भागे. चीन में जोड़ाश की कीमते बढ़ने से, केमिकल स्टॉक्स में तेजी राथा केमिकल्स, GCW और GHCL 3-6% दॉड़े. दाम बढ़ने से, पेपर शेरों में उच्छाल, J.K.P., StarPaper, OrionPaper, S.S.I.P.E.P.R. देर से ठाई परसेंट दॉड़े, आगे भी कीमतों में 5-10 रुपए प्रतिकिलो बढ़ोतरी संभव, Z.Business की एक्स्लूजिव खबर. और आज से RBI Montry Policy Committee की तीन दिन की बैठक शुरू, शुक्रवार को भी आज़दरों पर आएगा फैसला. दिन के उचिदम स्तर से बाजार में बन रहा है प्रेशर, निफ्टी 100 अंक नीचे है, तो बैंक निफ्टी भी 400-500 अंको की कमजोरी अपने रिकॉर्ड हाई लेवल से दिखा चुका. अब सवाल यही है कि बैंक निफ्टी के एक्सपाईरी के दिन और अगले दो घंटे के लिहाज से आपको क्या रणनीती अपनानी है. सटीक स्ट्राटेजी अपनाने में करेंगे, हम आपकी मदर ट्रेडिंगी दमदार कॉल्स पेश करेंगे और अक्शन वाले स्टॉक्स पर होगा, फोकस्ट इस पर एक्सपर्स किराया रखेंगे आपके सामने. सबागत है आप सभी का मार्केट रडार में, आपके साथ मैं हूँ नेहा अनब. सदानी टोटल गैस में 20% का उपरी सिर्किट लिखा है, लगा है, लास्पट नौद इलीस्ट, एचेल, लगातार, नौवे दिन की तेजी के साथ 8% उच्छल कर, इस टॉक रिकॉर्ड सतर पर पहुंच गया है. आईए आज के महमान से आपका परिचाय कराए, जाने माने मार्केट एक्सपर्ट भाविन शाह साब हमारे साथ शो में शामिल हो जुके हैं. बाविन जी, गुड आफटरनून, बहुत स्वागत है. साथ दिनों की एक तरफा राली, रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड तेजी, थोड़ा सा आज उपरी सरों से हमने प्रेशर देखा है, निफ्टी के लिए भी और बैंक निफ्टी के लिए भी. लगबग 20-100 के पास क्लोजिंग दिया था हम 30 नवेंबर को और हम यहां पे 700-800 पॉइंट की रैली अपने देखी है, निफ्टी में. तो जाहिर सी बात है, एक थोड़ा पॉस आ सकता है, बट मोमेंटम बहुत ही स्ट्रॉंग है, थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कह सकते ह हम बट और स्ट्रॉक्टर जिसे साब से बन रहा है, एक अच्छा मोमेंटम जो है, वो कंटीन्यू रहना चाहिए, बट डेफिनेटली यह लेवल पे अगर अगर जो निफ्टी और बैंक निफ्टी की बात करें, तो थोड़े रिस्क रिवर्ड अन्वर्ड फेवरेबल हो स सकते हैं, तो बायान डिप्स की अपनानी चाहिए, निफ्टी बहुत ही एच्छे लेवल पे है, एक मेजर सपोर्ट जो बैठ रहा है, वो है बीस साथ सो का, जो थोड़ा रिट्रेस करें, तो मेरे किसाब से जरूर से बाइं करना चाहिए, ओपर में 2100-2200 तक के लेवल हमे देखने को मिल सकते हैं, बैंक निफ्टी में अगर मैं कहता हूँ, तो बैंक निफ्टी ब्रॉडली देखा है, तो थोड़ा प्रेशर में है, आज सुबह ओपनिंग के बाद ही उसमें प्रेशर दिख रहा था, बट थोड़ा अंडर परफॉर्मंस भी आज दिखा हुआ है बट स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, इसके लिए हमें कोई चिंता की बात नहीं है, लेवल की अगर मैं बात करूँ, तो एक 46,500-400 का जो जो जोन है, वो बहुत ही इंपॉर्ण्ट है, बहाँ पे आएगा तो मेरे साब से जरूर से बाइन डिप्स करना चाहिए, जो मोमेंट बुकिंग वाला दिख रहा है, बट डेफिनेटली मोमेंटम कंटिनू रहना चाहिए, उपर के लिए. बाइबक और कलता के जारी रहने वाला है, जरा बताइए, विपरो TCS, क्या राय बन रही है, डेज हाई के पास है दोनों स्टॉक्स? इंडेक्स पे, और स्टॉक्स स्पेसिफिक जैसे हमने बात के ही, TCS में येस, डेफिनिटली बाइबक का जो प्लान चल रहा है, और डेडलाइन्स है, I think 7 December है, और स्टॉक्चर के विसाब से बहुत ही स्ट्रॉंग है, मोमेंटम बहुत ही अच्छा दिख रहा है, मेरी साब कंपरेटिवी मैं देख रहा हूं, तो बहुत ही स्ट्रॉंग है, और विपरो की अगर आपने बात कहीं, तो विपरो में हम देख रहे हैं कि स्ट्रॉक्चर एक वीकली में थोड़ा रींज में चल रहा है, बट आज के दिन में देख रहे हैं कि एक पॉस्टिब मोमेंटम पकड़ा हुआ है, मेरे इसाब से इसमें भी एक अच्छा मूँ आ सकता है, उपर में 425 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, और एक एनम सपोर्ट है, वो 405 का बनता है विपरो के, चलिए, तो दंदार स्ट्रेंथ आटो स्पेस में पूरे आईटी स्पेस में दिखाई द 10 रुपे से BPCL, HPCL दोनों में ही इन्होंने अपना लक्ष बढ़ाया है, औल्दो ये दोनों स्टॉक्स इस समय दिन के निचले स्तर पर हैं, लेकिन क्या शांदार रन-अप पिछले कुछ समय में रहा है, चार्ट पे आपको क्या दिखाई दे रहा है भाविन जी, दोनों ह कीब स्टॉक्स के बारे में बताईएगा, जी मेरा मानना है कि BPCL, HPCL ने बहुत ही शांदार रैली हमने देखिये, दिवाली के बाद कंटिनियूसली हमने देखा है कि फॉल अप के साथ बहुत स्ट्रॉंग बाइं हुआ है, आज देख रहे हैं कि थोड़ा प्रेशर दिख और दोनों में ही उन्होंने 110 रुपए तक का, यहां पर आप कह सकते हैं कि आगे गोइंग फॉरवर्ड टागेट दिया, लेकिन अच्छा बस तो हम देखने हैं आज फॉर्टलाइजर स्पेस में है, अक्रोस अच्छी स्ट्रेंद दिख रही है, RCF उनमें से एक है, डेज ह स्ट्रेंद बन रहा है डेली में और बहुत ही स्ट्रॉंग वॉल्यूम के साथ बाइं हुआ है, 144-145 का भाव चल रहा है, उपर में ऐसा लग रहा है कि 160-175 तक के लेवल पोजिशन ले देखने को मिल सकता है, और आज इंट्राडे में भी देखने को मिल सकता है कि 150-150 तक का स्ट्रॉंग वॉग आ सकता है RCF में, नीचे में सपोर्ट 137 का बनता है, कि RCF में अची स्ट्रेंद की संभावना है, एक बार नजर जरा टाटा पार में भी डाल ली जाएगा, स्ट्रेंद के साथ तो स्टॉक ट्रेड कर ही रहा है, और पिछले कुछ दिनों का परफॉर्मेंस या रादर कहें, पिछले कुछ हफतों का प्रदर्शन काफी बहतरीन उसमें देखने को मिला है, क्या राए बन रही है चाट्स पे? अच्छा, तो ये राए बनती हुई RCF में वो स्पेस चो पूरा आज बजिंग दिखाए दे रहा है, लेकिन जो स्पेस अच्छा खासा चड़ता हुआ दिखा था, जिसके दम पर हमने बैंक निफ्टी को रिकॉर्ड स्टर चूते हुए देखा था, वो अब उपरी स्टरो उसे थोड़ा सा मुनाफ़ा वसूली का शिकार बना है, अच्छा, ICICI Bank, दमदार रिकॉर्ड हाइस हमने यहाँ पर भी बनते हुए देखे, हजार के लेवल को तो होल्ड किया है, लेकिन प्रेशर यहाँ पर भी बना, एक प्रतिशत नीचे है इस समय, क्या राय होगी उनक जी अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के अगर मैं बात करूँ तो मेरे सबसे थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, बट पोजिशनली अगर होल्ड करना है, तो मेरे सबसे HDFC Bank और ICSA Bank दोनों में एक शांतार पैटन बनरी और फॉल उप आ रहा है, और ICSA Bank लगबग अगर मैं बात करूँ तो सपोर्ट बहुत ही अच्छा सपोर्ट जो माना जाता है, वो है 980 का, जब तक 980 नहीं दूटता है, मुझे ऐसा लग रहा है कि पोजिशनली भी ये स्टॉक एक अच्छे रनम दिखा सकता है, चलिए रुपते एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रे अच्छा है, सुपर्स्टॉ। Girlfriend, है? No, no, just researching a good multi-acid fun to invest in. That's not tough at all, yeah? It helped me out, no? Of course I will. But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international. Debt and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. You don't love Madam with money. Brother, you love money with money. Then you're willing to do it with AU. What's that? Your bank gives interest in savings account. Three months for once. My AU every month. Think about it and the bank too. AU Small Finance Bank. Change with us from our bank. It's we only love to do it. Help your business. We need to raise your money. There is no need to be a great deal. You trade all the way to invest. With the real business on the bank, change it from our bank. The bank says the wealth of bank, change it from our bank. And they've changed any more money. You're not going to have to be a good place. यह वो SIP है जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिन्दगी जीने का तरीका ही SIP है तो जिन्दगी के लिए SIP क्यो ना हो An Investor Education Initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें जब आप लंबे सपर पे निकलें मज़ा अलग है पर तभी आजाए ऐसी अर्चन जो आप को कर दे बेचा है कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करतें और वापस अपने सपर पे निकल पड़ें एसे ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इंवस्टमेंट्स में हो सकता है पेश है सामको डाइनमिक असे अलोगेशन पार मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क पिखे ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मंजिल पक वे फिकर पहुँच सके म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें हार्डविन, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India हार्डविन, fittings that fit perfectly, perfection redefined पेश है सामको डाइनमिक असे अलोगेशन पार्ड मोमेंटम में, ये रहे equity mode में और जब भी risk दिखे ये transform हो जाए debt mode में ताकि आप अपनी मन्जिल पक बेफिकर बहुँच सके म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. ICL FinCorp announces public issue of secured NCD. Double your investments in just 68 months and earn high returns. To view the prospectus and download the application, visit iclfincorp.com. Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Wizard India's No. 1 Tech Showcase. The Unmissable, The Unparalleled. 16th NGMAC, 6-10 December. Helipad Exhibition Center, Gandhithakar Gujarat. Register today. Pesh S.A.M. Code Dynamic Asset Allocation Fund. Momentum में, ये रहे एकुटी मोड में. और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में. ताकि आप अपनी मन्जिल पक बे फिकर पहुँच सके. Mutual Fund Nivesh, Bazaar के जोखेमों के अधीन, योजना से जुडे सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़े. Experience a new Verilux Progressive Lens, designed with artificial intelligence, so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series, for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Trading shouldn't feel like this. Isliye हमने बनाया ICICI Direct Flash Trade. जो देता है clutter-free experience, quick entry or exits, live tracking के साथ. सिर्साथ रुपे पर और. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Visit India's No. 1 Tech Showcase. The Unmissable, The Unparalleled. 16th NGMAG, 6-10 December. Helipad Exhibition Centre, Gandhidhakar Gujarat. Register today. सेटो पैसाथ पर दे. सेटो पैसाथ पर दे. स्रापस करे तुर्याब! सबका गयान करे परिशान? That's why download HDFC Sky, a new age all-in-one app, जो बनाए आपको अपने दम पे एक्सपर्ट. क्योंकि यहाँ सलाव रही, जो आपके लिए सही. HDFC Sky, बनो अपने दम पे एक्सपर्ट. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Rajnigandha, wires and cables. Connecting people to power. Girlfriend, huh? No, no. Just researching a good multi-asset fund to invest in. Grand consumption. Yeah, for me helpful as well. But first, you tell me ... What does a best partner have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you have been the most important part. There need to be a good balance in all of these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity ... which can be domestic or international Debt, and Commodities like Gold and Silver. Got it! Balance is the key to a good multi-asset fund. पीवार् निप्निया इस इस पे़ए अबीनटी इसे फिरी तु पार इसंटेश अ गरेत-पॉट कि आफंट जालन से टुम्सलिए चूलिशन चार्बरेंज का में। ठालन आंषार एंट के को सूपर ए ठांका इसे डांका इındaki अर्शोंलिड तकुषिंबแरो इसासर वेल्कम बैक आप देख रहे हैं मार्केट इडार भाविन शाह हमारे साथ बने वे भाविन जी ज़रा कोचिन शिप्यार पे एक बार नजर डालेगा डेज हाई पर अच्छी दमदार स्ट्रेंथ यहां दिखाई देरी कोई व्यू बन रहा है बिल्कुल हमने देखा है कोचिन शिप्यार में एक लगवग दीन चार दिन से एक कंसोलिडेशन हो रहा था उसमें एक चोटे से रेंज में चल रहा था स्टॉप बट आज एक बहुत ही शांदर वाइंग दिख रही है मेरे इसाब से यहां पर मोमेंटम कंटियो रहना वह 1220 रुपे का है कोचिन शिप्यार और एन एफल एन एफल पर क्या व्यू बन रहा है एन एफल पर काफी अच्छा बन रहा है इसमें बहुत ही हाई वोल्यूम के साथ वाइंग हुआ है वीकली स्केल में भी एक एक अच्छा पांच छे वीक का कंसोलिडेशन जो रहता है वो ब्रेक किया है और स्ट्रोक्चर काफी अच्छा बन रहा है इसमें उपर में यहां पर जर कभी ऐसी तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं और को तो बहुत है और जी जैसे मैंने कहा कि पोचिन शेपियाड और मजगाउं डॉक दोनों में और जी आरेसी में ये पूरे सेक्टर में ही एक अच्छा मोमेंटम बिल्ट हुआ है तो मुझे मजगाउं डॉक अच्छा लग रहा है लगबग 2076 का प्राइस चल रहा है एक स्टॉप लॉस नीचे म और उपर में 665 तक के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं स्टॉप्चर बहुत अच्छा बन रहा है और प्राज इंडॉस अल्मोस्ट एक लाइफ आइटरी में ड्रेट हो रहा है मंतली वीकली में भी बहुत ही अच्छा है और एक अच्छा फ्रेश मोग स्टार्ट होने की अच्छा बावना है प्राज इंडॉस तक के लिए और इतने सारे बाजिंग स्टॉक्स पर अपनी राय दर्शकों के साथ बाटने के लिए बहुत धन्यवाद marketradar.com यही राप अप करते लेकिन बने रहिएगा Zee Business के साथ रेकियो उस पर लेकर आएंगे फाइनल ट्रेट मुस्कार प्राजकों के साथ पर आएंगे विर को नहीं है उसलिए रेकियो प्राज करते है के लिए झाल किया भी ब्ल्ल करते हैं hunt have exercise diet rest and mindfulness but you forgot the most important part there needs to be a cold balance in all these not of course similarly a good money asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes equity which can be domestic and international debt and commodities like golden silver got a balance is the key to a good multi aspects choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset क्लास्स निपन इंडिया मुचुल फंड फंड वेल्थ सेट्यू फ्री मुचुल फंड फंड इंवस्मेंट्स अब्जिक टो मार्के रिस्क्स रीड ओल स्कीम रिलेटेड दोकुमेंट्स केर्फुली तुम से मिला इंज जाना तुम में जी रूरूड समझ गया है जी सेट वा मामू मिठायू की डिलिवरी चल रही है CID के प्लानिंग डिरेविन नी बिट्रा सब लगलक बैंक जा रहा है ऐसा क्यू एयू कारेंट अकांट पे सब मिलता है मामू सोच बदलो और बैंक भी एयू स्मॉल फाइनांस बैंक बदलाव हमसे है रचनी गंधा, Buyers and Cable, Connecting People to Power और राजू, कैसी चल रही अलगो ट्रेडिंग? मौन बाई, देखो ना, एक भी ट्रेड टाइम पर नि लगती कभी पोर्टर्स तो हो जाता है, तो कभी अलगो यू ट्रेड अलगो जाता है, तो कभी अलगो आ गया है कुछ सूपर, कॉम्पलिक्स मार्केट को करे सिंपल, आ गया है एंजल वानू सूपर आप, जो इंडिया का इन्वेस्टिंग बना दे, सूपर इंवेस्मेंट्स इन्वेस्टिंटिस मार्केट अ सबजेक्ट तो मार्केट रिस्क्स, रीड अल दे रिलेटे दोकुमेंट्स केफ़ली बिफोर इंवेस्टिंग बारत की अप्रतिम विकास यात्रा में, देश का मान बढ़ाता आदर्श राज्य उत्तराखंड, आज अपने स्वर्निम दशक के दौर से, देश दुनिया को रूबरू करा रहा है, और अपनी सफ और दियोगिक विकास यात्रा की नई परिभाशा लिख रहा है, निवेशकों के पसंदीदा इंवेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में, उत्तराखंड, आज अपार संभावनाव से भरे इंवेस्टमेंट सेक्टर्स में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे पर रहा है, राज्य में 2000 से अधिक वियवसाइक अनुपालनों में सुधार और उत्योगों के लिए अनुकूल विक्सित एकोसिस्टम से 27 से ज्यादा फोकस नीतिया, 200 से अधिक निवेश योग्ये परियोजनाव और 6000 एकर से अधिक सरकारी लैंड बैंक के साथ, आज अपने निवेशकों के लिए सफलताओ भरा भविश्य सुनिश्चित कर रहा है, आए जुरिये Global Investors Summit 2023 के साथ, और दीजिये अपनी आर्थिक उन्नती को उड़ान पेश है साम को Dynamic Asset Allocation Fund, मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में, और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांसफॉर्म हो जाए डेट मोड में, ताकि आप अपनी मन्जिल पर बेफिकर पहुँच सकें Mutual Fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बादनों पे चंके हवाओं से मिलके मैं बनाऊंगा उम्मीदों के पंख गंधों पे लगा के मैं बनाऊंगा बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगी मैं तो बनेगा Skills deal और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly, perfection redefined ये है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर, कॉम्पलिक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है Angel One Super App जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे, Super Investments in Securities Market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing देखो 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 देखो, देल की धार देखो सब है तयार देखो, आक्टि बहार देखो Payshare, Vitamin A, D और E-Yuk, V3 Plus वाला Vita Life Refined Soya Bean Oil अरे क्या मैडम, कब से गंटी बजा रहा हूँ मैडम, जल्दी हाथ साफ करो ना, मेरे को लेट हो रहा है एक मिनेट वाव, पिन नहीं लगा? चोटी पेमेंट के लिए पिन नहीं लगता नो पिन, फो स्मॉल पेमेंट अब लेट नहीं लगता अब लेटने युराइगा? नानी को लेके बैंक जाना है एड्रिस चेंज के लिए हमाल लेना प्लीज, ब्रांच आओगी ऐसा क्यो, चल वीडियो कॉल करते है ना प्लीज, ब्रांच बंद हो जाएगी वलकुम तो A.U.0101 Digital Bank यह बंके सारे काम हो सबते है सोच पतलू और बंक भी A.U. Small Finance Bank बदलाव हम से है Girlfriend, huh? No, no, just researching a good multi-asset fund to invest in That's not tough at all, yeah It'll help me out, no? Of course I will But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness Mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly, a good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance of three or more asset classes Equity, which can be domestic and international Debt, and commodities like gold and silver Got it, balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund That has good balance and appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund Wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully To be continued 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 बढ़ने के बाद अब यहां पर थोड़ा सा प्रोपर लेवल पर आता रिखा है विच इस गूड अच्छी प्रॉफित बुकिंग भी हो रही है एक लेवल पर अच्छी खरीदारी भी होती है तो जो शॉट टर्म ट्रेडर्स हैं पोजिशनल ट्रेडर्स हैं जो आज कल के लि लाई क्या जानना चाहते हैं पूछिए मतरा है आप कुछ कह रहे थे एक्षिन का इस आट सो की नीचे की मैं दे नहीं है बीस आट सो आट सो पचास आपके लिए सपोर्ट का का काम करेगा इस स्रेंज में आते ही आपको देखें कि खरीदारी या आप कॉंफिडेंस बनाए है वही आके रुट गया है तो क्या है आपको बीस आट सो आट सो पचास के रेंज में मिलेगा बहरपूर सपोर्ट इसके जल्दी से जाएगा नहीं पॉइंट नमबर वन वह आपको खरीदना है ऊपर यादोगा सुबरी अमने का है 21,000 के नस्दिक से प्रोफिट बुकी ग बेंगे ऊपर निकले तो 21,000 पर जो हमारा बुल के सिनेरियो का फाइनल टार्गेट 21,000 होता है यह आपके लिए लिए बैंक टिफ्टी 47,200 के आज पास दो दिनों से टॉप बना रहे हैं कल 47,200 के आज पास जाकर रुक रहे हैं तो आपके लिए 47,200 सप्लाई जो होने नीच तो आज का लो 46,750 से वहां से भी 100 पर नीचे तो 46,750 के रेंज में खरीदारी आएगी 47,200 के रेंज में प्रॉफिल बुकिंग यह जाता है यह आपके लिए क्रिस्टल क्लियर लेवल निफ्टी और बैंक निफ्टी के हैं रहा सवाल स्टॉक और सेक्टर स्प्रेसिविक अज वीकली एक्सपारी का थोड़ा सा प्रेशर इसलिए हलका सा हलका है बट यहां पर भी कोई खास कमजोरी वाली बात निए तो आज के सेशिन में आपको सिर्फ एक चीज करने बैंक निफ्टी में दोनों तरफ के ट्रेड करने सपोर्ट पर लेना है रिकाट पर जाना है और निफ्टी में बायों डिप्स करना है बेचना है तो 21,000 के आस पास बस यह आपकी स्टोड़ी डन गॉट इट सर चलिए अज सोड़ा बीस नो सो पजास के पास रेजिस्टन्स जरूर एक बार के लिए नया रिकॉर्ड बनने के बाद देखते हैं वहां से क्या होगा 21,000 अगर अटेम्ट इस चो में आता है कि नहीं आई कुशल और अर्मान तयार इवेंट्स और खबरों के साथ कुशल गुड आफन बताएं इंपॉर्टन इवेंट्स कौन से आने वाले देखते हैं गुड आफन डीप इंपॉर्टन इवेंट्स के लिहाद से हिंदुस्तान ए इंजिनेरिंग 50% IPO एंकर लॉक इन भी इसका 90 दिनों का खत्म हो जाएगा साथी ग्लोबल इवेंट के लियाद से यूरोप फोकस में रहेगा तीसरे तमाही के इनकी GDP आखड़े भी आते वी नज़र आएंगे अफकॉर्स आठ तारीक को शुकरवार को आर्बे की पॉलिसी जो आती भी नज़र आएगी उस पर क्या फैसला आता है गवर्नस आप क्या कहते हैं कॉमेंटरी में ये इस पर सबका ध्यान रेने वाला है साथी कैस पर से स्पाइस जेट दूसरे तमाही के भी अपने नंबर्स डिक्लेर करेंगी अदाने एनर्जी सिलूशन्स यहाँ पर पर बोर्ड मीटिंग होने वाली है जेनरल इंशरेंस कॉर्परेशन यहाँ पर कंपनी से जुड़े जनरल माटर्स पर विचार करतवा दिखेगा बोर्ड साथी बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर क्योई पी के इश्यू प्राइस पर कंपनी की बोर्ड बैटा गया इस अफ ऐ और अफिरा और वीवार को भारत बनाम साथ अफरिका का पहला टी 20 ब्योंगा इंडिया आस्टेलिया के बाद अब जो है यहां पर अथित्मांग करते हुए दिखिए है फाइट 24 के लिए ओटो मोबाल स्टॉक्स यहां पर ध्यान रखना है क्योंकि फाड़ा की तरफ से डेटा आता हुआ दिखा है नवंबर में पीवी रीटेल बिक्री लगभग 17% बढ़कर आई है वही गाडियों की रीट शेयर इंतरिम डिविडेंट का यहां पर इन्होंने एलान किया है और डिविडेंट के तौर लगभग 2540 करोड का यह खर्च करेंगे लुपिन यूए से दवा की अर्जी को मंजूरी मिलती वी दिखी है और इस दवा का अगर आप देखें तो कुल मार्केट तेके और यह दूमरपान के आदत को रोकने की दवा जो है इसमें इसका इस्तमाल किया जाता है एक यहां पर अगर आप देखें इन्होंने ग्रूप के साथ डिजिटल ट्रांस्फोर्मेशन के लिए करार किया है और यह पास साल के लिए करार करते हैं जिंदार ड्रिलिंग ओंग प्रकेट के जरिये जो है हिस्सेदारी गटाते हैं दिखें पी एनबी हाउसिंग यहां पर इन्होंने अपडेट दिया है कि जो रोशनी होम लोन है जो नहोंने चालू किया था उसमें हजार करोड तक का लोन बुक वहां तक पहुच चुका है वर्दमान स्टील यहां पर स सोलर में 26% हिस्सेदारी खरीत को बोर्ड की मंजोरी मिलते वी दिखी है डी सीम श्री राम यहां पर यूपी प्लांट में शमता विस्तार को बोर्ड की मंजोरी मिली है और शमता विस्तार पर अगरा बात करें लगभग 190 करोड के आसपास का खर्च किया जाएगा और कई सा लॉक डेल्स होने का सिलसला जा रही कम नीं हो दरा दर भारी भर कम वोल्यों आज भी यह बहुत पर यह आपके लिए खतरनाक वोल्यों वाले कुछ ट्रेडिग सेशन जो आप देखना पसंद करते हैं आप देखना मिलना सुनना पसंद करते हैं हमारे उन सभी एक्सपर्स क सुमी जी फर्माएए सर गुड़ आफ्रों अने जी बाय का स्टोग अभी रडर पर आया इस टॉक का वाव चल रहे एक्षो टौदार रुपे नबबबबबब पैसे एक्सो पंदर रुपे है उनिदेट फोटिंपॉंड निटी को निटीक सव नवी बाव है स्टोग का न में को लग रहा है कि यहां से आज और आने वाले दिनों के अंदर एक बड़िया मूव उपर की तरफ का देखने को मिलेगा बैंक ऑफ इंडिया के अंदर यहां पे सी एंपी पर खरदारी करें जिन्हों ने ले रखा है वो लोग होल्ड करें स्टोक का जो नीचे में चार् बैंक ऑफ इंडिया सोंवार के दिन हमारा स्टॉक ऑफ देड़ जब बाजार में तेनौाओं के नतिवी के बाद बरपूर तेजी के तयार इती बैंकिंग शेड़ों में से चुना था बैंक ऑफ इंडिया और बाकी चुना था एच्पी से ल जो उस दिन से कमाल करता हो दि मार्केट प्राइस के आज पास होनों ने प्राइस रखी उसके बाद रुकने ठमने और ठकने का नाम नहीं ले रहा है मजबूत एक्षिन बैंक अपने 111-113 के टार्गेट से उसके उपर आपको ट्रेट करते हैं बढ़िया फरस क्लास देड़ होता है आई कुना जी राके फर्माएं जब अने जी फर्माने को बोला है तो सबसे पहले ये एक अपडेट है एएडी पेरी अभी कुल दिन पहले मैंने और कॉना जी ने दस्की कमाई में लिया था स्टॉप चल रहा है एक चीज आड करना नहीं जो दिन रह गया था एएडी पेरी के अंदर की एएड करोड की है को अंदर इंटरनेशनल में चापन पॉइंट सम्थिंग परसंट सेखोंड करता है जिसकी वैल्यू बीस अदार पांसो करोड की आती है तो एकदम फ्राइडे वाली सेल चल रही ऐसा लगता है तो जेनोंने ले रखा है हमारे कहने पर होल टाइट सिट टाइट को गिरावत पर लेने की चेश्टा करें और अब जो चाट कॉर्णर फिक है वहाँ वधानता इसके अंदर एक breakout देखने को मिल रहा है एक टूट रही है इंपोर्टेंट वाली नेकलाइन टूट रही है साथ में देखने को मिल रहा है एक पॉजिटीव क्रॉस ओवर बोथ हॉन लीडिंग लेगिंग इंडिकेटर्स ओवर टू कुनल जी अनिजी देखें अगस से लेकर अभी तक डेली चार्ट पर एक पैटर्न बना रहा था विदानता जिसको इन्वर्स हैडन शोल्डर पैटर्न कहते हैं और आज के ट्रेड में उसका बड़ा ही जानदार ब्रेकाउट आता वा नजर आ रहा है बड़ी नेकलाइन टूटी है चा पर रखें पहला टार्गेट होगा 258 रुपे का टूफिटी एट का पहला बड़ा अग्रेसिव टार्गेट और 262 रुपे का दूसरा टार्गेट है जिस पर विदानता के में खरेदारी कि रहा है और अलजी ये भी आपकी रिसेंट रेक्मेंडेशन में रहा है हमने कुछ मिन्टों में भागा आप चार्ट लिखाएगी क्योंकि मुझे आदेश हो के थोड़ी देर पहले मेरे नजर पढ़ी थे तब 242 में अलजी पे ही ट्रेट करता हो दिख रहा था ता अशिव जी नहीं आच्छियों में आते हो गार्ट शिजी नहीं है खडी तेजी वाले फिख रिख रिख आ ऐसी करेक्शन के मिना किसी कमजोर्य के किसी ब्हाव से जो श्टॉक या इंडिक्स नीचे ना एड़ना उसको खडी तेजी का जया है और एक लेक उर खडी है वर् निए आनि जी इसको पंजावी में नि कैसे संजाओ मेरे तो यही पंजावी आनिजी और मैं निए यह कहना चाह रहा हूं कि यह आप विदानता पर आनि जी आपको शोबानी देता है वो 10-10, 20-20, 30-30 वाले टारगेट विदानता अनिजी जब भी सामने आता है तो याद आता है वो समय जब यह डबल डिजिट में था अनिल जी और तब आप ने इसमें डबल के ऊपर के टार्गेट दिये थे तो विदानता में जब भी आप ऐसे 20-20 रुपे के टार्गेट देते हैं अनिल जी परसंटेस्ट में काफी छोटे लगते हैं तो यह 20-20-20 चोटे होडे टार अनिल जी अपने कहा कि मान सम्मान रखने के लिए थोड़ा बहुत दाम कम उपर कर देते हैं दुकांदार आमतोर पर लेकिन यह इतिहास गवाई के जब कभी उन्होंने कहा है कि आपका मान रखने के लिए चलो इतना ले लेते हैं वो अनिल जी आपको सौदा महगा जी बढता है तो यह सौदा भी महगा पड़ सकता एं दूसरी बात ले जी जो आपने अभी केस करो आश्यू जी पे और केस करके उनसे कुछ बड़ा मोटा पेसा जीतो तो आपको भी मजा आए हमको भी आए और तब फिर हम माने बाकी तो ठीक है मान लेंगे मानने के लिए आपका मान रखने के लिए मान लेंगे यह आपने कहा था जी आईए बिगुल हिमानशु अनि जी देखिए पहले गुड़ आफ्टर नोल दू यू और अवरीवन ऑन दे पैनल अनि जी थोड़े सी वह है कि निराशा है कि पहले बीगुल फास्टेस फिंगर स्फ में वाकेश जी कुनाल जी आज आगे निकल गए बहुत ही शांदार विदानता का पैटन का ब्रेक था टाटा पावर जिसमें खरिदारी के सला दी थी स्टॉक आज लगबग 5% ऊपर है 300 रुबे का टार्गेट सुझाया था तो अल्मोस्ट वहासिल होता हुआ नजर आ है और मुझे लगता है अभी पी उसमें और स्पेस है तो ट्रेल करें पार्ट प्रॉफिट बुक भी क कि नेशनल अलुमिनियम ये अच्छी तेजी के लिए तयार है अच्छा बेश बनाकर एक कॉंटिन्यूशन पैटन का ब्रेकाउट यहां पर होने की तयारी है 100 के स्ट्राइक की कॉल में जहां पर लगबग एक करोड़ तीस लाग शेर था वहां पर और और अन्माइनिंग ह हो चुकी है कि शुरुबात हो चुकी है तो मुझे लगता है यह स्टॉक एक से दो दिन के नजरिये से 105 और 107 रुपे तक की तेजी के लिए तयार है और 107 रुपे के नीचे का और 105 और 107 रुपे के लिए नेशनल अलुमिनियम में खरीदारी करके चलने की सला है नाल को यह भी स्टॉक बड़ा एक्षिन में आता पिछले कुछ मिंटों में तेज उशाल दिखा रहे हैं मेटल स्टॉक दीब जी नहीं होगा नहीं होगा कैसे आएगा नीचे बैंक ठीको थोड़ा सा लाल लिशान में आपने क्या तो इदो को मेटल खड़े हो गया डिको आईटी खड़ा हो गया कर नो नीचे कैसे कर सकते हो जी तुछ नहीं कर सकते निफ्टी जुकेगा नहीं रुकेगा नही तकी गार नहीं है बिल्कुल एकदम आए नितिन जी के लिए भी गुल नितिन जी बताएं सर इनल जी बीच एजार नौशुपचास की कॉल आप्शन लेंगे जिसका प्राइस अभी 66 है इसेजार नौशुपचास की कॉल आप्शन 66 प्राइस है टार्गेट इसके होंगे 90 के और सर स्टॉप लॉस इसका होगा 35 रुपए का नीचे जाके फिर से सौट कवरिंग आई है अगर अर्ली मिलता तो और अच्छा होता बट यह है कि इस रेट पे भी अब हमें ट्रेड के ख्याल से कॉल लेनी चाहिए 67 पे हम लेंगे 85-90 का टार्गेट और 35 रुपए का स्टॉप लॉस 2950 की कॉल ऑप्शन खरीदें आप कल की एकस्पाइरी वाली 66 में 35 का स्टॉप लॉस 90 का टार्गेट नेतिजी के राय आपके लिए आती हुए इस वक्त बिल्कुल तो बढ़िया आक्शन है और मार्केट में भी मूव मेटल्स में आपको एक अच्छा आक्शन आते हो दिख रहा है बट फोटलाइजर इसकी बात करते हो फिर अनलजी से भी एक बार इस पर राय ली जाएंगे कि फोटलाइजर शेर्स में जोरदार चलांग आती हुए दिखरी है बंपर तेजी के क्या कुछ वज़ा है क्या अनलजी फोटलाइजर स्पेस में जी बिल्कुल देखिए सबसे पहले अगर आब बात करें कि दक्षिंड कोरिया सबसे ज्यादा जो है कंपेटिविल 90% के आसपास का यूरिया वो चीन से इंपोर्ट करता है अब दक्षिंड को यह कह रहा है कि वहां पर चीन से जो यूरि इसमें काफी ज्यादा समय लग रहा है अब यह चीज दिक्कत की बात क्यों है क्योंकि अगर आप देखें जितने वी जनातर इंडुस्ट्री के प्लेयर्स है वह यह बोल रहे हैं कि जब 2021 का जब क्रैसिस आया था जिसके चलते फटीलाइजर बहुत तेजी से उपर तक अकेला जो है वो सिफ चीन करता है तो अगर चीन यहां पर सप्लाइद में अगर वहां पर देरी हो रही है तो माना यह जा रहाए कि हो सकता है तराश्च्टिय स्तर पर जो यूरिया के दाम है वहां पर बड़ोधी हो और क्योंकि हमारी कम्पनियां हमारे देश की कपनिये अगर आप बात करें तो उनको जो इंटरनेशनल भाव रहेते हैं और जो भावió कि जाते हैं सरकार के द्वारा उसके डिफ्रेंस के उनको जादा सबसीडी दी जाती है तो उसके चलते हो सकता है कि जब बाव बड़े तो हमारी कंपनियों को सबसीडी जादा मिले तो उसका भी यहां पर इंपेक्ट आ सकता है उसी के साथ साथ आज ख़बर यह आती भी इंट्रेस्टिंग है और सुबासी यह स्पेस बस भी कर रहा है इंफाक्ट अनली के रिडार पर तो कई सारे फटलाइजर कंपनी रहे हैं उसमें चंबल फटलाइजर पर काफी कंदेंसिंग अपर और तीन सो पचीस तीन सो पचास के टार्गेट हमारे बजट तक के थे यह अब हमें नहीं पता था चीन तीन राजियों में विदान सबाचनाओं में बीजएपी जीते गी और इस तरह से मार्केट उपर हो यह हम टार्गेट अपना उपर कर देंगे हम सीधी अगर मैं आप लोगों को भाशन देता हूं कि भाई साब कोई कुछ भी बेच नमाद बे आपने खरीदारी किराय दीती तब 290 पर था साड़े 300 और उसके बाद कुछ और बड़े टार्गेट भी हैं 300 मेरा भी तो confidence बढ़ना ची साड़े 300 जो आज ही हिट हो गया अभी 300 पिचत्तर 400 और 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 लंबे टाइम हरुआ इंक लिए 500 करेक्ट साल देर दो साल के विए औ और स्टार्ट किया था हमने इसको करना 260-262 लगातार तब यह था जन्वरी तक रखना तो भाई और बैनों पहली चीज प्राइस टार्गेट से नहीं टाइम टार्गेट से रखना है यस जन्री तक रखना बोला तो रखना है जन्री तक बहां पहले आए इसलिए बाद में पहले के अर्मने हैं ग 69 सारा चीज एक सवर रिसर्च और याँ जो की अब हम पाईस नहीं सबसक्री ऊंब्सक्र मेलएच के सससे काम विन बिल्कूर ऊराल अई एक बार देखनी लेते हैं चंबल फरचलाईजर पर अनल जी ने क्या राय दीती और कब से उनके रेडार पर अक्टिबली भी है. अगर मुझे आप फर्टिलाइजर में कहें तो यह मैरी पहली पसंद है. सबसे बेस्ट पिरेड होता है चम्बल फर्टिलाइजर के लिए यहां से शुरुवात होती है सितंबर के अंत ऑक्टोबर की शुरुवात से लेकर बजट अब तक का पितले कई सालों का आप ट्रेक रिकोर्ड देख लेकर कभी चम्बल ने एक भी बार इस पिरेड में नेगे अगली दिवाजी तक मेरे टार्गेट है दीप 315, 315, 400, 3 तार्गेट है और आप दो साल के लिए इसको होल करना चाते है तो 500 रुपे तक के लक्ष के लिए भी इसको होल कर सकते हैं अलजी एक महीने के अंदर अंदर पहला टार्गेट तो आपका दिवाली 12 महीने बार आती है एक महीने के अंदर ही आरी है छोटी दिवाली से थोड़ा और मीडिम दिवाली तक सारे फायर वर्क्स हो गया इसमें नहीं लेकिन रखना चाहिए यह देखिए क्या होता है हम भ कोशिस हो के चलते ही है तो अब जब मूर महाल ठीक है समय अच्छा है दिवाली का टार्गेट आपका एक महीने में आ रहा है तो थोड़ा तो रखो अगर ऐसे हर चीज जल्दी जल्दी में पहले टार्गेट दूसरी टार्गेट बेज देंगे तो बड़ा पैसा कैसे बना चंबल फोटलेजर और पूरे स्पेस पर ही आए चलते हैं सुमित जी के पास और लेते हैं सुमित का एक सूपरहेट मत आएं सर लिवांच यो मेटल सेक्टर के अंदर मोमेंटम बन रहा है मेटल सेक्टर के एक-एक स्टॉक रडार पर आ रहा है तो जो स्टॉक अभी मेरे रडार पर आया उसका भी बाव चल रहा है दो दिनों में थोड़ा सा प्रॉफिट वूगिंग देखने को मिला लेकिन वापा से उपर का मुझ रिज्यूम कर रहा है कल का है जैसे अभी निकलेगा जो की एक सॉसी रूपयासी पैसे के पास है उसके बाद इसके दर मोमेंटम बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा तो ज एक सोपिचासी एक सोटाइसी के टार्गेट के लिए करें खरिदारी हिंदूस्तान को पर में आई ये राय जान लेते हिमाशु गुप्ता साब की भी बिगुल हिट मैं हिमाशु बढ़ाएं मांशु जी अनिल जी देखिए फर्टिलाइजर स्टॉक्स में बिल्कुल पहले तो बढ़ाई हो आपको आपकी चंबल की कॉल सुपरेट रही बहुत अर्ली आपने आइडेंटिफाई किया मुझे लगता है निलगी ना केवल चंबल बलके कैश सेग्मेंट के भी ये फर्टिलाइजर के स्टॉक्स हैं ये भी काफी समय से एक तेजी दिखाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन समाव अभी तक ब्रेकाउंस यहां पर नहीं आ रहा था मुझे लगता है कि अब हम क्योंक पाई पैसा के आसपास के भाव हैं एक दो रुपे का कोई डिप निलता है तो पोजीशन को एड करें 73 यानि 74 इसके नीचे का यहां पर क्लोजिंग पेसिस पर स्टॉप लगा लेकिन इसमें पोटेंशल अपसाइट जो होगी वह सौर्प में की खुलती हुई नजर आएग और उसके बाद 99 से 100 रुपे के टार्गेट के लिए नेशनल फर्टिलाइजर में खरीदारी करके चलने की सला है ओके नेशनल फर्टिलाइजर यह वह स्टोक जांकर एक खरीदारी राए हिवान चुजी की बहुत ही बड़ा फर्टिलाइजर उपर सब हैं लगातार बुलि सब्सक्राइजर आपका बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए बताएं सर आज की पहली पिक गुड़ आफ्टून अनिल जी गुड़ आफ्टून डिपांचू अनिल जी बजार में तो एक धुवाधार तेजी चल रही है जी मतला आप तो कहें लाज केप स्मॉल सब जगह भयान एक धुवादार तेजी हो रही है और एफ इसके भी जो नंबर जो लोटके गए घर वापिस चले आ रहे हैं और ऐसे लग रहा है जैसे उनको कुछ मिलने वाला नहीं है इस तरह की खड़ी तेजी जो आप बोल रहे हैं उस तरह की तेजी देखी जा रही है अनिल जी दो स्टॉक है कैस्ट मांकिट के जिन में खज़डारी करने की सलाह है और जो आज का पहला स्टॉक है अनिल जी एक फंडमेंटली बहुत ही अच्छी कंपनी है एक MNC है स्टॉक का नाम है D-Link जो अभी 325 के लेवल्स पे ट्रेड करता है पहले इसके शॉट टाग है तैवानी इस कंपनी की प्रेंटेज वाली और यह कंपनी बनाती है राउटर्स फिस्विचेज और कई सारे और ऑप्टिकल नेटवर्क प्रडक्स जिस सेग्वेंट में इनका 30 से 40 प्रसेंट का मार्केट शेर है और अब यह कंपनी आर्टिफिशल इंटेलिजेंस इंब देखने को बिलेगा और सरकार का जो फोकस है एक तो डिजिटाइजेशन के ऊपर फिर फाइजी रोलाउट हुआ है यह हो रहा है तो उसका एक फाइदा होना है फिर मैनुफेक्ट्रिंग पे फोकस और इलेक्ट्रोनिक्स मैनुफेक्ट्रिंग को बढ़ावा देने के जो की बहुत ही सस्ता लगता है इस तरह की कंपनी के लिए जहां इतनी ट्रिमेंडर्स ओपरचुनिटी और एक बहुत ही सॉलिड परेंटेज वाली कंपनी है तो खरीदारी करने की सेला है डिलिंक में फर टागेट ऑफ 350 स्टॉप लोस ऑफ 320 ओके दूसरा स्टॉक बढ़ा 370 रुपए का यह भी एक यह निर्मा ग्रूप की कंपनी है जो की सिमेंट फिर रेडिमिक्स कॉंक्रीट और कई सारे बिल्डिंग मटीरियल जैसे अदेसिव है वाल पुट्टी ड्राइप लास्टर यह सब बनाती है थार्ड लाजस्ट प्लेयर है भारत की करिबन 23.82 मिलि इस तरह से बड़ी कंपनी है सिमेंट कंपनी और वहां पर इनका 17 पर सेंट माकेट शेर है और वहां पर फासेंट ग्रूइंड इस तींडिया जहां पर कई सारे इंफ्रस्ट्रॉक्टर के काम हो रहे हैं और बाकी भी इनकी एक हर्याना ओडिसा में एक्सपंशन प्रोग्र हाउजिंग का भूम है तो उसलियाद से भी अच्छा लगता है वेलेशन बहुत ही अट्रेक्टिव और जो हम कंसोलिडेशन देख रहे हैं सिमेंट सेक्टर में हाली में हमने देखा अडानी ने सांगी इंडस्ट्री को एक्वाइर किया तो यू नेवर नो कुछ के लियाद से बहुत सस्ता और कैचप करना चाहिए शॉट टर्म टागेट चार सो स्टॉप्लोस 370 ओके यह हैं आपके लिए दो कॉल सेटी साब की तरफ से डी लिंक और नुवो को विस्टास नुवो को के लिए 400 का टारगेट डी लिंक 300 का टारगेट बहुत बहुत बहु करने के लिए आई अब लेते हैं अनल जी से धाई बजे की मार्केट स्ट्राटिजी भी अमेरी की बाजार भी थोड़ा शाम को अक्शन दिखना अब ले निरासन के तो वहां से नहीं लेते हैं नहीं मैं तो एक ही चीज़ देखूंगा जी बताई एक हैस के नंबर आज कितना लिया अपने तो वही नंबर देख लेए ना दो तीन जार क्रोड़ दो तीन जार ग् तो एफाइस के वरोसे तो थेंक यू वरी मच्च ठीक है अब आई ये डेटा बताएं आप हैं ट्रेट करें 19,940 पर आपको जानकर ये बड़ी खुशी होगी कि बाजार 19,940 नहीं थोड़ा एर्जस करना है बस 19,20 हो जाता है वह लिटरली 19,20 के बाज़ार 20,800, 20,850 अब बचे वे समय के लिए आपके लिए हो गया मजबूत सपोर्ट इसके नीचे जाएगा नहीं यहां से सो डेर सो पॉनिस से ज्यादे के रिस्क है नि एक परसेंट की भी नहीं उस सपोर्ट को मानते वए आपको उपर का टार्गेट करना है 21,000 से लिकर 21,75 है इस रेंज में थ है कि एक बार फिर ध्यान से सुनेगा अंडरलाइन करके इंवर्टेट कोमाज में बॉल्ड लेटर में बॉल्ड और बिगर कैपिल लेटर में फिर से पूरी संभावना यह है कि मार्केट आज डे हाई के नजदीक बंद होगा हट्टक हो जाएगी येस डेटा ये बता रहे अगले एक घंटे में मार्केट डे हाई की तरफ ही बन लोना चाहिए 2900 आपके लिए बैस बन गया रहे हैं 2900 के पुट पर 70 लाग शेर कॉल्स पर 76 लाग शेर है 295 पर 73 लाग शेर धीमें धीमें कॉल रैटर एक एक स्ट्डाइक पर फसने की तैयारी कर रहे हैं हाँ 21,000 प कर रास्ता करने की तैयार है पार कर गए कर गए तीन बजे के पहले 21,000 को तो 21,75 तक जाने की तैयार है बाद में देखेंगे क्या होना है यह आपके लिए निफ्टी के डेटा रूजान तेजी का बायो निफ्ट का खड़े रहें डटे रहें डटे रहें ठीक है सर अब आए पर गए बाद में देखेंगे जाने की जरूरर भी नहीं है यह चियारी साथ सो पर एक करोड़ साथ लाज शेर और आटा यह लो बना है दीपाज यह सपोर्ड का काम करेगा यह जल्दी से नहीं तुटेगा इस सो पोण के रेंज में आते ही खरीदारी हो जाएगी सबस्या प्रॉब्लम मालम क्या है थोड़ा सा निफ्टी बैंक रिफ्टी हलका सा बढ़ना क्या नहीं रुका लोग ऐसे कोल बेच बेच की सारी दुनिया की कमाई कर लेंगे दबाके कोल राइटिंग हुई है अब ऐसे में यह जहां आ गया 46 पर तीन बजे के पहले 46 900 के ओपर निकल के ठीका यह शौट कवरिंग टेजर करेगा वापस 47000 के तरफ जाएगा हो सकता है बैंक निफ्टी आपको सर्प्राइज करने की कोशिश करें तेजी की तरफ निफ्टी के सपोर्ड लेकर लेकर ऐसा लगता है एक बार 47000 को टेस्ट कर है बट निफ्टी पूरी संभावना है लगातार तीसरे दिन आपको रेकॉर्ड है बंद होते दिखे आईए जैठकर के पास भी चलते हैं एक कॉल लेते हैं उनकी जैका जाकपॉट बताए जाए क्या आपका ट्रेड बिल्कु दिप-दिप खरीदना है ग्लेनमक का 800 के स्ट्राइक का कॉल ओप्शन 31 रुपे 70 पैसे 31 रुपे 90 पैसे 32 रुपे तक खरीद है इंफाट फ्यूचर भी दिप ले सकते है बड़ वहाँ पर रिकाउट अभी तक पूरा आया नही इसलिए मैंने कॉल ओप्शन चूज किया है अगर 812 के उपर जाता है तो फ्यूचर्स भी ले सकते हैं 112 के उपर तो फ्यूचर्स भी ले सकते हैं ग्लेंग मार्क के बहुत ही बढ़िया सिमिट्रिकल ट्राइंगल पैटन में से ब्रिकाउट है स्टॉप में मुझे से लग सब्सक्राइब को सकते हैं इसे खरीदे टागेट पर में जो मैंने बताया 46 एं 53 एंडी फ्यूचर्स भी अगर वह खरीद रहा है 812 के उपर जो ब्रेकाउट कंफर्म होगा देर अफ्टर राइधी मिनिमम् 835 850 तक के लेवल्स आपको के लेगमार्क में दिखने मिलेंगे 800-795 is a very crucial support तो आप दिखेंगा रिस्त रिबॉर्ड बहुत ही बढ़िया निकिल कर आएगा 812 के उपर फ्यूचर करी दे तिल देन मन किन बाई कॉप्शन तो 810 के उपर जाए तो फ्यूचर का भी ये ट्रेट कर सकते हैं फिलाल अगर अगर आप चाहें तो कॉल ऑप्शन के जरी ट्रेट करें ग्लेन मार्क पर जै का भरोसा है यह एक लिए क्लियर मेसेज आ रहा है इस समय है सुमित जी के पास सलते हैं सुमित का सूपर हिट बताएं सर खरदाली करके चलने का सला रहेगा जिन्होंने ले रखा है वो लो घोल करें स्टॉक का जो नीचे में चार्ट के उपर सपूर्ट है तो 33 का इसके ने नीचे में स्टॉप लोज लगा रहा है छोटा सा स्टॉप लोज है रिस रोड रेशो भी यहां पर बढ़िया बैट र तो सुबेक्स में खरदारी करें 33 के स्टॉप लोज से 36 पचास और 39 के टागेट के लिए से भी पांच रुपए और उपर आगे अब साड़े साथ परसंट की तेजी इस काउंटर में आपको दिख रही है एक और ऑइल और गास स्टॉप जहां पर अच्छी मूव आ रही है पेट्रोनेट इस पर जरह नजर रखें तीन परसंट ऊपर पेट्रोनेट अभी ट्रेड करते हैं कुना जी एक बार पेट्रोनेट का भी चार्ट देखें अच्छी मूव आ रही है इसमें क्या सब्सक्राइब अधिके अडर परफॉर्मिंग स्टॉक है दिपांचू आज एक मोमेंटम बनता हुआ दिख रहा है और मुझे लगता है कि स्टॉक 230 के लेवल्स वे आ है यह आपके लिए पेट्रोनेट जहां पर रखनी है नजर HAL हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स पिछले एक महिने में करी 30% की बड़ी तेजी इसमें आज चुकी है हमार साथ सानी अगरवाल साब भी जोड़ रहे हैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब मोमेंटम में HAL इसमें नाइनटी एल्सी एलाइट कॉमबैक एरक्राफ उसके बाद इसमें कहीने के तेजी देखी गई और मुझे लगता है कि यह जो तेजी है हाला कि स्टॉपराइज रेसेंटली चला है बड़ अगर मैं थोड़ा सा लंबा नाजरिया लू तीन मेने चे मेने का तो परफेक्ट यह है आपके लिए एच ए एल पर रहा है यह रुकेगा नहीं ठकेगा नहीं जुकेगा नहीं थमेगा नहीं कितने दिनों के दीप आठवा नहुआ दिन इसका तेजी गा हाँ गजब सकता है और मेरे ख्याद से अनुवेश ने जितनी है एच एल पर बेकिंग क पिछले दो तीन महिने में यह ओडर हो अम बहुते हैं कितने ओडर लाएगा तू एच एल के तू ला रहा हो बना भी पाएंगी नहीं हम मजाग में हमारे रिपोटर को यह कहते हैं तू तो ओडर ले आएगा इतनी एक्सक्लिजिव कर रहा है यह और और बेस नहीं दो चार कोई अगर एक स्टोक पे अहाली के दो तीन महिनों में इसमें ओडर को लेकर तो हो है और कल परसुत हमने वह बाइट के साथ की थी एरचीफ मार्शल साब की बाइट भी थी और साफ ही बोला मैं तो ओडर दे रहा हूं एचल को यह है कवाल हमारी रिपोर्टिंग टीम भी बहुत जवर्स से अंदर से बड़ी तगड़ी खबरें आपको निकाल निकाल के लाती है तो यह सारी चीज़ आप बिलकुल और वह अच्छी ची खबरें और फुटेज और टस्वी रहे हैं मजाएगा बहुत आप देखना इंटरस्टिंग एकदम और इंटरस्टिंग मना करते हैं जैसा कि हमने निवेदन किया था निफ्टी को कि आपको अगले गंटे में दीमें दीमें और उपर की तरफ बढ़ना है दिन की उंचे आयो पर जाकर आपको बंद होना है ऐसा हमारा निवेदन निफ्टीं स्विकाल किया है 20-9050 तक पहुँच चुकी और 46,900 के पा क्या कुछ विचार विमर्श किया जाएगा क्या कुछ फेसले लिए जाएंगे और क्या कुछ खास बाते होंगी कुशल तयारे हैं सारी सारी डीटेल्स लेकर कुशल बताएं बिलकुल तो बड़ा इवेंट आर्बियाई का ये शुरू हो चुका है और अब आठ तरिक को ये फाइनल पॉलिसी के रिजल्स आते वे दिखेंगे आपके सामने तो गवर्नर जाने की कोशिश की यहां पर इस बारी इस पॉलिसी में आर्बियाई क्या करने वाला है और एक मत युनानिमस डिसिजिन यही निकल कर आया कि status quo लगातार पांचवी बार ये maintain करने वाले हैं यानि कि जो rates है उसमें कोई भी बदलाव आपको आतावा नहीं दिखेगा दूसरा बड़ा सवाल हमने पूछा कि अब आप क्या expect करते हैं कि जो rate cuts है वो कब से शुरू होंगे क्योंकि यही सवाल सभी investors, सभी traders के जहन में है कि इसका जवाब जो है शक्ति गांतादास साब अपनी जो speech है अपनी जो commentary है policy decision के पाद देते वे नज़र आए बट expectations अब ये बन रहे है जानकारों में कि 30% जानकार ये मान कर चल रहे हैं कि यहाँ पर अप्रेल 2024 से ये शुरू हो सकता है यानि कि आगे आने वाला जो वित्तवर्ष है वो जब शुरू हो जाएगा उस टाइम पर एक्सपेक्टेशन है या फिर 70% की प्रॉबिलिट 70% लोगों की प्रॉबिलिटी ये है कि यहाँ पर जून 2024 यानि कि Q1 के end से आपको यह almost जो है rate cut की cycle शुरू होती भी नजर आ सकती है तीसरा बड़ा सवाल हमने stance को लेकर जाने की कोशिश की कि भई अभी जो withdrawal of accommodation stance से आपका वो बदलेगा या नहीं तो इस पर भी लोगों ने यही कहा कि यहाँ पर कोई भी बदलाव नहीं होगा इस बारी stance में अब देखते हैं कि जब calendar year 2024 में हम पहुचेंगे तो किस तरह से यहाँ पर जो next of policies होती है उसमें कुछ commentary में बदलाव होता है या नहीं GDP estimates को लेकर बात की तो यहाँ पर तो expectations यही है कि इस बार भी यह बदलाव होने वाले है RBI जो है inflation को लेकर भी क्या commentary करेंगे इसको लेकर भी हमने जाने की कोशिश की थी तो इसमें जो inflation update है वहाँ पर changes है या नहीं तो उसमें 70% लोगों ने कहा कि वहाँ पर बदलाव नहीं होंगे 30% हाला कि यह भी मान कर चल रहे हैं कि GDP के साथ-साथ इसमें भी बदलाव हो सकता है और अंत में यहाँ पर जो भी recent measures लिये गए हैं और further क्या risk tightening हो सकती है RBA की तरफ से तो लोगों ने साफ इस बार पर मना कर दिया है तो status quo रहने वाला है stance में कोई बदलाव नहीं होगा ऐसा जानकार मान कर चल रहे हैं बिल्कुल तो कुछ ज़्यादा बड़ी expectation ना लें policy से देखते हैं अगर रुजहान में कुछ बदलाव आता है या फिर आगे की commentary especially growth और inflation estimates पर governance आपका क्या कहना है but as such status quo policy होने वाली है कुछ ज़्यादा expect नहीं करें but move एक अच्छी आ रही है आपके लिए ITC में को याद होगा सुभा के शो में ही identify किया था वहाँ पर move तभी तभी शुरू हुई थी उसके बाद से निफ्टी को आज सहारा देने में एक बड़ा योगदान ITC का भी आपको आते वे दिख रहा है सुभा से बजिंग है और इस हमें days high के आसपा स्टेट कर रहा है एक बार ज़रा बंसे जी से चार्ट पर राए ली जाए और अब एक बड़े वाली नेकलाइन टूटरी है 458 जी तो जिनके पास है दिपांचू बने रहने की राय है यहां पर एक दो दिन के अंदर 470 प्लस के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं तो जिनके पास है hold tight, sit tight और गिरावट पे मतलब कि एक दो रुपे नीचे मिलता है त सुमी जी दोनों ने भी इसमें recommendation की राय फिर से दी थी आप दोनों को भी बढ़ाई भी गोल हिट में ही मांचू बढ़ाई सब्सक्राइब करने है और घरिदारी करनी है टाटा मोटर्स में जिसमें चार पांट दिनों की consolidation का breakout आता हूँ नजर आया है stock already all time highs के आसपास trade कर रहा था एक brief consolidation देखने को मिली और एक sort of flag formation का breakout यहां पर बनता हूँगा नजर आ रहा है मुझे लगता है कि टाटा मोटर्स को ऐसा बीटीस ट्रेड राइट करके चला जा सकता है कि टाटा मोटर है ओर स्टोक जहां खरिदारी करने की राए आपके लिए आती बीगुल अगला सुमित जी के लिए सुमित के सुपरिट बटाएं सुमित जी करें क्योंकि एक स्ट्रॉंग ब्रेकाउट भी देखने को मिल रहा है पर एक अच्छी के अंदर लेमेंटरी के अंदर फॉर्म हो रही है ओके लेमेंटरी यहां पर करें खरिदारी यह राय आ रही है आपके लिए सुमित जी की तरफ से जै की तरफ से क्या कॉले यह जान लेते हैं जै का जैक पॉट बताए जै क्षिरल उन स्क्राइब करें जिसने जिलेंगे जरा संफ तर Watts City सेट्चने जिनले और अक्रझें parti प्रशोफ पोएटी निवी तो प्रेस्ट है जो थे गाएटी पर सब्सक्राइबगा परगे। कि यह फो वे जो किश हुआ है एक दम यृ ना इंध्डम मन में आदा मन में इस इन्वाandажи कर वोले जो समझ ने पाए मैं तो समझ गया जो जो से वापस से बोलो ऑड़ा प्र लो इत क्या क्या वह कर दो जो पेष़ वापस से बता हो फिर सारनी कि है यह महिना निफ्टी इत के लिए बहुत ही इंपोर्टन ते बिकॉस अरली इंडिकेशन अनिजी मंतली चार्ट पर निफ्टी इत के मिल रहे हैं विच वेरी पॉसिटीज रहे हैं जहां तक दिगज शेर जरुसके नो जो हैर वेटेज रखते हैं इन्फोसिस, TCS इनमें तो ITB करें सकते हैं जो इन्फोसित यहीं बड़िए जो इन्फोसिति ऊर्टी बड़िए यहीं मन्त पर एक्सपेक्ट कर रहा है वाव 20% 20% ITB में जी अने जी मुझे सा लग रहा है कि ऊपर में लगभग जो इसके हाई से 38,000 तक के लेवल्स पहले तो 36,700,800 के आसपास के हाई से अने जी और 33,000 के आसपास के टुट कर रहा है तो यहां से तीन अजार चार अजार पॉंट में तो कोई बड़ा रेजिस्टंस ही नहीं तो इसी हो गया अने जी और तो और तीजी आगे अने जी थोड़ा ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक रहे कि अपने आये भी लगा दीजे बट 37,000 तक के तो लेवल्स देखने मेरी सकते हैं अच्छा यह बताईए जै आम तोर पर मतलब इन जर्नल का जै को दिखाए इसके में आम तोर पर हाओ दो यू प्रिफर थेंक्यू आपको किस फॉर्म में लेना पसंद है मतलब मैं आपको ऐसा बड़ाई कर दो हूँ कि जै बहुत धन्यवाग या मैं आपके कही मतलब डिन यह बड़ाई बटन दबाएं 16 अक्टूबर नवरतन SIP निफ्टी ITBs सबसे पहला हुई था निफ्टी ITBs यहां पर IT में SIP गरे उसके बाद परसों चुनाओं के नतियों के बाद किसे नहीं लग रहा था कि कोई HPCL बढ़ सकता है या IT बढ़ सकता है हमारे राय थी IT में और अब जय को IT बड़ा मुग आता दिखा है दूसरा सवाल जो मेरा है आप सभी लोगों से जैसे भी अगर 3600 वाला TCS 3830 जाने को तयार है 10% ITB भागने को तयार है तो निफ्टी क्या हो जाएगा एनिवन एनिगेस प्लीस टेल में नहीं तो मैं तो किसी हो पूछी लूँगा अपनी स्वेच्छा से बता दें तो आपके लिए अच्छा है और बाकी लोग भी बच जाएंगे नहीं तो फिर क आपको किस तरह से धन्यवाद पसंद है जे इनके तो नाम में जे है इनका जै-जा कार कर देंगे तो यह खुश हो जाएंगे तो अन्यजी हम मेरी और राकी जी के और से इनको धन्यवाद भेज दिजिए तो कि मैंने और राकी जी ने अभी अभी TCS पर एक खरिदारी की र रही है और एक और हमारे पास तड़कता वड़कता इसी तरह का शेर है तो अनिल जी जब समय हो तो pick of the week का बिकुल बज़वादी लेकिन एक चीज़ बिताओ बंसी थोड़े टाइम पहले आई-टी इंडेक्स तो आपने भी रिकमेंड किया था जो इंटली किया था अलगलग सब्सक्राइब करता है मतलब की लेने वाले के लिए एक कुनाल जी बैचार है ने वो एक जोइंट फैमिली की बहु की तरह है कितना ही काम करें सबके लेकिन वो करें वोरी इसु क्रशिता था तब इसके बहुता थो है बहुत कव्रेचित करना गौत उल्है उसके बाद लिए कुनाल जी आप है ना कहां चक्रम पड़े हमको भेजो हम कितने गुंगान करेंगे आप सोज भी नहीं सकते हो आपने भी तो बंतल जी को ही चुना है बगवान आपका बला करें जी कुनाल जी अज तक कोई नहीं करता है इसको क्लिप को नोट करके अपने कई चाहने वालों को भीजूने जी वंतल जी अने जी क्लिप को यह अपनी बेस्टाफ को भी बढेंगे अने जी में और अने जी काल इनोंने मुझको भीजा नी मैं तो गेट ग्रेश करा एक जबरदस्ती पोंच गें बेस्थाफ से आपका क्या मतलब है आपने गुड और बेटर हम भी रखिये अनि जी आज ही नहीं चीज सीखी अनि जी इंग्लिश में जो चीज नहीं सीखी जाती है तो उसकारी जी एक मतलब कि हम मेरे ऐसा बक्ति अनि जी बार-बार प्रयोग तो करेगा ना चलिए बढ़िया तो चलिए TCS पर जो जय की रिकमेंडेशन और आया आई है वो आपके सामने खरीदारी करने के और सब लोग बुलिश है एक बीगल कुराल जी राकेशी के लिए चार्ट कॉर्णर का जी बताएं सर देख अनि जी जितने भी लोग आई टी पे बुलिश हैं अपना बड़े वाला थेंक्यू हमको देदें क्योंकि जिस स्टॉक पर अब हम मतलब की पिक आप दे बता रहे हैं वो स्टॉक ऐसा है कि सबसे आदा आई टी स्पेस के अंदर ब्रेक आउट के फेलि परसल है और जिस तरीके का टेक्निकल स्ट्रक्चर है अच्छी तेजी का प्रबल दावेदार है डो नाट मिस ओवर्वेट खेदारी की राये और विप्रो ओवर टू कुनाल जी अरे जी देखें काफी मशक्कत करने के बाद विप्रो ने एक ब्रेक आउट दिया उसके बाद 200 देज मोविंग एबरेज के उपर कुछ समय ठीका और अब इस पे एक इमफैटिक ब्रेक आता हुआ चार्ट पर नजर आ रहा है तो हमें लगता है कि विप्रो भी 440 रुपे विप्रो में हमारी खरीदारी के रहा है यहां पर आपके लिए विप्रो यहां पर खरीदारी करने के राय आती हुए कुनाल जी राकेश जी के तरफ चार सो पंदरा यह एस टोप्रो चार सो तीस और 440 के टार्गेट के लिए आइजिंक किसी की तो बेगुल की फरमाईश कुछल जी है अगर आपके किसी की फरमाईश है ठीक है नौ प्रॉब्म ओके कुछल जी हमारे साथ तैयार है टूवीलर कंसियों के ओपर पूरी रिसर्च लेकर और कुछल यह बताना जारा है कि CLS ने क्यों डाउंगेट किया है किसको डाउंगेट किया है और कितना डाउं इनको डाउंगेट कर दिया है एक पेंसल की रेटिंग बरकडार रखी है तो इसमें बजाज आटो है आईशर मोटर्स और साथी हीरो मोटकॉप इन तीनों को इन्होंने डाउंगेट कर दिया है रीटिंग वाइस बजाज आउटो पहले यहाँ पर डबल डाउंगेट किया पर घटाए हैं 4252 रुपए से घटा कर 429 रुपए और साथी हीरो मोटकॉप पर 3701 रुपए से बढ़ा कर 427 रुपए के टागेट दिया है तो दो कंपनियों के टागेट इन्होंने बढ़ाए है हालाकि रेटिंग ओवराल तीन कंपनियों की इन्होंने डाउंग्रेट क उसके बाद इनको वैल्यूएशन जो है यह फैरली प्राइस अब लगते वे नजर आ रहे हैं CLS से को और वो यह मान कर चल रहे हैं कि जो आगे आने वाले कुछ सालों में डबल डिजिट वॉल्यूम ग्रोथ हो सकती है टूविलर कंपनियों की वो पहले ही अब प्राइस मे फैक्टर इन हो चुकी है स्टॉक मोव्मेंट वाईज अगर आप 87 दिनों का फैस्टिफ पीरियट देखेंगे 17 अगस्से 14 नवंबर तक तो उसमें भी हमने ट्राइक किया तो TVS मोटर 23 परसंट भाग चुका है साथी बजाज आटो में साड़े 16 परसंट के गेंस हो गए है आईशेर मोटर्स भी डबल डिजिट गेंस दे चुका है स्टॉक प्राइस वाईज 11 परसंट की तेजी वहाँ पर भी हुई है और हीरो मोटो कॉप में 4-4 परसंट की बढ़त हमें देखने को मिली है बट लाजली जिस तरह का रन-अप अल्रेड़ी यहाँ पर हो चुका है इसी वज़े से उनको जो वैलिवेशन के लिहाँ से जो थोड़ा कंसर्न है इस चीज़ को ध्यान में रखते वे इन्होंने ये रेटिंग डाउन ग्रेड किया है हाला कि टार्गेट्स चार में से तीन कंपनियों के इन्होंने बढ़ा दिये हैं ओके तो टार्गेट थोड़ा बड़ा है बट लग रहा है कि इन लेवल से अब वैलुएशन उतनी अट्राक्टिव नहीं है आटो टू वीलर्स के लिए ये राय आ रहे है सीले से की तरफ से सनी अगरवाल साब आपकी भी कोई रहे है वैसे तो स्टार परफॉर्मर्स नहीं है पूरा आटो स्पेस ही बज़ेंग है उसमें टू वीलर्स की भी भड़िया परफॉर्मर्स रहे है बट सीले से कह रहे है अब वैलुएशन तोड़ी जादा महेंगी हो गई है जिस तरफ से रैली हुई है एंटायर टू वीलर्स पैक में ताइम वाइस करेक्शन हम देखेंगे कहीने के जितने पॉजिटिविटी थी वो स्टॉप प्राइज में डिसकाउंटेड है बट मुझे नहीं लगता है कि स्टॉप प्राइज वाइस करेक्शन होगा में भी टाइम वाइस कंसॉलिडेशन होगा क्योंकि मुझे लगता है कि आफ्टर काफी लॉंग टाइम रूरल मार्केट में कहीने के रिकवरी देखने मिल रही है और जिस तरह से टूविलर सेल्स में अड़ कर सकते हैं और यह सेक्टर को प्ले करने के दूसरा तरीका ऑटो एंस भी होगा तो अटो एंसलरी में काफी सारी कंपनी हैं जहां हमें काइंड आफ टानरां स्टोरी देख रहे हैं जैसे सुब्रोज हो गया जो कि इंडिया की वन आफ दे लार्जेस अगर अगर अटो इम किसी को महंगा लगता है आगा टो अगर आपको महंगे लगना तो आटो अन्सलरी में जरूर आप निवेश कर सकते हैं यह आपके लिए रह रहा रहे है इस भी च अनल जी डेज़ाए निफ्टी अभी बना है 960 या आफका इस बात किर राए बना है 962 अब ज्यादा बार बन रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं अच्छी करने का मौका तो है तो आपको और हमारे जितने भी पैनल पर सारे महानुभाओं हैं आप सभी को नए लाइफ हाई की बहुत-बहुत फिर से बढ़ाई और जिस हम क्या भी रहते के डे हाई की तरफ बंद होन अच्छा एक चीज और जो मैं करना आपको 46-900-4700 के रेंज में बैंक निफ्टी में सप्लाई आ रही है बड़े बड़े दिगज दुनिया वर के ब्रोक्रिजाइस भी यह सोचें कि और वाह यह तेल कम्टिया तो बड़ी जोड से चलेंगी क्यों कैस कौन ऐसा सोच रहा है और कितनी तेजी किन कम्टियों में दिखरी ज़रा समझ लीजे नुपूर हमारे साथ बताने के लिए कि सिटी ग्रूप की तरफ से तेल कम्टियों पर किस तरह की आई यह रिपोर्ट नुपूर बताएं बल्कुल सर आपके बाद अब सिटी भी अरे बाद नहीं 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 पहले भी प्राइस कट के पहले भी प्राइस कट की जो लाइक लिए हुटता वो अब खतम होते हुए क्रूट के भाव भी गिरते हुए नज़रा रहे तो मार्जिंस में आपको इंप्रूमेंट होते हुए दिखेगा इसलिए सिटी ने ओमसी पर जो है वो लक्ष बढ़ा दिया है पैकिंग ओडर देखे तो सबसे ज़ादा उन्हें एचपी सील पसंदे उसके बाद बीपी सी ने डबल अपग्रेड किया है पहले सेल की रेटिंग थी अब न्यूट्रल की रेटिंग है और लक्ष भी देखे तो पिचासी से बढ़ा के 125 रुपे क्या है सिटी का कहना है कि अब जो प्राइस कट है वो अब अनलाइकली आगे चलके क्रूट के भाव गिरते हुए दिख कि पिछले कुछ दुनों में शाप रन अप दिखा है ओंसी स्टॉक्स में सिटी को अब भी यही मा यही लगता है कि आगे चलके भी बड़ा रू में यहां पर ओंसी कंपनी के लिए स्टॉक प्राइस मुमेंट के लिए दोजा-चौदा के बाद दोजा-थेईस ऐसा साले जहां पर ओंसी में बड़े रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं और वैलिएशन के लियाद से अगर आप देखे तो दस साल के आवरिज के बिलो ही जो यह ओंसी कंपनी से फिलाल ट्रेट करती हुई नज़रा रही है ओके यह है आपके लिए ओमसी जबर्दस तेजी में बनी हुए है फिला आपके लिए अडेंटिफाय किया था मंडे को तब बड़ी तेजी आई वहां से और अच्छी तेजी इस पर आती हुँ दिख रही है और अब नए टार्गेट से यहां पर निकल कर आ रहे हैं और इन हे आई ओसी पर दिख रहा है 125 का टार्गेट तो अगर लग रहा है कि रैली पूरी हो चुकी है तो सिटी का मानना है कि यहां से तो 25 से 50 परसें तक की रैली इन तीनों नामों में आपको आती हुए दिख सकती है सनी कारवाल जाब आपकी कोई राय ओमसी इस पर कोई स्कम करने की तो डबल बेनिफिड है और वन साइट के दाम नीचे है और आदर हैंड जो रिटेल के जो दाम है फ्यूल प्राइस के ओपर है तो इनके जो मार्केटिंग मार्जीन है डेफिनेटली बहतर रहेंगे कोटर त्री के नतिजे काफी अच्छे आएंगे और मेरी इ राइली इसमें कंटिम्यू रहेगी विट पाच के पी पे स्कॉप मिल रहा है मिन कोई यहां से अगर एवरीइटिंग इन प्लेस तो मुझे लगते कि स्कॉप डबल भी हो सकता है अंडर वैल्यूड अपको आती दिख सकते है और डबल होने की श्मता है कॉंसे स्टोग होने की श्मता दिख रहता है तो बड़ा कन्विक्शन आ रहा है सेटी तो सिर्फ 34-35 परसंट की अपसाइट देख रहा है सनी साब को तो डबल होते वे दिख रहा है एच्पी सील तो बढ़िया एक्शन इस काउंटर पर आपको होते वे दिख रहा है और अलन जी ने भी मं 63 तक के टार्गेट दिये थे वो तो खैर उसके उपर ही अल्री मंडे को आ गया था बट वहां से भी देखिए अच्छे मोमेंटम है आज हलका फुलका आपको डिप जरूर आते हो देखा बट वहां से भी मोमेंटम पिक अप कर रहा है तो बड़ा कन्विक्शन बाजार का सनी अगरवाल साब कहने है और डबल हो जाएगा एच्पी सिल तो घले थोड़ी बोले सनी जी तो हमीशा सही बोले है तीन साल लगेंगे तीन साल लगेंगे तीन साल कमाई डबल हो जाएगा आराम से अराम से मार्केट मौल्टिपल से रिरेटिंग कर दे कर दे कि अधार से बड़ा है इसलिए रिरेटिंग हो रही है इनको दो साल आगे कमाई पर ट्रेड किया रहा है और कहिंके यह बड़ी चीज़े हैं जो सरकारी कम्प्रेंवें के साथ ह बड़ी जिनको हम समझ नहीं पाते हैं क्योंकि ना यह इनडायर्ट रिफॉर्म से कैसे आम तोर पर कई सालों से हम बच्पन से यह देखते हैं जब से वोटिंग करना शुरू कि एलेक्शन के आस पास आते ही सारी चीज़ें के दाम मत बढ़ा हो यह मत करो वो डल जो रहता अब आपको कमाए की विजिबिलेटी दिख दिखती है और उसके साथ साथ आपको पोलीसी की विजिबिलेटी लेक्ति इसलिए वाजार इनको रि रेट करना रहा है आए बढ़ते आगे और फॉकस और चीज़ पर करते हैं आई बताये शादियों के सीजन पर और नए साल प आशिष बाते अशिष से सुनेंगे होटल के डिमांड कितनी जादा है। 8 पटाए आशिस नी सुनेंगे। अशिष न हुठव है , अची आपको की सार ब बता नहीं किस तरडी की होटल की डिमांड हों है। इसे क्यों कि आप पूछ नहीं आप दो लों को नहीं पता चला तो मैं पूछा तो जर आवारे पैनल की तरफ बढ़ते हैं कि एक बार पूछ लेता है क्यों मैं ऐसा कहा है आशीश को कि आशीश को कि आशीश बताएंगे दीपको कि सीजन में और होटल इयर इंड पे न्यू लगाने के लिए कि अच्छ्ट करेंगे अग वर को बढ़ते सीजन में जाने क्वाइब ला मामला है होटल यह दिमांड बहुत ज्यादा है तो एक bachelor दूसरे bachelor को समझाएगा कि strategy कैसे बनानी है कि अब होटल मिलने वाली है नहीं तो जी अब समझाएए आपस पे एक दूसरे को आपने बता दिया कि होटल मिलने वाली नहीं है क्योंकि demand काफी strong चल रही है थोड़ दिन पहले अपडेट देखे बताया थे कि देश्वेर में 38 लाग शादिया है तो पहले दो कॉर्टर अगर आप देखे तो hospitality industry के लिए काफी शानदार रहते हैं और माने जा रहे हैं कि जो second half अगले दो कॉर्टर हैं यह भी आपको काफी बढ़िया देखने को मिल रही है यहां पर occupancy में काफी शानदार बढ़त देखने को मिल रही है जो average room rate है रेंट्स हैं करीब देश बर में अगर आप देखे तो 4.74 लाक करोड का पूरे इस 38 लाक शादियों में जो खड़ चोका जिसका फाइदा आपको इंट्रस्टी में यहां पर देखने को मिल सकता है अब दरसल अगर आप देखे तो काफी सारी destination ऐसे हैं जो बहुत जादा popular हो रहे हैं जैपूर है अगर आप देखे तो demand काफी बढ़िया देखने को मिल रही है लेकिन देखे शादियों का trigger तो है लेकिन एक और अच्छी चीज यह भी हो रही है कि December के दुरान की extended weekend जो आ रहे हैं इसका बड़ा benefit देखने को मिल रहा है जैसे की तौर पर मैं आपको बता देता हूं कि हमें सिफ लेनी है 26, 27 और 28 की छुट्टी 26, 27 और 28 की छुट्टी आपने ले ली तो आपके पास पूरे 10 दिन की छुट्टी हो जाएगी तो इसके चलते भी अगर आप देखें तो जो demand है काफी बढ़िया देखने को मिल रही है जितने भी popular destinations है वहाँ पर अगर आप देखें तो 95% के आसपास की occupancy है उंचे भाव पर भी आपको रूम अविलेबल नहीं हो रहे होटेल अविलेबल नहीं हो रहे तो demand trend काफी strong है दो quarter काफी बढ़िया निकल गए अगले दो quarter इससे भी बढ़िया होंगे दो quarter बढ़िया निकलके अगले दो और से भी बढ़िया होने वाले है औक्यूपेंसी दस दिन की चुटी मिल रही है लोग घूमेंगे मैंने आपको आइडिया भी बता दिया इसको implement भी कर सकते हैं कि आपको सिर्फ 26, 27, 28 की चुटी लेनी है चार दिन की अगर आपने है तीन नो दिन की हुई ना दस के सुई सर्फ आपका देखे 22 तारीक फ्राइड़े है तो 23 बाइस को आना है अच्छा उस दिन आप फिजिकली प्रेजेंट होगे चुटी ले जाएगे अमाओ मैनेज हो जाएगा सरु मेंटली तो अभी से दो दू गंटा चुटी है जिस दिन से खायाल आए तो नो दिन की बनेगी कैलकुएशन बरावर करो और इस महामले में आप एक काम करो सर्टेर जायेंगे आप एक तारीकी वेडियक चुटी इस यूरेareं कि ogaारिए मिन्शू को होगे तो ओक ऑना बर बॉल से खुटी हो ऑफ हैं काफी चुटी है काफी दिन की यह जारि दिन्की नेखन की नहीं हो और एक तारीकव आना पड़ेगा है तो इन्डारिक लिए जिसको भी आपका भला बुरा करना है मन-मन में आप कहेंगे हमें लेकिन जाएगा कोई एक्सिंजर की पास जी मंसल जी अने जी मैं भी ये कह रहा था आशिश को ये मैं सोचेगा एक तारिक को कि वही है नई सीरिस की शुरबात होगी है इंडिया वो लाउजिंग बैन से निकल गया है तो बैन लिस्टा भी काम नहीं होगा तो अने जी दिपांचू में शूर की आशिश को एक्स्टा काम दिया जाए एक तारिक को इंशूट भी प्रेजेंट मतलब की राइट फ्रॉम द मॉर्निंग यस साड़े साथ बज़े साथ बज़े जो ये ट्वेंटी ट्वेंटी जो कर रहे होते हैं उसमें देखेंगा आशिश आपको हम यॉर और इंप्लिमेंडेट सर लेकिन कुल मिलाकर बड़ी इंटरेसिंग स्टोरिज देखेंगा है तो दिमांड जबर्दस से लंबी छुट्यों के हिसाब से थोड़ा सा प्लान कर रहे हैं लोग होटल की दिमांड थोड़ी शादियों के हिसाब से हालकि 15 दिसंबर के से लेकि 14 जन से लारी है कल के 2000 और इसे जो भी बनके आ रहा है यह आप यह कहने कि एक ग्रेन बेस्ट लिया जाएगा तो जो ऐसे शुगर से इतनोल बनाने वाली जो कम्समिया है उनके लिए थोड़ी नेगटिव इसलिए आज बल्रामपुर इसलिए यह खबर आ रहे हैं लेकिन यह उनके लिए अच्छ कैसा है जो बड़ा तेज दोड़ लगा सकता है मैं आपको पहले टार्गेट सब्स देदो आठ सो असी रुपए यह आपका इस टो प्लोस का लेवल होना चाहिए यह नो सो तीस और नो सो पचतर दो बड़े टार्गेट रखे थे मैंने 930 975 के 975 पोजिशनल टार्गेट है इसके लिए खर्दारी करने की राया है क्योंकि यहां पर बड़ा एक्षिन हो सकता है यह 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 बड़ा बड़ा पोजिति होगा ग्रेट सी वाले जो प्लेयर्स हैं उनके लिए गौवर्मेंट अब एडिशनल बेनिफेट्स भी देगी और एथिनल जो आप शुगर से बन इसी वज़े से ग्लोबस स्प्रेट भी आपके लिए मजबूत दिख रहा है एक वाज़ा हमें ग्लोबस के चार्ट पर राहे लेना चाहता हूं ज़रा एक बार हिमांशु जी चार्ट देखनी की तकलीफ करें जा रहा हूं अनिल जी पहले को मेरी दर्फ से धंग्नेवार ले लेजिए प्लीज कल ही मैंने शायदी दसकी कमाई में रिकमेंड किया है तो अनिल जी चार्ट डेफिनेटली मुझे पसंद ही है वैसे ही बहुत अच्छा एक लॉंग टम सपोर्ट के आसपास से स्टॉक में मोमेंटम बन और अगर इस स्टॉक को थोड़ा समय दें तो मुझे लगता है कि यह स्टॉक 1100 रुपे तक का एक अप मूव दिखाने के लिए तयार है ऐसे बदार में अनिल जी काफी कम स्टॉक सेंट्यों पी काफी लॉंटम सपोर्ट के पास ट्रेड कर रहे हैं और वहां पर हमें खरी कि इनके लिए यह खबर नेगेटिव है हमारी राय हमारी नजर बनी वी थी इस टॉक पर आपको वजह भी पता चल रही है कि क्यों यहां पर आपको वीक्निस आती हो दिखरा बल्रांपुर चीनी के चार्ट पर भी रहे ले ले लेते हैं क्योंकि स्टॉक में काफी कम्सोरी यह जै जै गरा एक बार बल्रांपुर चीनी का चार्ट देखें बिल्कुल दीप जहां तक बल्रांपुर चीनी का सवाल है दीप और अगर देखें तो इस टॉक में तीजी आपको यह में देखने मेरे थी बहुत प्त देन जो मूँ आया है पर राइसींग वेच पैटन थ तो मुझे सा लग रहे है कि अब बल्रांपुर चीनी में दीप जो रीसेंट हाइस के आसपास के लेवल से चार्सो पच्छतर के आसपास उसके उपर निकले तो ठीक अधरवाइस यह रीचे में चार्सो तक के लेवल से टेस्ट कर सकता है विचिस दे लोर एंड ऑग दी और आज सुमिझ जी की सेल कॉल भी थी सुबाइब अब आज का एक मत तर सेल कॉल था जाए बिलकुल मजबूद वाजार में शॉर्ट कोल के आपको बढ़ाई भी बहुत बढ़ाता अच्छली दीप है यह बलरामपुर चीनी नहीं यह पूरे शुगर से पूरे शुगर से क्या रिखता है यह बलरामपुर चीनी तो बेचा रहा है इसलिए इसलिए बट मैं बतानों यह कैश मार्केट में जितनी सारी कमिया है आपकी शुगर वाली धामपूर आवर्च, जो भी आप त्रिवेनी इसन सब के लिए बही नेगेटिव गेटिव है जो शुगर से एथ अच्छा बहुत सारी कंपने ने तो लगए इसलिए थी प्लांट्स वगरा डिस्लिरीज वगरा कि हम इथनोल बना बना अच्छा डिमांड भी बहुत थी और बीच में चल भी रहा था वो कौन-कौन सा बायो फ्यूल और दो तरेके के अलग-अलग फ्यूल को क्या बोलते हैं दोनों मिला के साथ में करेंगे बायो फ्यूल का ही था ना ब्लेंडेट फ्यूल का यह सारी चीज़ें चल रहती है तो पूरी कहानी इस पर क्वेश्चिन मार्क लगए यह डिसिजन कैसे हुआ है इसना रहा कि आप शुगर कमजों से इथनोल नहीं लेंगे यह बड़ा डि से या कोई फ्रूट से या अलग-अलग तरीके से जो दूसरे उनके लिए थोड़ी पॉजिटिव और जिसमें दो तुमुझे ध्यान में आ रहे हैं बी-सी एले दूसरा ग्लोबर से बाकी का देखिए अम रिसेच कर करेंगे चीक है चलिए यह आपके लिए शुगर से जो कि बड़त है नाजरेक फ्यूचर में अपको हलकी बड़त है कोई ऐसा बड़ा इवेंट नहीं आने वाले आज शाम को ट्रिगर्स के मुकाबले में और यॉरोप के बाजार भी ठीक है कच्छा तेल प्रेशर में रुपया आपका पांच पैसे मस्बूत है कोई प्रॉब्ल लीजिए और 20-725 में तो थोड़ा और ज्यादा लीजिए नीचे में आपको लेने के हम्मत होनी चीए उस हिसाब से प्रेशी के पोशिशन बनाए रखिए कोई दिक्कत वाली बात है नहीं ऊपर के टार्गट भी 21-2175 में नमत आ दिये है ठीक है है उसको होल्ड करिए दम ह हिम्मत है रिस्क लेनी के टाकरत और भी खरीड के जाए है अब आईए बैंक्टिफ्टी है आप बंद हो रहे हैं 46-825 पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं दी यहां पर भी अच्छी बंद हो रहे है आपकी तो आपकी सिंपल है 46-650 अगर कल मिलता है यहां से 1.500-200 पोई नि इतना भागाव है वापस से 47-270 अच्छी तो यह दो लेवल उपर के आपको कल मिलने की तैयारी हो सकती है बैंक्स टिकल आपका हलका भी हो जाएगा एक स्वाईरी के बार हलका भी हो जाएगा एक स्वाईरी के विए के साथ बने रहे हैं डेटर है कोई टेंशन नहीं कोई कोई परिशान नहीं है बने रहे है यह आपके लिए रहा है बाजार पर अनल जी की तरफ से कैश का ओप्शन आई चलते हैं जैट अपकर के पास बता है जै दिप 47 अजर का एक कॉल ओप्शन बैंक डिफ्टी का खरीदना है यह खरीदना आपको 296-97 के रेंज में में मिल रहा है 296-97 के रेंज में 47,000 यह स्ट्राइक का बैंक डिफ्टी का कॉल ओप्शन 13th December की एकस्पाइरी का नेक्स्ट वीकली एकस्पाइरी का खरीदेर टागेट्स दीप में पहले बता दू टागेट्स यहां पर निकलेंगे 460, 460, 530 यह जो टागेट्स के लिए खरीदना है 296-97 में में सजेश्ट के और दीप जैसे अनल जी ने कहा कि इनो अगर इनकेस कल सुभे अगर 100 यहां पर आगेट्स के खरीदेर आगेट्स पर दूखे डिविख था इंगर आगेट्स पर दूखक अप्डेंगे तो एकस्ट उसका रह रह रहे हैं अं यहां पर फोट जो चबना से अग्देर में प्लागेट्स यहां निक्टी और रह एं, टेर शो ने पर दो रहां रहा तो थो लाइट हो जाएगा फिर तो और ही अच्छी अपर्चोटी मिल जाएगी अदरवाइस तो इसको खरीद कर चले 47,200 के मेरे मी ठागेट से इमेजिए यहां से तो यह है आपके लिए 47,000 की कॉल अप्शन खरीद कर चलिए जै ठाकर के तरफ से अगले हफते की एकस्पारी की कोई परशानी के बात नहीं है बैंक टिफटी हलका भी हो रहा है जै मतलब एकड़ तयार ही थे जैसर मेरे पहले ही देर से एकड़ शूट कर दिया जै मैं धन्यवाद दे देता हूं आपको अच्छे से एकड़ दिन से धन्यवाद आपका और ओल आफ दे अबो में जो दो चीज़े बाकी धन्यवाद में वो जल दी आपको मोका मिलने पर इस पर भी पहुचाए जिसमें एक तो डिनर और दूसरा क्या था पार्टी बिल्कुर होगे ओके आई यहीविस इस बीच वक्त बैंट से बेनिफिट का आशी जी चार है नो बैंट में सिर्फ चारी स्टॉक है ओट दी मीन भाई सिर्फ पांच कर देते हैं सरे से ओके मॉस्ट विलकम लाइए किसको ला रहे एक स्टॉक है सेल जहां पर पुजिशन काफी तेजी से बढ़ी है स्टॉक में मूव भी बढ़ा है आज 108 परसेंट हो क्रोस करकी स्टॉक आपको बैंड में देखेगा तो आपके पास पांच नाम होंगे इंडिया बुल्स हाउसिंग फिनांस डेल्टा कॉप जी एंटेटीन्मेंट इंडिया सिमेंट्स और सेल बाकी कोई भी स्टॉक ऐसा नहीं जो एक्जिट करता हुगा नजर आए तो टो आपके पास बैंड में आते हुए यहां पर एंट्री होने थे तो रखेंगे नजर्टा इंडिया सिमेंट्स एंडिया वल्स हाउसिंंग और यालिए बैन में बने हुए है फ्रेश एंट्री के लिए सेल तैयार हो रहा है इसको भी अपने डेडार पर रखें चले फिर आख काउंटर्स के हिसाब से देखें हेल बाइद वे अभी एक फ्रेश अप मूव आपको और दिखा रहे हैं क्लोजिंग में जाते जाते यहां पर और एक बढ़िया स्पाइक इस काउंटर पर आते हूं नजर रखिएगा कल के ट्रेड में भी इस पर कैसी मूव आपको आती है मेटल्स में अच्छी आक्शन रही है बाकी मेटल्स के हमने बात के लिए एक बार जेएस पेल पर भी नजर डाल दीजिए यहां पर भी एक अच्छा खासा स्पाइक आपको दिखा है टाटा पावर यह एक और इंट्रेसिंग काउंटर है जहां पर आपको बढ़िया मूव है ब्रेकाउट हुआ हुआ है नया हाइस पे आने की त्यारी है दिपांशु तो जिनके पास है होल्ड करना चाहिए थोड़ा सा वेट करना चाहिए दिपांशु एक बार 300 रुपे के ओपर सस्टेन करेंगा थोड़ा सा वेट और बोच करें ब्रेकाउट का मतलब यह नहीं होता है कि लाइन टूटी और ले लो अंचाटिट टेरिटरी में आने की त्यारी कर रहा है तो एक बार ठेके 300 रुपे के ओपर तब नई खरीदारी करेंगे तो जिनके पास है बने रहें कर्रेक्शन्स पर खरीदारी की रहे होगी करेक्शेंस पर खरीदारी की रहे होगी टाटा पावर इस पर रखे नजर है увер एक इंट्रेस्टिंग चार्ट है जहां पर आपको एक मूव आती भी दिख रहे हैं सुमी जी एक बार आयर सीटीसी का भी चार्ट देख लें दो तिन दिनों से यह भी थोड़ा अक्टिव हो रहा है डेज हाई के आसफासी बंद हो रहा है साथ सो चालीज का लेवल सरूरी है साथ सो पचास का लेवल तूटे का तब इसके अंदर अच्छा मोमेंटम बनेगा और फिर आट सो प्लस के लेवल आयर सीटीसी पर उपर में देखने को मिल सकते हैं फिलाल ट्रेलिंग सो फिलाल साथ सो तीस के नीचे का ट्रेलिंग सो लगा के पोईशन एक बार होल्ड करे साथ सो पचास इसका इमिजे टाकेट होगा और साथ सो पचास के बाद इसके अंदर उपर का मूब देखने को मिलेगा ओके तो यह है आपके लिए IRCTC इस पर भी आपको अच्छा आक्शन आते हुए दिख रहा है यहाँ पर भी रखें नजर आए फिर क्लोजिंग की तरफ बढ़ते हैं लगातार तीसरे दिन नई रिकॉर्ड भारतिय बाजार में आपको आते हुए दिखें लगातार सात्वे सभी काउंटर में आपने खरीदारी देखें तो बढ़िया आक्शन आईटी की तरफ से दिखाए बढ़िया सपोर्ट निफ्टी की गेन में आज ITC का आया है L&T की तरफ से आया है Tata Motors आक्टिव था बजाज फाइनाइंस आक्टिव था रिलाइंस इंडस्टिव में तीसर 12 निफ्टी स्रॉक्स नेगटिव क्लोज हो रहा है अदानी एंटर्राइजस में आपने कमजोरी देखें धाई परसंट कमजोर हाला कि इंटरडे में 6 परसंट तक उपर भी दिखा था डाउंगरेट के बाद आईशर बजाज आटो और हीरो मोटकॉप यहाँ पर आपने न तुवर्ज दी एंड एक फ्रेश स्पाइक इस काउंटर में आपको आते हो दिखाए दो बड़ी खबरे इनके लिए पॉस्टिव होते दिखें हैं यहाँ पर जबर्दस तेजी बन रही है लगातार आट वे दिन खरिदारी टाटा पार जिसकी अभी बात कर रही थी इंड अच्छी खरिदारी कॉरोमैंडल यहाँ पर पॉस्टिव मोमेंटम दिखा है आपको साथ ही आपने अच्छा मुवमेंट दिखा है गोदेश प्रॉपरटीज में भी आते होए इंडेवल्स हाउसिंग बैन में हैं बट यहाँ पर भी आपको पॉस्टिविटी दिखिए है कैश मार्किट के भी काई सारे काउंटर रेडार पर थे एक तेहाई परसंट आपके लिए मिड और स्मॉल काप दोनों इंडेक्स उपर बंद होते होए दिख रहे हैं अदानी टोटल अदानी ग्रीन अदानी टोटल 20% का सरकिट अदानी ग्रीन 16% का सरकिट आपको आपको आते हुँ दिखिए आर्सी एफ फैक्ट दोनों काउंटर्स फर्टलाइजर स्पेस से काफी अक्टिव थे जी एस एफसी में भी आपने अच्छी खरेदारी आते हुँ देखिए अडवांस्ट एम्जाइम कोचिन शिप्यार्ड जोती लबारिटरीज एंजल वन जी आर इ GIC, Sequent Scientific, PTM, Radical Khaitan, Brigade Enterprises और श्री इन्रुकाश शुगर्स शुगर्परा कमज़ोर हुआ था राज किया इस्टापर फोर इती स्टॉक और फटलाइजर चंबल वहां से भी बात करने के बाद डे हाइप और उपर बंद हुआ है एक्सिट डे हाइपर 356 रुपे 70 पे से और बहुत जैनियूनली बंसल जी ने एक चिंता प्रकट कि थी कि जिस तरह से मामले बढ़ रहे हैं हार्ट अटेक के और हार्ट अटेक आने पर अगर तत्काल पेशन को CPR मिल जाए उसके बचने के चांसे दो से तीन उना बढ़ जाते हैं ऐसे में सरकार ने देश बर में CPR क अभियान चलाया है आप भी इस ट्रेडिंग का हिस्सा बनकर जीवन बचाने वाले सुपर स्टार्ट बन सकते हैं एक जागरूप नागरिक होने के नाते और जागरूप चैनल होने के नाते हम CPR को लेकर समय समय पर शोज करते आएं ऐसे में आज एक बार फिर हम अपने दर् का बताएंगे एक्सपर्स के जरिए तो फिर शान 6 बजे जी बिजनेस पर देखेगा ज़रूर CPR की क्लास हमारा साथ देंगे डॉक्टर अरून के चॉपरा डायरेक्टर कार्डियोलोजी फॉर्टीस होस्पिटल डॉक्टर निमित शा ब्रीच केटियो होस्पिटल से और ड इसको आपके सजेशन थी उसको मान के हमने आज युशेष हो लेकिन बंसेश जी की सजेशन है कि इसको मार्केट आवर्स में भी दिखाये जाए जाए तो बंसेश पर भी हम कोशिच करेंगे और कहीं एक अच्छी से जगह देखकर वहां पर बाजार के लोगों को थोड़ा क्योंकि शाम को जनरली पांच बजे मार्केट के लोग ठोड़ा है बड़ी गलत फिमिया होता है कि हमने दिन बर बहुत काम क्याब नहीं करेंगे इसलिए वह उस वक्त शायद किसी के टहलने का टाइम है किसी के कुछ गुनने पिनने का ताइम जो भी हो आप देखने का स्टेबल दनी की संभावना से फिक्स इंकम का भी इन्वेस्मेंट जो है वो थोड़ा अट्रेक्टिव है गोल्ड जवर्द स्मोके दे रहा है ऐसे में पॉर्टफुलियो में कैसे करें आप स्मार्ट एसिट अलोकेशन इसमरे साथ इच्छे में हमारा शो तेजी में इन ही नहीं होता लेकिन सचाई है कि इसी डाक नेट पर तमाम लोगों के परसनल जानकर्या मोजुद है जिनकी उंची किमतों पर बोली लगाई जाती है संसच में जानकर नहीं देते हैं सरकार ने का कि डाक नेट के खत्रे को लेकर सतर कताब बरती जा रही है और इस तरह क हमारी कवर स्टोडी इंडिया 360 डिग्री की डाक नेट का सेफ्टी नेट रात साथ बच कर चपन मिट पर है समाचार समाप्त वे 20,937 अंकों की तेजी के साथ लिफ्टी ने किया आज समाप्ती सेंस्टेक्स उननतर हजार 653 पर 357 अंक उपर बंद होता और बैंक लिफ्टी 170 अंक नीचे 177 अंक नीचे 46,834 पर बंद होता और दिखा मिट के परसमाप्त के फिर आज भी हरे निशान में लगातार 23,22,24 वा कितना दिन अदीब बताएंगे 24 दिन 24 रखेंगे 24 दिन मिट के पिंडेक्स लगातार हरे निशान में बंद होता और दिखा आज के सेशिन में साथ देने के लिए कुनाल जी राकेश जी सुनिजी का दनिवाद हीमाणशु जी जैटकर साब और सुधीफ शाह साब का में बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारा साथ देने के लिए कल सुबह आप सबसे होगी फिर मुलाकात कल निफ्टी की वीकली एक्सपारी का भी दिन एक्शन बरा दिन रहेगा और कल मॉनेटरी पोलिसी कमिटी की बैठक का दूसरा दिन और सुआएगी पोलिसी देर सार एक्शन कल भी रने वाला है जुरिए का ज़रूर मुझे और द के तिल का यह सबसे कम भाव है और हम आपको साथ रिजन के जरी बताएंगे कि आखिर कुरूर में ऐसा क्या हो गया कि जो कुरूर में एक हपने पहले साथ से आठ पर से उपर था वो कच्छा तिल नीचे आ गया है इसके पीछे की वजह क्या है और क्या इन वजहों के दम प 5 व भी लाइंग इस मोर नंग प्रिूमिना हन्ग आप्ट टेओ्नोड़गी एसे आफ आफ जालगवर और जलू रख वो We prioritize safety, efficiency, aesthetics and overall delight in our lighting solutions. Whether visible or behind the scenes, opto-semiconductors are everywhere. AU every month. Think about it and the bank too. AU Small Finance Bank. It's a change from us. There are many options. Which options, doctor? Call option, put option, stock option, index option, currency option, and how many options do you have? I'm surprised, doctor. You're not a very big doctor, but you're a better trader. Because I have U-Trade Algos. Now, U-Trade Algos is a back-tested strategy and a fully automated algorithm. trading is so efficient and easy, like a pro-trade, the whole U-Trade Algos will do. U-Trade Algos with Share India. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all related documents carefully before investing. Hardwin. A one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965. With over 30,000 sales outlets pan-India. Hardwin. Fittings that fit perfectly. Perfection. Redefined. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. We have all scheme related documents carefully. Sajid, Payal. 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 Sabka gyan, karhe paraishan. That's why download HDFC Sky, a new age, all in one app, jho banai aapko apne dhampe expert. Kyonki yaa salah wa hi, jho aap ke liye sahi. HDFC Sky, bano apne dhampe expert. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. ी जी यास्तुमी अजब विपन चेह बें पू filme कि अकष भी आ तूह पूजेक तूमर्य कारे चीनित मेडरे बीट्वर्स, इन ठिल अलभsz फून प्राटयर में पूल्य तrüिपके।, तुम्री ज्जबी तो 지금 कि शूदेयर टाटय। यह है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया अब इन्वेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर, कॉम्टिक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है एंजल वन सूपर आप जो इंडिया का इन्वेस्टिंग बना दे, सूपर! Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. A new age all-in-one app, जो बनाए आपको अपने दंपे एक्सपर्ट, क्योंकि यहाँ सलाव ही, जो आपके लिये सही, HDFC Sky, बनो अपने दंपे एक्सपर्ट. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. पर तभी आजाए ऐसी अर्चन, जो आपको कर दे बेचा हैं। कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते हैं। और वापस अपने सफर पे निकल पड़े हैं। ऐसा ट्रांस्वरमेशन रियल लाइफ में मुश्किल है। पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है। पेश है सैम को डाइनमेक असेट अलोगेशन पार्ट। मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में। और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्वर्म हो जाए डेट मोड में। ताकि आप अपनी मन्जिल तर बेफिकर पहुँच सके। म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखेमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। अरे रह्मी अंकार, मेरा संडेश स्वेशल दोना। अरे समाल गे। ओ, चैरी डालना बोल लिया। ये मेफिकर है क्योंकि इनके पास है सुरक्षा और भरुसा दोन। SBI General Card Insurance इतने इजी? हाँ तुमसे विलने जाना, तुमें अमजी जुरूड, समझ गया है? जी सेट वा, मामू, मिठायों की डिलिवरी चल रही है, CID के प्लानिंग है? डिरेविन नी बिटा, सब लग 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 बैंक जा रहा है ऐसा क्यों? EU Current Account पे सब मिलता है मामू, सोच बदलो और बैंक भी EU Small Finance Bank बदलाव हमसे है ये है इंडिया के पुराने इनवेस्टिंग की डुनिया अब इनवेस्टिंग को बदलने आगया है कुच सूपर कॉम्ठिक्स Markets को करे सिंपल आ गया है AngelOne Super App जो इंडिया का इनवेस्टिंग बना दे सूपर Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Sister! मुखफ़ली! छोटे से छोटा रिस्क भी महंगा पड़ सकता है. इसलिए SBI जेरल हेल्थ इंशॉरंस. सुरक्षा और भरुसा दोनो. इस बार इससे करे? सुर्ण अबता रिस्क भी महाँ पर आप तूमुपष ए तिरी दाना, सौबरी दाना, सौबरी दाना, सौबरी दाना, सौबरी दाना, सौबरी दाना, सौबरी महाँ झाता है. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. अब है तयार देखो, अक्टिव बहार देखो पेशे, वितिमिन एडी और एयुक्त, वीटरी प्लस वाला वीटालाइफ रिफाइंड सोया बीन ओई मेरे पिता जी ने ये ये शेर्स में भी इन्वेस्मेंट किया ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करता है जैसा नाम, जैसा काम बादलों पे चलके हवाओं से मिलके मैं बनाऊंगा होसलों को कसके तुबालों से लड़के मैं बनाऊंगा आशनीक टुकडों से अधेरे को हरा के मैं बनाऊंगा उम्मीदों के पंख गंधों पे लगा के मैं बनाऊंगा बनाऊंगा मैं तो बनेगा बारत बनाओगी मैं तो बनेगा भारत बनाओगा मैं तो बनेगा भारत स्किल स्टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures सब का ग्यान करे परिशान? बनाए आपको अपने दंपे एक्सपर्ट क्योंकि यहां सला रही जो आपके लिए सही HDFC Sky बनो अपने दंपे एक्सपर्ट Investment in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing जब आप लंबे सफर पे निकलें मज़ा अलग है पर तभी आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते और वापस अपने सफर पे निकल पड़े Asset Transformation Real Life में मुश्किल है पर आपकी Investments में हो सकता है पेश एस सैंको Dynamic Asset Allocation Fund मोमेंटम में ये रहे Equity Mode में और जब भी रिस्क दिखे ये Transform हो जाए Debt Mode में ताकि आप अपनी मन्जिल तर बे फिकर पहुँच सके Mutual Fund निवेश बाजार के जोखे मों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़े ये है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब इंवेस्टिंग को बदलने आगया है कुछranch super complex market को करे सिंपल आगया है Angel One super app जो इंडिया का investing बना दे SUPAT Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions Since 1965 With over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly perfection re-defined प्रिस्क्स रीड रिले टॉकुमेंट्स केफुली बिफॉर इंवेस्टिंग को पैसे से प्यार नहीं है। भाई साब, पैसे से प्यार है, तभी तो EU से करार है। ऐसा क्यों? आपका बैंक, सेविंग्स अकाउंट पे इंट्रेस्ट देता है। मेरा EU हर महीने, सोच बदलो और बैंक भी, EU स्मॉल फाइनांस बैंक, बदलाव हमसे है। नमस्कार महां में तुन्य कुमार जाओ, कमोडिटी सुपर फास्ट में आपका स्वागत है। सबसे पहले बात होगी, कुरूट की कुरूट ब्रेंड का भाव 77 डॉलर के नीचे आ गया है, और पांच महने में सबसे कम भाव है, कच्छे तिल का, क्रॉस बोड़ा देखी गिरावट है, MCX पर भी WTI कुरूट भी नीचे है, पीछे की वज़ए है, इसके पीछे की जोन, US के भी आर्थिक आकड़े बहुत बहुत बहतर नहीं है, तो लिहाजा, डिमांड के मोर्चे पर चिंता बनी हुई है, और दूसरी तरफ सप्लाई घटाने को लेकर, OPEC प्लस में कोई बड़ा कन्विक्शन नहीं दिख रहा है, तो इससे कच्छा तिल नीचे है, पर सेल क्या जा सकता है, पाइवेट एट जीरो नीचे का इसमें लेवल देखा जा सकता है, और सिक्स जीरो एट जीरो का इसमें स्टाफ लोस मिंटेन करना से लिए, थोड़ा 20-30 रुपे हैं यहां से गल उचा जाता तो गेशनी के इसला है, अक्ठाव सो पचास आज अकल सकता है, और और ट्रेंड बंदी का ही है, तो यहां पर गिरावट और बढ़ सकती है, इसके अलावा गोल का मार्केट सुवानी जी बड़ी तेजी के बाद थोड़ा सा रुकता हुआ देख रहा है, क्या गोल एक बार फिर से बाई करना चाहिए, या अभी कुछ दिनों के रुकना चाहिए, चुकि दाब काफी बढ़ गए हैं, तो मार्केट थोड़ा और नीचे आने की गुंजाइस बनी हुए है. तो मुझे लगता है, पोजिशनल प्रेयर नेक टिप का इंतजार करें, 200 रुपिया, 300 रुपिया, यहां से क्रेटिप मलता है, तो भाई करके चले, अफसाइड में पोजिशनल के लिए 64500 का लेवल लेवल देखा जासे हुआ हुआ है, ठीक है, यह राया आपकी होगी गोल पर, क्या चांदी में भी यही इस्ट्रेटेजी होनी चाहिए, सुमानी जी? ओके, ठीक है, तो यह राया आपके होगी सिल्वर पर, मेटल में कोई कॉल, सुमानी जी, सिर्फ इंट्राडे के लिए? बिलकुल जीच मुझे काफी समय के बाद में एक पर स्टॉंग नजर आए है, डुट्वीस के आद स्पाज जीच इंट्राडे बाइक के आ जा सकता है, तो सुचोगीस का मलक्ष देखा जा सकता है, और दो सुचोट्रा का इसमें स्टॉप्लास मैंटेन के आ जा सकता है. ओके एगरी में जीरा काफी तूट चुका है अब तो 49 जार के भी नीचे आ गया आज भी मार्केट आप कहें कि दवाब में ही है या यू कहें कि रेंज में है जीरे पर क्या विए आपका नया विए जीरे की सोई अगर हम देखे तो पिछले साल के मुकावले मेरे साफ सा 60% ज है और इसी के कलते इंजरंतर इसमें सेलिंग हमें देखने मिल रही है अगर कि पुल बैक मुझे लिखता है कि दुबारा अगर 114 जार चार सो आता है तो इसमें सेलिंग का ही रुख बनेगा या डाउन साइट उस से पहले अगर 37,838,000 आता है तो इसमें एक बार हम दुब बड़ी खबरें नमस्कार स्क्राओर जाए तो क्यों अगरे में रिसका क्या ने जता नहीं हुदा तो क्या है तो क्या जूल है भावा तू मार्केट में मता मता क्योंकि जब रही है ताभी मार्केट का शेर बनोगे तब ही मार्केट गाशेर बनोगे investment in securities market are subject to market risks read all the related documents carefully before investing पिश्रे छे सालों से हर रोज यही हो रहा है यह वो S.I.P. है जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिन्दगी जीने का तरीका ही S.I.P. है तो जिन्दगी के लिए S.I.P. क्यो ना हो An Investor Education Initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें बादलों पे चंके हवाओं से मिलके मैं बनाऊंगा होसलों को कसके तुबालों से लड़के मैं बनाऊंगा अशनीक टुक्डों से अधेरे को हरा के मैं बनाऊंगा उमीदों के पंखकंधों पे लगा के मैं बनाऊंगा बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगी मैं तो बनेगा भारत The vertical velocity is now being constantly reduced India is on the mode बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत Skills deal और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures तुमसे लेंज जाना? तुम्से बनेगा भारत समझ गए? चिसे जाना वामामी मिठाईयों की डिलिवरी चल रही है CID के प्लानिंग डिरेविन नी बिटा, सब लगलग बैंक जा रहा है ऐसा क्यो? AU Current Account पे सब मिलता है मामू, सोच बदलो और बैंक भी AU Small Finance Bank बदलाव हम से है एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आसमान के नीचे लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा The New Safari, Reclaim Your Life Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly Perfection redefined Yeah Investment in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Pendu Pesha Pudhi Pesha Pudhi Aura Paz Kare Tumya सब का ग्यान करे परिषान That's why download HDFC Sky A New Age All-In-One app जो बनाए आपको अपने दंपे-Expert क्योंकि यहाँ जलाग रही जो आपके लिए सही HDFC Sky, बनो अपने दंपे-Expert Investment in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing यह है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया अब इन्वेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर कॉम्पलिक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है एंजल वान सूपर आप जो इंडिया का इन्वेस्टिंग बना दे सूपर Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. वोखफ़ली। छोटे से छोटा रिस्क भी महेंगा पड़ सकता है। इसलिए SBI General Health Insurance. सुरक्षा और भरुसा दोनों। इस बार इस से करे। बेटा, बापोटी में इन्वेस्ट कर ले। बापोटी में इन्वेस्ट कर ले। बोटे में इन्योफ़ दोवेस्ट करोवेस्ट कर लोग। सब का गांन करे परिशान आपको अपने दम्पे एक्सपर्त क्योंकि यहा और सलाव ही जो आप के लिए सही HDAC Ск ty root the faire vom Tampay Expert Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully. The simple market comes with the Angel One Super App, which made India's investing. Super. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Madam, I don't love the money. Brother, I love the money. You're willing to do with the EU. Why? Your bank gives interest on the savings account. Three months ago. My EU, every month. Soch, badlo, or bank bhi. EU Small Finance Bank. Badlaav humse hai. Dekho, dekho, tel dekho. Tel ki dhaar dekho. Sab hai tayar dekho. Aktiv lahar dekho. Payshare, vitamin AD or EU. V3 plus wala Vita Life refined soya bean oil. Aktiv life ka partner. Hardwin, a one stop for all hardware fittings and solutions since 1965. With over 30,000 sales outlets pan India. Hardwin, fittings that fit perfectly. Perfection redefined. braids form. Not bad. For a sort of battle. I will say, I don't know. What a report. What? I do not know. Oh, I will. No. What? Dracaroujaka. चार राजों में चुनाव जीतने बाले दस बीज़ेपी नेताओं ने छोड़ी सांसदी नरेंद्र तोमर, प्रहलाद पटेल, राज्य वर्धन, दिया कुमारी सहे दस सांसदों ने दिया इस्तीफा सुग्देव सेंग गोगा मेडी की हत्या के विरोध में राजस्तान में शहर शहर प्रदर्शन जांच के लिए बनी साइटी, सुराग देने पर मिलेगा पांच पांच लाख रुपए का इनाम, बीज़ेपी नेता, राजेंद्र राठोर बोले, एनाई से हुजांच गौमूत्र राज्यवाले बयान पर डियम के सांसद सेंथिल कुमार ने लोग सभा के अंदर मांगी माफी कहा, अंजाने में दिया था बयान, मुझे इसका है अफसेज तो मिल्नाडो में में चौंग तूफान छोड़ गया तबाही के निशान, हसे लोगों तक हलिकॉप्टर से पहुँचाए गई राहत, डियम के की मांग, राष्ट्री आपदा हुगोशित केंदर सरकार बेज़े टीम बाजार में रिकॉर्ड हाई बनाने का सिलसला जारी निफ्टी ने पहली बार चुआ, 20,961 का रिकॉर्ड स्थर, सेंसेक्स ने भी 69,744 का रिकॉर्ड लेवल किया, टच्च आज से RBI मोनेटरी पॉलिसी कमिटी के तीन दिन की बैठक शुरू, शुक्रवार को ब्याज दरो पर आएगा फैसला नमस्कार आप देख रहे हैं, जी बिजनस शाम चार बजी की तमाम बड़ी खबरों के साथ, मैं हूँ स्वाती रायना राजपूत करणी सेना के राज़स्थान अध्यक्ष सुगदेव सिंग गोगा मेडी की जैपूर में दिन दहाडे हत्या से पूरा राजपूत समाज आक्रोशित है राजधानी जैपूर में प्रदेश और देश भर से राजपूत नेता पहुँच रहे हैं जैपूर समेट पूरे राज़स्थान में आज बंद का आहवान किया गया है सुगदेव गोगा मेडी के हत्याकान के बाद से राज़स्थान में सियासी भूचाल मचा हुआ है इस बीच पुलिस का भी आक्शन तेज हो गया है राजस्थान के मकराना से पुलिस ने दो संदिग्दों को हिरासत में लिया है हाला कि हिरासत में लिये गए संदिग्दों के बारे में पुलिस कुछ भी बताने से बच रही है पुलिस दोनों की शिनाक्त करने में जुटी हुई है और इस बीच गोगा मेडी को गोली मारने वाले दोनों शूटर्स की पहचान कर ली गई है गोगा मेडी के हत्या के विरोध में आज राजस्थान बंद का एलान किया गया जिसके चलते जग़ जग़ दुकाने बंद रही वही बंद को देखते हुए पुलिस भी अलर्ट मोड पर है जैपूर में गोगा मेडी के हत्या के बात सियासत भी काफी तेज हो गई है बीजेपी इसे गहलो सरकार के कारेकाल में खराब कानून विवस्था से जोड रही है तो वहीं कॉंग्रेस का कहना है कि सरकार बनने से पहले ही बदमाजों के होसले बुलंद हो गए है जो कॉंग्रेस आसन में कानून ववस्था लचर हुई थी उसका ये परिणाम है हमारी डिमांड है कि अपरादियों को तुरुन से तुरुन पुलिस पकड़े हम सद्धा सुमन अर्पित करते हैं शहीद हुए हथ्यारों के शिकार हुए हैं पर ये जरूर कहना चाहते हैं आपकी आमत सुभ नहीं है राजिस्थान की जनता के लिए आपके आते ही अवराधियों के हौसले इतने बुलंद है कि वह आपके सफ़त का भी इत्जार नहीं कर रहा है शुरू कर दिया उन्हों रखिए और इस पर जैपूर से हमारे साथ जी मीडिया समवादता विनय पंथ है विनय राजिस्थान में सुगदेव के हत्या पर सियासत भी तेज हो गई है तो वहीं जो पुलिस प्रशासन है वो भी इस पूरे मामले को पूरी तरह सुझाने में जुटा हुआ है आप सी समझना चाहेंगे वहाँ पर अभी ग्राउंड जीरो पर क्या हाला थे जी स्वाती देखी में बताना चाहूँगा मैं इस से में मौदूद हूँ मेट्रो मास हॉस्पिटल के पास जहां पर सुझदेव सिंग गोगा मेडिका पार्सी श्री रखा गया है यहां बड़ी तादाद में जो भीड है वो लगातार आ रही है और अगर हम बात करें सिक् यह स्पेशल जो वहान है आप देख सकते हैं अगर बीड एंड इंत्रीद होती है तो उसको किस तरह से काबू किया जाए उसके लिए यह वहान यहां पर लाया गया है इसके जरी मॉनिटरिंग की जा रही है और मैं मेरे सयोगी विवेक से कहो कि आपको दिखाएंगी किस त करती है तो ऐसे में पुलिस ने यहां से रस्ता खुलवाया है और मैं बताना चाहूंगा जो मैट्रोमास हॉस्पिटल है वहां पर इस समय हजारों की तादाद में जो लोग हैं राजपूर समाज के करणी सेना से जुड़े हुए और 36 कौम की बात यहां पर की जारी उनको स राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुपदेव सिंग गोगा मेडी की उनके अंदर खुशकर हमला वरों ने गोली मार कर हत्या की थी उसके बाद से ही जो बवाल है वो लगातार जारी दोनों ही जो शूटर्स हैं वो अभी फिलाल पुलिस की गिरभ से काफी दूर है काफ राजसान की उसमें भी जिले आते हैं वहां विशेश कॉंबिंग की जा रही है विशेशकर पूरा हत्याकांट हुआ है इसकी जो जिम्मेदारी है वह लॉडेंस विश्णवी गैंग ने ली है जो गैंस्टर रुविद बुदारा है और जो गोल्डी बरार है उनकी और से बकायदा इसको शोचल मीडिया पर पोस्ट करके इस त्यकांट की जिम्मेदारी ली गई है उसके बाद जो पुलिस है वह एक्टिव हुई है तमाम जो गुर्गे लॉरेंस विश्णवी गैंक के जो राजसान के अंदर एक्टिव है जैपूर के अंदर एक्टिव है उनको खंगाला जा रहा है उनके उनकी भी धर पकड़ की जा रही है अभी तक संदीक्द लोगों को पुलिस कर चुगी है उनसे पूस्ताच कर रही है और मैं बताना चाहूंगा कि जो यह मामला है काफी गंभीर है पर सबसे बड़ी बात यह हैं कि नई सरकार बनने वाली अभी स करकार ने शपत भी नहीं लिए और उससे पहले यह इस तरह का एक बड़ा घटना करम घटित हुआ है तो जिसके चलते जो राजिपाल है राजिपाल है राजसान की कल राजविश्व भी लगातार डीजीपी को सीच को और उन सभी लोगों को तलब कर रहे हैं जाज कर रहे हैं वहीं मैं बताना जाओंगा जो राजसान के हैं उनकी और से एसाइटी का गठन किया गया है जो एडीजी क्राइम दिनेश एमन हैं उनके सुपर विजन में एसाइटी की गई है और पहली वार ऐसा हुआ होगा शायद के जो एसाइटी है उसके रिटायर्ट पुलिस रही है और जो एक्शन लेना है उसको गंभीरता से लिया जा रहा है क्योंकि नए सरकार का गठन होना अभी वहां पर बाकी है और उससे पहले राज्य में इस तरीके की हिंसा हो रही है तो पूरी तरह पुलिस और प्रशासन इस पूरे मामने को गंभीरता से संग्यान में धन्यवाद करेंगे विनाय आपका इस पूरी खबर पर ज़्यादा जानकारी देने के लिए आएब आगे बढ़ते हैं मध्यप्रदेश, राजिस्थान और चत्तिसगर्ध विधानसवा चुनाव में प्रचंड जीत के बाद आज बीजेपी ने बड़ा फैसला लिया है च आज बीजेपी के दस सांसदों ने स्तीफा सौंप दिया इन सांसदों में मध्यप्रदेश से नरेंद्र सिंग तोमर, प्रहलाद सिंग पटेल, राकेर सिंग, उदै प्रताप और रीति प्राठक, चत्तिसगर्ध से अरुन साव और गोमती साई और राजस्थान से राजव जादा जानकारी लेते हैं, जी मीडिया समवादाता राहुल मिश्रा से, राहुल जरा समझना चाहेंगे जो ये बड़ी जो गतिविधी हुई है, चुनावों के बाद जो सांसदों जीत कर आए हैं, उनके स्तीफे के बाद बीजेपी के रणनीती है क्या? सुन पार है राह से एक बाद फिर से संपर्ख करते हैं, आपको बताएं कि कई बीजेपी नेताओने सांसदी छोड़ी है और उसमें जैसा कि आप देख पारे राजवर्दन सिंग, राठोर, नरेंदर सिंग तोमर, पहलाज सिंग पटेल, राकेट सेंग, उद्य प्रताप और रीती पाठक जैसे तमाम जो विजई सांसद हैं, वो शामिल हैं। उन्होंने कॉंगुस नेता राहूल गांधी और प्रियंका गांधी वाडरा से भी मुलाकात किया। सनातन के अपमान पर केंद्रे मंत्री अनुराग ठाकुर ने कॉंग्रिस पर बड़ा हमला बोला है। अनुराग ठाकुर ने सुन्या गांधी और राहूल गांधी से तीखे सवाल पूछे। अनुराग ठाकुर ने कहा कि ये लोग टुकडा टुकडा गैंग के साथ हैं और इन्हें सनातन से घिना है। भारत की संस्कृती, भारत की अस्मिता, भारत की पहचान को मिटाने का एक सुन्योजित शडियंत रचा जा रहा है। और श्रीमान राहूल गांधी जी की अमेठी की हार के बाद, उनका वो ब्यान जब दक्षिन भारत में जाकर वाइनाट से उन्हें दिया, और नीचा दिखाने का काम उत्तर भारतियों को करने का, उनके शब्द वो याद करवाते हैं कि कितनी घ्रेना भरी होगी, और कैसे अलग लग टुकड़ों में देखने की उनकी सोच होगी, तबी तो टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ मध्य रात्री में भी जाकर खड़े हो गए थी आपको सुनवाते हैं, डीम के सांसे सेंधिल इस संसत में क्या बयान दिया था, जिस पर ये बड़ा विवाद हो गया आएब आगे बढ़ते हैं, मिचोंग तुफान, तेज हवाँ और बारिश के साथ अटिया दक्षन आंधर प्रदेश के बाप टला से गुजर कर कमजोर पड़ चुका है तुफान ने 770 किलो मीटर लंबी सडक को बरबाद कर दिया है, हेलिकॉप्टर से लिए गए एरिल तस्वीरों से इस तबाही का अंदाजा लगाया जा सकता है सडकों के किनारे लगे पेड उखड गए, तमिलनाडू में भी तुफान और भारी बारिश के वजह से काफी नुकसान पहुचा है तुफान के कारण हुई भारी बारिश और खराब मौसम के चलते तमिलनाडू में कुल 13 लोगों की जान भी चली गई ग्राउंड जीरो का जायजा लिया है हमारे सहयोगी सिधार्थ MP ने चन्नाई शहर और आसपास के इलाकों में बारिश रुख जाके करीब 40 गंटे हो गए है पर अभी भी चन्नाई में फ्लड लाइक सिटुएशन धेर सारे लोकेशन में है चन्नाई के north side है चन्नाई के south side है city के regions वहाँ flood like situation अभी भी है और चन्नाई के काफी core areas में भी flood like situation है water logging है at least waste deep water देर सारे locations में है इतने locations cut off है वहाँ boat से ही access है और देर सारे locations ऐसे भी है जिदर boat से भी नहीं जा सकते हैं तो ऐसे locations में Indian Air Force food airdrop कर रहे है करीब 4 Air Force helicopters चेतक helicopters ने food को airdrop किया food और water essential supplies airdrop किया चन्नाई के 8 localities में north और south चन्नाई में 400 kg का dry food और water supplies airdrop किया गया है इसके अलावा rescue और evacuation operations में Indian Army और Indian Navy के ground teams है boats है उनके पास इसके अलावा Indian Coast Guard है इसके अलावा National Disaster Response Force है Air Force के helicopters भी इस operation में take part कर रहे है और इसके अलावा National Disaster Response Force है और Tamillandu government के डेर सारे authorities लगे रहे हैं इस operation में हमें ये याद रखना पड़ेगा कि total sense of normalcy चन्नाई में आने में at least एक और दिन लग जाएगा क्योंकि डेर सारे localities अभी भी water locked है उदर electricity नहीं है उदर connectivity बहुत कम है और इस कारण और time लग सकता है ये भी हमें याद रखना पड़ेगा कि चन्नाई एक sea level पे है ऐसे city है जो sea level से जब पाने बाहर निकलना है समंदर तक उसमें देर लगता है तो ये भी एक challenge है और डेर सारे locations low lying areas है और flood prone areas है ये भी एक बहुत बड़ा challenge है इसके कारण water logging ज्यादा है और flood like situation ऐसे localities में ज्यादा हो रहा है हमें याद रखना पड़ेगा कि इधर की authorities पूरे कोशिश कर रहे है पर ये situation देर सारे localities में city में core area में भी अभी better है उदर electricity connection connectivity restore किया गया है इंटरनेट भी restore किया गया है एरपोर्ट totally operational है तो चैनाई city में डेर सारे इलाकों में situation काफी normal है और डेर सारे इलाकों में ऐसे भी है जिदर operations अभी भी चालू है एक दो दिन लग जाएगा at least total sense of normalcy return करने में चैनाई से जी मीडिया के लिए सिदार तेंटी केंद्र सरकार cardiac arrest यानि दिल का दौरा पढ़ने जैसी गंभीर बीमारी से लोगों को बचाने के लिए 10 लाक लोगों को CPR की ट्रेनिंग दे रही है केंद्र स्वास्य मंत्री मनसुंख मांडविया खुद इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में शामल हुए तो क्या आपको बता है कि heart attack आने पर मरीज को अगर ततकाल CPR मिल जाए तो उसके बचने के उम्मीद 2-3 गुना तक बढ़ जाती है ऐसे में सरकार में देश भर में CPR की ट्रेनिंग देने का अभियान जलाया है आप भी ट्रेनिंग का हिस्सा बनकर जीवन बचाने वाले सुपरस्टार बन सकते हैं एक जाग्रूप चैनल होने के नाते हम CPR को लेकर समय समय पर शूज करते आए हैं ऐसे में आज एक बाब फिर हम अपने दर्शकों को एक्सपर्ट्स की जरीए CPR देने का तरीका बताएंगे जरूर देखिए CPR की क्लास हमारे साथ हमारे साथ हूंगे डॉक्टर अरुण के चोपडा डारेक्टर कार्डियोलोजी फोटिस हॉस्पिटल और आपको एक छोटी सी जलक दिखाते हैं CPR देने की 5 बच कर 56 मिनिट पर जरूर देखिए CPR की क्लास अगल कर दिखाते हैं चांद, ब्यूटिफल फ्लोरिंग, वर्मोरा, मचा आ गया, निउस्टाइल, वर्मोरा टाइल्स, फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का निउस्टाइल रूप में, उत्तराखंड आज अपार संभावनाव से भरे इन्वेस्ट्मेंट सेक्टर्स में हो रहे हजारों करोडों के निवेश से आगे बढ़ रहा है, राज्य में दो हजार से अधिक व्यवसाइक अनुपालनों में, सुधार और उद्योगों के लिए अनुकूल विक् सफलताओं भरा भविश्य सुनिश्चित कर रहा है, आए जुरिये ग्लोबल इंवेस्टर सामेट दो हजार देज के साथ, और दीजिये अपनी आर्थिक उन्नती को उड़ान ICL FinCorp announces public issue of secured NCD, double your investments in just 68 months and earn high returns. To view the prospectus and download the application, visit iclfincop.com सबका ग्यान करे परिशान, that's why download HDFC Sky, a new age all-in-one app, जो बनाए आपको अपने दंपे एक्सपर्ट, क्योंकि यहाँ सलाव रही जो आपके लिए सही, HDFC Sky, बनो अपने दंपे एक्सपर्ट. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. मेरे पिता जी ने ना, ये शेर्स में भी investment किया. PSS को फोन लगो. PSS? ये आपके physical shares को digital करते हैं. PSS, Physical Shares Solution. जैसा नाम, जैसा काम. समय पर advanced tax भरना है जरूरी, क्योंकि इस से होती है विकसत भारत के निर्मान की जरूरत पूरी. आपका advanced tax, देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने, शिक्षा, सामाजिक योजनाई, वा देश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे महत्तपूर्ण कारियों को अंजाम देने में काम आता है. तो फिर अपनी advanced tax की जिम्मेदारी समय पर पूरी करें. याद रखिए, वित्यवर्ष 2023 के लिए 75% टोटल पेअबल advanced tax का भुगतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए. Companies, corporates या फिर salaried employees जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपे या उससे अधिक है, तो फिर advanced tax देना आवश्यक है. प्रती एक आई करदाता, एक राष्ट्र निर्माता. 70 years of trusted care, backed by science and innovation. देखो यार, जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं. पता नहीं कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैमिली का फ्यूचर बच्चों की पढ़ाई ये खत्रें पढ़ जाए. तो आज ही पॉलिसी बजार से एक करोड का टर्म लाइफ इंशॉरेंस कराओ, सिर्फ 525 रूपे महिने से शुरू. मोदी सरकार की गैरंटी, भारत होगा गरीबी मुक्त, पांच सालों में 13 करोड 50 लाख लोगों को गरीबी से बाहर निकाला, हमारा संकल्ब, विकसित भारत. मुच्वल फंट्स का, मैं इन सभी की मदद करता हूँ, उनका भला होता है, तो वो दुआ देते हैं, भाव यार, अगर आप दी मेरी तरह मुच्वल फंट्स डिस्रिब्यूटर बनना चाहते हैं, तो चाहिए MFD करे शुरू डॉट कॉम पर, तो करे शुरू. मोदी सरकार की गैरंटी, किसानों को हर साल रुपए 6,000, 11 करोड असी लाक किसानों को अब तक 2,60,000 करोड रुपे की सहायता, हमारा संकल्ब विकसित भालत. एक खाली पंसा है आपके अंदर, जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आसमान के नीचे. लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा. The New Safari, Reclaim Your Life. हानी बेंग! मैं फूलों में बसा स्वाध हूँ, हर मिलावट से आजाद हूँ, परिश्रम और प्रतिबद्धता हूँ, मैं प्रकृती हूँ, शुद्धता हूँ, मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हूँ, सतकुनों से भरा खरापन हूँ, कुदरत का अंश लेकर जीवन मैं बना हूँ मैं, पतंजली हनी हूँ मैं, किसान से दुकान तक बेदाक चांद, ब्यूटिफल फ्लोरिंग, वर्मोरा मचा आ गया न्यूस्टाइल वर्मोरा टाइल्स, फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल और बाजा में रिकॉर्ड तेजी का सिलसिला आज भी जारी रहा बुद्वार को निफ्टी ने पहली बार 20961 का रिकॉर्ड स्तर्च हुआ सेंसेक्स इन 791744 का रिकॉर्ड हाई बनाया बैंक निफ्टी ने 47269 का रिकॉर्ड स्तर्च हुआ अंतबे सेंसेक्स 357 अंग चड़कर 29653 के लेवल पर बन्ध हुआ निफ्टी 82 अंग चड़कर 2937 के स्तर्पर बन्ध हुआ और बैंक निफ्टी 117 अंग गिरा और 46830 के पास बन्ध हुआ इस बुलिटन में बस इतना ही वक्ते ग्रेक का देखते रहिए जी बिस्टी जैलेंट एडवांस LRF रिफाइन TMT बार्स निर्मार का रियल हीरो प्रिजेंट टॉप गेनर्स प्रिफुल बनाने का निउस्टाइब मैं फूलों में बसा स्वाध हूँ हर मिलावट से आजाद हूँ परिश्रम और प्रतिबधता हूँ मैं प्रकृती हूँ शुद्धता हूँ मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हूँ सतकुनों से भरा खरापन हूँ खुदृत का अंश लेकर जीवन दाइनी बना हूँ मैं पतंजली हनी हूँ मैं किसांस से दुकान तक सामको और जी बिजनस ला रहे हैं एक यूनीक शो जो करेगा स्टॉक मार्किट के इंडिक्स एसर्स की पहचान जो बन सकते हैं शेर बाजार के बड़े नाम सामको in association with Zee Business presents Mission Ace The Index Show daily segment only on Zee Business